Hello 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 and good good morning everyone. कैसे हैं आप लोग सभी? एक बार कमेंट बॉक्स में फटाफट बता दीजिए मुझे, क्या मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? क्या मैं आपको दिखाई और सुनाई दे रहा हूं? फटाफट बता दीजिए, तुरंत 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 तुरंत। Am I audible to all of you? क्या मैं आपको सुनाई और दिखाई दोनों एक साथ दे रहा हूं? एक बारी फटाफट कमेंट कर दीजिए, फिर हम आगे आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। Good morning, good morning, good morning, good morning भैया, सबको गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। चलिए चलिए चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। दिखाई दे रहा है क्या? अगर मैं आपको दिखाई दे रहा हूं तो बस एक थम्स अप भेज दीजिए, एक थम्स अप, एक थम्स अप। अगर मैं आपको दिखाई सुनाई दोनों एक साथ दे रहा हूं, ऑडियो वीडियो अगर क्लियर है, है ना, if my audio and video is clear to you then please send a thumbs up. फिर हम आज का सेशन शुरू करेंगे जिसमें हम वन शॉट में लिक्विड सॉल्यूशन नाम का चैप्टर, that is solution नाम का चैप्टर जो बारहवीं के फिजिकल chemistry का पोर्शन है, उसको कंप्लीटली कवर करेंगे सर, उसको कंप्लीटली कवर करेंगे। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो आप सभी का स्वागत है मंजिल लेजेंड के सीरीज में। इस सीरीज का मोटो और मकसद तो आप जानते ही हैं, है ना। तो आगे हम स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे लिक्विड सॉल्यूशन वन शॉट, एक वन गो में हम पूरा का पूरा लिक्विड सॉल्यूशन कवर करने वाले हैं। कौन कौन सा टॉपिक और किस किस तरीके से हम पढ़ाई करेंगे, सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे थोड़े बहुत कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स के साथ। थोड़ा सा इंसाइट मैं आपको दूंगा कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स का और कॉन्सेंट्रेशन टर्म के इंटरकन्वर्जन के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम चर्चा किसकी करेंगे सर? कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स की। फिर हम आएंगे कॉन्सेंट्रेशन टर्म के बाद हम बात करेंगे, कॉन्सेंट्रेशन टर्म के बाद हम बात करेंगे सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी ऑफ, फिर हम बात किसकी करेंगे sir? Solubility of solids in liquid, solubility of solids in liquid, इस टॉपिक की चर्चा करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे solubility of gases in liquid, solubility of gases in liquid, है ना। और इसी टॉपिक में, इसी टॉपिक में हम पढ़ेंगे अपना इन लिक्विड, इसी टॉपिक में हम कवर करेंगे अपना Henry's law. We will be covering Henry's law in this, Henry's law. और इसके बाद, इसके बाद हम बात करेंगे वेपर प्रेशर की, वेपर प्रेशर की, और साथ ही साथ वेपर प्रेशर की और साथ ही साथ solubility of liquid in liquid, solubility of.
Solubility of liquid in liquid, liquid की सॉल्युबिलिटी लिक्विड में, लिक्विड का सॉल्यूशन लिक्विड में, इसकी बात करेंगे। समझ गए क्या? समझ गए? बताइए बताइए बताइए, फटाफट कमेंट कर दीजिए सर। और मैं आपको एक बात एकदम रेस्ट अश्योर कर देता हूं सर, याद रखिएगा, इस चैप्टर से JEE Main का आज तक पेपर ही नहीं बना है जिसमें सवाल ना आया हो। इस चैप्टर से JEE Main का पेपर ही नहीं बना है जिससे सवाल ना आया हो। फिर इसके बाद हम क्या करेंगे सर, फिर हम कुछ कॉमन टॉपिक्स पढ़ेंगे। उसके बाद लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक हम पढ़ेंगे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। हम क्या पढ़ेंगे sir? Colligative properties, colligative properties and van't Hoff factor, colligative properties and van't Hoff factor, and van't Hoff factor, van't Hoff factor के बारे में। और बीच में और भी टॉपिक्स हैं, ऐसा नहीं कि टॉपिक स्किप कर दिया सर, लिखा नहीं है यहां पे, बट जैसे एजियोट्रोप वगैरह हम पढ़ेंगे वो सभी, अ, solubility of liquid in liquid वाले पोर्शन में ही आ जाएगा। यहीं पे हम राउल्ट्स लॉ भी कवर करेंगे सर, यहीं पे हम राउल्ट्स लॉ भी कवर करेंगे, है ना, यहीं पे हम राउल्ट्स लॉ भी कवर करेंगे और सारे टॉपिक हम यहीं पे कवर कर लेंगे sir. All rest topic will be covered here. तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। याद रखना, मैं एक ही बात कहता हूं, जैसे अगर मैं आपसे एक बात पूछूं तो आप सभी को पता होगा, या आपका 2022 का आखिरी सेशन होगा chemistry का, या मैं बोलूं तो chemistry शायद आप में से बहुत सारे लोग लास्ट टाइम पढ़ेंगे इन 2022। हाँ या ना? बताओ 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 बताओ। Duration of class I will be trying to keep it, मतलब 3 से 4 घंटे में हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, और इस 3-4 घंटे में, 3-4 4.5 घंटे में हम कोशिश करेंगे कि हम कम से कम 50 क्वेश्चंस तो करके ही जाएं यहां से, कम से कम 40 से 50 सवाल कर ही ले। तो मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से मुझे ये लगता है कि सर ये आपका आखिरी सवाल होगा। आइडियल, नॉन आइडियल सॉल्यूशन सब यहीं पे कवर्ड है sir, everything is covered in solubility of liquid in liquid, सब कुछ यहीं पे पढ़ेंगे। राउल्ट्स लॉ डेविएशन लास्ट है, है ना? हाँ या ना? यस और नो बोलो यार। पढ़ेंगे भी ऐसे ही, याद रखना, पढ़ाई भी ऐसे ही करेंगे कि आखिरी लेक्चर है सर, इतनी शिद्दत से पढ़ेंगे, इतनी शिद्दत से पढ़ेंगे कि मजा आ जाए। और साथ ही साथ केवल मेंस लेवल पे नहीं, एडवांस लेवल पे भी काम करेंगे सर, क्योंकि ये JEE advanced का भी टॉपिक है। सबसे पहले अगर हम solutions की बात करें, सबसे पहले हम solutions की बात करें तो मैं दो टर्म लिखूंगा जिसका आपको ध्यान रखना है। solutions होता क्या है सर? तो सॉल्यूशन होता है, सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो सॉल्यूशन बेसिकली क्या होता है सर? तो it is a homogeneous mixture, it is a homogeneous mixture, homogeneous mixture. Solution क्या होता है सर? सभी लोग ध्यान देंगे कि ये एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है। अब सॉल्यूशन की अगर हम बात करें, अब सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो it is a homogeneous mixture of two और मोर देन टू कंपोनेंट, दो या दो से अधिक कंपोनेंट के होमोजीनियस मिक्सचर को हम क्या कहते हैं? होमोजीनियस मिक्सचर को हम क्या कहते हैं सर? बताइए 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 बताइए।
इसको हम कहते हैं सॉल्यूशन। अब इस सॉल्यूशन की अगर मैं बात करूं तो सॉल्यूशन काफी तरह का होता है, बट इसमें से हमारे सिलेबस में हमें जो पढ़ना है दैट इज बाइनरी सॉल्यूशन। क्या पढ़ना है सर? बाइनरी सॉल्यूशन। याद रखिएगा हमारे सिलेबस में हमें जो पढ़ना है दैट इज बाइनरी सॉल्यूशन। और बाइनरी सॉल्यूशन का मतलब क्या है सर? बाइनरी सॉल्यूशन का मतलब है हमारे पास एक होगा सॉल्यूट और एक होगा सॉल्वेंट। एक सॉल्यूट प्लस एक सॉल्वेंट मिलकर के बाइनरी सॉल्यूशन बनाएगा। हमारे सिलेबस में मोस्टली जो चीजें पढ़नी है दैट इज बाइनरी सॉल्यूशन। हम क्या पढ़ेंगे सर? बाइनरी सॉल्यूशन। पहली। दूसरी बात, उसके बाद अगर हम आगे बात करें तो एक चीज और है, देखो सॉल्यूशन जो है ना, सॉल्यूशन जो है वो तीन टाइप का हो सकता है। अगर मैं किसी भी सॉल्यूशन की बात करूं, अगर मैं किसी भी सॉल्यूशन की बात करूं तो वो तीन टाइप का हो सकता है सर। कितने टाइप का हो सकता है? एक तो होता है सॉलिड सॉल्यूशन, एक तो होता है सॉलिड सॉल्यूशन, दूसरा होता है लिक्विड सॉल्यूशन, है ना, दूसरा होता है लिक्विड सॉल्यूशन, और तीसरा होता है गैसियस सॉल्यूशन, तीसरा होता है गैसियस सॉल्यूशन, गैसियस सॉल्यूशन। ये तीन टाइप के सॉल्यूशन होते हैं डिपेंडिंग अपॉन, डिपेंडिंग अपॉन हमारा सॉल्वेंट का नेचर कैसा है, सॉल्वेंट का फिजिकल स्टेट के हिसाब से, सॉल्वेंट के फिजिकल स्टेट के हिसाब से ये तीन टाइप के हमारे पास सॉल्यूशन होते हैं। मजेदार बात यह है, मजेदार बात यह है कि हमें, मजेदार बात यह है कि हमें केवल लिक्विड सॉल्यूशन पढ़ना है सर। हमारे सिलेबस में हमें केवल लिक्विड सॉल्यूशन ही पढ़ना है। इसका मतलब हमारा सॉल्वेंट, जितने भी क्वेश्चन में हमारा सॉल्वेंट होगा ना, वो हमेशा लिक्विड होगा सर। जितने भी क्वेश्चन में हमारा सॉल्वेंट होगा वो हमेशा लिक्विड होगा सर, वो हमेशा लिक्विड होगा सर। क्या ये बात क्लियर है? तो याद रखना हमें solutions के बारे में पढ़ना है, जो होमोजेनस मिक्सचर होते हैं उसमें हमें बाइनरी solutions के बारे में, हमारे सिलेबस में बाइनरी solutions ही है। और अगर हम बात करें सॉल्यूशन में तो उन बाइनरी सॉल्यूशन में सॉल्यूशन सॉलिड हो सकता है, सॉल्यूशन लिक्विड हो सकता है, सॉल्यूशन गैसियस हो सकता है। आप में से कोई मेरे को सॉलिड सॉल्यूशन का कोई एग्जांपल कमेंट कर सकता है क्या? Any example of a solid solution, any example of a solid solution, बताइए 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 बताइए। सारे लोग पढ़ सकते हैं सर, सभी लोग पढ़ सकते हैं। कुछ बच्चे परेशान है कि sir when will organic come, organic will also come very soon. Very soon मतलब नए साल में नई शुरुआत। हाँ बहुत बढ़िया, बोलो बोलो बोलो। तो अगर मैं बात करूं sir solid solution, liquid solution और गैसेस सॉल्यूशन, सॉलिड सॉल्यूशन की अगर मैं चर्चा करूं, सॉलिड सॉल्यूशन की मैं चर्चा करूं तो कुछ एक एग्जांपल जैसे कि आप देखोगे alloy, alloys are solid solution, है ना। जितने भी अलॉय होते हैं they all are solid solution. जितने भी अलॉय होते हैं सभी सॉलिड सॉल्यूशन होते हैं। बहुत बढ़िया। लिक्विड सॉल्यूशन की बात करूं सर, लिक्विड सॉल्यूशन की बात करूं तो आपको पता है सर, कुछ बताओ कोई लिक्विड सॉल्यूशन के बारे में बताओ, कोई भी लिक्विड सॉल्यूशन के बारे में सोडियम हाइपोक्लोराइट हम यूज करते हैं हैंड सैनिटाइजर की तरह, वो जो ब्लू कलर का लिक्विड होता है, वो जो ब्लू कलर का लिक्विड होता है sodium hypochlorite, NaClO in water, NaClO plus पानी। ये क्या है सर? ये आपका सैनिटाइजर का लिक्विड है। सैनिटाइजर मतलब वो डिसइंफेक्टेंट ब्लू कलर का यूज करते हैं ना भैया, वो समझ गए। और एग्जाम्पल बताओ सर, और क्या एग्जाम्पल है लिक्विड सॉल्यूशन का? बोलो यार, any example of liquid solution, any example of liquid solution. Glucose in water, बहुत बढ़िया, ग्लूकोज इन वाटर ले लो, ग्लूकोज इन वाटर। तुम लोग बहुत ही सभ्य बच्चे हो, वरना लोग तो पानी में क्या क्या मिलाते हैं, आप लोग तो ग्लूकोज ही मिला रहे हैं, वरना लोग तो पानी में क्या क्या मिला लेते हैं सर। बहुत बढ़िया। इसके बाद हम आगे बात करते हैं गैसियस सॉल्यूशन की। अगर हम गैसियस सॉल्यूशन की चर्चा करें तो गैसियस सॉल्यूशन का कोई एग्जाम्पल, कोई भी mixture of any two gases है ना, mixture of any two gases, mixture of any two gases, any two gases, कोई भी दो गैसेस का, जैसे एग्जाम्पल ले लो एयर, एग्जाम्पल ले लो air, air is a mixture of gases जो कि एक सॉल्यूशन की तरह बिहेव करेगा। क्या ये बात क्लियर है? हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, ठीक है, समझ गए भाई, समझ गए, गॉट इट, गॉट इट। आगे बढ़ते हैं सर। क्या ये बात क्लियर है सर? बताइए, क्या ये बात क्लियर है आप सभी को? जैसे क्या ये बात क्लियर है, जल्दी जल्दी बता दो, फिर हम आगे बढ़ते हैं सर। अगर कॉपी कर लिया इसको लिखते भी रहना सर, साथ साथ नोट्स भी कर लेना, कोई बहुत भारी चीज नहीं लिखूंगा और मैं सारी चीजें मोस्टली लिख के पढ़ाऊंगा, तो आप साथ में नोट भी कर सकते हो। अगर कॉपी कर लिया है तो फटाफट कमेंट कर दे सी के एल। अगर कॉपी कर लिया है तो फटाफट कमेंट कर दे सी के एल। सी के एल बोले तो कॉपी कर लिया है सर, सी के एल बोले तो कॉपी कर लिया है सर। बताइए बताइए बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। कॉपी कर लिया क्या? कॉपी कर लिया क्या? कॉपी कर लिया? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए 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 आगे बढ़ते हैं सर। इसके बाद हम आते हैं, इसके बाद हम आते हैं कुछ टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन देख लेते हैं। वैसे ये आपको लिखने की जरूरत नहीं, नो नीड टू राइट, बस जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन। अगर मान लो हमारे पास सॉल्यूट गैस है, सॉल्वेंट गैस है, सॉल्यूट लिक्विड है, सॉल्वेंट गैस है, सॉल्यूट सॉलिड है, ये गैस है। तुम देख लो हमारे पास क्या हो सकता है सर, सॉलिड लिक्विड गैस है ना, फिर सॉलिड लिक्विड गैस। इसका पीएनसी अगर लगाएंगे तो टोटल नौ तरीके का पॉसिबिलिटी है। सॉलिड के साथ सॉलिड, सॉलिड के साथ लिक्विड, सॉलिड के साथ गैस। सिमिलरली इसी तरीके साथ गैस के साथ गैस, गैस के साथ लिक्विड, गैस के साथ सॉलिड। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। अब देख लो, गैसेस वाले को हम गैसियस सॉल्यूशन बोलते हैं, लिक्विड वाले को हम लिक्विड सॉल्यूशन बोलते हैं, और यही और यही हमारे सिलेबस में है सर। लिक्विड सॉल्यूशन वाला पार्ट ही हमारे पास सिलेबस में है, लिक्विड सॉल्यूशन वाला पार्ट ही हमारे पास सिलेबस में है सर। तो मैं इसको यहीं छोड़ देना, इसको टाइप नहीं करना। आठ टाइप इसके नहीं होते सर, आठ टाइप कोलाइडल सॉल्यूशन के होते हैं। यहाँ पे टोटल नाइन टाइप्स होंगे सर, यहाँ पे टोटल नाइन टाइप्स होंगे, यहाँ पे टोटल नाइन टाइप्स होंगे सर। आठ टाइप इसके नहीं होते सर, याद रखना। कोलाइडल सॉल्यूशन के नौ टाइप होते हैं। वहां पे हम कहते हैं, वहां पे हम एक लाइन कहते हैं, वहां पे हम एक लाइन कहते हैं कि gases gases are Homogeneous mixture, so they can not be a colloidal solution या they can not be a colloid. समझ गए क्या, बताइए, क्लियर है? तो ये आप देख लो, जैसे सॉलिड एंड लिक्विड में क्या है, शुगर इन वाटर, फिर गैस इन सॉलिड का क्या है सर, एच टू ने या पैलेडियम ने एच टू को एब्जॉर्ब कर लिया अपने ऊपर। फिर लिक्विड इन सॉलिड का क्या है सर, अमलगम ऑफ मरकरी, बहुत बढ़िया। फिर सॉलिड सॉलिड का क्या है सर, सॉलिड सॉल्यूशन, इसको अलॉय बोलते हैं। इसमें मैं आपको एक मजेदार फैक्ट दे दूं क्या, एक मजेदार बात बता दूं, याद रखना, iron and platinum do not form amalgam, iron and platinum do not form amalgam, do not form amalgam, ये भी याद रखना सर। ये सीधा सीधा आपके हो सकता है इनऑर्गेनिक में आ जाए, टिक करके आ जाओगे, आंसर है। चार नंबर का सवाल आंसर, चार नंबर का सवाल आंसर, समझ गए क्या? चलिए बहुत बढ़िया, बहुत, इसको लिखना नहीं था सर। अब इसमें देखो यहाँ पे एग्जाम्पल क्या ले रखा, मैंने बोला ना लोग तो पानी में क्या क्या मिलाते हैं, आप जानते हैं इस प्रजाति को, है ना, बहुत बढ़िया, आप जानते हैं प्रजाति को। बताइए, ये टेबल बिल्कुल याद नहीं करना है, लिख देता हूं यहां पे, लिख ही देता हूं यहां पे, no need to remember, no need to learn, एकदम याद नहीं करना है भाई, एकदम याद नहीं करना है, करना ही नहीं है, करना ही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, करना ही नहीं है सर। इसके बाद हम बात करें तो कुछ कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स की चर्चा कर लेते हैं, इसको पढ़ना बहुत जरूरी है। मैं बेसिकली तीन कॉन्सेंट्रेशन टर्म को यहां पर डिस्कस करूंगा जो कि दी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसमें से अगर हम सबसे पहले बात करें, उसमें से अगर हम सबसे पहले बात करें तो सबसे पहले हम मोलैरिटी की चर्चा कर लेते हैं। किसकी चर्चा कर लेते हैं सर? मोलैरिटी की। मोलैरिटी को हम बढ़ के एम से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं भाई लोग? बढ़ के एम से। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? बढ़ के एम से। We represent molarity, we represent molarity by बड़का एम। मोलैरिटी के डेफिनेशन की अगर हम बात करें तो डेफिनेशन इसकी होती है the amount of solute, the amount of solute या the moles of solute, the number of moles, the number of moles of solute, moles of solute present in one litre, solute present in one litre solution. याद रखना, ये आपने अभी मोल कॉन्सेप्ट पढ़ रखा होगा, शायद इस सीरीज में आपने मोल कॉन्सेप्ट कर रखा है, हाँ इस सीरीज में आपने मोल कॉन्सेप्ट कर रखा है ना, तो मोल कॉन्सेप्ट में भी आपने देख रखा होगा। तो the number of moles of solute present in one litre solution is called molarity. तो सिंपल इसका फॉर्मूला अगर हम देखेंगे तो मोलैरिटी का फॉर्मूला होता है N solute upon V solution, upon V solution, simple. और इसको हम लीटर में यूज करते हैं सर। तो ये हो गया पहल का फार्मूला, ये हो गया पहला फार्मूला सर। ये सिंपल क्या है सर? दिस इज सिंपल आपकी, सिंपल आपकी मोलारिटी सिंपल है सर, मोलारिटी की बात हो गई सर। ये भी याद रखना, एक पॉइंट और मैं देता हूं यहाँ पे कि मोलारिटी इज टेम्परेचर डिपेंडेंट। ये जो है ना, ये टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। तो ऐसी जगह, ऐसी जगह जहां पे टेम्परेचर का गेम होगा, जहां पे टेम्परेचर का गेम होगा, वहां पे हम मोलारिटी यूज करने से बचेंगे। वहां पे हम मोलारिटी, जैसे आप देखोगे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की अगर हम बात करें, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की हम बात करें, है ना, बस ज्यादा नहीं, इसके बारे में बहुत ज्यादा नहीं, छोटी-छोटी बातें करूंगा बस। ये हो गई मोलारिटी। मोलारिटी के बाद अगर मैं आ जाऊं, दूसरा कॉन्सेंट्रेशन टर्म जो है दैट इज मोलालिटी। दूसरा कॉन्सेंट्रेशन टर्म इज मोलालिटी। तोतला जुबान में अगर कोई बोलेगा ना, जैसे मान लो कोई छोटा बच्चा है, कोई छोटा बच्चा है, उससे पूछोगे कि क्या होता है सर, जैसे छोटे बच्चे को तुम ये लिख के दोगे कि पढ़ो इसको क्या है, पढ़ो, पढ़ इसको क्या है, तो छोटा बच्चा ऐसे ही पढ़ेगा ना, मोलालिटी, तो वही उसी से नाम बना दिया मोलालिटी, ठीक है। बट डेफिनेशन थोड़ा सा डिफरेंट है, इसको छोटका एम बोलते हैं, इसको छोटका एम बोलते हैं। और इसके डेफिनेशन की बात करूं तो डेफिनेशन ना लिख करके मैं सीधा फॉर्मूला लिख देता हूं। छोटका एम जो है वो किसके बराबर होता है सर, तो ये होता है number of moles of solute, number of moles of solute per KG solvent, याद रखना यहाँ पे, divided by weight of solvent है केवल यहाँ पे, weight of solvent in kilogram, weight of solvent in kilogram. This is very important part, ये बहुत इंपॉर्टेंट है सर। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसको सॉल्यूशन लिखते हैं, बट नहीं, दिस इज सॉल्वेंट। फिर अगला पॉइंट क्या है सर, ये भी याद रखिएगा, इट इज टेम्परेचर इंडिपेंडेंट। ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होता है। ये टेम्परेचर कैसा होता है सर, इंडिपेंडेंट होता है। ये टेम्परेचर कैसा होता है, इंडिपेंडेंट। इसके बाद यूनिट की बात करें, हाँ यूनिट इज मोल पर केजी, वो सब आपने पढ़ रखा है sir, that is a different part. मैं बस कन्वर्जन की बात करूं तो अगर छोटके एम से कभी बड़का एम निकालना है, छोटके एम या बड़के एम से कभी छोटका एम निकालना है, तो इन दोनों के बीच एक रिलेशन होता है। छोटका एम किसके बराबर होता है सर, छोटका एम किसके बराबर होता है सर, तो थाउजेंड बड़का M divided by thousand D minus divided by thousand D minus M into M M solute किसके बराबर होता है sir, M into M M solute. ये है रिलेशन और this is the most important relation जो कि आपको डायरेक्ट सवाल, इससे मतलब मैं आपको बता रहा हूं सिंपल इस रिलेशन पे jee advanced दो तीन सवाल पूछ चुका है, सिंपल इस रिलेशन पे। यहां पे चीजों के बारे में मैं आपको बता दूं, ध्यान से सुनिएगा, यहां पे चीजों के बारे में मैं बता दूं, छोटका एम क्या है सर, मोलालिटी। छोटका एम क्या है सर, मोलालिटी। बड़का एम क्या है सर, मोलारिटी। बड़का एम क्या है सर, मोलारिटी। डी क्या है सर, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन। डी क्या है सर, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन। और और आपका एम एम सॉल्यूट क्या है सर? एम एम सॉल्यूट क्या है भैया बताओ, तुक्का मारो, चलो बोलो बोलो, एम एम सॉल्यूट क्या है sir? What is M M solute here, what is M M solute here? तो आप बोलोगे एम एम सॉल्यूट जो है, एम एम सॉल्यूट जो है that is molar mass of solute, that is molar mass of solute. Simple है sir, as simple as that. Molar mass of solute, MM solute is molar mass of solute, खत्म, बस इतना ही सर, बस इतना ही सर। और ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे ऐसे है ना स्टार लगा देते हैं, क्या लगा देते हैं सर, इस पे एक दो स्टार लगा देते हैं। क्यों? क्योंकि इससे सीधा सवाल आ सकता है सर। केवल यही एक सवाल, एक सवाल ही यही हो सकता है कि आपको क्या दे रखा है, आपको मोलालिटी दे रखी है, मोलारिटी निकाल दो, मोलारिटी दे रखी है, मोलालिटी निकाल दो। चमक गया क्या? फटाफट बताइए, is it clear to all of you? क्या ये क्लियर है? बताओ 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 बताओ, क्या ये क्लियर है? बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सीधा डायरेक्ट सवाल आता है सर, इस फॉर्मूले से डायरेक्ट सवाल है सर, बहुत बढ़िया। इसके बाद हम आगे आते हैं। इसके बाद अगर मैं आगे चर्चा करूं, इसके बाद अगर मैं आगे चर्चा करूं तो एक और कॉन्सेंट्रेशन टर्म है, कॉन्सेंट्रेशन टर्म नंबर 3, एक और कॉन्सेंट्रेशन टर्म है हमारे पास, that is concentration term number 3, जिसको हम बोलते हैं मोल फ्रैक्शन, जिसको हम बोलते हैं mole fraction. Mole fraction basically होता क्या है सर? तो हमारे पास मान लो एक डब्बा है, इस डब्बे में दो टाइप के सब्सटेंसेस हैं। हमारे पास एक डब्बा है, इसमें दो तरह की चीजें हैं, एक तो क्रॉस, ठीक है, क्रॉस को मैं बोल देता हूं ए, और दूसरा डॉट, डॉट को मैं बोल देता हूं बी, डॉट को मैं बोल देता हूं बी, ठीक है, डॉट को मैं बोल देता हूं बी। तो यहां पे क्या है सर, अगर कभी भी मोल फ्रैक्शन निकालना हो तो याद रखना मोल फ्रैक्शन ऑफ ए जो है ये किसके बराबर होगा सर? ये बराबर होगा number of moles of A upon number of moles of A plus number of moles of B. साम, साथ ही साथ मोल फ्रैक्शन ऑफ बी जो होगा ये होगा number of moles of that component, जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालो, जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालो, divided by number of moles of A plus number of moles of B. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो आगे यूज होगा sir. Mole fraction will also be used. ये भी टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होता है, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, this is also temperature independent. ये कैसा होता है सर? टेम्परेचर इंडिपेंडेंट। एक सवाल तुमसे पूछता हूं, ध्यान से सुनिए, एक सवाल तुमसे पूछता हूं, उसका जवाब देना बड़े सोच समझ के। सर अगर मैं बात करूं, सर अगर मैं बात करूं मोल फ्रैक्शन की, तो मोल फ्रैक्शन से रिलेटेड दो चीजें बहुत पूछी जाएंगी आपसे। मोल फ्रैक्शन से रिलेटेड दो चीजें बहुत ही ज्यादा पूछी जाएंगी, सुनिएगा ध्यान से। एक सवाल पूछते हैं, मान लो मेरे पास तीन कंपोनेंट है, एक डब्बे में, एक डब्बे में मेरे पास तीन कंपोनेंट है, ए भी है, बी भी है, सी भी है और डी भी है। चार ले लेते हैं, चलो चार ले लेते हैं, डी भी है। तो आप मेरे को बताओ इसके लिए, आप मेरे को बताओ इसके लिए मोल फ्रैक्शन ऑफ ए किसके बराबर होगा सर? बताइए मोल फ्रैक्शन ऑफ ए किसके बराबर होगा? ऊपर क्या लिखेंगे इसके लिए मोल फ्रैक्शन ऑफ ए किसके बराबर होगा? बताइए फटाफट बताइए, इसके लिए मोल फ्रैक्शन ऑफ ए किसके बराबर होगा? बताइए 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 बताइए।
बताइए, बोलो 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 बोलो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो आप बोलोगे सर इसके लिए, इस मिक्सचर के लिए मोल फ्रैक्शन ऑफ ए जो होगा वो number of moles of A divided by number of moles of A plus number of moles of B plus number of moles of C plus number of moles of D, मतलब टोटल मोल्स के बराबर है ना, कंपोनेंट का mole fraction upon total component के मोल। बहुत बढ़िया, एन ए बाई टोटल, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। फिर अगर हम बात करें बाइनरी सॉल्यूशन की, अगर मैं चर्चा करूं, इन बाइनरी सॉल्यूशन की मैं चर्चा करूं तो इसके लिए मैं आपको एक दो मजेदार चीजें दे रहा हूं, लिख लीजिए फटाफट, हैशटैग आरबीआई। ये आरबीआई क्या होता है सर? तो जैसे आप देखते हो ना कि मान लो कोई है बदमाश आदमी, पैसा वैसा गबन करके भाग रहा है, इधर उधर कुछ कर रहा है, तो उसके पीछे सीबीआई लगा दी जाती है। तो वैसे ही कोई सवाल अगर बहुत बदमाशी कर रहा है तो हम उसके पीछे क्या लगाएंगे सर? हम उसके पीछे आरबीआई लगाएंगे। आरबीआई बोले तो राम बाण इलाज, आरबीआई बोले तो राम बाण इलाज। ठीक है भाई, एकदम ऐसा इलाज करेंगे, राम बाण इलाज, ऐसा इलाज करेंगे कि अब सवाल जिंदा ही नहीं बचेगा, ना रहेगा सवाल ना होगा मार्क्स का। ठीक है, समझ गया क्या? चलिए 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 चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसकी बात अगर हम करें, इसकी बात अगर हम करें तो सिंपल सा है, याद रखिएगा आरबीआई नंबर वन आपका ये है कि mole fraction of all the component. थोड़ा मैथमेटिक्स के विद्यार्थी हो ना यार, तो मैं ऐसा लिखता हूं, summation of mole fraction X I, जहां पे आई जो है ये वन से लेकर के एन तक जाता है, ये हमेशा वन आएगा, ये हमेशा वन आएगा। ये गणित के टर्म्स में लिख रहा हूं भाई, ध्यान रखना, ये गणित के टर्म्स में लिख रहा हूं, ध्यान रखना, गणित के टर्म्स में लिख रहा हूं सर, ध्यान रखिएगा। दूसरा पॉइंट, ये तो सबको पता है सर, ये सबको पता होता है। जैसे अगर इसके लिए मेरे को लिखना है तो इसके लिए I can write कितने कंपोनेंट है भैया, दो कंपोनेंट है, तो इस वाले के लिए मैं लिख सकता हूं X A plus X B, है ना, इन दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम एक के बराबर होगा, इन दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम एक के बराबर होगा। फिर दूसरे ऑप्शन पे अगर हम चलें, दूसरे पे चलें, दूसरा रामबाण इलाज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है सर, ध्यान से सुनिएगा। That is X A by X B का रेशियो जो है, X A by X B का रेशियो जो है, ये number of moles of A by number of moles of B के रेशियो के बराबर आता है। This is very important which we will be going to use in a while, which we will be going to use in a while. This is very very important, very very important, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। समेशन वन के इक्वल होगा, बहुत बढ़िया, समेशन वन के इक्वल होगा, वेरी गुड। और दोनों का रेशियो हमेशा number of moles of A by number of moles of B आएगा। क्लियर है? क्लियर है क्या? बताइए बताइए बताइए। हाँ, this is very important sir, very important indeed. चलिए कुछ सवाल करते हैं सर, कुछ सवाल करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं, कुछ सवाल करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। याद रखिएगा लिक्विड सॉल्यूशन के most of the question, liquid solution के मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो है वो कैसे आते हैं सर? सॉल्यूशन चैप्टर के मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो है ना ये न्यूमेरिकल आंसर टाइप आते हैं। इसी के लिए हम ऑप्शन वाले सवाल कम करेंगे, इसी के लिए हम ऑप्शन वाले सवाल कम करेंगे और न्यूमेरिकल आंसर टाइप सवाल खूब सारे करेंगे, न्यूमेरिकल आंसर टाइप सवाल खूब सारे करेंगे। चलिए एक सवाल है, calculate mole fraction of ethyl alcohol and water in solution containing 46 gram ethyl alcohol and 36 gram water. देखो फिर पानी में क्या मिला दिया, फिर पानी में क्या मिला दिया। जल्दी जल्दी बताओ इसका आंसर क्या आएगा सर, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। तुमने तो पढ़ रखा है ना मोल कॉन्सेप्ट, अभी तो कह रहे थे ना सर जल्दी। अरे न्यूमेरिकल भी बनेगा, आंसर भी आएगा, सब कुछ होगा, क्यों टेंशन लेते हो? बताओ बताओ बताओ, बताइए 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 बताइए, बोलो भैया, अरे बोलो भैया, अबे आंसर कोई तो निकालो। तो कैसे करेंगे सर? बहुत सिंपल है। कैसे देखो, अगर हम बात करें पानी की, तो पानी का हमें कितना वेट दे रखा है? 36 ग्राम। Number of moles of water कितना हो जाएगा? तो number of moles of water हो जाएगा given weight upon molar mass, that is 2 moles. Similarly अगर हम बात करें इथाइल अल्कोहल का, EtOH लिख देता हूं इसको, EtOH हमें कितना दे रखा है सर? 46 ग्राम। इसका मोलर मास ही 46 ग्राम होता है, तो number of moles of EtOH जो है ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 1 मोल, 46 अपॉन 46। अब हमसे मोल फ्रैक्शन पूछा है, अब हमसे मोल फ्रैक्शन पूछा है, किसका मोल फ्रैक्शन पूछा भैया बोलो? तो हमसे पूछा है mole fraction of ethyl alcohol EtOH, तो ऊपर लिखेंगे number of moles of EtOH और नीचे लिखेंगे N EtOH plus N H two O, और इसका आंसर अगर हम निकालेंगे तो वन बाई थ्री आ जाएगा। कितने लोगों का मैच कर गया फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख दें मैच मैच मैच। जितने लोगों का मैच कर गया फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख दें मैच, फटाफट लिख दें, फटाफट लिख दें, फटाफट लिख दें। बहुत बढ़िया। अब एक बढ़िया सवाल करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं, एक बेहतरीन सवाल करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। सर बताइए, एक बेहतरीन सवाल करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं, एक सवाल से जिसमें तीनों को एक साथ घुमा फिरा के कर लेंगे फिर हम आगे बढ़ेंगे सर। चलिए एक सवाल मैं दे रहा हूं, इसको ध्यान से देखिएगा। एक सवाल मैं दे रहा हूं, इसको ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है कि फाइंड पहले में, फाइंड पहले में छोटका एम है ना, और दूसरे में बड़का M of aqueous solution of NaOH, aqueous solution of NaOH sodium hydroxide है ना, having mole fraction of NaOH बराबर 0.1। Also density of solution, also density of solution, density of solution is Density of solution is one point one point zero four gram per ml. चलिए फटाफट मेरे को बता के दीजिए दोनों कॉन्सेंट्रेशन टर्म, फटाफट मेरे को बता के दीजिए दोनों कॉन्सेंट्रेशन टर्म, ठीक है। चलिए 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 बताइए। एक बच्चा बोल रहा है सर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो क्या? <laughs> हाँ यार, मैंने कॉमर्स में, मैं दसवीं तक मैंने कॉमर्स पढ़ी और उसके बाद फिर मैंने क्या कहते हैं ह्यूमैनिटीज़ ले ली। हाँ बहुत बढ़िया, बिल्कुल। अब इंजीनियर कैसे बनोगे ऐसे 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 सवाल पूछोगे तो बहुत रैगिंग होगी तुम लोगों की। हाँ वो मूवी देखिए ना जिसमें वो मम्मी रहता है, हाँ वैसे ही हो तुम लोग। इतनी रैगिंग होगी, इतनी रैगिंग होगी, इतनी रैगिंग होगी, इतनी रैगिंग होगी कि क्या बताएँ कितनी रैगिंग होगी। सर 2022 का PYQ होगा, 2022 के सारे PYQ यहाँ पे एंड में है सर, 2022 के सारे PYQs एंड में है सर, सारे PYQs, this end portion contains each and every PYQ of 2022, each and every PYQ of 2022। Obviously कुछ PYQs यहाँ पे होंगे, कुछ PYQs आपको घर पे भी करने पड़ेंगे, होमवर्क भी तो होगा सर, बताइए। हाँ है ना, वैसे ही होगे तुम लोग भी। तुम्हारे पिताजी आके बोलेंगे भैया इसको पकड़ो, पहले इसकी खूब रैगिंग लो <laughs> उसके बाद बात करेंगे। आइए देखते हैं इसकी अगर हम बात करें तो सर इसको निकालने का देखो छोटका एम का ना, कभी भी मैं ऐसे सवालों को ना मैं बोलता हूँ एक, एक अपने दिमाग में एक ट्रिक रखो, एक अपने दिमाग में आरबीआई रखो कि आपको क्या करना है सर, पहले क्या दिया है वो लिख लो, दी हुई चीज लिख लो कि हमें मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH दे रखा है, मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH दे रखा है 0.1, उसके बाद क्या निकालना है ये लिख दो। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, अगर हमें छोटका एम निकालना है तो छोटका एम का मतलब number of moles of NaOH upon W पानी, वेट ऑफ पानी किलोग्राम में, यही निकालना है सर। अब अगर मैं इसको देखूं तो यहां से वहां कनेक्ट करना बहुत मुश्किल है, यहां से वहां कनेक्ट करना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम क्या कर सकते हैं फटाफट देखिए, लेकिन हम क्या कर सकते हैं फटाफट देखिए। अगर मोल फ्रैक्शन ऑफ ये इतना है तो मोल फ्रैक्शन ऑफ पानी कितना हो जाएगा सर, आप बोलेंगे 0.9। फिर हम क्या करेंगे, मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH की का रेशियो ले लेंगे मोल फ्रैक्शन ऑफ पानी से, तो ये आ जाएगा 1/9, और इसी को मैं कह सकता हूं number of moles of NaOH upon number of moles of पानी। तो आप बोलोगे सर एक काम करते हैं, number of moles of NaOH 1 ले लिया, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ पानी 9 ले लिया, ये तो कर ही सकते हैं ना सर, ये तो कर सकते हैं ना, ठीक है सर कर लो। अगर मान लो, अगर मान लो ये number of moles of NaOH जैसे ही मान लिया तो ये वाली चीज हमें पता चल गई, पानी के मोल्स जैसे ही 9 लिए तो डब्ल्यू पानी कितना आ जाएगा सर, बोलो डब्ल्यू पानी कितना आ जाएगा सर, तो आप वेट ऑफ वाटर बोलोगे, weight of water, weight of water आ जाएगा sir number of moles 9 into इसका मोलर मास 18, 18 के टेबल को 9 से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ जाएगा 162। तो आप बोलेंगे इसका फाइनल आंसर हो जाएगा sir number of moles of NaOH जो कि 1 था वेट ऑफ वाटर जो कि कितना हो जाएगा सर, नाइन इंटू अट्ठारह, और इसको ये क्योंकि ग्राम में आया है इसको थाउजेंड का डिवाइड करेंगे तो ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा थाउजेंड, ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा थाउजेंड, और ये फाइनली आंसर कितना आएगा सर? ये इतना कैसे आया? क्योंकि सर हमें पता है ना, अभी वही तो सिखाया था, हमें पता है X N A O H plus X H two O one के बराबर होगा ना यार, ये तो अभी सीखा था, अगर बाइनरी सॉल्यूशन है तो सारे मोल फ्रैक्शन का सम वन के बराबर होता है। तो ये है तरीका करने का, गधों की तरह नहीं करना, ये है तरीका इसको सॉल्व करने का। तो ये आंसर लगभग लगभग कितना आ रहा है सर? ये आंसर यहां से आया सर 0.9 यहां से आया। ये आंसर लगभग लगभग कितना आ रहा है? मैं एक बारी कैलकुलेटर देवता की मदद ले लेता हूं, ऐसा मत बोलना कि अरे सर आप तो कैलकुलेटर यूज करते हो। मैं कर सकता हूं सर, क्योंकि मैं जब आपकी जगह था तो मैं नहीं करता था, लेकिन अब मैं कर सकता हूं। डिवाइडेड बाई 18 जो कि लगभग लगभग आ गया है, कितना आ गया सर? 6.2 के करीब। मैं अगर नियरेस्ट इंटीजर बोले तो 6.2 मैं कह सकता हूं, 6.2 तक आंसर कर सकता हूं सर। उसके बाद अगर हम बात करें, अगर हमें मोलालिटी मिल गई, छोटका एम मिल गया, तो छोटके एम से बड़के एम में जाने का तरीका क्या है सर? सेकंड ऑप्शन पे चलते हैं। बड़के एम पे जाने का तरीका क्या है सर बोलो? तो आप बोलोगे सर छोटका एम जो है ना वो बराबर होता है थाउजेंड इंटू बड़का एम डिवाइडेड बाई थाउजेंड इंटू छोटका D minus M into M M solute minus M into M M solute. अब यहाँ पे छोटके एम की वैल्यू हमें पता है जो कि कितनी है सर? 6.2। ये किसके बराबर है? ये बराबर है थाउजेंड इंटू बड़का M divided by thousand into density. Density की वैल्यू कितनी है सर? डेंसिटी की वैल्यू कितनी है सर? यहां पे दे रखी है 1.04। इसको मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं ना, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ही लिख देते हैं, है ना, या नहीं भी करते हैं। चलो यार मैं अभी ऐसे लिख देता हूं, पता चला तुम लोग ऐसे भी तो हो ना, कुछ लोगों को मल्टीप्लाई करना भी ठीक से नहीं आता होगा। हाँ ऐसे ऐसे सवाल पूछ रहे हैं तो ऐसे ही हो गए तुम लोग। M into molar mass of solute, NaOH का मोलर मास होता है 40, तो इसको मैं आगे सॉल्व करूं तो हमारे पास आ जाएगा 6.2 इज इक्वल्स टू 1000 इंटू बड़का m divided by 1040। Sorry ये बीच में मल्टीप्लाई नहीं होगा, बीच में माइनस होगा, है ना, बीच में मल्टीप्लाई नहीं होगा, बीच में माइनस होगा, माइनस बड़का m इंटू फोर्टी। इसको आप सॉल्व करेंगे आंसर मिल जाएगा। फटाफट मेरे को कमेंट करके बताइए, फटाफट मेरे को कमेंट करके बताइए, फटाफट मेरे को कमेंट करके बताइए आंसर कितना आएगा। सर डेंसिटी का यूज किया ना यार, यहाँ पे ये आया नहीं डेंसिटी, देख भाई ये डेंसिटी आया ना इस फॉर्मूले में, कैसी बातें कर रहा है, कैसी बातें कर रहा है, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए कि आंसर क्या होगा, आंसर क्या होगा बताइए, फटाफट बता दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। फटाफट बता दीजिए इसमें आंसर क्या होगा सर। डन डन डन। एक काम करता हूं, एक जीरो एक जीरो एक जीरो उड़ा देता हूं, है ना, तो फिर आप यहां से लिखेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, फिर आप यहां से लिखेंगे, देख लीजिए ध्यान से, अगर मैं देखूं तो मैं ऐसा लिख सकता हूं six point two into one एक सौ चार minus six point two M, ये किसके बराबर हो जाएगा सर? अ, अच्छा sorry, minus six point two into four M, है ना, सिक्स पॉइंट टू इंटू फोर, तो चार छके चौबीस और point two into four point eight, तो ये हो गया 24.8 बड़का एम, ठीक है। ये किसके बराबर होगा सर? ये 1000 एम के बराबर होगा। यहां से अगर हम इसको इधर लेके जाएं तो हमारे पास आएगा 124.8 एम, ये किसके बराबर है सर? 6.2 इंटू एक सौ चार के बराबर है। और यहां से बढ़ के एम की वैल्यू हो जाएगी 6.2 इंटू एक सौ चार डिवाइडेड बाई 124.8। ये वैल्यू फटाफट कैलकुलेट करके बताओ कितना, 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 ये वैल्यू फटाफट कैलकुलेट करके बताओ कितना। अबे ऐसे सवाल मत पूछ यार कि एक, इसका 40 कैसे आया भाई। एक सोडियम है इसका वेट होता है 23, एक ऑक्सीजन है इसका वेट होता है 16, एक हाइड्रोजन है इसका वेट होता है 1, जोड़ेंगे तो 40 आता है यार। बताओ ये कितना आ रहा है सर, फटाफट बता दीजिए ये कितना आ रहा है। Don't make me laugh, what a joke, है ना। चलो देखते हैं, ये आ गया 6.2 मल्टीप्लाइड बाई 104, है ना, डिवाइडेड बाई 124.8, डिवाइडेड बाई 124.8, that is 5.11। तो ये है 5.16। इसको हम अगर राउंड ऑफ करना है तो अगर 0.1 डेसिमल में राउंड ऑफ करना है तो इसको हम क्या कर सकते हैं सर, 5.2 कर सकते हैं। समझ गए क्या, बताइए। बढ़िया सवाल था। बोलो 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 बोलो। वेट ऑफ वाटर कैसे? अबे number of moles of water ले लिया ना 9, वहां से निकाला है भाई, वहां से निकाला। अब यही बढ़िया सवाल है, यही सवाल में अब तुम फैल गए। अभी तक तुम्हें लग रहा था सर एकदम रफ्तार में पढ़ाओ, एकदम गाड़ी लेके दौड़ा दो, लेकिन ये कन्वर्जन भी तो करना होगा ना दोस्त। अबे कन्वर्जन भी तो आना होगा, बोलो कन्वर्जन भी तो आना होगा ना। बताइए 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 बताइए, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या? एच टू ओ को नहीं लेंगे हम। अरे एच टू ओ को कहां नहीं लेंगे ये तो बताओ। अरे एच टू ओ को कहां नहीं लेंगे सर? वेट ऑफ वाटर कैसे, फिर से रिपीट कर देता हूं, देखो एक बार क्या क्या मोल फ्रैक्शन मेरे को पता था, इसका 1 से माइनस किया, इसका मोल फ्रैक्शन आ गया। ये किसके बराबर होगा, 1 minus mole fraction of NaOH। ये कितना आ गया सर, 0.9। दोनों का रेशियो लिया, दोनों के मोल्स का रेशियो आ गया। मैंने बोला इसका मोल ले लिया मैंने 1, इसका मोल अपने आप 9 हो जाएगा। एक मोल का वहां पे चिपका दिया, नंबर ऑफ मोल्स 1, इसके वेट को मैंने 9 इंटू एटीन कर दिया जो कि 162 ग्राम होता है। 162 ग्राम को अगर किलोग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो 162 बाई 1000 किलोग्राम होगा। Weight of water in kilogram वहां फेंक के मारा, वहां फेंक के मारा तो मतलब 9 इंटू एटीन ये 162 ये वहां फेंक के मारा, मेरे को मोलालिटी मिल गई। मोलालिटी को मोलारिटी वाले फॉर्मूले में चिपकाया, आंसर मिल गया। आगे बढ़ते हैं सर, अगले पेज पे चलते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे, लिखिए फटाफट, solubility of solids in liquid. अब हम चर्चा किसकी करेंगे सर, सॉल्युबिलिटी की करेंगे। अब हम चर्चा किसकी करेंगे सर, सॉल्युबिलिटी की करेंगे। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलिए आगे अगर हम बात करें, आगे अगर हम बात करें सॉल्युबिलिटी की चर्चा करें तो पहले मैं आपको कुछ बातें बता देना चाहता हूं सॉल्युबिलिटी की। एक पेज और लेते हैं, एक पेज बीच में लेके थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं सॉल्युबिलिटी की कि व्हाट इज सॉल्युबिलिटी, ये भी समझ लो पहले, क्योंकि ये पूरा चैप्टर देखो दो ही हिस्सों में बटा हुआ है। मैं आपको पहले ही बता देता हूं, ये पूरा चैप्टर अगर आप लिक्विड सॉल्यूशन को पूरा एज अ होल देखोगे तो पूरा चैप्टर दो हिस्सों में बटा हुआ है। एक सॉल्युबिलिटी पढ़ते हैं हम और उसी सॉल्युबिलिटी में Henry's law, Raoult's law, deviation to Raoult's law, azeotrope सब उसी में आता है।
एक हिस्सा है सॉल्युबिलिटी वाला, दूसरा हिस्सा जो है वो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी वाला। इन दो हिस्सों को अलग करके अगर आप क्लियरली समझ गए तो ये पूरा चैप्टर आपके फिंगर टिप्स पे होगा और गारंटी है कि इसके सवाल ऐसे आते ही नहीं है कि तुम ना कर पाओ। मतलब इसके सवाल ऐसे होते हैं कि तुम खोज के आंसर करोगे, खोज के, you will find and solve it, you will find and solve it. चलिए आगे बात करें सॉल्युबिलिटी की, तो सॉल्युबिलिटी की डेफिनेशन में दो तीन बातें इंपॉर्टेंट है, याद रखना। It is the maximum amount of solute, it is the maximum amount of solute, maximum amount of solute, ठीक है, that can be added to a solvent at given temperature, at given temperature, याद रखिएगा at given temperature, maximum amount of a solute that can be added at given temperature in given amount of solvent, in given amount of solvent, given amount of solvent, याद रखिएगा। इसका मतलब जब कभी भी हम सॉल्युबिलिटी की चर्चा करेंगे, इसका मतलब जब कभी भी हम सॉल्युबिलिटी की चर्चा करेंगे, इसका मतलब जब कभी भी हम सॉल्युबिलिटी की चर्चा करेंगे तो सॉल्युबिलिटी के केस में तीन बातें हमें देखनी होगी। क्या क्या सर? सॉल्युबिलिटी के केस में तीन बातें हमें देखनी होगी। सबसे पहला बात है कि सबसे पहला पॉइंट यह है कि टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट होना चाहिए सर, तभी हम बात कर सकते हैं। टेम्परेचर बदलने से सॉल्युबिलिटी बदल जाएगी। दूसरी चीज की चर्चा करें तो हमारे पास सॉल्वेंट का अमाउंट फिक्स होना चाहिए, सॉल्वेंट का अमाउंट फिक्स होना चाहिए, सॉल्वेंट का अमाउंट फिक्स होना चाहिए सर। और तीसरे पॉइंट की अगर हम चर्चा करें, तीसरे पॉइंट की चर्चा करें तो maximum solution, maximum solubility attain करना होगा, मैक्सिमम सॉल्यूट ऐड करना होगा, मैक्सिमम सॉल्यूट ऐड करना पड़ेगा जितना कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आधा ही किया। जैसे कि एग्जांपल के लिए एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो, मान लो तुम क्या कर रहे हो, तुम शरबत बना रहे हो सर। क्या बना रहे हो? शरबत। और एक ग्लास में शरबत बना रहे हो। कोई आदमी क्या कर रहा है सर, उसको है ना ऐसे लंगर वगैरह लगाना है। कोई आदमी क्या कर रहा है सर, उसको लंगर वगैरह लगाना है। उसको क्या लगाना है? लंगर वगैरह लगाना है। तो लंगर वगैरह लगाने के लिए वो क्या कर रहा है सर, एक बड़ा सा ड्रम लेकर के इसमें शरबत तैयार कर रहा है सर। लंगर लगाना तो बहुत ज्यादा है ना, लंगर लगाना है तो ये बहुत ज्यादा शरबत इसको तैयार करना होगा, लंगर लगाना तो उसको बहुत ज्यादा शरबत तैयार करना पड़ेगा। अब तुम बोल रहे हो सर मैं इसमें दो चम्मच है ना, दो स्पून क्या डालूँगा, चीनी। वाह, है ना, मैं इसमें सर दो स्पून शुगर डाल पाया। क्या डाल पाया? शुगर डाल पाया मैक्सिमम। इसमें तुमने दो स्पून शुगर मैक्सिमम डाल पाए, यही मिला, इससे ज्यादा मिला ही नहीं। इससे ज्यादा तुम मिलाए तो नीचे जाके क्रिस्टलाइज कर गया। अगला सवाल मेरा, अगला सवाल मेरा कि सर, अगला सवाल मेरा कि सर अगर, अगर इसमें भी हमें डालना है तो क्या इसमें भी हम सॉल्युबिलिटी दो चम्मच बोलेंगे कि सॉल्युबिलिटी इसमें ज्यादा होगी? क्या इसमें भी सॉल्युबिलिटी, इसका जवाब दो, क्या इसमें भी सॉल्युबिलिटी दो ही चम्मच होगी? क्या इसमें भी सॉल्युबिलिटी जो है अपनी वो दो स्पून होगी या दो स्पून से ज्यादा होगी? बताइए, बताइए, इसमें सॉल्युबिलिटी दो स्पून होगी या दो स्पून से ज्यादा होगी? बताइए, बताइए, बताइए।
बताइए, बोलो यार, ज्यादा होगी ना सर? एक बच्चा परेशान है सर लंगर मतलब, लंगर का मतलब ऐसे कुछ खिलाते पिलाते हैं ना, जैसे मान लो यूपी बिहार में इसका कल-, चलन नहीं है, आप इधर नॉर्थ इंडिया में आओगे तो नॉर्थ इंडिया में क्या होता है, जैसे कोई बढ़िया दिन है ना, तो लोग क्या करते हैं, दो चार लोग मिलेंगे और वो मिलके, अ, ऐसे रोड पे स्टॉल लगा देंगे और जो भी इंसान आएगा उसको खाना खिला देंगे, दिस इज कॉल्ड लंगर। तो आप सीधा बोलोगे सर ऑब्वियसली इसमें दो स्पून थोड़ी होगी, दो स्पून से बहुत ज्यादा होगी सर, दो स्पून से बहुत ज्यादा चीनी हम इसमें मिला सकते हैं। तो इसका मतलब सॉल्युबिलिटी डिपेंड किस पे करती है, सॉल्युबिलिटी डिपेंड किस में करती है, अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट पे। तो यहां पे मैंने आपको दिखाया कि देखो अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट पे डिपेंड करेगी। कुछ बच्चे बोल रहे थे सर टेम्परेचर कांस्टेंट रख दिया, प्रेशर कांस्टेंट नहीं रखेंगे, तो आप लिख लो कि प्रेशर भी कांस्टेंट रखते हैं, बट प्रेशर वाला पार्ट है ना, प्रेशर वाला पार्ट एक अलग सॉल्युबिलिटी के केस में आएगा, बाकी हर जगह प्रेशर वाला पार्ट आएगा नहीं। Not in every case, this is not in every case, है ना, नॉट इन एवरी केस। तो इसके वजह से इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है सर। प्रेशर वाला पार्ट एक अलग कॉन्सेप्ट होता है जो कि गैस के लिए आता है बस। समझ गए क्या, समझ गए क्या, समझ गए क्या, बताइए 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 बताइए। हाँ भंडारा, बिल्कुल बिल्कुल, जिसको भंडारा कहते हैं, एग्जैक्टली सही समझा आपने, बिल्कुल बिल्कुल भंडारा, बिल्कुल। जैसे आप अगर, अ, किसी गुरुद्वारे जाते हो तो वहां पे आपको लंगर भंडारे ये सारी चीजें मिलेंगी। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। कॉपी कर लिया, चलिए आगे बढ़ते हैं। सी के लिख दो फिर आगे बढ़ते हैं, सी के लिख दो फिर आगे बढ़ते हैं सर, सी के लिख दो फिर आगे बढ़ जाते हैं सर, सी के लिख दो फिर आगे बढ़ जाते हैं सर। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन अभी पढ़ लोगे यार, आने तो दो, पहले बॉइलिंग पॉइंट तो आने दो। चलो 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 आगे बढ़ जाए क्या, C K L C K L C K L C K L C K L, yes yes yes, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब लिखिए सबसे पहले solubility of solid in liquid, solubility of solids in liquid. तो सबसे पहले सॉलिड इन लिक्विड की बात अगर हम करें तो हमारे पास याद रखना सॉल्यूट क्या होगा, सॉल्यूट हमारे पास क्या होगा सर, एक सॉलिड होगा, और सॉल्वेंट हमारे पास क्या होगा, सॉल्वेंट हमारे पास क्या होगा सर, सॉल्वेंट हमारे पास लिक्विड होगा। जैसे इसका एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, यहां पे अगर मैं एग्जाम्पल ले लूं तो एग्जाम्पल में आप ले सकते हो शुगर इन वाटर, है ना, sugar in water, sugar in water, चीनी को कहां पे मिलाया सर, पानी के अंदर। अरे क्लियर है दादा, बोलो क्लियर है क्या, बताइए बताइए बताइए, क्लियर है? यस सर, ठीक है, बहुत बढ़िया। उसके बाद अगर हम बात करें शुगर को हमने पानी में मिला दिया, शुगर को, चीनी को हमने कहां पे मिलाया, पानी में सर। ऐसे सॉल्युबिलिटी को हम तीन केसेस पे देखेंगे, मोस्टली दो केसेस पे। सबसे पहला हम टेम्परेचर का इफेक्ट देखेंगे, दूसरा हम प्रेशर का इफेक्ट देखेंगे। सबसे पहले केस में लिखिए इफेक्ट ऑफ प्रेशर, सबसे पहले केस में लिखिए इफेक्ट ऑफ प्रेशर, सबसे पहले केस में लिखिए effect of pressure, effect of pressure. तो इफेक्ट ऑफ प्रेशर की बात करें, इफेक्ट ऑफ प्रेशर की बात करें तो यहां पे लिखिएगा नो चेंज या नो इफेक्ट, है ना, नो इफेक्ट is seen. क्यों सर? इसके पीछे रीजन क्या है? इसके पीछे सीधा रीजन ये है कि सॉलिड जो है वो भी इनकॉम्प्रेसिबल है, वो भी इनकॉम्प्रेसिबल है। यस सर, ये बात सही है सर। लिक्विड ये भी इनकॉम्प्रेसिबल है और दोनों ही इनकॉम्प्रेसिबल हैं, दोनों ही इनकॉम्प्रेसिबल हैं, तो प्रेशर बढ़ाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा sir, no effect, there is no effect. समझ गए, समझ गए, समझ गए, समझ गए क्या? चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसके बाद अगर हम आगे बात करें, इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो अगला पॉइंट है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। अगला पॉइंट है इसमें इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। तो मैं आपको एक ही चीज बोलूंगा, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। मैं आपको इसको याद करने के लिए ना, इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए बस एक ही कॉन्सेप्ट आपको सिखाऊंगा। याद रखना, एक नाम जिसका नाम है नाम जलेबी वाला। हाँ, जलेबी भाई नहीं भाई, जलेबी वाला। जलेबी वाला को याद रखना, बस जलेबी वाले को याद रखना। मान लो एक एग्जांपल के लिए तुम जलेबी खाने गए, तो कभी ऐसा देखा है क्या, कभी ऐसा देखा है तुमने कि सर जलेबी वाला जो होता है ना, वो चाशनी जो है ना पानी की, उसको लगातार गर्म करते रहता है और उसमें खूब चीनी मिलाता है। तुम सोचो कि तुमने चीनी पानी का एक शरबत बनाया, उसमें जलेबी डिप करके खाओगे, उसमें जलेबी डिप करके खाओगे, उसमें जलेबी डिप करके खाओगे। <laughs> अरे वो वाला वाला नहीं है भाई, वो वाला तो लव है, है ना, हाँ दैट वाला इज लव, ठीक है। तो जलेबी उसमें डिप करके खाओगे तो मीठी लगेगी जलेबी, फेंक दोगे, खाना बंद कर दोगे। लेकिन उसी को क्या करते हैं सर, उसी को गर्म करते हैं, उसी को गर्म करते हैं और उसमें खूब चीनी डालते हैं, खूब चीनी डालते हैं, खूब चीनी डालते हैं, खूब चीनी डालते हैं। तो यहां पे देखा यह गया है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है, सॉल्युबिलिटी क्या होती है सर, सॉल्युबिलिटी क्या होती है सर, बढ़ जाती है। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है सॉल्युबिलिटी बढ़ती है, टेम्परेचर घटाने पे, टेम्परेचर घटाने पे सॉल्युबिलिटी घट जाती है, टेम्परेचर घटाने पे सॉल्युबिलिटी जो है वो घट जाती है सर। क्या ये बात क्लियर है बताइए, क्या दिस टॉक इज क्लियर? बोलिए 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 बोलिए, क्या दिस टॉक इज क्लियर बताइए, बोलो बोलो जल्दी बोलो यार, अभी आगे बढ़ते हैं, अभी बहुत सारी चीजें बड़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीजें पढ़नी है सर, जल्दी बताइए जल्दी बताइए जल्दी बताइए। ठीक है, तो टेम्परेचर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। जैसे एग्जांपल के लिए मान लो जलेबी है, जलेबी ठंडी हो गई, तो उस जलेबी ठंडी जलेबी के ऊपर तुम देखोगे ना चीनी की परत जम जाती है, या जलेबी वाला का जो चाशनी होती है ना, चाशनी जिसको आप बोलते हो, उसको अगर वो ठंडा कर देता तो उसके ऊपर आप देखना चीनी की छोटी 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 परत जम जाती है। क्यों सर? क्योंकि टेम्परेचर कम हुआ, सॉल्युबिलिटी घट गई। अगर इसको चाहो तो घर में एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, बस पिटना मत घर वालों से। आप चाहे तो एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं सर घर पे आराम से। एक्सपेरिमेंट क्या कर सकते हैं सर, आ, पिटना मत भाई, है ना, मार वार मत खा जाना, बस देख लेना। एक ग्लास ले लो, छोटा सा ग्लास लेना, ऐसा नहीं कि एकदम हाँ जंबो ग्लास ले लिया सर, छोटा सा एक ग्लास ले लेना, उसमें पानी डालना, पानी डालने के बाद उसको क्या करना सर, गरम, उसमें गरम पानी थोड़ा सा डाल देना, और गरम पानी डालने के बाद उसमें नमक डाल देना सर, NaCl common salt, मिला देना उसको। जब तक नमक मिले तब तक मिलाते जाना, जब नमक नीचे बैठना शुरू हो जाए तो उसको छान के अलग कर लेना, मतलब नमक छन जाएगा। अब क्या करो सर, अब क्या करो, इसको फ्रिज में रख दो। आप फ्रिज में जैसे ही रखोगे ना, आपको क्या देखने को मिलेगा, फ्रिज में जैसे ही रखोगे आपको देखने को मिलेगा कि नमक यहाँ नीचे जाके बैठ गया है, नमक यहाँ नीचे जाके बैठ गया है, नमक यहाँ नीचे जाके बैठ गया है। नमक कहाँ बैठ गया है सर, नीचे जाके बैठ गया है। समझ गए? बोलो हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना। देख रहे हो एक बच्चा बोला कल ही गुलाब जामुन बनाए थे। समझ गए? बताइए बताइए बताइए। तो नमक बैठ जाएगा, बट मार मत खाना भाई, बस। हाँ, पता चला मम्मी मार रही एकदम पकड़ के कि अरे बेटा नमक बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, तो जान की बाजी नहीं लगाना है, वैसे कर लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फ्लाइंग चप्पल मिलेगा बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं सर, इसके बाद हम बात करते हैं किसकी, इसके बाद हम बात करते हैं solubility of gases in liquid. यहां से हमारे चैप्टर का मेन पोर्शन स्टार्ट होना शुरू हो जाता है सर, मेन पार्ट स्टार्ट होना शुरू हो जाता है, मेन पार्ट यहां से स्टार्ट होना शुरू हो जाता है सर। अब हम क्या करेंगे सर, किसी गैस में, किसी लिक्विड में गैस की सॉल्युबिलिटी की बात करेंगे। तो इसके लिए भी मेरे पास एक मस्त सा एग्जाम्पल है, इसके लिए मेरे पास एक एग्जाम्पल है, आप याद रखिएगा, Coca Cola. Sir Coca Cola क्यों बोल रहे हो, पैसा दिया है क्या इसने आपको? नहीं, कुछ भी मतलब सॉफ्ट ड्रिंक लिख देता हूं भाई। हाँ चलो, पैसा तो नहीं दे रहे हैं ये लोग हमें, तो क्यों लिखे इनका नाम, जाने दो। सॉफ्ट ड्रिंक पीनी तो नहीं चाहिए वैसे, बड़ी बेकार चीज होती है, खाली चीनी होता है इसमें, कुछ होता नहीं है सर। सॉफ्ट ड्रिंक का एग्जाम्पल अपने दिमाग में रखो, तुम्हें सॉल्युबिलिटी चिपकी हुई रहेगी, तुम्हें सॉल्युबिलिटी चिपकी हुई रहेगी भेजे में, एकदम भेजे में सेट रहेगी सॉल्युबिलिटी। क्या करना है सर, सॉफ्ट ड्रिंक बोले तो कोका कोला और ये सारी चीजें, इनके बारे में सोचो, पेप्सी के बारे में, मिरिंडा के बारे में, जो भी तुम्हें पसंद है। कौन सी सॉफ्ट ड्रिंक आप लोगों को पसंद है, जल्दी जल्दी बता दीजिए। हाँ, इस एक बच्चे ने कहा रोनाल्डो, रोनाल्डो ने बहुत बढ़िया काम किया था, सॉफ्ट ड्रिंक पकड़ा, उठा के साइड रख दिया, और कोका कोला के शेयर जो थे ऐसे ऐसे हो गए एकदम, पेप्सी को के, पेप्सी को था शायद, पेप्सी का था या कुछ भी, ऐसे शेयर जो थे ऐसे हो गए तुरंत, है ना। हाँ ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं सर। अब मैं जो बात कहने जा रहा हूं, सॉफ्ट ड्रिंक हमेशा याद रखना अपने दिमाग में। सॉफ्ट ड्रिंक से रिलेटेड मैं दो सवाल पूछूंगा, उन दोनों सवाल का जवाब दे देना। अगर सॉफ्ट ड्रिंक गलती से, अगर सॉफ्ट ड्रिंक गलती से गर्म हो जाती है, हीट हो जाती है, इसका टेम्परेचर बढ़ जाता है सर, है ना, तो क्या होता है सर, इसमें डिसॉल्व्ड गैस का अमाउंट कम होता है या बढ़ जाता है, ये बताओ। डिसॉल्व्ड गैस का अमाउंट कम होता है या बढ़ जाता है, बताइए बताइए बताइए। गैस, हाँ लिम्का, बहुत बढ़िया, स्प्राइट, पेप्सी, देख रहे हो, कुछ लोग, हाँ कुछ लोग भालू भी लिख रहे हैं।
मम्मी देख ली ना तुम लोगों की, कहीं मम्मी पापा देख ली ना कमेंट में, अच्छा सोते जाओगे बहुत तेज, <laughs> कोई बचाने नहीं आएगा फिर। हाँ फिर घूमते फिरोगे, अरे बचा ले, बचा लो भैया। चलिए तो मेरे को बता, टेम्परेचर अगर बढ़ गया, जैसे मान लो मैं कोल्ड ड्रिंक की बोतल लेके आऊं और उसको धूप में रख दूं, तो उससे फिजीनेस चली जाएगी ना सर, उससे फिजीनेस चली जाएगी, और फिजीनेस चली जाएगी इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी क्या होती है, मैं जो पूछते जा रहा हूं उसको बताते जाना, टेम्परेचर बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी क्या होती है सर, कम हो जाती है। फिर अगला एग्जाम्पल, अगर मैं आपको बोलूं, अगर मैं आपको बोलूं कि सर इसको ठंडा कर रहे हैं, मतलब टेम्परेचर कम कर रहे हैं, तो सॉल्युबिलिटी पे क्या असर पड़ेगा, तो सॉल्युबिलिटी पे क्या असर पड़ेगा बताइए। अगर हम इसको ठंडा कर रहे हैं, टेम्परेचर कम कर रहे हैं सर, क्या कर रहे हैं भैया, ठंडा कर रहे हैं और टेम्परेचर कम कर रहे हैं, बताइए क्या असर पड़ेगा, बोलो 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 बोलो। तो आप बोलोगे सर इस केस में सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी। फिर अगले पॉइंट पे अगर हम चले, फिर अगले पॉइंट पे अगर हम चले, अगले पॉइंट पे अगर हम चले, तो मैं आपसे बोलूं कि देखो प्रेशर बढ़ाएंगे तो क्या असर पड़ेगा। तो तुम्हें पता है ना कोल्ड ड्रिंक की जितनी भी बोतल होती है जब उसको खोलते हैं तो एक फिज साउंड आता है करके खुलता है, पता है क्यों? क्योंकि हाई प्रेशर पे पैक किया जाता है। तो आपको पता है सर प्रेशर बढ़ाने से भी सॉल्युबिलिटी क्या होगी, प्रेशर बढ़ाने से भी सॉल्युबिलिटी क्या होगी, बढ़ेगी, है ना। प्रेशर बढ़ाने से भी सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी और प्रेशर कम करने से सॉल्युबिलिटी घट जाएगी। तभी मम्मी या पापा या घर पे कोई बड़े बुजुर्ग आपको यही कहते हैं कि कोल्ड ड्रिंक का बोतल खोलो तुरंत उसको बंद कर दो, हाँ या ना? बताओ बताओ बताओ, बोलो बोलो बोलो, क्या ये बात सही है, क्या ये बात सही है, क्या ये बात सही है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए आगे अगर हम देखें, आगे अगर हम देखें तो कुछ और बातें मैं आपसे करना चाहता हूं, उसको ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। किसकी बात कर लेते हैं sir? Effect of temperature, effect of temperature. तो इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की अगर हम बात करें, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की अगर हम बात करें, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की, तो होता क्या है, जब कभी भी किसी गैस को हम किसी लिक्विड में मिलाते हैं, जब कभी भी किसी गैस को हम लिक्विड में मिलाते हैं तो ये क्या बना के देता है सर, ये आपको बना के देता है, जब कभी किसी गैस को लिक्विड में मिलाते हैं तो ये आपको बना के देता है सॉल्यूशन। और इस सॉल्यूशन के लिए जो डेल्टा एच है ना सर, इस सॉल्यूशन के लिए जो डेल्टा एच है वो नेगेटिव होता है। डेल्टा एच नेगेटिव होने के कारण, डेल्टा एच नेगेटिव होने के कारण जब टेम्परेचर बढ़ाया जाता है तब सॉल्युबिलिटी कम हो जाती है सर। जब टेम्परेचर बढ़ाया जाता है तब आप समझ लो ये इक्विलिब्रियम टाइप का है, तो रिएक्शन बैकवर्ड आती है, तो उस केस में सॉल्युबिलिटी क्या हो जाती है, उस केस में सॉल्युबिलिटी क्या हो जाती है सर, उस केस में सॉल्युबिलिटी कम हो जाती है। और जब टेम्परेचर कम किया जाता है उस केस में सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है, उस केस में सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है सर।
सीधी बात है। अब मैं अगर आपसे पूछूं, अब म-, अगर मैं आपसे पूछूं एक सवाल, अच्छा ठीक है ठीक है समझ गया मैं, इसको वापस ऐसे कर लेता हूं सर, है ना, एरो नीचे कर लेता हूं, आप खुश हो जाओगे तुम, अब हैप्पी, ठीक है सर। अगर मैं बात करूं, हाँ रॉन्ग सर, ब्लाडर कर दिया एक बच्चा, भाई मैं क्या कहूँ, लिखते हैं आप लोग ऐसे हैं, ब्लंडर को एक बच्चा लिख रहा है एक बारी, लोग ऐसे हैं, ब्लंडर को एक बच्चा लिख रहा है एक बारी, बैच में पढ़ा रहा था तो ब्लंडर को एक बच्चा लिखता सर ब्लाडर कर दिया, ब्लंडर की जगह लिखता सर ब्लाडर कर दिया सर। <laughs> मैंने बोला वाह यार, ठीक है भाई, समझ गए समझ गए। तो यहाँ पे याद रखना, टेम्परेचर बढ़ाएंगे सॉल्युबिलिटी कम होगी, टेम्परेचर कम करेंगे सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। उसके बाद अगले पेज पे हम चलेंगे, अगले पेज पे चलेंगे और हम बात करेंगे इफेक्ट ऑफ, या यहाँ पे लिख लेता हूँ, बात अगले पेज पे करेंगे, effect of solubility on pressure, effect of solubility on pressure, on pressure. और इस पूरे, इस पूरे कहानी को, इस कहानी को, इस कहानी को समझाने वाले व्यक्ति का नाम था हेनरी अंकल। इस कहानी को समझाने वाले अंकल का नाम था हेनरी अंकल। तो हमने हेनरी अंकल के नाम पे लॉ बना दिया जिसका नाम है हेनरीज लॉ। क्या बना दिया सर? इसको हेनरीज लॉ से हम डील करते हैं। हेनरी लॉ मतलब हमें यही बताता है कि प्रेशर का क्या इफेक्ट होगा ऑन सॉल्युबिलिटी। हेनरीज लॉ हमें यही बताता है कि प्रेशर का क्या इफेक्ट होगा ऑन सॉल्युबिलिटी। फटाफट बता दो, यहां तक अगर बातें समझ में आ रही तो एक बारी दिल बना दीजिए और सी के एल के साथ दिल बना दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। सी के एल के साथ दिल बना दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। सी के एल के साथ दिल बना दीजिए, फिर हेनरीज लॉ के साथ हम चैप्टर को आगे लेके चलते हैं सर। सी के एल और दिल बना दीजिए फटाफट, तुरंत बना दो भैया। चलिए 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 भैया, चलिए फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अब इसकी हम बात करेंगे आगे हेनरीज लॉ। हेनरी लॉ क्या कहता है सर? तो मान लो हमारे पास एक कंटेनर, मैं पहले आपको दिखाता हूं, है ना, लॉ का स्टेटमेंट तो नॉट सो इंपॉर्टेंट, मैं आपको दिखाता हूं। जैसे इस कंटेनर में हमारे पास एक लिक्विड है, इस कंटेनर में हमारे पास क्या है सर, एक लिक्विड। इस कंटेनर में हमारे पास एक लिक्विड है, ठीक है। लिक्विड के ऊपर एक गैस पार्टिकल है। लिक्विड के ऊपर क्या है सर, एक गैस पार्टिकल। लिक्विड के ऊपर एक गैस पार्टिकल है, ठीक है। अब इस लिक्विड की अगर मैं चर्चा करूं तो इस लिक्विड में भी गैस सॉल्युबल होगा थोड़ा बहुत, इस लिक्विड में भी गैस थोड़ा बहुत तो सॉल्युबल होगा सर, इस लिक्विड में भी गैस पार्टिकल थोड़ा बहुत तो सॉल्युबल होगा। तो हेनरी अंकल कहते हैं, हेनरी अंकल कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा, हेनरी अंकल क्या कहते हैं कि partial pressure, partial pressure of any gas in liquid, Henry uncle कहते हैं कि partial pressure of any gas in liquid is directly proportional to mole fraction of that gas, है ना। Partial pressure of any gas is directly proportional to mole fraction of that gas. अब ये P गैस क्या है सर? ये P गैस यहाँ पे पार्शियल प्रेशर है, प्रेशर ऑफ गैस है सर। P गैस का मतलब ये प्रेशर ऑफ गैस है और मोल फ्रैक्शन यहाँ का X गैस जो है वो mole fraction of gas in liquid है, mole fraction of gas in liquid है सर, ये ध्यान रखिएगा। तो यहां से अगर हम आगे लिखें तो हम लिखेंगे पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस जो है ये बराबर हो जाता है किसके, K H into mole fraction of that gas के, K H into mole fraction of that gas के। और यहाँ पे दो तीन बातें जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूं, उसको ध्यान से सुनिएगा सर। यहाँ पे पी गैस का मतलब क्या है सर? यहाँ पे की पी गैस का मतलब है partial pressure of that gas. P gas का मतलब क्या है? Partial pressure of that gas, partial pressure of gas above liquid, कहीं पे नहीं सर, लिक्विड के ऊपर कितना है, लिक्विड के ऊपर गैस का पार्शियल प्रेशर कितना है वो, ठीक है, लिक्विड के ऊपर गैस का पार्शियल प्रेशर है वो कितना है। और उसके साथ अगर हम एक्स गैस की बात करें तो X gas is mole fraction of gas, mole fraction of gas, mole fraction of gas in liquid state, gas in liquid state, in liquid state या लिक्विड है ना, इन लिक्विड। यहां का mole fraction sir, mole fraction liquid phase का, मोल फ्रैक्शन लिक्विड वाले पार्ट का, पार्शियल प्रेशर ऊपर वाले गैस पे जो ऊपर प्रेशर लग रहा है इसको हम कहते हैं। और के एच यहां पे क्या है sir? K H is Henry's constant, K H is Henry's constant. इसको हेनरीज कांस्टेंट या फिर हेनरीज, हेनरी लॉ कांस्टेंट बोला जाता है। क्या बोला जाता है सर? या तो हेनरी कांस्टेंट बोल लो या फिर हेनरी लॉ कांस्टेंट। इसको क्या बोलते हैं सर? हेनरी लॉ कांस्टेंट। इसको कॉपी कर लीजिए, फिर हम आगे इस पे कुछ और बात करते हैं। इसको कॉपी कर लीजिए, फिर हम आगे कुछ और बात करते हैं, ठीक है। बताइए बताइए। फिर अगर आपसे कोई पूछे कि सर ये हेनरी लॉ, फिर अगर आपसे कोई पूछे कि ये हेनरी लॉ कांस्टेंट किस किस चीजों पे डिपेंड करता है, तो याद रखना ये तीन बातों पे डिपेंड करता है, तीन बातों पे। सबसे पहला, सबसे पहली बात जिस पे डिपेंड करता है वो nature of solute, nature of solute. दूसरे की अगर हम बात करें nature of solvent, nature of solvent. तीसरे पॉइंट की अगर हम चर्चा करें, तीसरे पॉइंट जिस पे डिपेंड करता है दैट इज टेम्परेचर, ये भी याद रखना, दैट इज टेम्परेचर, ठीक है। ये तीन बातों पर डिपेंड करता है, nature of solute, nature of solvent और टेम्परेचर। जैसे कुछ गैसेज होती हैं, है ना, why not when pressure, why not when pressure क्या है सर? डेल्टा क्या होता है? डेल्टा कहां लिख दिया भाई, डेल्टा तो कहीं लिखा ही नहीं है, देख रहे हो। डेल्टा क्या होता है सर? डेल्टा वो होता है जहां नदी चारों तरफ से गुजरती है और बीच में जमीन का टुकड़ा होता है, हाँ, उसको डेल्टा कहते हैं। सुंदरबन, गजब।
बहुत बढ़िया। डेल्टा क्या होता है, वाह। <laughs> चलिए, तो nature of solute, nature of solvent और टेम्परेचर पे ये डिपेंड करता है। Nature of solute, nature of solvent है ना, ये इस पे डिपेंड करता है। समझ गए मेरी बात? बताइए बताइए बताइए। डेल्टा एच प्रीवियस पेज में। अबे भाई तुम लोग ईमानदारी से बताओ यार, आठवीं नौवीं के बच्चे तो नहीं हो ना? कौन से क्लास के हो जल्दी जल्दी बताओ, कौन से क्लास के हो जल्दी बताओ तुम लोग, कौन से क्लास के बच्चे बैठे हुए हैं अपनी क्लास बता दो एक बार। हाँ मेरे को तो लग रहा है दो चार चौथी पांचवी के भी बैठे हुए हैं। फोर एंड फाइव के कौन है? बोलो बोलो बोलो, फोर एंड फाइव के कौन है? बोलो बोलो बोलो। अबे डेल्टा क्या होता है? ये एंथैल्पी है भाई, ये एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन है। अब एंथैल्पी लिख दूंगा तो पूछोगे एंथैल्पी क्या होता है? हट, ऐसे थोड़ी होता है यार कि सर कुछ भी पूछ लेंगे। सर PW क्या है सर, ऐसे पूछो सर वो PW उधर लोगो बना है सर। गजब आदमी हो यार, <laughs> गजब गजबे आदमी हो एकदम, तबाही मचा रखी है। हाँ बीच बीच में ऐसे बोल रहे होंगे कि भाई भाई तुम देख लो थोड़ी देर, अपना छोटा भाई ऐसा है बोला इधर आओ चल तुमको आज लेक्चर दिखाएंगे, थोड़ा देर तुम देख लो। <laughs> गजब गजब गजब। तो देखो ध्यान से, फिर मैं रिपीट कर रहा हूं सर, ध्यान से सुनिएगा। Nature of solvent, nature of solute और साथ में टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। जैसे अगर मैं एक एग्जांपल दूं, जैसे मैं एक आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं एग्जांपल के लिए, अगर मैं आपसे पूछूं एग्जांपल के लिए, अगर मैं आपसे पूछूं कि अमोनिया की सॉल्युबिलिटी, अमोनिया गैस की सॉल्युबिलिटी, अमोनिया गैस की solubility in water, in water ये कितनी होगी सर? तो याद रखना अमोनिया गैस की सॉल्युबिलिटी पानी में इन्फिनाइट होती है सर, मतलब बहुत ज्यादा, very very high. Ammonia gas की सॉल्युबिलिटी पानी के अंदर क्या होती है सर? वेरी वेरी हाई, बहुत ज्यादा होती है सर। पता है क्यों? क्योंकि ये भी पोलर, ये भी पोलर, ये दोनों मिलते हैं, इसमें भी एच बॉन्ड, इसमें भी एच बॉन्ड, तो ये क्या करते हैं सर, NH3 जब पानी के साथ मिलता है तो बस मिलता नहीं है, रिएक्ट कर जाता है और अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड के बनने के कारण, अमोनियम हाइड्रोक्साइड के बनने के कारण, अमोनियम हाइड्रोक्साइड के बनने के कारण क्या होता है सर, ये मतलब जितना पानी है उतना अमोनिया घुल जाएगा सर, रुकेगा ही नहीं, रुकेगा ही नहीं सर, रोक ही नहीं सकते, रोक ही नहीं सकते। और बाकी सॉल्युबिलिटी का एक और कॉन्सेप्ट है, उसको यहां लिख देता हूं, ये यहां पे अभी थोड़ा सा मेंशन कर ही लेते हैं। सॉल्युबिलिटी के टर्म्स में एक बड़ी फेमस लाइन चलती है, that is like dissolves like, like dissolves like, like dissolves like. इसका क्या मतलब है सर? इसका मतलब यह है कि पोलर सॉल्वेंट, जैसे मान लो यहां पे बोला सॉल्वेंट, यहां पे मैंने बोला सॉल्यूट, है ना। अगर मान लो ये भी पोलर है, अब पोलर का मतलब मत पूछना सर, पोलर का मतलब क्या होता है, है ना, हाँ ठीक है, तो पोलर अगर सॉल्वेंट भी पोलर है और सॉल्यूट भी पोलर है, अगर ये पोलर है और ये भैया नॉन पोलर है, ये भैया क्या है सर, नॉन पोलर है, ये नॉन पोलर है और ये भाई साहब पोलर है, ये नॉन पोलर है और ये भाई साहब पोलर है, और दोनों आखिरी केस में दोनों ही नॉन पोलर है, आखिरी केस में दोनों ही नॉन पोलर हैं, तो इस केस में अगर तुमसे सॉल्युबिलिटी पूछी जाए, इस केस में अगर तुमसे सॉल्युबिलिटी पूछी जाए तो आप बोलोगे सर इस केस में ये सॉल्युबल होगा, इस केस में सॉल्युबल नहीं होगा, इस केस में सॉल्युबल नहीं होगा, इस केस में भी सॉल्युबल होगा। लाइक डिसॉल्व लाइक का मतलब है पोलर पोलर को डिसॉल्व करता है, नॉन पोलर नॉन पोलर को डिसॉल्व करता है। ठीक है, बताइए क्लियर है क्या? बताइए बताइए बताइए, क्या ये बात क्लियर है? बताइए। अगली बात, अगली बात जो मैं आपको बताता हूं उसको ध्यान से सुनिएगा, है ना। अगली बात अगर हम बात करें उसको ध्यान से सुनिएगा कि सर अगली चीज अगर आप ध्यान से देखिएगा तो उसको बड़े आराम से और बड़े इत्मीनान से ध्यान से देखिएगा। ये सुनिएगा क्या कि जैसे मान लो मैंने non polar non polar solvent लिया और पोलर पोलर सॉल्वेंट लिया, तो ये याद रखना जैसे ये भी पोलर था ये भी पोलर था, तो इन दोनों ने आपस में एक दूसरे को सॉल्युबल किया, बट इसकी सॉल्युबिलिटी बहुत ज्यादा है। क्यों? उसका पीछे रीजन ये कि ये रिएक्ट कर जा रहे हैं, रिएक्टिंग मिक्सचर्स हैं। चलिए अब अगर हम हेनरीज लॉ पे चले वापस, अब अगर हम हेनरीज लॉ पे चले वापस, तो हेनरी लॉ हमारे पास क्या था सर? हेनरी लॉ हमारे पास था, यहाँ पे फिर से लिखता हूँ, उसको ध्यान से देखिएगा, फिर सवाल करेंगे हेनरी लॉ पे। हेनरी लॉ हमारे पास था कि partial pressure of any gas है ना, ये बराबर होता है किसके? ये बराबर होता है K H into mole fraction of that gas. ये बराबर होता है किसके? K H into mole fraction of that gas. समझ गए क्या मेरी बात को? बताइए, ये बराबर किसके होता है sir? K H into mole fraction of that gas. Clear है ये बात? ठीक है सर। यहां पे अगर आप देखेंगे, यहां पे अगर आप देखेंगे तो के एच की अगर हम बात करें तो K H is directly proportional to temperature. Very very important point, K H is directly proportional to temperature, K H is directly proportional to temperature, ये भी याद रखना, proportional to temperature, proportional to temperature. अगले पॉइंट की अगर हम चर्चा करें, अगले पॉइंट की अगर हम चर्चा करें तो अगले पॉइंट को ध्यान से देखिएगा, मैं ग्राफ बना के दिखाता हूं। जैसे मान लो ये है, ये यहां पे मैंने क्या किया सर, यहां पे मैंने लिखा, यहां पे मैंने लिखा पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस, है ना, और यहां पे मैंने लिखा mole fraction of that gas in liquid state. तो आप देखेंगे इन दोनों के बीच में अगर हम इसको प्लॉट करें तो ये इसको हमने वाई एक्सिस पे रखा है, इसको हमने एक्स एक्सिस पे रखा है, तो ये वाई बराबर एम एक्स का ग्राफ है। इसका मतलब straight line passing from origin, इस तरीके से ये ग्राफ होगा sir, straight line passing from origin. मान लो, मान लो, मान लो अगर हम बात करें कि ये T1 टेम्परेचर पे ग्राफ है और ये T2 टेम्परेचर पे ग्राफ है, तो कंपेयर T1 एंड T2। एक सवाल आपसे पूछेगा कंपेयर T1 एंड T2, बताइए T1 T2 में कौन बड़ा है? कंपेयर T1 एंड T2, फटाफट बताइए T1 और T2 में कौन सा ज्यादा बड़ा है? बोलिए बोलिए बोलिए।
बोलिए बोलिए बोलिए, बताइए T1 और T2 में कौन बड़ा है? तो आप बोलेंगे सर देखो, जिसका KH ज्यादा, जिसका KH ज्यादा, KH ज्यादा उसका टेम्परेचर ज्यादा, पहली बात तो ये ध्यान में रखना है। और इस ग्राफ के लिए अगर हम देखें तो इसके लिए स्लोप हमारे पास क्या होगा सर? स्लोप जो है वो KH के बराबर है, स्लोप ही तो है ना KH, M बराबर KH। तो आप बोलेंगे यहां पे अगर हम बात करें ये है KH at temperature T1, ये है KH at temperature T2, तो आप बताइए कौन सा स्लोप ज्यादा है सर? ये है KH at temperature T2, कौन सा स्लोप ज्यादा है? तो आप यहां पे बोलेंगे sir KH2 is greater than KH2 is greater than KH1। इसका मतलब this implies that T2 is greater than T1, सीधा। तो आंसर अगर हमसे पूछा है कि कंपेयर T1 T2, तो आप बोलेंगे sir T2 is greater than T1, T2 बड़ा है किससे? T1 से। ऐसे डायरेक्ट सवाल आपसे पूछे जाएंगे, ऐसे डायरेक्ट सवाल आपसे पूछे जाएंगे सर, ठीक है। बताइए कोई डाउट इसमें? बोलिए, बोलो भाई। चलिए एक सवाल करें, एक सवाल करें। T2 बड़ा है, बड़ा है, बड़ा है, बहुत बढ़िया। एक सवाल करते हैं इसको, अगर आपने कॉपी कर लिया तो फटाफट लिख दीजिए CKL। फिर एक बढ़िया सा बेहतरीन सवाल करते हैं जिससे आपको थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो जाए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए फटाफट एक सवाल करते हैं, फटाफट एक सवाल करते हैं। सर स्टार्ट राउल्ट्स लॉ। अरे क्यों टेंशन ले रहे हो, अभी आएंगे ना सब पे, क्यों टेंशन, बस खत्म हो गया सर, इसके बाद राउल्ट्स लॉ वाला पोर्शन ही आएगा। टेंशन मत लो कि 8-10 घंटे पढ़ाऊंगा नहीं, जल्दी करेंगे सर। बाकी मंजिल सीरीज और इस मंजिल सीरीज में बस डिफरेंस यही है कि हम कोशिश करेंगे काम हमें जल्दी करना है और ज़्यादा इफेक्टिव करना है। और ऐसा नहीं कि यहाँ पे पढ़ लोगे तो एडवांस में कुछ नहीं होगा ना भाई, एक बार पढ़ के जाओ, एडवांस का पेपर सॉल्व करना, देखना आंसर आएगा कि नहीं आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सर। इसके बाद अगर मैं आगे बात करूँ, एक सवाल करते हैं फटाफट, एक छोटा सा क्वेश्चन है कि, अ, for solubility of N2, for solubility of N2 in water KH is equals to 10 की पावर 5 बार, KH is equals to 10 की पावर 5 बार। KH की वैल्यू कितनी है सर? 10 की पावर 5 बार, ठीक है। तो आपसे पूछा है find, find the moles of, find the moles of.
Find the moles of N2 dissolved in N2 dissolved in 20 mole water, 20 mole water if, if the P atmosphere या atmospheric pressure, if atmospheric pressure, if atmospheric pressure या ऐसे लिख देते हैं सीधा, छोड़ा एटमॉस्फेरिक प्रेशर देके अभी तुम्हें परेशान नहीं करता हूं। If partial pressure of N2, if partial pressure of N2 is 0.5 bar, if partial pressure of N2 is 0.5 bar। फटाफट करिए और इसको सॉल्व कीजिए, फटाफट करिए और इसको सॉल्व कीजिए। सर प्रेशर का टर्म में बता दो, प्रेशर के टर्म में तो पहले बात की थी ना यार। चलिए फटाफट इसको कीजिए। तो ऐसे सवालों को करने के लिए हमें पहले हेनरी लॉ लगाना पड़ेगा। हेनरी लॉ क्या कहता है सर? हेनरी लॉ कहता है पार्शियल प्रेशर ऑफ N2 जो है ये बराबर किसके होगा सर? ये बराबर होगा KH into mole fraction of N2, और ये मोल फ्रैक्शन ऑफ N2 जो है ये कहां पे होगा सर? लिक्विड के अंदर। अब लिक्विड के अंदर बात करें तो हमारे पास हमें ऐसा दे रखा है, देखो ध्यान से, ये हमारे पास लिक्विड है सर, ये हमारे पास लिक्विड है पानी है ना, ये हमारे पास क्या है सर? पानी है। ये हमारे पास क्या है भैया? पानी, ठीक है। इस पानी के ऊपर, इस पानी के ऊपर यहाँ पे N2 gas है, इस पानी के ऊपर यहाँ पे N2 gas है, और इस N2 gas का पार्शियल प्रेशर जो है, इसका पार्शियल प्रेशर जो है वो है 0.5 बार, इसका पार्शियल प्रेशर 0.5 बार है। इसका पार्शियल प्रेशर कितना है सर? 0.5 बार। और यहां पे हमसे मोल फ्रैक्शन ऑफ H2O पूछा है, मोल फ्रैक्शन ऑफ H2O से हमें मिल जाएगा नंबर ऑफ मोल्स। कैसे? तो मोल फ्रैक्शन ऑफ H2O की अगर हम बात करें तो हम पार्शियल प्रेशर ऑफ N2 को ऐसा लिख सकते हैं, ये बराबर हो जाएगा KH into mole fraction of N2 can be written as number of moles of N2 divided by number of moles of N2 plus number of moles of water. और जनरली मैं आपको ये बता दूं कि हमारे पास जितने भी सिलेब, हमारे पास जितने भी सॉल्यूशन होते हैं दे आर वेरी डाइल्यूट। क्या होते हैं? Very dilute. तो मैं ये कह सकता हूं कि इसको नेग्लेक्ट किया जा सकता है, इसको है ना नेग्लेक्ट किया जा सकता है सर इसके टर्म्स में। मतलब हम क्या कर सकते हैं sir, number of moles of H2O is much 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 higher than number of moles of N2। ऐसा होगा, ऐसा होता है सर। तो आप देखोगे पार्शियल प्रेशर ऑफ N2 कितना है सर? 0.5 बार। मैं इसको 5 इंटू टेन की पावर माइनस वन लिख लेता हूं। ये किसके बराबर है सर? KH के। KH की वैल्यू है 10 की पावर 5 है ना। ये मल्टीप्लाई किससे कर देंगे सर? तो आप ऊपर लिखोगे number of moles of N2 से, नीचे लिखोगे number of moles of H2O जो कि है 20। इसको इधर भेजते हैं, इसको इधर भेजते हैं, तो हमारे पास finally number of moles of N2 कितना आ जाएगा भैया? बोलो बोलो बोलो। तो आप बोलोगे सर ये हो गया 20 इंटू 5 इंटू टेन की पावर माइनस वन और डिवाइडेड बाई टेन की पावर माइनस फाइव, तो मल्टीप्लाई कर देंगे टेन की पावर माइनस सिक्स से। ये जीरो और ये जीरो कट जाएगा, पांच दूनी दस, तो ये हो गया दस इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, और इसको आगे सॉल्व करेंगे तो ये सीधा सीधा आ गया टेन की पावर माइनस फाइव मोल्स। समझ में आई बात? बताइए कितने लोगों को ये सवाल क्लियर हो गया और हेनरी लॉ से आगे कोई भी सवाल आएगा तो उसको बड़ी आसानी से कर लेंगे। कितने लोगों को ये सवाल एकदम क्लियर हो गया और हेनरी लॉ से आगे कोई भी सवाल आएगा तो बड़ी आसानी से कर लेंगे? सर बताइए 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 बताइए, बोलो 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 बोलो, बताइए सर, दोबारा समझा दो। कुछ नहीं सर, देखो क्या होता है, जब हमने इस फॉर्मूले को लिखा ना तो इस फॉर्मूले में हमें number of moles of N2 पूछा था, तो number of moles of N2 mole fraction of N2 से आएगा। मोल फ्रैक्शन ऑफ N2 किसके बराबर होता है? Number of moles of N2 divided by number of moles of N2 plus number of moles of पानी। अब यहाँ पे इसको हमें नेग्लेक्ट करना पड़ता है सर। इसको नेग्लेक्ट करने के पीछे का रीजन क्या है? इसको नेग्लेक्ट करने के पीछे का एक सिंपल सरल सा रीजन है कि सर, इसको नेग्लेक्ट करने के पीछे एक सिंपल और सरल सा रीजन है कि सर, अ, ये हमारे पास, अ, बहुत कम है, देख लो इसके मोल टेन की पावर माइनस फाइव है, सामने वाले के बीस हैं, तो कैसे ही तुम इसको इक्वेट कर लोगे, कैसे ही तुम इसको इक्वेट कर लोगे सर, पॉसिबल ही नहीं है ना। बताइए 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 बताइए, क्या ये बात क्लियर है? बोलो फटाफट, क्या ये बात क्लियर है? बताइए। एक सवाल और करें JEE Mains का, एक सवाल और करते हैं JEE Mains का। चलिए एक सवाल करते हैं JEE Mains का फटाफट। ये सवाल है JEE Mains 2022। सारे के सारे ऐसे जो ब्लू येलो कलर के सवाल होंगे वो सभी JEE Mains 2022 के सवाल होंगे सर, है ना। एक सवाल हम करते हैं JEE Mains 2022 का, ये थोड़ा सा और बेहतरीन सवाल है। क्यों? क्योंकि इसमें एक कॉन्सेप्ट और लगेगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। क्या है, ध्यान से देखिए। If O2 is bubbled through water at 303 Kelvin, the number of millimoles of O2 gas that dissolved in 1 liter of water is, nearest integer में बताना है। Henry law constant for O2 हमें दे रखा है 446.82 kilo bar and partial pressure of O2 हमें इतना दे रखा है। बताइए कैसे करेंगे सर, बताइए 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 सर। थर्ड स्टेप रॉन्ग, देख लेते हैं कुछ रॉन्ग कर दिया होगा। क्या रॉन्ग कर दिया सर थर्ड स्टेप, बोलो ना। ये ऐसा था, 20 इधर मल्टीप्लाई किया है, इसमें रॉन्ग क्या यार बोल, देख लेते हैं यार, मैं पूरा मल्टीप्लाई करके दिखा देता हूँ, वैसे आंसर वही आएगा, है ना। इसकी अगर हम बात करें तो तुम ज़्यादा ज़्यादा एक जीरो काट दोगे यहाँ से, तो 4 बोलोगे, ठीक है सर। अब इसको 2 को मल्टीप्लाई करके लेके जाते हैं, तो number of moles of N2 जो है, number of moles of N2 जो है वो उधर जाके कितना हो जाएगा सर, टू इंटू फाइव इंटू टेन की power minus one divided by ten की पावर।
फोर, ठीक है, क्लियर है। इसको आगे सॉल्व करें तो ये टेन हो जाएगा, टेन से टेन कट गया तो आंसर आ गया टेन की पावर माइनस फोर। यही आ रहा है क्या, टेन की पावर माइनस फोर आ रहा है? अब ठीक है, बताइए सर क्यों नेग्लेक्ट कर रहे हो? अबे नेग्लेक्ट इसलिए कर रहे हैं कि पानी का जो मोल है ये बीस मोल है, पानी बीस मोल है इसमें, और N2 के जो इसमें मोल है, number of moles of N2, ये टेन की पावर माइनस फोर है। देख लो यार ये सही आया है, टेन की पावर माइनस फोर मोल्स है, तो डिफरेंस है ना यार, ठीक है। हाँ ब्लाडर हो गया सर, वाह ब्लाडर <laughs> ब्लाडर, ठीक है, अब ठीक है भाई। हाँ चलो आगे आते हैं, इस सवाल को करते JEE Main। ये है JEE Main दो हज़ार बाईस का सवाल, और ये पूरा ये सवाल क्या है सर, पीसीबी टाइप सवाल है। पीसीबी बोले तो प्योर कॉन्सेप्ट बेस्ड, इसमें और कुछ नहीं है sir. Hashtag PCB, Pakistan cricket board नहीं, प्योर कॉन्सेप्ट बेस्ड, एकदम कॉन्सेप्चुअल सवाल है सर। तो ऐसे सवाल में जैसा अभी हमने पीछे किया वैसा ही, जैसा सवाल हमने पीछे किया वैसा ही यहां पे भी करेंगे। क्या करेंगे सर, ध्यान से देखिए, क्या करेंगे सर, बड़े ही ध्यान से देखिए। हमें पता है सर, हमें पता है पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 जो होगा ये किसके बराबर होगा सर, ये KH into mole fraction of O2 के बराबर होगा, KH into mole fraction of O2, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन है ना। अब अगर हम आगे बात करें, पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 हमें दे रखा है जीरो पॉइंट नाइन टू, ये किसके बराबर है, KH, KH की वैल्यू हमें दे रखी है इतना किलो बार, तो हम लिखेंगे forty six point eight two into ten की पावर थ्री, बार में दोनों आ गए सर, हाँ बिल्कुल सही है। उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे मोल फ्रैक्शन ऑफ O2। अब अगर हम मोल फ्रैक्शन ऑफ O2 की बात करें, यहाँ पे ये भी लिख रखा है assume solubility of water is too small, तो हम सीधा इसको लिखेंगे number of moles of O2 divided by number of moles of O2 plus number of moles of H2O। अब मेरे को बता इसमें से नीचे से क्या हम O2 नेग्लेक्ट कर सकते हैं, हाँ या ना बोल। इसमें से नीचे से O2 नेग्लेक्ट कर सकते हैं, हाँ या ना? तो आप बोलोगे yes sir, very easily, we can very easily neglect. तो यहां से इसको नेग्लेक्ट कर दिया सर, इसको नेग्लेक्ट कर दिया। इसको नेग्लेक्ट करने का मतलब है फिर सीधा सीधा हमारे पास हमारा आंसर क्या आएगा वो लिख लेता हूं। Number of moles of O2 जो है ये किसके बराबर आएगा सर, देखिए ध्यान से, ये बराबर आएगा zero point nine two divided by forty six point eight two into ten की पावर थ्री, और ये नंबर ऑफ मोल्स ऑफ पानी ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो multiplied by number of moles of पानी। एक बार नंबर ऑफ मोल्स ऑफ पानी निकाल लेते हैं। हमें दे रखा है volume of water, volume of water जो है ये एक लीटर है। पानी की जो डेंसिटी होती है, डेंसिटी ऑफ वाटर इज, आपको पता है सर, वन किलोग्राम पर लीटर या फिर वन ग्राम पर एमएल, दोनों एक ही बात है। इसका मतलब पानी हमारे पास एक केजी है। एक लीटर पानी का मतलब एक किलोग्राम पानी। एक किलोग्राम पानी में नंबर ऑफ मोल्स ऑफ पानी कितने होंगे, तो गिवन वेट जो कि है हजार ग्राम, एक किलोग्राम को कन्वर्ट किया ग्राम में और इसको डिवाइड कर दिया इसके मोलर मास से, दैट इज एटीन। तो हम यहां पे नंबर ऑफ मोल्स ऑफ पानी के जगह थाउजेंड बाई एटीन लिख देंगे सर। क्या लिख देंगे, थाउजेंड बाई एटीन। सर ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए किया क्योंकि मैं ना एक साथ सबको सॉल्व नहीं करना। अब मैं सॉल्व करूंगा, अभी तक मैं सॉल्व करने से बच रहा था, अब मैं सबको एक साथ सॉल्व कर दूंगा। तो देखो ये थाउजेंड से थाउजेंड कट गया, फाइनल आंसर हमारे पास जो आएगा, फाइनल आंसर जो हमारे पास आएगा ये आएगा 0.92 डिवाइडेड बाई 46.82 इंटू 18। फटाफट बता दो ये कितना आ रहा है सर, फटाफट बता दो ये कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, कितना आ रहा है। Y ten raise to power three. अबे किलो बार दिया है ना, के बार, kilo bar, kilo bar, kilo bar, kilo bar. हाँ चलिए देखते हैं फटाफट ये क्या हो गया। एक बार मैं कैलकुलेटर देवता को प्रकट कर लेता हूं आंसर निकालने के लिए। वैसे आप कैलकुलेट कर लेंगे सर, आपका कैलकुलेशन मेरे से ऑब्वियसली ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, शायद होना, बट होना जरूर चाहिए, क्योंकि भाई तुम लोग तो डेली इसी में चलते हो ना, डेली कैलकुलेट करते हो। इतना डिवाइडेड बाई 18, तो ये कितना आ गया सर, ये आ गया 0.00109, है ना। ये कितना आ गया सर, 0.00109 मोल्स आया सर। ये क्या आया, मोल्स। हमें मोल्स नहीं पूछा, हमें मिली मोल्स पूछा है। तो अगर लीटर से मिली लीटर निकालना होता है तो हजार का मल्टीप्लाई करते हैं, मोल से मिली मोल निकालना पड़ेगा तो भी हजार का मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा 0.00109 इंटू थाउजेंड मिली मोल्स, और इसका आंसर क्या आ जाएगा सर, पॉइंट तीन प्लेस खिसक के आ जाएगा 1.09 मिली मोल, और 1.09 मिली मोल का मतलब आंसर इसका हो जाएगा, इस सवाल का जो आंसर है, इस सवाल का जो आंसर है, इस सवाल का जो आंसर है वो हो जाएगा 1 मिली मोल। कितने लोगों ने सही आंसर निकाल लिया था, फटाफट एक बार दिल बना दे, JEE Main जे एम दिल बना दे। जितने लोगों ने इसका आंसर सही निकाला था और अच्छे से कैलकुलेट करके वो जे एम और दिल बना दे कि ऐसे ही सवाल पूछे जाएंगे सर, कोई रॉकेट साइंस नहीं पूछा जाएगा। ऐसे ही सवाल पूछे जाएंगे सर, कोई भी रॉकेट साइंस वाला सवाल नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि नियरेस्ट इंटीजर बोला है तो हम इसको 1.1 करेंगे और 1.1 का नियरेस्ट इंटीजर 1 ही होता है। बताइए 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 बताइए, बोलो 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 बोलो, बताइए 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 बताइए, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, बोलो। अबे एक लीटर पानी का वॉल्यूम एक लीटर है, मतलब थाउजेंड एम एल है, तो वजन भी थाउजेंड ग्राम होगा। बहुत बढ़िया। अब देखो कितने इजी सवाल है सर, कितने इजी सवाल है। इस सवाल में कोई रॉकेट साइंस नहीं था, मैं यही बताना चाहता हूं, कोई रॉकेट साइंस इसमें नहीं था सर, एकदम सिंपल सा सवाल था, सरल सा सवाल था। चलिए आगे, टेम्परेचर इसलिए दिया है क्योंकि बताना चाह रहा है कि टेम्परेचर कांस्टेंट है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि टेम्परेचर दिया है तो कहीं तो लगेगा, अबे बताना चाह रहा है कि कांस्टेंट टेम्परेचर पे पूरा काम कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, इसके बाद हम आगे चलते हैं। अच्छा, कुछ लोग परेशान है कि सर आपने डेंसिटी कैसे ले लिया, तो पानी की डेंसिटी उतनी ही होती है, पानी की डेंसिटी उतनी ही होती है भाई। तुम में से कितने लोगों को Dalton law of partial pressure पता है, जल्दी बता दो। तुम में से कितने लोगों को Dalton law of partial pressure पता है, जल्दी से बता दो। बताइए बताइए बताइए। सर ये सवाल एनसीईआरटी का है। हाँ बिल्कुल एनसीईआरटी से उठा के सवाल पूछता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। JEE Main तो पूछ ही देता है सर। चलिए, Dalton law of partial pressure पता है तो एक सवाल दे रहा हूं, उसको ध्यान से करिएगा। एक सवाल दे रहा हूं, उसको ध्यान से करिएगा। यहाँ पे हमारे पास पानी है सर, यहाँ पे हमारे पास क्या है सर, पानी।
यहां पे हमारे पास क्या है भैया, पानी। बड़ा मजेदार सवाल दे रहा हूं। और इसके ऊपर हमारे पास एयर है सर, इसके ऊपर हमारे पास एयर है सर। क्या है यहां पे? एयर है सर, ठीक है, यहां पे एयर है। आपसे पूछा है, आपसे पूछा है क्वेश्चन, आपसे पूछा है नंबर ऑफ मोल्स या if if P air is one atmosphere, P air बराबर वन एटमॉस्फेयर, पार्शियल जो प्रेशर ऑफ एयर जो है वो वन एटमॉस्फेयर है, एंड एंड पी एयर जो है वन एटमॉस्फेयर के बराबर है, and mole fraction of N two, mole fraction या ऐसे लिख देता हूं एक्स एन टू कहां पे सर, एयर के अंदर इज 0.8 बराबर 0.8। तब आपको क्या करना है, find find number of moles of N2 dissolved in, number of moles of N2 dissolved in 100 moles of water। बताइए 100 मोल पानी में कितने मोल N2 dissolved होगा? KH आपको दे रखा है 10 की पावर 5 एटमॉस्फेयर। कितना दे रखा है सर? 10 की पावर 5 एटमॉस्फेयर। जल्दी बताइए, तुरंत तुरंत इसको निकाल के बताओ, देखें कौन सही आंसर निकालता है। बोलिए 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 बोलिए, जल्दी बताइए सर, बताइए। तो अगर आप देखेंगे डाल्टन लॉ, अबे डाल्टन लॉ पार्शियल प्रेशर कैसे नहीं पता? अभी थोड़े टाइम पहले तो गैस स्टेट का मैंने देखा सेशन हो रखा है तुम लोगों का, थोड़ी देर पहले ही तो हो रखा है ना यार, बताओ। तो मैं अगर देखूं इसमें ध्यान से देखना, जो मैं बात कर रहा हूं उसको ध्यान से देखना। Dalton law of partial pressure ये कहता है कि अगर दो गैसेस हैं हमारे पास, दो गैसेस हैं हमारे पास, तो पी टोटल जो है, जैसे मान लो यहाँ पे हमारे पास क्या है सर, O2 भी है और N2 भी है, तो Dalton law of partial pressure कहता है कि पार्शियल प्रेशर ऑफ N2 जो है ये बराबर होगा P total into mole fraction of N2 into P total into mole fraction of N2 के। सिमिलरली अगर हमें अगर हमें पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 निकालना है तो ये बराबर होगा P total into mole fraction of O2 के। तो अब मेरे को एक बात बता, हमें सॉल्युबिलिटी किसकी निकालनी है? हमें सॉल्युबिलिटी यहां पे किसकी चाहिए? तो हमें सॉल्युबिलिटी केवल N2 की चाहिए। तो हमें पार्शियल प्रेशर एयर का चाहिए होगा या इसमें से केवल पार्शियल प्रेशर ऑफ N2 चाहिए होगा? पहले ये बोलो, एयर या N2, ए और N, ए और N, एयर और N2, air और N2, ए और N बताइए। तो आप बोलेंगे सर देखो इसमें सिंपल सी बात यह है, इसमें सिंपल सी कहानी यह है कि हमें पार्शियल प्रेशर भी N2 का चाहिए होगा। तो पार्शियल प्रेशर ऑफ N2 जो है ये बराबर किसके हो जाएगा sir, P air into mole fraction of N2। तो आप बोलोगे सर प्रेशर एयर वन है, मोल फ्रैक्शन ऑफ N2 जो है ये 0.8 है, ये 0.8 है, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो N2 का पार्शियल प्रेशर 0.8 एटमॉस्फेयर आ गया। अब हेनरी लॉ लगाएंगे तो हम लिखेंगे P N2 जो है ये किसके बराबर हो जाएगा, K H into mole fraction of N2। और ये मोल फ्रैक्शन है, ध्यान से सुनिएगा, भैया ध्यान से सुनिएगा, गलती यही करोगे चाचा, ये मोल फ्रैक्शन जो है ना, ये मोल फ्रैक्शन एयर के अंदर है। अरे भैया ये वाला मोल फ्रैक्शन 0.8 ये एयर के अंदर था, लेकिन हम यहां जो मोल फ्रैक्शन निकालते हैं क्या ये एयर के अंदर होता है? नहीं ना, आधे लोग यही गलती कर जाते हैं। ये मोल फ्रैक्शन, हम जो मोल फ्रैक्शन निकालेंगे, हमें यहां मोल फ्रैक्शन N2 का निकालना है और ये मोल फ्रैक्शन हमें नहीं पता है सर, यही तो पता करना है। तो हम लिखेंगे पार्शियल प्रेशर ऑफ N2 जो है वो किसके बराबर होगा, दैट इज 0.8, ये बराबर हो जाएगा 10 की power 5 into mole fraction of N2। Mole fraction of N2 का मतलब number of moles of N2 divided by, सीधा लिख दूं नंबर ऑफ मोल्स ऑफ पानी, क्योंकि हमें पता है number of moles of N2 बहुत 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 छोटा है, और नंबर ऑफ मोल्स ऑफ पानी कितना दे रखा है, 100 दे रखा है। कितना दे रखा है भैया, दादा, अंकिल, बताइए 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 कितना दे रखा है हमें? तो नंबर ऑफ मोल्स ऑफ पानी 100 दे रखा है, तो यहां से number of moles of N2 जो है ये आ जाएगा 0.8 मल्टीप्लाइड बाई 100 डिवाइडेड बाई 10 की पावर 5, है ना। ये फाइनल आंसर आ गया 8, ये दो जीरो यहाँ से एक जीरो हटा लेते हैं, फिर 8 लिख देंगे, है ना। ये आ गया 10 की पावर 4, है ना। तो 8 इंटू 10 की पावर माइनस फोर आंसर। समझ गए मेरी बात? तो दोनों मोल फ्रैक्शन डिफरेंट था सर, दोनों मोल फ्रैक्शन डिफरेंट था। ये बात किसको किसको समझ में आ गई? एकदम आग बना दो सर इस सवाल के साथ कि यस सर ये सवाल तो बड़ा मजेदार है। कुछ लोग क्या करेंगे, यही फॉर्मूला लिखेंगे। जो, जो लोग ऐसे डेटा खोजते हैं ना, जो अभी टेम्परेचर बोल रहे थे कि टेम्परेचर क्यों दिया है सर, उसको क्यों नहीं यूज किया, वो लोग ऐसे डेटा खोजेंगे, बोलेंगे ये रहा मोल फ्रैक्शन, ये रहा के एच, आंसर, बर्बाद हो जाएंगे सर। <laughs> खोज के आंसर निकालेंगे, बर्बाद हो जाएंगे सर, ये भी याद रखना। खोजेंगे, आंसर निकालेंगे, बर्बाद हो जाएंगे सर, याद रखना। समझ गया क्या? कितने लोगों को मजा आ गया? एकदम आग बना दो। फिर आगे बढ़ते हैं, कॉपी कर लिया तो सीके लिख दो, फिर हम आगे चलते हैं। हेनरीज लॉ का इतना ही सवाल होते हैं, हेनरी लॉ से यहीं पे घुमा फिर आगे सवाल पूछा जाता है। अब हम आगे बढ़ेंगे, solubility of liquid in liquid. फटाफट कमेंट बॉक्स में, फटाफट कमेंट बॉक्स में एक बार दिल बना दीजिए, एच एल दिल बोले तो हेनरी लॉ का, तो अब एकदम गर्दा उड़ा देंगे सर, कुछ भी पूछ ले, कुछ भी पूछ ले, फ्रंट फुट पे खेलेंगे और सीधा बाउंड्री पार। हाँ, सीधा बाउंड्री पार, सीधा बाउंड्री पार, एकदम फ्रंट फुट पे खेलेंगे सर। कहां पे खेलेंगे दादा? फ्रंट फुट पे। पी एन टू कैसे? नहीं बताऊंगा पी एन टू कैसे। अबे पी एन टू यहां से निकाला ना, पार्शियल प्रेशर ऑफ एयर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए फिर हम बात कर लेते हैं कुछ एप्लीकेशन ऑफ हेनरीज लॉ की। पहली बात बताओ, मछली ठंडी पानी में ज्यादा अच्छे से रहेगा या गर्म पानी में? मछली, मछली, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। मछली की अगर हम बात करें, मछली कहाँ पे अच्छे से रहेगा सर, है ना? मछली आर्टिक में, आर्टिक ओशन में या अंटार्कटिक ओशन में अच्छे से रहेगा? बताओ। मछली जो है वो अंटार्कटिक ओशन में अच्छे से रहेगा।
या फिर मछली इंडियन ओशन में अच्छे से रहेगा? एकदम थ्री डी मछली बनाए हैं भाई, खा मत जाना बस। एकदम थ्री डी मछली बनाए हैं भाई, खा मत जाना बस। बताओ कहाँ पे अच्छे से रहेगा? तो आप पाएंगे कि सर मछली जो है ना, मछली जो है वो अंटार्कटिक ओशन में ज्यादा अच्छे से रहेगा। क्यों? क्योंकि अगर पानी ठंडा है, अगर पानी ठंडा है तो ठंडा पानी से मछली को क्यों जान ले रहे हो सर, मर जाएगी मछली ठंडे पानी में। मरेगी नहीं बे, तुम्हारे जैसे थोड़ी है कि नहाने से डरती है <laughs> कि नहीं नहीं सर ठंडा पानी, ठंडी में ठंडा पानी सर, नहीं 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 नहीं, नहीं। मछली के साथ क्या है सर, कोल्ड वाटर में क्या होगा, हाँ ध्यान से सुनिएगा, कोल्ड वाटर में क्या होगा सर, कोल्ड वाटर में क्या होगा, कोल्ड वाटर में आपको देखने को मिलेगा कि ठंडे पानी में आपको एक चीज देखने को मिलेगी कि सर सॉल्युबिलिटी ऑफ O2 जो है ना ये ज्यादा होगा, सॉल्युबिलिटी ऑफ O2 ज्यादा होगा इन वाटर, पानी में ऑक्सीजन ज्यादा है तो मछली को अच्छे से ऑक्सीजन मिलेगा और ये अच्छे से जी पाएंगे। बिल्कुल डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन ज्यादा होता है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वाह वाह। कितने लोगों को मछली एकदम अच्छा लगा, लिख दें मछली ओपी या ड्राइंग ओपी। अरे ड्राइंग में मैं एकदम ओपी हूँ भाई। चलो कुछ कुछ बातें ध्यान से सुन लेना, डायरेक्ट सवाल आते हैं सर, डायरेक्ट सवाल आते हैं, डायरेक्ट सवाल आते हैं, डायरेक्ट सवाल आते हैं। देखिए सबसे पहला, to increase the solubility of CO2 in soft drink and soda water, the bottles are sealed under high pressure, है ना, ये आप सभी को पता है, ये हेनरी लॉ का ये एप्लीकेशन है। प्रेशर ज्यादा रखो सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी, प्रेशर ज्यादा रखो solubility will increase, solubility will increase. बहुत बढ़िया। अगला point, at higher altitude the partial pressure of oxygen is less than that of at ground level. This leads to lower concentration of oxygen in the blood and tissue, and people living at high altitude have low blood oxygen causes symptom of anoxia. तो एक बीमारी होती है, एक, एक कंडीशन होता है जिसको हम कहते हैं एनॉक्सिया। एनॉक्सिया बेसिकली क्या होता है सर? एनॉक्सिया बेसिकली होता है जब हम पहाड़ों पे जाते हैं ना सर, पहाड़ों पे, जब हम पहाड़ों पे जाते हैं ना तो पहाड़ों पे पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन बहुत कम होता है, और जब पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन बहुत कम होगा तो ब्लड के अंदर, ब्लड के अंदर dissolved oxygen, mole fraction of oxygen भी कम हो जाएगा हेनरी लॉ के हिसाब से। और जब मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन कम होगा तो ब्रेन तक कम ऑक्सीजन पहुंचेगा, तो हमारे डिसीजन मेकिंग के, हमारे डिसीजन मेकिंग, हमारी बॉडी एक्टिविटी थोड़ी स्लो हो जाती है, इसको हम एनॉक्सिया कंडीशन कहते हैं। फिर आप याद रखिएगा, to avoid bends in scuba diver air is diluted with helium. Bend disease क्या होती है, थोड़ी सी बात कर लेते हैं। बेंड डिजीज क्या होती है, थोड़ी सी बात कर लेते हैं सर, बेंड डिजीज की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। बेंड डिजीज एक इंटरेस्टिंग बीमारी है, ध्यान से देखिएगा। होता क्या है कि जैसे मान लो ये हमारे पास, ये हमारा क्या है सर, सरफेस है, सरफेस है किसका, वाटर का, है ना, सरफेस है। मान लो नॉर्मली सी या ओशन में ही जाते हैं स्कूबा डाइवर, और जब स्कूबा डाइवर नीचे जाते हैं, जब स्कूबा डाइवर नीचे जा रहे हैं सर नीचे, तो आपको पता है सर नीचे एच हाइट पे जाने पर प्रेशर जो है वो रो जी एच से बढ़ जाता है, प्रेशर जो है वो रो जी एच से बढ़ जाता है। ये बात कितने लोग मानते हैं बोलो? जहां पे रो क्या है, डेंसिटी ऑफ लिक्विड, जहां पे रो क्या है सर, डेंसिटी ऑफ लिक्विड। जल्दी बताइए, तुरंत बताइए, तुरंत बताइए, तुरंत बताइए, बोलो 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 बोलो। ठीक है, अब होता क्या है सर, जैसे ही हम हाइट पे जाते हैं नीचे में, जैसे हम हाइट पे जाते हैं प्रेशर बढ़ता है, तो प्रेशर ऑफ गैसेस भी बढ़ जाता है, पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस बढ़ जाता है तो सॉल्युबिलिटी इन ब्लड बढ़ जाती है सर, सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है इनकी ब्लड के अंदर, अचानक से सॉल्युबिलिटी इनकी बढ़ जाती है। सॉल्युबिलिटी बढ़ने के बाद अगर मान लो एक डाइवर, अगर मान लो एक स्कूबा डाइवर है ना, एक स्कूबा डाइवर अब पानी में नीचे था, इसने पीछे ऑक्सीजन सिलेंडर लगा रखा है सर, है ना, अब पानी में नीचे था, अब ऊपर आ गया, हम्म, भले बहुत बेकार लग रहा बट कोई बात नहीं। अब ये जब ऊपर आएगा तो ऊपर आने से, ऊपर आने से जब ये ऊपर आएगा तो क्या होगा सर, ऊपर आने पर फिर से इसका पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस जो है वो कम होगा, और पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस कम होने से सॉल्युबिलिटी भी कम होगी, सॉल्युबिलिटी भी कम होगी। तो इसके वेन्स जो है ना, इसका वेन्स ऐसे समझ लो, ये क्या है सर, वेन्स, ये क्या है सर, वेन्स है ना। वेन्स में डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है ना, वेन्स में डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, जो भी डिसॉल्व्ड गैसेस हैं, जो भी डिसॉल्व्ड गैसेस हैं, ये अचानक से बाहर आना शुरू होंगे। और बाहर आना ही नहीं, इनकी वॉल्यूम भी बढ़ने लगेगी। क्या होता है सर, इनका वॉल्यूम बढ़ने लगता है, क्योंकि प्रेशर कम है तो वॉल्यूम बढ़ जाएगा, और वॉल्यूम बढ़ने के कारण कई बारी बहुत बहुत असहनीय दर्द होता है, and it may cause brain haemorrhages also. क्यों? क्योंकि वॉल्यूम बढ़ रहा, नस फट गई सर, नस फट गई, तुम खत्म भाई, तुम खत्म। इसी के लिए क्या करते हैं सर, इसको हम डाइल्यूट करते हैं विथ हीलियम। हीलियम से डाइल्यूट करने का दो पर्पस है, एक तो हीलियम की सॉल्युबिलिटी बहुत कम होती है, एक तो हीलियम की सॉल्युबिलिटी बहुत ही ज़्यादा कम होती है, और दूसरा फायदा इसका यह है कि हीलियम का वॉल्यूम भी बहुत छोटा होता है सर, हीलियम गैस का वॉल्यूम भी बहुत कम होता है। दोनों ही कम होने के कारण ये ऐसा देखने को मिलता है। अगर आपने कॉपी कर लिया तो फटाफट सी के लिख दीजिए, एक सवाल करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। अगर आपने कॉपी कर लिया तो सी के लिख दीजिए, फिर एक सवाल करते हैं, फटाफट आगे बढ़ते हैं सर। अगर आपने कॉपी कर लिया तो फिर एक सवाल कर लीजिए, फिर दो तीन सवाल करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। बताइए, जैसे एक सवाल ये करो, ये सवाल तो सीधा आ जाएगा सर। सवाल क्या है? सवाल ये है कि the tank used by scuba diver are filled with air diluted with 11.7% helium. बाकी ऑप्शन तुक्का मारो, एबीसीडी तुक्का मारो, देखें कौन सही मारता है। एबीसीडी तुक्का मारो। कोई पूछ रहा है ना कितना परसेंटेज होता है, कोई पूछ रहा है ना कितना परसेंटेज होता है, तो देखो यहाँ पे कोई पूछ रहा है ना कितना परसेंटेज होता है, लो आ गया। बताइए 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 बताइए, बोलिए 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 बोलिए। एक बच्चा कह रहा है लव फ्रॉम कश्मीर। कश्मीर मैं बहुत दिनों से जाने की सोच रहा हूँ पर जा नहीं पाता हूँ। <laughs> सर आपका नाम क्या है? मेरा नाम है एस एम सर, बस बाकी इस पर टाइम वेस्ट नहीं करते नाम वाम पे। नाम में क्या रखा है यार, पढ़ो ना। बहुत बढ़िया। तो आप देखोगे इसको याद करने का ट्रिक मैं बता देता हूँ, इसको याद करने का ट्रिक बता देता हूँ। क्या बता देता हूँ सर? ट्रिक। नॉर्मली लोग ऐसे बोलते हैं ना, टीरिक क्या है, टिरिक, तो इसको याद करने का ट्रिक है, ध्यान से सुनिएगा। ऑक्सीजन का वेट जितना, ऑक्सीजन का वेट जितना है, ऑक्सीजन का मोलर मास जितना होता है उतना इसका परसेंट होता है। ऑक्सीजन का मोलर मास बराबर इसका परसेंट, बराबर इसका परसेंटेज। ऑक्सीजन का मोलर मास कितना है कमेंट बॉक्स में बताओ। ऑक्सीजन का मोलर मास कितना है कमेंट बॉक्स में बताओ, बताओ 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 बताओ। ऑक्सीजन का मोलर मास कितना है? बत्तीस है सर, तो ऑक्सीजन बत्तीस परसेंट होगा। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का परसेंटेज कितना होता है सर? नाइट्रोजन का परसेंटेज जो होता है वो टू इंटू मोलर मास होता है, टू इंटू मोलर मास है ना परसेंटेज। बस बस इतनी बात याद रखो, बाकी तो प्लस माइनस करके अब हीलियम का निकाल लोगे ना, प्लस माइनस करके हीलियम तो निकाल लोगे ना भैया, इतना तो कर लोगे ना। बोलो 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 जल्दी बोलो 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 बोलो। एक बच्चा कह रहा सर आज अर्जुना में क्लास ले लेना, आरजे सर नहीं रहेंगे, देख लेंगे यार वो तो, पहले ये वाली क्लास तो खत्म हो। <laughs> हाँ हाँ भाई बोलो यार, जल्दी जल्दी बोलो यार, तुरंत ताड़ाताड़ी बोलूं दादा। बहुत बढ़िया, समझ में आ गई बात। ये सवाल आपको होमवर्क दे दूं, अरे होमवर्क कर लोगे क्या? ये सवाल होमवर्क है भैया, कमेंट करना है। इसका नाम है H L one, H L one बोले तो Henry law one, question number Henry law one, H L one आपको कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना है, जो आंसर लिखेगा उसका सिलेक्शन होगा जेई में, और ये सवाल आएगा, ये भी याद रखना। अब हम चलते हैं, अब हम चलते हैं solubility of liquid in liquid. किस पे चलते हैं sir? Solubility of liquid in liquid. किस पे चलते हैं sir? Solubility of liquid in liquid. ठीक है, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। एच एल वन करके आना भाई, एच एल वन लिख के आंसर कमेंट कर देना। अभी नहीं, आराम से क्लास खत्म होगी, जब क्लास खत्म होगी तीस चालीस सवाल भी करने के लिए दूंगा, ऐसे थोड़ी छोड़ दूंगा। चलिए बताइए, तो अगर हम बात करें solubility of liquid in liquid, वैसे तो यहाँ पे राउल्ट्स लॉ सीधा लिख दिया है, बट उसके पहले मैं थोड़ी सी चर्चा करना चाहता हूं। तो अब हम किसकी बात कर रहे हैं सर? अब हमारे पास जो सॉल्यूशन होगा, अब हमारे पास जो सॉल्यूशन होगा उसमें दोनों ही सॉल्वेंट और सॉल्यूट दोनों ही, लड़कों का फेवरेट कलर ले लेता हूं, इससे थोड़ी थोड़ी बातें लिख रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। लड़कों का फेवरेट कलर इज कौन सा कलर है बताइए? चलिए तो इसकी बात करते हैं सर, इसकी बात कर लेते हैं सर एक बार। क्या कह रहा था, ध्यान से सुनिए। तो हम बात कर रहे थे solubility of, solubility of liquid in liquid, है ना। हम बात किसकी कर रहे थे sir? Solubility of liquid in liquid की, solubility of liquid in liquid की कर रहे थे। बहुत बढ़िया, चलिए आगे बात करते हैं। हाँ गुलाम्बी, वाह बहुत बढ़िया। इससे पहले मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। लिखिए अपनी कॉपी पे, इसको तो लिख लेना सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दी मोस्ट इंपॉर्टेंट है सर, वेपर प्रेशर। फटाफट लिखो, थोड़ी देर हम वेपर प्रेशर पढ़ेंगे पहले, थोड़ी देर हम वेपर प्रेशर पढ़ेंगे, थोड़ी देर हम वेपर प्रेशर पढ़ेंगे सर। फटाफट अपनी कॉपी पे लिखिए what is vapour pressure. Vapour pressure is a very interesting concept और बहुत इंपॉर्टेंट है सर, आगे की बातों को समझने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे की बातों को समझने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाबू थाना थाया, फॉर्चूनर, <laughs> हॉट पिंक, वाह धनिया भैया, अरे तुम लोग भी यहाँ पे हो, कहीं पीछा नहीं छोड़ोगे <laughs> सर रिपीट कर दीजिए। अब हम बात करेंगे solubility of liquid in liquid की, अब हम बात करेंगे solubility of liquid in liquid की, है ना, और उसमें हम वेपर प्रेशर की चर्चा कर रहे हैं। तो वेपर प्रेशर क्या होता है सर? वेपर प्रेशर क्या होता है sir? It is the pressure, It is the pressure applied by, it is the pressure applied by, applied by vapors of a volatile liquid, vapors of a volatile liquid, volatile liquid on its liquid surface. अपने लिक्विड सरफेस पे जो प्रेशर अप्लाई करेगा कोई भी वोलाटाइल लिक्विड, है ना, या it is the pressure applied by vapours of a volatile liquid on its liquid surface. इसका मतलब क्या है, ध्यान से देखिए, इसका मतलब क्या है, ध्यान से देखिए। जैसे मैंने नीचे क्या कर लिया, मैंने नीचे मान लो पानी ले लिया, नीचे क्या ले लिया सर, वाटर मॉलिक्यूल ले लिया मैंने। ध्यान से देखिएगा, वेपर प्रेशर समझना ज्यादा जरूरी है सर, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, राउल्ट्स लॉ वगैरह तो आप अप्लाई कर दोगे, बट वेपर प्रेशर का कॉन्सेप्ट जिसको समझ में आएगा, है ना, वेपर प्रेशर का कॉन्सेप्ट जिसको समझ में आएगा उसकी हम बात करेंगे, ठीक है, वो इज अ गुड पार्ट। तो यहां पे हमने पानी ले लिया सर, पानी वोलाटाइल लिक्विड है, हाँ या ना? वोलाटाइल का मतलब क्या होता है सर? कुछ लोग ऐसे लिखते हैं सर भोला टाइल होता है ना सर, भोला टाइल है ना, हाँ सर हम देखे भी है सर, मेरे घर के बगल में एक तो दुकान है जिसका नाम भी है भोला टाइल दुकान है। <laughs> मेरे घर के बगल में एक दुकान भी है सर जिसका नाम है भोला टाइल्स, टाइल्स ही टाइल्स है ना, हाँ चश्मे ही चश्मे, समझ गए? <laughs> टाइल्स ही टाइल्स, चश्मे ही चश्मे, है ना, हाँ भोला टाइल। तो भोला टाइल का मतलब क्या होता है यार? भोला टाइल, भोला टाइल बोलते हैं, भोला टाइल नहीं बोलते हैं। वोलाटाइल शब्द का सीधा सीधा मतलब यह है, वोलाटाइल शब्द का सीधा सीधा मतलब यह है कि सर वोलाटाइल शब्द का मतलब है ऐसे सब्सटेंस जो वेपराइज हो जाए। वोलाटाइल का मतलब यह है ऐसे सब्सटेंस जो वेपर स्टेट में चले जाए। वोलाटाइल लिक्विड का मतलब क्या है? ऐसा लिक्विड जो वेपराइज करे, लिक्विड जो वेपराइज करे, क्या करे सर? वेपराइज करे। तो होगा क्या सर, जब इस लिक्विड के पार्टिकल को हम देखेंगे, जब इस लिक्विड के पार्टिकल को देखेंगे तो कुछ पार्टिकल नीचे से, कुछ पार्टिकल्स जो है वो नीचे से ऊपर जाना चाह रहे होंगे, कुछ पार्टिकल्स जो है वो नीचे से ऊपर की तरफ जाना चाह रहे होंगे। और नीचे से ऊपर की तरफ जाने का मतलब क्या है, नीचे से ऊपर की तरफ जाने का मतलब क्या है सर, ये किस स्टेट में जाना चाहते होंगे सर, ये अपने वेपर्स में जाना चाहते होंगे। किस में जाना चाहते होंगे सर? ये अपने वेपर बनाना चाहते होंगे सर। और कुछ वेपर पार्टिकल जो है उनको लग रहा होगा कि ठगे गए यार, हम वेपर बना लिए गए, ऐसे तो मजा नहीं आ रहा है, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, हम किस में चलते हैं सर, एक काम करते हैं, हम वापस से किस में चलते हैं सर, लिक्विड वाले पार्ट पे चलते हैं। तो इस वाले पार्ट को ऊपर वेपर वाले बनने के पोर्शन को हम बोलते हैं वेपराइजेशन, और वापस आने के पार्ट को हम बोलते हैं कंडेंसेशन। क्या बोलते हैं सर? कंडेंसेशन।
क्या बोलते हैं? कंडेंसेशन। फिर से रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, फिर से रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। क्या बोला सर कि ये लिक्विड के पार्टिकल कुछ ऊपर जाएंगे, पानी के कुछ मॉलिक्यूल ऊपर जाना चाहेंगे, ऊपर जाना चाहेंगे तो वो वेपर फॉर्म में आएंगे, और जो वेपर वाला फॉर्म है, जो वेपर वाला फॉर्म है, जब वेपर बनता है तो उसको हम बोलते हैं वेपराइजेशन, उस प्रोसेस को कहा जाता है वेपराइजेशन। और जो नीचे आएगा, वेपर नीचे आता है, उसको हम कहते हैं कंडेंसेशन, मतलब वेपर का लिक्विड में कन्वर्ट होना उस कहलाता है कंडेंसेशन। तो आप देखेंगे कि एक प्रोसेस कंटिन्यूअस चलता रहेगा। अगर मैं पानी की बात करूं ना, पानी को अगर मैं क्लोज्ड कंटेनर में रखता हूं तो पानी लिक्विड कॉन्स्टेंटली पानी गैस भी बना के देगा, एच टू ओ गैस बना के देगा, है ना, और ये एच टू ओ गैस वापस भी कन्वर्ट होता रहेगा किसमें, एच टू ओ लिक्विड में। ये एच टू ओ गैस वापस भी कन्वर्ट होता रहेगा किसमें सर, एच टू ओ लिक्विड में। और इसी इक्विलिब्रियम को स्टडी करते हैं तो वेपर प्रेशर आता है। अगर मैं बात करूं यहां से तो इधर से इधर जाने के प्रोसेस को हम कहते हैं वेपराइजेशन, मतलब वेपर में कन्वर्ट होना वेपराइजेशन, और इधर से इधर आने वाले प्रोसेस को हम कहते हैं कंडेंसेशन। क्या कहते हैं सर? कंडेंसेशन। क्या कहते हैं सर? कंडेंसेशन। तो जब इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो जाएगा, जब इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो जाएगा, जब इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो जाएगा तो आप बोलोगे सर इक्विलिब्रियम पे अगर हम बात करें, इक्विलिब्रियम पे अगर हम केपी निकालें तो केपी की वैल्यू किसके बराबर होगी सर? केपी की value partial pressure of H two O के बराबर होगी, है ना, एच टू ओ गैस के बराबर होगी, क्योंकि प्योर लिक्विड पे तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट डिपेंड करता ही नहीं है, क्योंकि प्योर लिक्विड पे तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट डिपेंड करता ही नहीं है। और जैसे हमने इसको देखा, जैसे ही हमने इसको देख लिया, जैसे ही हमने इसको देख लिया कि केपी जो है वो पार्शियल प्रेशर ऑफ पानी के बराबर है, केपी जो है वो पार्शियल प्रेशर ऑफ पानी के बराबर है, इसका मतलब सर हमारा ये पार्शियल प्रेशर जो है यही कहलाता है वेपर प्रेशर। जब इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो चुका है यही कहलाता है वेपर प्रेशर। वेपर प्रेशर क्यों सर? क्योंकि ये लिक्विड वेपराइज हो रहा था, तो इसके वेपर ने जो प्रेशर नीचे लगाया उसको हम वेपर प्रेशर कहते हैं, उसको हम वेपर प्रेशर कहते हैं सर। जल्दी बताओ, कॉपी कर लिया, आगे बढ़ते हैं। बोलो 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 बोलो, बोलते जाओ सर फटाफट। अरे गतिवती चिंता मत करो, गतिवती चिंता बिल्कुल मत करो, टेंशन लेने का नहीं, वो अपन सब करेगा, टेंशन मत लो। और यहाँ पे ये वैल्यू जो है, ये डेल्टा एच जो है ये पॉजिटिव होता है सर, है ना, ये डेल्टा एच पॉजिटिव मतलब इसको टेम्परेचर चाहिए इधर जाने के लिए। क्या ये बात सभी को क्लियर है? बताइए बताइए बताइए, क्या ये बात सभी को क्लियर है? बताइए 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 बताइए, बताओ भाई फटाफट, क्लियर है? तो मैंने क्या बोला कि कोई भी लिक्विड है वो जब नीचे है वोलाटाइल है तो वो ऊपर जाना चाहेगा, जब वेपर ऊपर जाएगा तो उसको लगेगा हे भगवान धोखा हो गया हमारे साथ, वो वापस आना चाहेगा। तो ऊपर जाने का वेपराइजेशन, नीचे आने का कंडेंसेशन, वेपराइजेशन भी होगा कंडेंसेशन भी होगा, वेपराइजेशन भी होगा कंडेंसेशन भी होगा, और एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, एक पॉइंट ऑफ टाइम पे इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश होगा। और इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश होने का मतलब मैं चाहूं तो एक चीज और लिख सकता हूं, अगर तुम समझ पाओगे तो मैं लिख सकता हूं at equilibrium rate of vaporisation, rate of वेपराइजेशन जो है ये किसके बराबर हो जाएगा? Rate of vaporization will be equal to rate of condensation, will be equal to rate of condensation. बताइए, rate of vaporization is equal to rate of condensation. क्या ये बात क्लियर है? ये दोनों मतलब जितनी तेजी से जितने लिक्विड ऊपर जा रहे हैं उतने ही गैसियस मॉलिक्यूल वापस पानी में आ रहे हैं। इसको हम बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे क्या सर? इसको हम बोलेंगे दोनों का रेट बराबर हो गया और यहीं पे इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो जाएगा और यहीं पे इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश होगा और इसके कारण केपी जो होता है वो पार्शियल प्रेशर, इसी पार्शियल प्रेशर को हम, इसी प्रेशर ऑफ एच टू ओ को हम vapour pressure of any liquid कह देते हैं। इसी को हम क्या कह देते हैं सर? वेपर प्रेशर कह देते हैं सर। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें, इसके बाद अगर हम बात करें किसी का वेपर प्रेशर ज्यादा, ध्यान से सुनिएगा, वेपर प्रेशर जो है किसी का अगर वेपर प्रेशर ज्यादा है, किसी का वेपर प्रेशर ज्यादा है तो वो ज्यादा वोलाटाइल होगा। वेपर प्रेशर ज्यादा होने का मतलब है वो लिक्विड क्या होगा सर? ज्यादा वोलाटाइल है ना, वो लिक्विड क्या होगा सर? ज्यादा वोलाटाइल होगा और उस लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा सर, उस लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं तुमसे पूछूं, compare vapour pressure of, compare vapour pressure of इसका किसका सर? एक तो पानी का H2O, H2O क्या सर? लिक्विड, और एक पेट्रोल का। बताइए किसका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा सर, ये बताओ, पेट्रोल का या पानी का? बोलो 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 सर, प्लीज स्पीड अप करिए, ये सब चीज इजी है। अरे कोई टेंशन नहीं, तुम टेंशन मत लो, जितना टाइम तुम्हें दिया है उतने में सब कुछ बहुत डिटेल्ड वे में कंप्लीट होगा। जल्दी बताओ इन दोनों में से किसका कंपेयर वेपर प्रेशर, जल्दी जल्दी बताओ, है ना, बताओ बताओ बताओ, बोलो बोलो भाई। पेट्रोल का वेपर प्रेशर किसका कंपेयर वेपर प्रेशर तो ज्यादा किसका होगा? तो आप बोलोगे सर पानी का वेपर प्रेशर ज्यादा है कि पेट्रोल का? नहीं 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 सर, पेट्रोल का। पूछो क्यों? क्योंकि हमें यह पता है, क्योंकि हमें यह पता है petrol is more volatile, petrol is more volatile, है ना, petrol is more volatile than water. More volatile का मतलब, इसका मतलब petrol is more volatile than water, और बॉइलिंग पॉइंट है ना, और बॉइलिंग पॉइंट ऑफ पेट्रोल, और boiling point of petrol is, boiling point of petrol is less than that of water, less than that of water, है ना। बॉइलिंग पॉइंट किसका सर? पेट्रोल का कम है, तो पेट्रोल ज्यादा वेपर बनाएगा, जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम वो वेपर ज्यादा बनाएगा, जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम वो वेपर ज्यादा बनाएगा। ये बात क्लियर है? फटाफट बता दीजिए। फिर अगर हम बात करें temperature dependence of vapour pressure क्या होगा सर, तो ये देख लो एक इक्वेशन है, ये याद रखिएगा। अगर हम बात करें temperature dependence of vapour pressure तो आप लिख सकते हैं log VP2 upon VP1, VP का मतलब वेपर प्रेशर है, है ना, ये बराबर किसके होगा सर? ये बराबर होगा delta H upon 2.303 R into one upon T one minus one upon T two. यहाँ पे सभी टर्म्स का मैं सही सही वैल्यू लिख देता हूँ। जहाँ पे VP2 जो है, VP2 जो है ये है vapour pressure at temperature 2, vapour pressure at T two temperature, ठीक है। फिर अगर हम बात करें, फिर अगर हम बात करें वीपी वन की, किसकी बात करें सर? फिर अगर हम बात करें वीपी वन की, फिर अगर हम बात किसकी करें सर? वीपी वन की, तो वीपी वन किसके बराबर है सर? तो आप बोलेंगे वीपी वन जो है, वीपी वन जो है वो vapour pressure at T one temperature है, vapour pressure at T one temperature है। उसके बाद अगर हम आर की बात करें तो R is universal gas constant, R is universal gas constant. और अगर हम डेल्टा एच की बात करें तो डेल्टा एच क्या है सर? एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन, यहाँ पे एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन। इसको अगर आप देखोगे, इसको अगर आप मैथमेटिकली एनालाइज करोगे, इस इक्वेशन को अगर आप मैथमेटिकली एनालाइज करोगे तो आप ये पाओगे, आप ये पाएंगे सर कि टेम्परेचर बढ़ाने से, एज वी इंक्रीज टेम्परेचर, देखो ये वाला प्रोसेस जो है, ये वाला प्रोसेस जो है, इसके लिए डेल्टा एच पॉजिटिव है। डेल्टा एच पॉजिटिव होने का मतलब टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ाने से वेपर प्रेशर इंक्रीज होता है, टेम्परेचर बढ़ाने से वेपर प्रेशर इंक्रीज होता है, and vapour pressure increases as temperature, vapour pressure increases. Very very important point. और एक आपको आरबीआई दे दे रहा हूं, याद रखना कि vapour pressure only depends upon RBI, कि vapour pressure only depends upon temperature, vapour pressure only depends upon temperature for a given liquid. Pressure only depends upon, only depends upon, depends upon temperature for a given liquid. किसी एक गिवन लिक्विड के लिए वेपर प्रेशर केवल और टे-, केवल टेम्परेचर डिपेंडेंट है, बाकी किसी चीज पे कोई फर्क नहीं पड़ता इसको, बाकी किसी चीज पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बाकी किसी चीज पे कोई फर्क नहीं पड़ता है सर। आगे बढ़ जाते हैं, बताइए आगे बढ़ जाए क्या? बोलो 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 बोलो, बताओ भाई, क्लियर है सर? ये फॉर्मूला मैं पहली बार क्यों देख रहा हूं? क्योंकि शायद पहली बार देख रहे होगे, मैं क्या कर सकता हूं यार इसमें, अब बताओ तो ना दिखाऊं, छुपा लूं क्या? <laughs> छुपा लूं का सर? सेम लिक्विड का ही कर सकते हैं। अबे डिफरेंट लिक्विड होगा तो उसके लिए तो अलग-अलग होगा ही ना, ऑब्वियस सी बात है। डिफरेंट लिक्विड का जैसे अभी देखो ना, पेट्रोल और पानी दोनों का वेपर प्रेशर अलग-अलग होगा। पेट्रोल का वेपर प्रेशर बहुत ज्यादा होगा क्योंकि पेट्रोल बहुत ज्यादा वेपर्स बनाएगा, पानी थोड़ा कम बनाएगा तो पानी का वेपर प्रेशर कम होगा।
समझ गए? यस सर, नीट वाले देख सकते हैं, हाँ अगर आप चाहो तो देख सकते हैं। आगे बढ़ जाएं क्या? कॉपी कर लिया तो फटाफट। हाँ ये बिल्कुल अरीनियस इक्वेशन की ही तरह है, केमिकल काइनेटिक्स की अरीनियस इक्वेशन का ही कॉपी है सर, उसी का कॉपी है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। फटाफट कॉपी कर लो, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। फटाफट कॉपी कर लो, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। एक पॉइंट और आपको बता दूं, एक बात और, अ, अगर हम बात करें कि वेपर प्रेशर है ना, वेपर, यस, वेपर प्रेशर की जगह अगर हम लिखे सैचुरेट या vapour pressure of, vapour pressure of water, इसको एक और नाम से जाना जाता है सर, इसको नाम से जाना जाता है एक्वस टेंशन, इसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम कहते हैं एक्वस टेंशन, ये भी याद रखिएगा। कभी एक्वस टेंशन लिख रखा हो इसका मतलब वेपर प्रेशर ऑफ पानी की बात कर रहा है, कभी एक्वस टेंशन लिख रखा हो इसका मतलब वेपर प्रेशर ऑफ पानी की चर्चा की जा रही है सर, कभी एक्वस टेंशन लिख रखा हो इसका मतलब वेपर प्रेशर ऑफ पानी की बात की जा रही है। समझ गए? बताइए, जल्दी जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी बताइए, फिर हम आगे एक मजेदार चीज चलते हैं। Copyright claim by chemical kinetics, वाह पैसे नहीं है भाई कॉपीराइट क्लेम भरने के लिए। अब सर जेई के लिए कुछ टिप्स दे दो। कुछ नहीं यार, चिल होके जाना आराम से, JEE Main में बहुत ईजी सवाल आएंगे, chemistry में तो कंपेरेटिवली बहुत ईजी। सर सीए वाले देख सकते हैं, नहीं यार सीए वाले देख लेंगे तो टॉप कर जाएंगे सीए एग्जाम में, मत देखो यार, तुम्हारे दोस्त यार गुस्सा करेंगे, ठीक है। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं सर, अगले पेज पे चलते हैं। आपने कॉपी कर लिया होगा, फटाफट लिख दीजिए C K L C K L C K L C K L C K L C K L C K L C K L C K L. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसके बाद आगे चलते हैं सर। अब जो मैं बात बताने जा रहा हूं वो शायद आपने कहीं पढ़ी होगी, बहुत केसेस में ये इसकी गारंटी मैं ले सकता हूं कि शायद आपने कभी देखा भी नहीं होगा, है ना। तो लिखिए फेज ग्राफ, है ना, phase graph. This is very important क्योंकि इससे रिलेटेड jee advanced भी सवाल पूछता है। तो अब जो मैं बताने जा रहा हूं that is very very important. वो ऐसा टॉपिक है जो शायद आपने पढ़ा होगा, बहुत केसेस में बहुत ज्यादा संभावनाएं ये है कि आपने इसको नहीं पढ़ा होगा। तो सुनिए ध्यान से, अब जो बात बताने जा रहा हूं ये कंप्लीटली नई और मजेदार बात होगी। मैं यहाँ पे क्या बात कर रहा हूं sir, phase graphs. Phase graphs की अगर मैं बात करूं तो ध्यान से देखिएगा, जो मैं बना रहा हूं, इधर मैंने वाई एक्सिस रखा, इधर मैंने एक्स एक्सिस रखा, ठीक है। वाई एक्सिस पे हम क्या प्लॉट करेंगे सर, तो वाई एक्सिस पे हम प्रेशर प्लॉट करेंगे, इसको अच्छे से बना लेते हैं ना। हाँ, वाई एक्सिस पे हम क्या प्लॉट करेंगे सर, वाई एक्सिस पे हम प्रेशर प्लॉट करेंगे। वाई एक्सिस पे हम क्या प्लॉट करेंगे, अरे दादा, वाई एक्सिस पे हम क्या प्लॉट करेंगे सर, प्रेशर प्लॉट करेंगे। एक्स एक्सिस पे हम क्या प्लॉट करेंगे, ध्यान से सुनिएगा, मैं बहुत सारी बातें इसमें सिखाऊंगा जिससे आपको आगे एडवांस लेवल तक के सवालों में बहुत मदद मिलेगी, ठीक है। तो वाई एक्सिस पे हमने क्या प्लॉट किया सर, हमने प्रेशर प्लॉट किया, और एक्स एक्सिस पे हमने क्या प्लॉट किया सर, हमने टेम्परेचर प्लॉट किया। तो इधर प्रेशर, इधर टेम्परेचर। अब मैं जो ग्राफ बना रहा हूं उसको ध्यान से देखिएगा, अब मैं जो ग्राफ बना रहा हूं उसको ध्यान से देखिएगा। मैंने इस तरीके से ग्राफ बनाया, ये ऐसे गया, ठीक है, कलर चेंज कर करके बनाऊंगा। फिर ये ग्राफ इस तरीके से जाएगा सर, फिर ये ग्राफ इस तरीके से जाएगा, और फिर ये ग्राफ इस तरीके से जाएगा।
ये फेज ग्राफ है for any substance, this is the phase graph for any substance. किसी भी सब्सटेंस के लिए फेज ग्राफ कुछ इस तरीके से होता है। इसमें इस पॉइंट की बात करें तो ये पॉइंट जो है ये ट्रिपल पॉइंट होता है सर, जहां पे तीनों फेजेस एक साथ एग्जिस्ट करते हैं। अगर इस वाले पोर्शन की बात करें, नीचे वाले पोर्शन की, मैं तुमसे जो पूछते जा रहा हूं ध्यान से सुनिएगा, मैं आपसे जो भी पूछते जा रहा हूं उसको ध्यान से बताते जाइए। अगर मैं आपसे पूछूं कि सर ये वाला पोर्शन जो है, ये वाला पोर्शन जिसको मैं पोर्शन ए बोल रहा हूं, यहां पे प्रेशर कम है या ज्यादा है, टेम्परेचर कम है या ज्यादा है, बताइए। इस वाले पोर्शन में इस तरफ की बात करें तो आप बोलोगे सर यहाँ प्रेशर बहुत कम है और टेम्परेचर ठीक ठाक है सर, अच्छा खासा है, तो यहाँ पे सब्सटेंस जो है वो लिक्विड स्टेट में, ओ सॉरी, यहाँ पे जो भी सब्सटेंस होगा वो अपने गैसियस स्टेट में मिलता है सर। किस स्टेट में मिलता है? गैसियस स्टेट में। यहाँ पे आपको गैस मिलेगा सर, ठीक है। इसके बाद आगे बात करते हैं, ब्रेक की बात करें तो ब्रेक हम करीब करीब बारह साढ़े बारह तक लेंगे, है ना। आगे बात करते हैं, अगर हम यहां पे बात करें, अगर हम यहां पे बात करें इस वाले पोर्शन में, अगर हम यहां पे बात करें इस वाले पोर्शन में, तो इस वाले पोर्शन में आप या इधर आ जाते हैं पहले, इधर प्रेशर बहुत ज्यादा है, टेम्परेचर बहुत कम है, तो यहां पे आपको कोई भी सब्सटेंस अपने सॉलिड फॉर्म में मिलेगा। किस फॉर्म में मिलेगा सर? सॉलिड फॉर्म में। और अगर हम बीच वाले पोर्शन की बात करें, बीच वाले पोर्शन में कोई भी सब्सटेंस आपको अपने लिक्विड फॉर्म में मिलेगा सर। किस फॉर्म में मिलेगा? लिक्विड फॉर्म में। तीन चीज की बात कर ली, ध्यान से सुनिएगा। इस तरफ टेम्परेचर बढ़ रहा है ना सर, इस तरफ टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो बीच वाले पोर्शन में कोई भी सब्सटेंस लिक्विड फेज में है, इधर कोई भी सब्सटेंस सॉलिड फेज में है, इधर कोई भी सब्सटेंस अपने गैसियस फेज में है। अब अगर कभी हमें, अब अगर कभी हमें बॉइलिंग पॉइंट या मेल्टिंग पॉइंट निकालना है, अब अगर कभी हमें बॉइलिंग पॉइंट या मेल्टिंग पॉइंट निकालना है तो हम क्या करते हैं सर, प्रेशर, कांस्टेंट प्रेशर से एक लाइन ड्रॉ करते हैं, कांस्टेंट प्रेशर से एक लाइन ड्रॉ करते हैं। देखो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट इस ग्राफ से निकालने का टेक्निक क्या होता है, कांस्टेंट प्रेशर से एक लाइन ड्रॉ करते हैं और ये कांस्टेंट प्रेशर वाली लाइन जाके जहां भी, मान लो अभी हमें प्रेशर पता है कि इतना हमारा इतना प्रेशर है, तो ये वाली लाइन जहां भी जाके इससे टकरा रही है, ध्यान से सुनिएगा, फिर से रिपीट करता हूं, ये वाली लाइन जहां भी इससे टकरा रही है, इस वाले पॉइंट को हम कौन सा पॉइंट बोलेंगे सर? ये टेम्परेचर जो इस पॉइंट के कॉरेस्पॉन्डिंग जो हमें टेम्परेचर होगा, इसको, इस वाले टेम्परेचर को मैं क्या बोलूं, मेल्टिंग पॉइंट बोलूं या बॉइलिंग पॉइंट बोलूं, तुम खुद बताओ। तो आप बोलोगे सर देखो यहां पे इन दोनों के बीच जो इक्विलिब्रियम है ना, वो सॉलिड और लिक्विड का इक्विलिब्रियम है, और जब कभी भी सॉलिड और लिक्विड आता है तो ये लाइन किसकी कहलाएगी सर? बोलो बोलो बोलो, दिस इज, ये कौन सा है बताइए, ये कौन सा है सर, बताइए बताइए बताइए, बोलो भाई जल्दी जल्दी बताओ। अगर इस टेम्परेचर की बात करें और सॉलिड और लिक्विड का इक्विलिब्रियम आता है, सॉलिड और लिक्विड का इक्विलिब्रियम आता है, है ना, बताओ, तो आप बोलोगे सर ये मेल्टिंग पॉइंट है सर, ये क्या है, मेल्टिंग पॉइंट है। इसी के लिए इस लाइन को हम एमपी लाइन कहते हैं, मेल्टिंग पॉइंट लाइन कहते हैं सर, एमपी लाइन। अगर हम इसकी बात करें, यहां पे फेज ट्रांसफॉर्मेशन क्या है सर, यहां पे फेज ट्रांसफॉर्मेशन क्या है, तो यहां पे जब आप फेज ट्रांसफॉर्मेशन देखेंगे तो यहां पे आप देखेंगे लिक्विड जो है वो गैस में कन्वर्ट हो रहा है, लिक्विड जो है वो गैस में कन्वर्ट हो रहा है। इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर आएगा, इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर आएगा, ये बड़ी भारी बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, अभी आगे और एक मजेदार बात बताऊंगा। इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर आएगा इसको हम क्या कहेंगे, इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर आएगा, इस वाले पॉइंट के कॉरेस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर आएगा, इसको हम क्या कहेंगे? तो आप बोलोगे सर इसको हम कहते हैं बॉइलिंग पॉइंट, और ये वाला जो लाइन है इसको हम बॉइलिंग लाइन कहते हैं सर। ये वाला जो लाइन है इसको हम बॉइलिंग लाइन कहते हैं। याद रखना ये फेज ग्राफ जो है ना, ये फेज ग्राफ जो है ना, ये फॉर ऑल सब्सटेंसेस है। ये फेज ग्राफ किसके लिए है sir? For all substances, for all substances, for all substances. अब मेरा सवाल आपसे जो है वो सुनना ध्यान से। अगर मान लो मैंने प्रेशर बढ़ा दिया, अगर मान लो मैंने प्रेशर बढ़ा दिया तो प्रेशर बढ़ाने से, ध्यान से सुनना, अगर मान लो मैंने प्रेशर बढ़ाया तो प्रेशर बढ़ाने से बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, मेल्टिंग पॉइंट या घटेगा? बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा या घटेगा, मेल्टिंग पॉइंट बढ़ेगा या घटेगा, बताइए। तो आप बोलोगे सर ये पता करने के लिए कुछ मत करो, ये प्रेशर पहले इतना लिया था, इसका कलर बदल देते हैं थोड़ा अच्छे से दिखेगा, ये प्रेशर पहले इतना लिया था सर, अब इसको ऊपर लेके चले जाओ, ऊपर लेके चले जाओगे तो मेरे को बता बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया या घट गया, बताते जाओ, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया या घट गया, बताओ बताओ बताओ, बोलो, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ा या घटा ये बताओ। आप बोलोगे सर ये ऐसे पता करेंगे कि जब कभी भी कोई भी ग्राफ, जब कभी भी कोई भी ग्राफ बॉइलिंग पॉइंट वाले लाइन को कट कर रहा है, बॉइलिंग पॉइंट वाले लाइन को कट कर रहा है, तो ये हमें बॉइलिंग पॉइंट दे देगा। तो आप देखेंगे, आप देखेंगे कि सर यहां से यहां जाने पे मेल्टिंग पॉइंट भी बढ़ गया और यहां से यहां जाने पे बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ गया। क्या दोनों ही बढ़ गए? बोलो हाँ या ना। दोनों ही बढ़ गए ना सर? अरे देख लो ना, बढ़ गया ना सर। अब ये बॉइलिंग पॉइंट है क्योंकि हम बॉइलिंग पॉइंट लाइन को यहां कट कर रहे हैं, अब हम बॉइलिंग पॉइंट लाइन को यहां कट कर रहे हैं सर, मेल्टिंग पॉइंट लाइन को यहां कट कर रहे हैं, तो दोनों इंक्रीज हो गया। आपका आंसर क्या होगा सर? अगर हम प्रेशर बढ़ाते हैं, अगर हम प्रेशर बढ़ाते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो गया और मेल्टिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो गया। कितने लोगों को यह बात क्लियर है बताइए। आगे अब चर्चा करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। इसी ग्राफ को पकड़ता हूं, इसी ग्राफ को पकड़ता हूं और आगे एक मजेदार डिस्कशन और, जिससे आपको और बहुत सारी बातें क्लियर हो जाएंगी सर, जिससे आपको और बहुत सारी बातें क्लियर हो जाएंगी सर, ध्यान से सुनिएगा, जिससे आपको बहुत सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। सर इस ग्राफ को फिर से क्यों बना रहे हो? क्योंकि कुछ तो मजेदार बात है ना सर, तभी तो इसका डिस्कशन किया। कुछ तो मजेदार बात है ना सर, तभी तो इसका डिस्कशन किया। इसमें इसको हटा देते हैं अभी, डिलीट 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 डिलीट, है ना, और जो लिख रखा है उसको भी मिटा देते हैं। ओए चलो ये ऐसा। अब ये ग्राफ जो मैं बनाने वाला हूं, ये ग्राफ जो मैं बनाने वाला हूं वो पानी के लिए बनाने वाला हूं। किसके लिए बनाने वाला हूं सर? पानी के लिए। पानी के लिए ग्राफ थोड़ा अलग बनता है। ये ग्राफ जो पानी के लिए है ना, ये पानी के लिए ग्राफ थोड़ा अलग बनता है। मतलब ब्लू वाली लाइन तो ऐसे ही जाएगी, ब्लू वाली लाइन तो ऐसे ही जाएगी सर, ठीक है, ब्लू वाली लाइन तो ऐसे ही जाएगी ऊपर की तरफ।
थोड़ा सा इसको और कर्व कर लेते हैं। ब्लू वाली लाइन तो ऐसे ही जाएगी सर ऊपर की तरफ, है ना। लेकिन पानी के लिए क्या होता है सर, पानी के लिए क्या होता है, ये जो लाइन ऐसे जा रही थी ना इस तरफ, ये वाली, मतलब कि फ्रीजिंग पॉइंट लाइन या मेल्टिंग पॉइंट लाइन जिसको आप कह रहे हो, पानी के लिए ये मेल्टिंग पॉइंट लाइन इस तरफ ऐसे चली जाती है। This is the graph for water, that is totally different. हाँ, पानी एकदम डिसएग्री कर जाता है सर। तो ये क्या है सर, ये अब पानी के लिए है, ये पानी के लिए क्या है सर, मेल्टिंग पॉइंट लाइन है, ठीक है। ये क्या है सर, पानी के लिए बॉइलिंग पॉइंट लाइन है, बीपी लाइन है सर। और ये ट्रिपल पॉइंट है, ये इसका ट्रिपल पॉइंट है सर। अगर हम इधर से इधर जाने की बात करें तो यहाँ पे आपको पता है सर पानी जो है वो सॉलिड फॉर्म में है, या सॉरी पानी यहाँ की अगर हम बात करें तो ये सॉलिड फॉर्म मतलब आइस के फॉर्म में है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो पानी लिक्विड मतलब वाटर के फॉर्म में है, और यहाँ गैस मतलब वाटर वेपर के फॉर्म में है। ये वाला इक्विलिब्रियम वेपराइजेशन का इक्विलिब्रियम कहलाएगा। ये लिक्विड से गैस का इक्विलिब्रियम है मतलब वेपराइजेशन है, और ये वाला इक्विलिब्रियम जो है ये सॉलिड से लिक्विड का इक्विलिब्रियम है, मतलब ये आपका मेल्टिंग है। समझ गए? बताइए बताइए सर, ये एक्सटर्नल प्रेशर है क्या? Exactly this is external pressure, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये एक्सटर्नल प्रेशर है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब अगर हम बात करें पानी के लिए, मान लो हम एक एक्सटर्नल प्रेशर इस पे, इस एक्सटर्नल प्रेशर पे हम बात कर लेते हैं, this is external pressure P1। पहले क्या करते हैं सर पानी के लिए, पहले पानी के लिए हम P1 pressure पे ये पूरी बात की चर्चा करते हैं। तो P1 pressure पे इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है और बॉइलिंग पॉइंट क्या है, एक बार ही देख लेते हैं। P1 pressure पे इसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट क्या देख लेते हैं। इस पॉइंट को यहाँ कट किया, ये इसका क्या है सर पानी का, बोलो बोलो, ये क्या है सर पानी का कौन सा पॉइंट है सर? ये वाला पॉइंट जो नीचे लेके आई, ये पानी का मेल्टिंग एमपी है या बीपी है, एमपी है या बीपी है? ये ग्राफ एडवांस के लिए इंपॉर्टेंट है सर, एडवांस में पूछते हैं इससे सवाल। और वहीं अगर हम बात करें, और वहीं अगर हम बात करें ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट बीपी है या एमपी है बताओ, ये वाला पॉइंट बीपी है या एमपी है बताओ, बोलो बोलिए। तो आप बोलेंगे सर देखो येलो वाला जो लाइन था ना ये मेल्टिंग पॉइंट का लाइन था, क्यों? क्योंकि ये मेल्टिंग पॉइंट लाइन को कट कर रहा है, और ये वाला लाइन जो था ना ये बॉइलिंग पॉइंट वाला लाइन है, तो ये बीपी है सर, ये अभी बॉइलिंग पॉइंट है सर। लेकिन जैसे ही, लेकिन जैसे ही मैं प्रेशर, एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ाता हूं, जैसे ही मैं एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ाता हूं इसके केस में, तो एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ाने के साथ इसमें क्या होता है सर मेरे को बता, क्या इसमें भी वैसा होता है, दोनों ही बढ़ रहे हैं या एक बढ़ रहा है एक घट रहा है? तो आप बोलोगे सर इस केस में ना तो गड़बड़ हो गई सर। गड़बड़ क्या हो गई? अब अगर आप देखोगे मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज कर रहा है और वहीं बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज कर रहा है, मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज कर रहा है और वहीं बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज कर रहा है, हाँ या ना? यस सर। तो इस केस में आप देखेंगे, इस केस में आप देखेंगे कि अगर हम पी एक्सटर्नल को बढ़ाते हैं फॉर वाटर, ये बात किसकी कर रहे हैं सर, ये हम चर्चा कर रहे हैं पानी के लिए, तो फॉर वाटर।
फॉर पानी, अगर हम पी एक्सटर्नल को बढ़ा देते हैं, एक्सटर्नल प्रेशर को बढ़ाते हैं, तो बॉइलिंग पॉइंट तो नियम के हिसाब से बढ़ता ही है, बट मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाता है सर। याद रखिएगा ये बात को। पानी ने खेला कर दिया सर, खेला होबे, है ना। पानी ने क्या किया सर? खेला कर दिया। पानी ने क्या किया सर? खेला कर दिया सर। बताइए क्लियर है? बोलिए बोलिए बोलिए। तो पानी ने क्या कर दिया सर? खेला कर दिया सर, खेला। पानी ने क्या किया? खेला कर दिया सर। समझ गए मेरी बात? बताइए क्या है मेरी बात क्लियर है? बताइए बताइए क्या हमारी बात आपको क्लियर है? ब्रेक अभी रुक जाए यार, थोड़ा सा तो और पढ़ ले, थोड़ा सा तो और पढ़ ले। इसका मतलब क्या है सर पानी के लिए? इसका मतलब क्या है कि ऑन इंक्रीजिंग प्रेशर, है ना, प्रेशर इंक्रीज करने पर, प्रेशर इंक्रीज करने पर बर्फ जो है पानी में कन्वर्ट होगा, बर्फ मेल्ट होगा या पानी बर्फ बनेगा। तो आप बोलोगे सर प्रेशर इंक्रीज करने पर बर्फ मेल्ट होगा, ice will melt. Pressure increase करने पे आइस विल मेल्ट, आया ना? यस सर, आइस मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। और अगर हम बात करें प्रेशर इंक्रीज करने पर पानी के साथ क्या चेंज होगा सर, वाटर के साथ क्या चेंज होगा? वाटर क्या होगा सर बताओ? प्रेशर इंक्रीज कर दिया तो उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। बॉइलिंग पॉइंट बढ़ने का मतलब यह है, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ने का मतलब यह है कि वेपराइजेशन कम हो जाएगा सर, वाटर का वेपराइजेशन कम हो जाएगा सर, वेपराइजेशन थोड़ा सा कम हो जाएगा सर टेम्परेचर इंक्रीज होने से, है ना, वो आगे जाके करेगा। ठीक है, बोलो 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 बोलो। आप बंगाली जानते हो सर? थोड़ा बहुत जानता हूँ सर। साढ़े बारह बजे ब्रेक देना वाले हैं। हाँ बिल्कुल, मम्मी को खाना लगाने के लिए बोल दूँ। हाँ बोल दो भाई, साढ़े बारह बजे के लिए खाना लगाने के लिए बोल दो। चलिए आगे बढ़े। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है सर, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है सर, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है सर। बाकी चीज़ों के लिए ऐसा नहीं होता है, बाकी चीज़ों के लिए ऐसा नहीं होता है सर, बाकी चीज़ों के लिए ऐसा नहीं होता है। ठीक है, चलिए तो इसको तो अभी हटा लेते हैं, this is not that important we have, but ये बात इंपॉर्टेंट है कि कौन किधर शिफ्ट करता है, कौन किधर शिफ्ट करता है। फिर थोड़ी सी डेफिनेशन, थोड़ी सी बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट की हम चर्चा कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। थोड़ी सी चर्चा बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट की कर लेते हैं। बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है सर? बॉइलिंग पॉइंट वो टेम्परेचर होता है, द टेम्परेचर एट विच, या द टेम्परेचर एट विच, है ना, द टेम्परेचर एट विच Liquid and vapour phase are in equilibrium, liquid and vapour phase are in equilibrium, are in equilibrium, ठीक है। मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है sir? The temperature at which, the temperature at which solid and liquid are in equilibrium. जब सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रियम पे हो तो उसको हम मेल्टिंग पॉइंट कहेंगे, और दूसरे केस में हम क्या कहेंगे सर? बॉइलिंग पॉइंट। समझ गए मेरी बात को? बताइए <coughs> बताइए, समझ गए? अब जो मैं टर्म लिख रहा हूं उसको ध्यान से सुनना, इससे भी कई बार सवाल आ जाता है। ये सिंपल सा एक टेबल है, ये टेबल एकदम बढ़िया मजेदार टेबल है सर, कुछ है नहीं इसमें, तीन बातें हम करेंगे और तीनों बातें बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत हैवी वेट बातें हैं सर, ध्यान से सुनिएगा, तीनों बातें बहुत हैवी वेट बातें हैं सर, तीनों ही बातें बहुत ही हैवी वेट बातें हैं सर। यहाँ पे हम बात करेंगे तीन चीज़ों की, यहाँ पे हम बात करेंगे कितने चीज़ों की सर? तीन चीज़ों की। अगर मान लो कभी भी, अगर मान लो हम यहाँ पे लिख रहे हैं पी एक्सटर्नल, है ना, पी एक्सटर्नल, और यहाँ पे हम बॉइलिंग पॉइंट की बात करेंगे कि बॉइलिंग पॉइंट का नाम क्या होगा, और यहाँ पे हम मेल्टिंग पॉइंट की बात करेंगे सर। अगर कभी भी पी एक्सटर्नल एक एटमॉस्फेयर है तो जो बॉइलिंग पॉइंट आता है, अगर ये कभी भी एक एटमॉस्फेयर है तो जो बॉइलिंग पॉइंट आता है उसका नाम होता है नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट, याद रखिएगा नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट। ये स्टेटमेंट बेस्ड सवाल आपसे पूछा जा सकता है। और जो आपका मेल्टिंग पॉइंट आता है उसको हम कहते हैं नॉर्मल मेल्टिंग पॉइंट। क्या कहते हैं सर? Normal melting point. वहीं अगर हम बात करें, अगर कभी भी प्रेशर, अगर कभी भी प्रेशर एक बार हो गया, वन बार, तो इस केस में जो बॉइलिंग पॉइंट है उसको हम कहते हैं स्टैंडर्ड बॉइलिंग पॉइंट, इसको हम कहते हैं स्टैंडर्ड बॉइलिंग पॉइंट, और इस वाले मेल्टिंग पॉइंट को हम कहते हैं नॉर्मल मेल्टिंग पॉइंट। क्या कहते हैं sir? Normal melting point. This is a very interesting thing to note, this is a very interesting thing to note, ठीक है। बताइए, पानी के लिए अगर हम बात करें, पानी के लिए अगर हम बात करें तो ये वाला डेटा हमें एनसीईआरटी ने दे रखा है कि इसका नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट जो है पानी का, फॉर वाटर, फॉर वाटर नीचे लिख देता हूं, चलो यहां नहीं लिखता, नीचे लिख देता हूं सर, फॉर वाटर है ना, हाँ नीचे लिख देता हूं for water, for water normal boiling point, normal boiling point जो है ये कितना होता है सर बताइए, और आपका स्टैंडर्ड बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है?
तो नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू आपकी एनसीईआरटी कहती है 100 डिग्री सेल्सियस है। ये कितनी है सर? ये 100 डिग्री सेल्सियस है। और वहीं अगर हम बात करें स्टैंडर्ड बॉइलिंग पॉइंट की, तो स्टैंडर्ड बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू होती है 99.6 डिग्री सेल्सियस। कितनी होती है sir? 99.6 degree Celsius. Very important to note, very important to note. ठीक है, आप ये भी याद रखिएगा कि वन एटमॉस्फेयर जो है, एक एटमॉस्फेयर जो है ये बराबर किसके होता है सर? ये बराबर होता है 1.01325 बार के। इसका मतलब अगर आपसे पूछा जाए एक एटमॉस्फेयर और एक बार में कौन बड़ा है, तो obviously one atmosphere is greater than one bar, भले ही बहुत छोटे अमाउंट से हो बट है बड़ा, भले ही बहुत छोटे अमाउंट से हो बट है बड़ा। ठीक है, समझ गए? फटाफट बताइए फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये सीधा सवाल आएगा सर, स्टेटमेंट में सीधा सवाल आएगा, पूछेगा तुमसे स्टेटमेंट दे देगा दी, जैसे मान लो एक सवाल दे दूं द नॉर्मल या the standard boiling point of water is, और ऑप्शन पहला होगा 100 डिग्री सेल्सियस, आधी जनता खत्म, 50% of the crowd is over there. समझ गए? 50% of the crowd is over. अब फ्रीजिंग पॉइंट का डेटा एनसीईआरटी देता नहीं है, फ्रीजिंग पॉइंट का पानी के ना फ्रीजिंग पॉइंट का डेटा एनसीईआरटी देता नहीं है, तो उसको बारे में सोचना ही नहीं है। This is the data from NCERT, this is the data from NCERT, इस वजह से इसको लिखा फ्रीजिंग पॉइंट का डेटा एनसीईआरटी देता नहीं है। बट अगर आप देखोगे तो जब हम प्रेशर बढ़ाते हैं, जब हम प्रेशर बढ़ाते हैं तो मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाता है, है ना। तो फ्रीजिंग पॉइंट का डेटा में ऐसा होगा कि नॉर्मल मेल्टिंग पॉइंट कम होगा स्टैंडर्ड से, उल्टा आएगा सर एक बार। मतलब वाह, ये बहुत बढ़िया सवाल पूछा है किसी ने, दिल को एकदम होता है ना, दिल विच ठंडक पैगी, वो कहते हैं ना दिल विच ठंडक पैगी। सर मेल्टिंग पॉइंट स्टैंडर्ड कब होगा? अबे बताया तो मेल्टिंग पॉइंट स्टैंडर्ड कब होगा, जब प्रेशर, एक्सटर्नल प्रेशर जो है ऐसा हो। जो लोग भी अर्जुना से हैं भैया सभी को हेलो हाय। इंपॉर्टेंट टॉपिक, आंखें बंद करके 200 बच गए, वाह। बताइए सर प्लीज़ स्पीड अप करिए, ये सब इजी है। भाई तुम्हें सब इजी लग सकता है, तुम्हारी तैयारी अच्छी है, बट बाकी लोगों का भी तो सोच। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, कॉपी कर लिया फटाफट सीके लिख दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। This page is very very important, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है सर, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ गए क्या? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है सर, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मिस्टेक, मिस्टेक, क्या मिस्टेक कर दिया भाई बोलो? अच्छा सॉरी, ठीक है समझ गया। अबे यार ये स्टैंडर्ड होगा ना यार, इतना तो तुम समझते हो यार, कैसे बच्चे, छोटे बच्चे हो क्या, छोटे बच्चे हो क्या? ये स्टैंडर्ड मेल्टिंग पॉइंट होगा, ठीक है। हैप्पी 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 हैप्पी, ठीक है। चलिए इसके बाद हम आगे बात करते हैं।
अब हम बात करते हैं solubility of liquid in liquid पे। तो solubility of liquid in liquid जब हम पढ़ते हैं, solubility of liquid in liquid जब हम पढ़ते हैं, तो इसके लिए हमारे पास एक अंकल हुए जिन्होंने लॉ दिया, एक अंकल हुए जिन्होंने लॉ दिया जिनका नाम है राउल्ट अंकल। क्या नाम है सर? तो हम इस पे पढ़ेंगे राउल्ट अंकल का नियम। तो हम यहाँ पे पढ़ते हैं राउल्ट्स लॉ। क्या पढ़ते हैं सर? Raoult's law. क्या पढ़ते हैं भाई लोग यहाँ पे? राउल्ट्स लॉ। ठीक है, राउल्ट्स लॉ में कुछ है नहीं यहाँ पे, which state that for a solution of a volatile liquids the partial vapour pressure of each component in the solution is directly proportional to its mole fraction. इसकी अभी बात करेंगे अगले पेज पे, आप चाहे तो ये स्टेटमेंट लिख सकते हैं। अब हम इसकी चर्चा करेंगे, इन ग्राफ्स की चर्चा करेंगे, बिल्कुल टेंशन लेने का नहीं। सर हेनरी लॉ नहीं पढ़ा रहे क्या? नहीं यार, हेनरी लॉ नहीं पढ़ाएँगे यार, हेनरी लॉ इस बार नहीं पढ़ाएँगे। ये देख रहे हो, ये केक काटने वाले लोग हैं, रिबन काटने वाले, बीच बीच में आते हैं, बीच बीच में आते हैं और फिर भाग जाते हैं। ठीक है भाई, चलिए आगे आते हैं। बहुत बढ़िया। अब हम बात करने वाले again a very interesting and very important topic, that is Raoult's law. Raoult's law की बात अगर हम करें तो राउल्ट चाचा ने हमें क्या बताया, ध्यान से सुनिएगा। राउल्ट चाचा ने हमें क्या बताया उसको ऊपर लेके आता हूं। राउल्ट्स लॉ को एक बार पहले पढ़ते हैं। राउल्ट चाचा ने हमें यह बताया कि Raoult's law which state that for वही वाला सेम चीज है, for a solution of volatile liquid, तो वोलाटाइल लिक्विड का सॉल्यूशन है, the partial pressure, the partial vapour pressure of each component in the solution is directly proportional to its mole fraction. इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनिएगा। इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनिएगा। मान लो मेरे पास एक लिक्विड है, ध्यान से सुनिएगा सर, चैन से सोना है तो ध्यान सुनिए। वाह, मेरे पास क्या है सर, एक लिक्विड। क्या है भैया बोलो? ऐसे ले लेते हैं सर, हमारे पास ना और बहुत सारी चीजें हैं, इसमें ले लेते हैं एक लिक्विड। chemistry, chemistry में हम लेके आते हैं एक बीकर, है ना। ये है हमारे पास एक लिक्विड है, ये है हमारे पास एक लिक्विड, ठीक है। कॉपी किया, ये दूसरा लिक्विड, ठीक है, कॉपी किया, ये तीसरा, और इसको खाली कर लिया है सर। इसको हम क्या करेंगे सर, इसको खाली कर लेंगे और इसको थोड़ा बड़ा कर लेंगे क्योंकि दोनों लिक्विड इसी में मिलाएँगे। आपको थोड़ा सा दिख नहीं रहा होगा मुझे पता है, क्योंकि कलर मैच्ड है दोनों का। अब देखो ध्यान से, अब अगर हम बात करें, ये हमारे पास है लिक्विड ए, ये हमारे पास है लिक्विड बी। ध्यान से देखिएगा, दोनों ही लिक्विड ए और लिक्विड बी है। इसके कलर को बदल देते हैं क्योंकि तुम्हें कल को भरोसा नहीं होगा ना कि ये लिक्विड बी कैसे, सर ए का ही तो दिख रहा है। लिक्विड का कलर लाल कर देते हैं। वाह, ये हमारे पास क्या है सर, ये हमारे पास क्या है sir, this is liquid A, ये हमारे पास लिक्विड ए है, ये हमारे पास क्या है सर, लिक्विड बी। तो हमारे पास दो लिक्विड है, लिक्विड ए एंड बी। हमारे पास दो लिक्विड है, liquid A and liquid B. समझ गए क्या? बोलो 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 बोलो।
कोई बात नहीं, बीकर का तुम्हें, बीकर का तुम्हें स्ट्रक्चर नहीं दिख रहा होगा, बीकर का तुम्हें स्ट्रक्चर नहीं दिख रहा होगा, बट ऐसे तो दिख रहा है ना यार, वो पानी तो दिख रहा है ना रखा हुआ। हाँ, हमारे पास दो लिक्विड है, liquid A and liquid B. अगर लिक्विड ए की बात करें तो इसका जो वेपर प्रेशर है, इसका जो वेपर प्रेशर है वो कितना है सर? इसका जो वेपर प्रेशर है इसको मैं रिप्रेजेंट करूंगा आप कैसे, इसका जो वेपर प्रेशर है इसको मैं रिप्रेजेंट करूंगा पी नॉट ए से। पी नॉट ए का मतलब क्या है? प्योर ए का वेपर प्रेशर, मतलब शुद्ध ए का प्रेशर, ठीक है, तो पी नॉट ए बोलेंगे। वहीं अगर हम बात करें vapour pressure of pure B को हम क्या लिखेंगे sir? Vapour pressure of pure B को क्या लिखेंगे भैया? बोलो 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 बोलो, क्या लिखेंगे इसको? इसको हम लिखेंगे पी नॉट बी। इसको हम क्या लिखेंगे? पी नॉट बी। इसको हम क्या लिखेंगे सर? P naught B. और वहीं अगर, और वहीं अगर मैं इसको इसमें डाल दूं, ओ भैया ये बड़ा काहे हो जा रहा है, वहीं अगर इसको मैं इसमें गिरा दूं, वाह, और इसको भी इसमें गिरा दूं, इसको भी इसमें गिरा दूं, अब हमारे पास क्या बन गया है सर? अब हमारे पास दिस इज सॉल्यूशन। कलर नहीं बदला, अब ये मैं नहीं कर सकता भाई, ऐसा ही है, इसमें इतना भी ज्यादा ये एडवांस नहीं है। अब ये हमारे पास बन गया this is solution of A plus B, this is solution of A plus B. अब ए प्लस बी के सॉल्यूशन का जो पी टोटल होगा, जो प्रेशर होगा, उसको हम पी टोटल लिखेंगे। क्या लिखेंगे सर? पी टोटल। समझ गए? बताइए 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 बताइए, क्लियर है क्या ये बात? जल्दी जल्दी बोलो यार, जल्दी जल्दी बोलो, क्या ये बात क्लियर है? यहां पे जो प्रेशर है, यहां पे जो प्रेशर है, यहां पे जो प्रेशर है, इसको हम बोलेंगे, इसके, इसका जो अब वेपर प्रेशर होगा इसको हम बोलेंगे पी टोटल। और पी टोटल जो है ये क्या है sir? Pressure of solution, vapour pressure of solution, vapour pressure of solution, vapour pressure of solution. बोलो ये बात सही है गलत है बताइए, क्या ये बात ठीक है गलत है बताइए, क्या ये बात ठीक है गलत है बताइए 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 बताइए। ठीक है सर। अब राउल्ट्स लॉ क्या कहता है उस पे आते हैं सर। अब राउल्ट्स लॉ क्या कहता है उस पे आते हैं। According to Raoult's law, according to Raoult's law, Raoult's चाचा के हिसाब से, राउल्ट अंकल के हिसाब से आपको यह कहना होगा कि in mixture, in solution, in solution मतलब सॉल्यूशन के अंदर जो प्रेशर ऑफ ए है, पी ए, ये प्रोपोर्शनल किसके होगा sir? Mole fraction of A के। और जो पीबी है ये प्रोपोर्शनल किसके होगा? मोल फ्रैक्शन ऑफ बी। क्या चीज और कहां सर? ये एक्सए जो है mole fraction of A in solution है, और ये एक्सबी जो है ये भी mole fraction of B in solution है, सॉल्यूशन के अंदर का मोल फ्रैक्शन। फिर आपका मन तो यहां मानेगा नहीं, दिल है कि मानता नहीं, तो आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे सर, आप बोलेंगे देखो भाई यहां पे जो पीए होगा ना, पीए ये बराबर हो जाएगा पी नॉट ए एक्स ए के, यहां पे पी नॉट ए कांस्टेंट है, और पीबी जो है ये बराबर हो जाएगा किसके? P naught B X B के। ये बराबर किसके हो जाएगा sir? P naught B X B.
और अगर ये तो था राउल्ट्स लॉ सर, राउल्ट्स लॉ कहता है देखो पीए ए का जो पार्शियल प्रेशर है, जहां पे मैं लिख देता हूं सभी शब्दों का मतलब, पीए का मतलब क्या है sir, partial vapour pressure of A, partial vapour pressure of A in solution. PB का मतलब क्या है sir, partial vapour pressure of B in solution, है ना। ये दोनों का यही मतलब है सर, ए का पार्शियल वेपर प्रेशर और इसका। वही अगर हम बात करें, वही अगर हम बात करें किस चीज की सर, यहीं पे अगर हम बात करें तो आप एक चीज और देखेंगे, यहीं पे अगर हम बात करें तो आप एक चीज और पाएंगे, है ना। क्या हो गया यार, अच्छा यहाँ पे एक से होगा, ठीक है। यही अगर हम बात करें तो एक लॉ और लगाता हूं, अकॉर्डिंग टू डाल्टन्स लॉ, यहां पे ध्यान से सुनिएगा, according to Dalton's law, Dalton चाचा के नियम के हिसाब से अगर दो गैस प्रेशर लगा रहे हैं, डाल्टन्स लॉ, अगर दो गैस प्रेशर लगा रहे हैं तो पी टोटल जो है वो किसके बराबर होगा सर, ये बराबर होगा P A plus P B के। और इसको अगर मैं आगे लेके जाऊं तो पी टोटल, पी ए की वैल्यू क्या थी यहां से लिखेंगे P naught A X A, P naught A X A plus P B की वैल्यू क्या लिखेंगे P naught B X B. और ये हमारे पास आ गया फाइनल लॉ, ये हमारे पास आ गया फाइनल लॉ। मतलब कभी भी बाइनरी सॉल्यूशन का जो टोटल प्रेशर होगा वो किसके बराबर होगा sir, P naught A X A plus P naught B X B. यहां पे पी टोटल क्या है sir, total vapour pressure of solution. फिर से रिपीट करता हूं, पी टी क्या है sir, total vapour pressure of solution. P naught A and P naught B are vapour pressure of pure A and B, pure A and B, और X A and X B R, X A and X B R mole fraction, mole fraction of A in, mole fraction of A in solution, mole fraction of A in solution. ये है सर, समझ गए। फिर से रिपीट करता हूं, फिर से रिपीट करता हूं ये सब बातें। दूसरी बात, अगर बाइनरी सॉल्यूशन है, अगर बाइनरी सॉल्यूशन है तो हम चाहें तो ये भी लिख सकते हैं, हम ये भी लिख सकते हैं ना sir, X A plus X B बराबर वन, ये भी लिख सकते हैं sir, X A plus X B बराबर वन। और इस या तो एक्स ए या एक्स बी के टर्म में भी इसको रिप्रेजेंट किया जा सकता है, या तो एक्स ए या एक्स बी दोनों में से किसी एक के टर्म में भी इसको रिप्रेजेंट किया जा सकता है सर, या तो एक्स ए या एक्स बी दोनों में से किसी एक के टर्म्स में भी इसको रिप्रेजेंट किया जा सकता है सर। बताइए, बोलिए।
बताइए बताइए बताइए, क्लियर है सर? पी नॉट ए क्या है? अबे P not A P not B बोला ना, vapour pressure of pure A and B. जब प्योर ए होगा तो उसका जो प्रेशर होगा वो वेपर प्रेशर होगा, वही है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इससे रिलेटेड अगर मैं ग्राफ देखूं, इससे रिलेटेड अगर मैं ग्राफ देखूं तो यहां पे मैं आपको ग्राफ दिखा देता हूं। पहले तो ये ग्राफ देख लो एक बार। इस ग्राफ को अगर आप देखोगे तो ये ग्राफ किसका है सर? ये ग्राफ है पी नॉट ए, देख लो ये पी नॉट ए है, ये पी नॉट बी यहां पे लिख देता हूं, ये पी नॉट बी है सर, है ना। मैंने ये माना कि P naught A is less than P naught B या P naught B is greater than P naught A, तो ये पी नॉट बी है, ये पी नॉट ए है। अगर मेरे को ग्राफ बनाना है, यहाँ पे क्या है सर, ये ग्राफ मैं बना ही देता हूँ, देख लो ध्यान से, ये ग्राफ मैं ही बना देता हूँ, ध्यान से देख लो। इस ग्राफ को इस तरीके से बनाते, दोनों एक्सिस ऐसे बनाते हैं सर, ठीक है। इसकी बात करें तो यहाँ पे मैंने बोला मोल फ्रैक्शन ऑफ ए जो है वो जीरो है और यहाँ पे मोल फ्रैक्शन ऑफ ए जो है वो वन हो गया, मैक्सिमम वन हो सकता है। यहाँ पे मोल फ्रैक्शन ऑफ बी जो था वो वन था और यहाँ पे मोल फ्रैक्शन ऑफ बी जो था ये जीरो हो गया। जब कभी भी मोल फ्रैक्शन ऑफ केवल बी आएगा तो ये वाला प्रेशर जो है ये पी नॉट बी कहलाएगा। जब कभी भी मोल फ्रैक्शन केवल ए का है, ए का वन है, मतलब केवल और केवल ए है, तो ये पी नॉट ए कहलाएगा। यहां पे जो हम ग्राफ बना रहे हैं वहां पे P naught A is greater than P naught B है। अब अगर आपसे कोई पूछे कि सर ए का पार्शियल प्रेशर वाली लाइन कहां पे होगी, ए के पार्शियल प्रेशर वाली लाइन कैसे जाएगी, तो देखिएगा ध्यान से, देखिएगा ध्यान से, ए के पार्शियल प्रेशर वाली लाइन जो है वो कुछ इस तरीके से यहां से ऐसे जाएगी। सर बी के पार्शियल प्रेशर वाली लाइन कहां से जाएगी? सर बी के पार्शियल प्रेशर वाली लाइन कहां से जाएगी? तो आप देखेंगे बी के पार्शियल प्रेशर वाली लाइन, अरे दादा, बी के पार्शियल प्रेशर वाली लाइन इधर से इधर जाएगी सर। और ऊपर वाली जो लाइन है, ऊपर वाली जो लाइन मैं बनाऊंगा वो टोटल प्रेशर की लाइन है सर। ऊपर वाली लाइन जो है ये टोटल प्रेशर की लाइन है। फिर से ध्यान से सुनिएगा, ये वाली लाइन जो है ये पी टोटल है। पी टोटल का मतलब है ये P naught X A plus P naught B X B. इस वाली लाइन की अगर हम बात करें तो ये लाइन किसके बराबर है सर? ये लाइन है P naught A X A की लाइन है। इस वाले लाइन की अगर हम बात करें तो ये वाली लाइन किसकी है सर? ये केवल प्योर बी की है, मतलब ये लाइन है P naught B X B की, है ना। और इन दोनों को सम करेंगे तो ये ऊपर वाला ग्राफ आ जाएगा। इस तरीके से ग्राफ बनाया जाता है, ठीक है भाई, इस तरीके से ग्राफ बनाया जाता है। तो this graph is important, very very important. समझ गए? बताइए क्या ये बतिया क्लियर है? क्लियर बोलो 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 बोलो, एकदम कमेंट पे लिख दो अगर क्लियर है तो। ग्राफ क्लियर है तो ऐसे लिख दो क्लियर है सर, क्लियर है। बताइए ग्राफ अगर क्लियर है तो कमेंट में लिख दो क्लियर है। रॉन्ग मिस्टेक, क्या मिस्टेक हो गया भैया बोलो? भारी मिस्टेक हो गया है, देख लेते हैं एक बार। ये पी नॉट एक्स है, ये पी नॉट बी एक्स बी है, ठीक ही तो है यार, है? बोलो, अरे बोलो भाई बोलो। कुछ लोग हाँ रॉन्ग, रॉन्ग की स्पेलिंग भी गलत लिख रहे हैं, आर ओ एन जी।
चलिए ब्रेक दे देंगे आपको, टाइम बताया ना, साढ़े बारह पे ब्रेक देंगे तो साढ़े बारह पे ब्रेक देंगे। बहुत बढ़िया। एक सवाल करते हैं, एक सवाल करते हैं, ठीक है। मेरे पास एक लिक्विड है, एक सवाल करते हैं, क्वेश्चन, फटाफट आंसर देते जाना सर। मेरे पास एक कंटेनर है, ठीक है, इस कंटेनर में मैंने दो लिक्विड मिलाया, एक तो ए दूसरा बी। ए का मैंने पांच मोल मिलाया, बी का मैंने पंद्रह मोल मिलाया, ठीक है। ए का जो पार्शियल प्रेशर था, ए का जो पार्शियल प्रेशर था पी नॉट ए, ये था 500 M M H G, पाँच सौ M M of H G. B का जो पार्शियल प्रेशर था पी नॉट बी, ये था सात सौ एम एम एच जी। आपको बताना है पी टोटल कितना होगा, बताइए। पी टोटल की वैल्यू फटाफट बता दीजिए। आपको बताना है पी टोटल की वैल्यू कितनी होगी, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, बोलिए। साढ़े बारह, फटाफट बताइए, तब तक मैं कोई देखता हूँ जेई का कोई भौकाली सवाल मिल जाए तो अभी कर लेते हैं, एक गर्दा उड़ा देते हैं जेई का भी। चलो जेई के सवाल तो आखिरी आखिरी में ही करेंगे सारे। सवाल तो क्या ही पूछ लेगा सर, कितना ही दम होगा सवाल में इसके, हो ही नहीं सकता, कुछ है ही नहीं इसके सवालों में, होता ही नहीं है कुछ। हाँ भाई बताओ जल्दी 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 बोलूँ दादा, ताड़ाताड़ी बोलूँ। तो आप क्या करेंगे सर, सिंपल है, एक काम करेंगे, सिंपल एक काम करेंगे क्या सर, हम करेंगे P naught X A plus P naught B X B plus P naught B X B, ये कितना आ जाएगा सर, पी टोटल के बराबर। पी टोटल कितना हो जाएगा सर, पी नॉट ए बोले तो 500 इंटू एक्स ए की वैल्यू पांच बटे बीस प्लस पी नॉट बी सात सौ इंटू एक्स बी की वैल्यू पांच बटे पांच नहीं सर पंद्रह बटे बीस, पंद्रह बटे बीस। बहुत ही बढ़िया, इसको सॉल्व करके बताइए आंसर कितना आ रहा है, आंसर कितना आ रहा है। तेरह सौ कैसे आएगा यार, तेरह हजार कैसे आ जाएगा बोलो, तेरह हजार कैसे आ रहा है यार, हट, कुछ भी कुछ भी कर देते। तो ये हो गया थ्री बाई फोर, ये हो गया वन बाई फोर, यही है ना यार। तो जोड़ लो ना एक बार इन दोनों को, एक बार इन दोनों को जोड़ लो, तो 500 और 2100, 500 और 2100 हो गया 2600, यही आएगा ना यार। ये हो गया पाँच सौ, पाँच सौ एकम पाँच सौ, पाँच सात सौ तिया इक्कीस सौ, दोनों को जोड़ा छब्बीस सौ, छब्बीस सौ को डिवाइड किया चार से, छब्बीस सौ बटे चार कितना आ रहा है सर, छब्बीस सौ होगा, छब्बीस हजार नहीं, छब्बीस सौ बटे चार कितना आ रहा है सर, तो आप बोलोगे छह सौ पचास मिलीमीटर्स ऑफ एच जी। कितने लोगों का आंसर मैच कर गया था, तुरंत दिल बना दे कि अरे सर एकदम मैच मारे हैं, मैच करवा दिए हैं।
अबे 2600 का आधा 1300, 1300 का आधा 650, ठीक है। हाँ, इसमें भी कैलकुलेट करने की जरूरत पड़ रही है क्या? है भाई, इसमें भी कैलकुलेट करने की जरूरत पड़ रही है क्या? है भाई, बोलो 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 बोलो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलिए आगे बढ़े। अरे यार ये मैं बार बार बी क्यों लिख देता हूँ। ठीक है, एक सवाल और करें क्या, एक एकदम बढ़िया प्यारा एकदम राज दुलारा सवाल। चलो पू-, तुमसे पूछेगा ऐसे सवाल में question, find P naught A and P naught B if P total is equals to, if P total equals to 200 minus 200 minus 50 XB, ये सवाल दे देगा। अब बोलेगा पी नॉट ए और पी नॉट बी निकालो, सिंपल सा, सिंपल सा, सिंपल सा, सिंपल सा। 1 M M of H G का कन्वर्जन बता दीजिए, किसमें बताना है 1 M M of H G? Sir 20 कैसे आया? अबे एक का 5 मोल था, दूसरे का 15 मोल था, दोनों को जोड़ेंगे तो 20 मोल आएगा टोटल, टोटल, टोटल। हाँ, Colgate property, Colgate property break के बाद, ब्रेक के बाद थोड़ा सा राउल्ट्स लॉ का थोड़ा सा पार्ट और फिर कोलगेट प्रॉपर्टी, करीब 1.5 घंटे के करीब हम कोलगेट प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, सारे सारे कोलगेट प्रॉपर्टी 1.5 घंटे में हो जाएँगे और बढ़िया से होंगे सवालों के साथ। फिर हम सवाल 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 सवाल, फिर ओके टाटा बाय बाय। बहुत बढ़िया सर, ग्राफ में मिस्टेक है, ध्यान से देखिए, पी टोटल के लाइन में क्या मिस्टेक है यार, देख लेते हैं। ओहो हो, ये ये ठीक है, मैं समझ गया, आदत खराब हो गई मेरी। ठीक है भाई, हैप्पी हैप्पी भैया। चलिए बताइए इसका क्या आंसर होगा, जल्दी बोलो, देखे कौन आंसर तुरंत करता है, जल्दी बोलो देखे कौन आंसर करता है। तो कुछ नहीं सर, इसको निकालने के लिए सिंपल है, अगर आपको पी नॉट ए निकालना है, पी नॉट ए निकालने के लिए एक्स बी को कर दो 0, पी नॉट बी निकालने के लिए एक्स बी को कर दो 1, सिंपल, ये वैल्यू पुट करो आंसर आ जाएगा। इसका मतलब पी टोटल में मैंने एक्स बी को 0 पुट किया तो पी नॉट पी टोटल जो है वो कितना आ गया 200 के बराबर, और ये 200 जो है वो क्या हो जाएगा sir, P not A. Simple है सर, ये किसके बराबर, पी नॉट ए के। फिर अगर हम यहाँ पे बात करें, फिर अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सर, पी टोटल जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, 200 माइनस पचास इंटू वन, एक्स बी की वैल्यू 1 पुट की तो ये आ गया 150। तो ये जो पी नॉट पी टोटल है, ये, ये जो पी टोटल है ये क्या है सर, पी नॉट बी, याद रखना। P total tends to P naught A when X B बराबर 0, P total tends to P naught B when X B बराबर 1। सीधा डायरेक्ट आंसर देगा सर, डायरेक्ट डायरेक्ट डायरेक्ट। कितने लोगों को लगा डायरेक्ट आंसर, बताइए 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 बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। ये सवाल एकदम मजा आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक चीज और आपको बता दूँ, डाल्टन लॉ, एक चीज आपको और बता दूँ, Dalton's law and Dalton's law and Raoult's law, and Raoult's law. इसका रिलेशन आपको बता देता हूं, relation of Dalton's law and Raoult's law. इसको देख लीजिए दो मिनट में, फिर इसी को बताने के बाद ब्रेक दे दूंगा। इसको देख लीजिए दो मिनट में, इसको बताने के बाद ब्रेक, हम पंद्रह मिनट का ब्रेक लेंगे। वैसे ब्रेक देने का मन तो है नहीं मेरा, बट ठीक है फिर भी ले लो यार, तुम लोग अब एकदम होता ना, हाँ मरने की हालत में आ चुके हैं। <laughs> चलिए देखते हैं। अगर हम बात करें सर, अगर हम बात करें यहाँ पे हमारे पास लिक्विड सॉल्यूशन था, यहाँ पे हमारे पास क्या, ओ भैया लीकेज, हमार बाल्टी में लीकेज, ये बर्दाश्त नहीं की जाएगा। चलिए तो ये हो गया सर, ये हो गया नीचे। अब यहाँ पे अगर हम बात करें, अब यहाँ पे मैं जो बात करता हूँ ध्यान से सुनिएगा। ऊपर यहाँ पे ये मिक्सचर है किसका, ए प्लस बी का। किसका मिक्सचर है सर, ए प्लस बी का। ऊपर भी पार्टिकल होंगे किसके, ए और बी के। तो ये मान लो पार्टिकल है ए और बी, ये पार्टिकल किसके हैं सर, ए के, और ये वाले पार्टिकल किसके हैं सर, बी के। ये गैसियस पार्टिकल है ना सर। ये क्या है, मैं ऊपर लिख देता हूं अच्छे से, these are nothing but vapours. ये क्या है सर, वेपर्स हैं, और ये क्या है सर आपका सॉल्यूशन, ये क्या है सर आपका सॉल्यूशन, ठीक है। अगर इस सॉल्यूशन से हम चले, अगर इस सॉल्यूशन से हम चले, अगर इस सॉल्यूशन से हम चले और राउल्ट्स लॉ लगाएं, यहाँ पे क्या लगाएं सर, सॉल्यूशन के लिए क्या लगाते हैं, राउल्ट्स लॉ। तो राउल्ट्स लॉ के हिसाब से आप क्या बोलेंगे सर, राउल्ट्स लॉ के हिसाब से आप बोलेंगे सर पीए की जो वैल्यू है ना ये P not A X A के बराबर होगी, और सर पीबी की जो वैल्यू है ना ये P not B X B के बराबर होगी। कितने लोग इससे सहमत हैं? तुरंत दिल बना दे, बस दो मिनट और, उससे ज्यादा नहीं, बस दो मिनट और, उससे ज्यादा नहीं। बताइए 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 बताइए, बोलो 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 बोलो, बताओ जल्दी जल्दी बोलो। बहुत बढ़िया। तो आप क्या देखेंगे, यस सर ये बात बिल्कुल सही है, एकदम सटीक, एकदम सही। आगे अगर हम चर्चा करें सर, अगर मैं यहां पे, अगर मैं यहां पे, यहां पे ये भी याद रखना, एक्स ए और एक्स बी क्या है सर, एक्स ए और एक्स बी जो है ये मोल फ्रैक्शन है, मोल फ्रैक्शन इन, ये क्या है सर, ये mole fraction in liquid state है, ये mole fraction in liquid phase है। कहां पे है सर, लिक्विड फेज। वही अगर मैं ऊपर की बात करूं तो मैं डाल्टन लॉ के हिसाब से, अगर मैं इसी पे डाल्टन चचा का नियम लगाऊं, क्या लगाऊं सर, डाल्टन्स लॉ लगाऊं, तो डाल्टन चचा के नियम के हिसाब से मैं ये भी तो लिख सकता हूं ना सर कि देखो पी ए जो होगा ना, पार्शियल प्रेशर ऑफ ए जो होगा ना, ये बराबर हो जाएगा P total into mole fraction, but यहां पे मोल फ्रैक्शन गैसियस स्टेट में लेंगे यहां पे, और हाँ भाई इसको ए मान लो, <laughs> यहां पे मोल फ्रैक्शन <laughs> हाँ बीमारी हो गई है मेरे को सर, आपको ए को बी लिखने की बीमारी हो गई है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो पी ए को P total into mole fraction of A in vapour state, तो जो वेपर स्टेट में मोल फ्रैक्शन है ना उसको मैं वाई ए और वाई बी बोल रहा हूँ। क्या है sir? Y A and Y B are mole fraction in vapour phase. तो आप यहाँ पे इसको लिखेंगे P A P total into Y A, और पी बी को हम क्या लिखेंगे सर? पी बी को हम लिखेंगे P total into Y B. यहाँ पे अगर मैं बात करूं, यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो वाई ए और वाई बी क्या है? Y A and Y B are, Y A and Y B are mole fraction, mole fraction of A and B, mole fraction of A and B in कौन सा फेज सर? In vapour phase. ये लिक्विड फेज में था, सॉल्यूशन में था, ये किसमें है सर? वेपर फेज में है। और यहां से अगर मैं बात करूं, इसको अगर मैं बोलता हूं वन, इसको मैं बोलता हूं टू, इसको मैं बोलता हूं थ्री और इसको मैं बोलता हूं फोर, तो मैं ऐसा कह सकता हूं क्या कि पीए तो दोनों ही केस में बराबर होगा ना सर? पीए चाहे इधर से निकालो चाहे इधर से निकालो, पीए तो बराबर होगा। पीए चाहे इधर से निकालो या इधर से निकालो, पीए तो बराबर होगा। तो यहां पे अगर हम देखें तो यहां पे अगर हम देखें, ध्यान दीजिएगा, यहां पे अगर हम देखें तो यहां पे क्या हो जाएगा सर? आप लिखोगे PA will be equal to PA, इसका मतलब P not A X A किसके बराबर होगा सर? ये P total into Y A के बराबर होगा। और ये रिलेशन आपको इन दोनों में वेपर फेज से, वेपर फेज से लिक्विड फेज में मोल फ्रैक्शन कन्वर्ट करने में मदद करता है। सिमिलरली अगर हम लिखें पीबी के लिए, similarly for PB, PB will be equal to PB. एक बारी पीबी उधर से उठा के चिपकाया तो आप बोलोगे sir P naught B X B, एक बार पीबी इधर से उठा के चिपकाया तो आप बोलेंगे, अ, P total into P total into Y B, ये दोनों बराबर होंगे सर। ये बहुत पूछे जाते हैं, बहुत पूछे जाते हैं ये, ठीक है। बताइए बताइए बताइए, इसको कॉपी कर लिया होगा आपने। मैं अब क्या करने जा रहा हूं सर, ध्यान से देखिएगा मैं क्या करने जा रहा हूं सर। मैं एक सवाल आप सवाल के साथ आपको छोड़े जा रहा हूं, एक बढ़िया एकदम भौकाली ओपी सवाल करिए। तब तक जिनको ब्रेक नहीं चाहिए वो एकदम भौकाली ओपी सवाल करें और बाकी फिर हम आगे चर्चा करेंगे सर ब्रेक के बाद, पंद्रह मिनट का ब्रेक, ठीक है दादा? अरे हाँ ना, कुछ तो बोल। बहुत बढ़िया, चलिए मैं एक सवाल दिए जा रहा हूं, आप तब तक इसको कॉपी करते रहिए। ला ला ला, ला ला ला। ये क्या होता है?
अरे सवाल मिल जा मेरे भाई। चलिए ये सवाल देखो JEE Mains का, इसको दिए जा रहा हूँ। 15 मिनट का ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वाह, देख रहे हो कितना खींच के लाना पड़ रहा है। नो ब्रेक ऐसा कह रहे हैं बच्चे, दे देते हैं यार, दो चार पंद्रह मिनट ले लो यार, कोई बात नहीं, तुम भी जिंदा रहो। चलिए ये सवाल है फॉर ब्रेक, 15 मिनट का ब्रेक, मिलते हैं, ठीक है भाई। चलिए।
हेलो हेलो हेलो, आवाज आ रही है भाई मेरी? बताओ, आवाज आ रही है क्या हमारी? चलिए देखते हैं, इस सवाल को करते हैं फटाफट। बहुत सारे लोगों ने आंसर कर ही दिया है, बट फिर भी देखते हैं सवाल क्या है। The vapour pressure of two volatile liquid A and B, जिसमें से पी नॉट ए हमें दे रखा है 50, पी नॉट बी हमें दे रखा है, पी नॉट बी हमें दे रखा है 100 respectively. If liquid mixture contain 0.3 mole fraction of A, liquid mixture मतलब एक्स ए हमें दे रखा है कितना, 0.3, एक्स ए हमें कितना है 0.3, तो हमें पता है सर एक्स बी कितना हो जाएगा, एक्स बी हो जाएगा 0.7। हमसे पूछा है then the mole fraction of liquid B in vapour phase is, हमसे वाई बी पूछा है सर, वाई बी बराबर क्या, हमसे क्या पूछा है वाई बी बराबर क्या। इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सर, हम एक ही इक्वेशन लगा सकते हैं जो कि है पी बी बराबर पी बी। एक बारी राउल्ट्स लॉ से पी बी निकाल लिया जो कि है P naught B X B, P naught B X B, और एक बारी हमने क्या किया सर, एक बारी राउल्ट्स लॉ से ये निकाल लिया, एक बारी हमने डाल्टन्स लॉ से निकाल लिया जो कि है P T into Y B. अब आप देखो एक्स बी पता है, पी नॉट बी पता है, पी टी पता करना है। पी टी पता करने के लिए हम क्या करेंगे सर, पी टोटल जो है राउल्ट लॉ के हिसाब से P naught A X A plus P naught B X B हो जाएगा, और इसको जैसे ही हमने सॉल्व किया तो हमारे पास फाइनल आंसर आ गया कितना सर, पॉइंट थ्री इंटू फिफ्टी, तो पॉइंट कट गया, ये आ गया पंद्रह plus point seven into hundred है ना, पॉइंट कट गया और ये कितना आ गया सर सत्तर। ठीक है भाई, देख लो सही किया है ना, तो ये हो गया एटी फाइव। सिंपल है, यहाँ पे एक्सप्रेशन में वैल्यूज पुट करेंगे। सर पी नॉट बी कितना है, पी नॉट बी है सौ, सर एक्स बी कितना है, एक्स बी है जीरो पॉइंट सात, सर पी टी कितना है, पी टी है एट्टी फाइव, सर वाई बी कितना है, यही तो निकालना है। यहां से सॉल्व करेंगे तो वाई बी की वैल्यू जो है ये आ जाएगी कितनी, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया सत्तर बटे पचासी, सत्तर बटे पचासी, और हमें एक्स बाई सेवनटीन के टर्म्स में देना है, तो पांच से इसको काटेंगे तो चौदह आएगा, पांच से इसको काटेंगे तो सत्रह आएगा, तो ये हो गया फोर्टीन अपॉन सेवनटीन, इसका मतलब एक्स की वैल्यू हो गई फोर्टीन, जो कि आप में से बहुत सारे लोगों ने सही कर दिया था। अब मेरे को बता ईमानदारी से, क्या ये सवाल एकदम हलवा नहीं है? क्या ये सवाल एकदम हलवा नहीं है सर? बताइए बताइए बताइए, क्या ये सवाल एकदम हलवा नहीं है? It is easiest among all नहीं है? बताओ। लेकिन बच्चे नहीं कर पाते, पता है क्यों? क्योंकि उनको ये वाला एक्सप्रेशन नहीं पता होता आपस में एक दूसरे को कन्वर्ट करने का। तो inter conversion is very very important, inter conversion is very very important. फिर मैं आपको एक मजेदार आरबीआई दे रहा हूं, एक मस्त सा फॉर्मूला दे रहा हूं, कई बार इसको भी आपको यूज करना पड़ेगा सर, कई बार इसको भी आपको यूज करना पड़ेगा। This is an RBI, very interesting and very important formula, hashtag RBI, hashtag RBI याद रखना। वन अपॉन पी टोटल का जो फॉर्मूला ये लिख रहा हूं, वन अपॉन पी टोटल जो है, वन अपॉन पी टोटल क्या लिख रहा हूं सर मैं, वन, हाँ एकदम हलवा सवाल है, जिसको बोलते हैं ना एकदम एकदम हलवा सवाल है। एक होता हलवा, एक होता हलवा, तो ये हलवा टाइप का सवाल है सर। तो ये पी टोटल जो है ऊपर आप लिख दो मोल फ्रैक्शन। देखो गैस होता है गैस का मोल फ्रैक्शन हमेशा ऊपर आएगा, क्यों? क्योंकि गैसियस गैसियस पार्टिकल ऊपर रहते हैं सर। तो ऊपर आप लिख दो वाई ए, और जब वाई ए लिखा है तो इसको डिवाइड कर दो पी नॉट ए से, और नीचे आप लिख दो, नीचे आप फिर यहाँ पे लिख दो वाई बी और इसको डिवाइड कर दो पी नॉट बी से। ये सीधा सीधा एक्सप्रेशन है, ये भी कई बार आपको डायरेक्ट हेल्प करेगा सर। ये जैसे इस केस में डायरेक्ट हेल्प कर सकता था अगर हम पी टोटल निकाल लेते तो, बट अगेन पी टोटल तो निकालना ही पड़ता हमें। फटाफट कॉपी कर लिया तो कॉपी कर दो, फिर आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे। सर बहुत कंफ्यूजन रहता है, कोई कंफ्यूजन की चिंता नहीं है, बस ये पहचानो ना कि यहाँ पे दे रखा, देखो क्लियरली मेंशन कर रखा कि लिक्विड स्टेट में मिक्सचर कंटेन्स इतना mole fraction, liquid mixture contains ना, समझ गए क्या? हाँ सर गाजर का हलवा, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया सर, जबरदस्त, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ जाए। कॉपी कर लिया तो सी के एल लिख दीजिए, कॉपी कर दिया है तो सी के एल लिख दीजिए, कॉपी कर लिया है तो सी के एल लिख दीजिए, ठीक है सर। चलिए आरबीआई मतलब रामबाण इलाज, बीच में कुछ लोग आ गए हैं वापस से, एक सवाल और कर लेते हैं सर, एक सवाल और फटाफट कर लेते हैं। चलो एक सवाल और करते हैं। ये सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। For solution if P naught A बराबर 600 M M H G, P naught B बराबर 840 M M H G under atmospheric condition and vapour pressure of solution is 1 atmosphere, find composition of solution, composition of vapour equilibrium solution. बताइए कॉम्पोजिशन ऑफ सॉल्यूशन का मतलब हमें एक्स से एक्स बी निकालना है, हमें एक्स से एक्स बी निकालना है, और कॉम्पोजिशन इन वेपर फेज का मतलब है हमें वाई ए वाई बी निकालना है। जल्दी जल्दी कीजिए, देखते हैं कैसे करेंगे। ये सवाल भी एक बेहतरीन सवाल है, मतलब बेहतरीन ऐसे क्या, सिंपल है, बहुत टॉप सवाल तो नहीं है, बट हाँ it is a good question. कैसे करेंगे सर, ध्यान से देखिए कैसे करेंगे सर, ध्यान से देखिए। तो यहाँ पे हम बोलेंगे सर पी टोटल जो है, पी टोटल किसके बराबर हो जाएगा, तो आप बोलोगे सर पी टोटल जो है ये P naught A X A plus P naught B X B के बराबर होगा। लेकिन यहाँ पे हमें सर सॉल्यूशन का प्रेशर एक एटमॉस्फेयर दे रखा है, मुझे पता है वन एटमॉस्फेयर जो है ये किसके बराबर होता है सर, ये 760 millimetres of H G, M M H G के बराबर होता है। तो मैं पी टोटल की वैल्यू पहले पुट कर दूंगा 760। 760 किसके बराबर होगा सर, 760 बराबर होगा 600 इंटू एक्स ए प्लस 840 इंटू एक्स बी। अगर मैं देखूं तो मैं ये भी लिख सकता हूं sir, I can write it कि एक्स ए जो है ये वन माइनस एक्स बी हो जाएगा, क्योंकि X A plus X B बराबर वन होता है, उसको उठा के यहाँ फेंका। तो मैं आगे लिखूंगा 760 जो है ये किसके बराबर होगा सर, तो आप बोलेंगे सर 760 ये बराबर हो जाएगा 600 into one minus X B plus आठ सौ चालीस एक्स बी। यहां से अगर हम सॉल्व करें तो ये आ जाएगा 600 माइनस छः सौ एक्स बी और प्लस आठ सौ चालीस एक्स बी। इस वाले टर्म को इधर लेके जाएंगे, 760 से माइनस करेंगे तो हमारे पास फाइनल आंसर कितना आ जाएगा सर? इसको इधर माइनस किया तो 160 ये किसके बराबर हो जाएगा, इसको जब इससे माइनस करेंगे तो 160 बराबर 140 एक्स बी। देख लो सही लिख रहा हूँ, हाँ या ना? सही है, कुछ गड़बड़ है? ये 600 ठीक है सर, एक्स ए की जगह मैंने इतना लिख दिया, ओके ठीक है, कुछ गड़बड़ लग रहा है मेरे को। तो ये आ गया कितना, इधर इधर किया तो ये 140 एक्स बी आ गया है ना। यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है सर, बताओ सब चीज़ सही है कि गलत है, बताइए, बोलो बोलो बोलो। एक चीज़ गड़बड़ है सर यहाँ पे, बोलो। आठ सौ, छः सौ प्लस आठ सौ चालीस बराबर एक सौ साठ, ये क्या कर रहा हूँ? हाँ ये 160 हो गया, ये अच्छा यहाँ पे गड़बड़ कर रहा हूँ ना, ये 240 है भाई, ये 240 बचेगा। और यहाँ से अगर हम सॉल्व करें आगे तो एक्स बी की वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी सर, एक्स बी की वैल्यू आ जाएगी 160 बटे 240, इसका मतलब सीधा सीधा दो बटे तीन। अगर एक्स बी की वैल्यू दो बटे तीन है, अगर एक्स बी की वैल्यू दो बटे तीन है तो आप बोलेंगे सर एक्स ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स ए की वैल्यू एक बटे तीन हो जाएगी। कितने लोगों का ये आंसर मैच कर गया बताइए, एक्स ए और एक्स बी की वैल्यू कितने लोगों का मैच कर गया? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और उसके बाद अगर हम आगे बात करें वाई ए वाई बी अगर हमें निकालना है, वाई ए वाई बी अगर हमें निकालना है तो हम सीधा लिखेंगे पी टोटल वाई ए ये किसके बराबर होगा sir, P naught A X A के। ठीक है, यहाँ पे देख लेते हैं पी टोटल कितना है सर, 760, वाई ए कितना है सर निकाल लेंगे, ये किसके बराबर है, P naught A, P naught A X A जो है वो कितना हो जाएगा सर, 600 इंटू एक्स ए की वैल्यू जो है वो एक बटे तीन है। यहां से अगर हम वाई ए निकालेंगे तो वाई ए हमारे पास आ जाएगा, ये कटा 200 बार में, तो वाई ए आ जाएगा 200 बटे सात सौ साठ, है ना। अगर वाई ए इतना है तो वाई बी कितना हो जाएगा सर, तो वाई बी आप बोलोगे वन माइनस वाई ए हो जाएगा, इसका मतलब ये हो जाएगा 560 बटे सात सौ साठ, दो सौ माइनस कर दिया सर, है ना। तो ये हमारा आंसर आ गया सर, ये और ये आंसर आ गया। कुछ नहीं है सर इसमें, थोड़ा थोड़ा कैलकुलेशन है, थोड़ा थोड़ा कैलकुलेशन है बस, थोड़ा थोड़ा कैलकुलेशन है बस, और कुछ नहीं है sir. What is Y A, Y A का मतलब है क्या ही बताऊं मैं, नहीं बता पाऊंगा, बहुत दुख हो रहा है बताते हुए वाई ए के बारे में। समझ गए? बोलो बोलो बोलो, क्लियर है? बताइए। बहुत बढ़िया। इसके बाद इसके बाद अगर हम बात करें सर, इसके बाद अगर हम बात करें कि मान लो हम पी टोटल का ग्राफ, हम पी टोटल को किसके टर्म्स में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। इसके बाद अगर मान लो हम पी टोटल को रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं और पी टोटल को हम किसके टर्म्स में रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं सर, तो एक्स ए वाई ए इनके टर्म्स में, तो इसका ग्राफ कैसे आता है। तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले एक ग्राफ बताया था, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले एक एक्सप्रेशन बताया था। क्या मैंने आपको बोला था सर, देखो वन अपॉन पी टोटल जो है, वन अपॉन पी टोटल जो है ये बराबर होता है किसके, Y A upon P naught A plus Y B upon P naught B के, ठीक है। इससे अगर आप ग्राफ देखोगे, इससे अगर आप ग्राफ देखोगे तो मान लो मैं ग्राफ प्लॉट करता हूं वाई ए या वाई बी के टर्म्स में, तो आपको यहाँ पे ये जो ग्राफ है ना, ये graph one by Y is proportional to X के टाइप का ग्राफ देखने को मिलेगा, इस टाइप का ग्राफ देखने को मिलेगा। और इस टाइप का ग्राफ आपका कैसा होता है सर, हाइपरबोलिक ग्राफ होता है। इसी के वजह से अगर कभी भी ऐसे ग्राफ्स आप बनाते हो जहां पे, यहाँ पे मैंने क्या लिखा सर, यहाँ पे मैंने पी टोटल लिखा है ना, पी टोटल, या यहाँ पे प्रेशर मैंने लिखा, यहाँ पे मैंने प्रेशर लिखा और यहाँ पे मोल फ्रैक्शन लिखा, यहाँ पे मोल फ्रैक्शन लिखा सर, यहाँ पे हमने मोल फ्रैक्शन लिखा एक्स ए बराबर ज़ीरो है ना, एक्स बी बराबर वन, एक्स ए बराबर वन और एक्स बी बराबर ज़ीरो। तो आपको देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिलेगा नॉर्मल ग्राफ, मान लो ये है पी नॉट ए, ये क्या है सर, पी नॉट ए, और ये वाला पॉइंट जो है ये पी नॉट बी है। तो नॉर्मल ग्राफ आपको इस तरीके से देखने को मिला था सर, एक्स ए के टर्म्स में ग्राफ आपको इस तरीके से देखने को मिला था ऐसा। सभी स्ट्रेट लाइन है, मैं लाइन ही ले लेता हूँ सर, स्ट्रेट लाइन का यूज़ कर लेते हैं। सभी स्ट्रेट लाइन है सर, मैं लाइन का ही यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पे सभी के सभी चीज़ें क्या है सर, स्ट्रेट लाइन है, ये भी एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। लेकिन अगर यही हम y के टर्म्स में बात करें, y के टर्म्स में, तो y के टर्म में ये ग्राफ इस तरीके से जाएगा, y के टर्म्स में ये ग्राफ इस तरीके से जाएगा, हाइपरबोलिक। ये ग्राफ किसके बीच में है सर, ये P total in terms of y है, in terms of Y A and Y B है, ये याद रखिएगा। वाई ए और वाई बी के टर्म्स में अगर हम ये ग्राफ निकालेंगे तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है, क्योंकि ये हाइपरबोलिक कर्व होता है सर, क्योंकि ये हाइपरबोलिक कर्व होता है। बस इतनी सी बात आपको ध्यान में रखनी है, इससे ज़्यादा बहुत सारी बातें नहीं पूछी जाएंगी। हाँ, कई बार आपसे इस सवाल में ऐसा पूछ देगा कि इसको केवल, इसको केवल वाई ए के टर्म्स में, इसको आपको होमवर्क में एक एक्सप्रेशन डिराइव कर लेना है, only in terms of, only in terms of Y A, only in terms of Y A. जब आप केवल वाई ए के टर्म्स में करेंगे तो वाई बी की जगह आप क्या लिख देंगे, वन माइनस वाई ए, और इसको सॉल्व करके एक एक्सप्रेशन डराइव कर लेना, तो आपके पास एक एक्सप्रेशन आ जाएगा। That is also very important, वो एक्सप्रेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सर, वो एक्सप्रेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अरे नहीं नहीं, अभी नेगेटिव डेविएशन की बात हम नहीं कर रहे हैं सर, अभी हम नेगेटिव डेविएशन की बात नहीं कर रहे। जैसे यहाँ पे ना, यहाँ पे ये एक्स ए वाई भी था ना, ये हम वाई के टर्म्स में लिख देते हैं। यहाँ पे ये जो ग्राफ है ये वाई के टर्म्स में, वाई के टर्म्स में, मतलब गैसियस स्टेट वाला पार्ट के टर्म्स में। ध्यान से सुनिएगा, पॉजिटिव नेगेटिव डेविएशन की बात नहीं कर रहे हैं सर, ठीक है। आगे चलते हैं सर अगले पेज पे, आगे चलते हैं सर अगले पेज पे, ध्यान से सुनिए। अब हम बात किसकी करेंगे, अब हम बात करेंगे डिस्टिलेशन की। किसकी चर्चा करेंगे सर? एक बार डिस्टिलेशन की, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का मतलब क्या होता है सर? हम एक कंटेनर से दो लिक्विड को, दो वोलाटाइल लिक्विड को सेपरेट करने के तरीके को फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में हम क्या करते हैं सर कि two volatile liquids, two volatile, two volatile liquids are separated, liquids are separated, are separated by this technique, by this technique. इस टेक्निक से हम दो वोलाटाइल लिक्विड को सेपरेट करने की कोशिश करते हैं। बेसिकली क्या करते हैं, ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा। हम कई सारे कंपार्टमेंट ले लेते हैं, हम कई सारे कंटेनर ले लेते हैं सर। जैसे मान लो मैं ऐसे लेके गया और ऐसे एन कंटेनर तक मैं ऐसे जाता जाऊंगा। कितने कंटेनर तक सर? एन कंटेनर तक, ठीक है भाई। ये क्या था सर? ये कंटेनर नंबर वन था, ये कंटेनर नंबर टू था, ये कंटेनर नंबर थ्री था, और आगे मैं container number N plus one ले ले रहा हूं। एन प्लस वन क्यों ले रहा हूं अभी आपको समझ में आ जाएगा। अब मैं जो चीज आपसे को देते जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना, बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताने वाला हूं, इसको प्लीज ध्यान से सुनना, प्लीज प्लीज प्लीज। सर यहां पे, सर यहां पे क्या है, यहां पे मान लो मेरे पास लिक्विड था सर, यहां पे मेरे पास लिक्विड था, क्या था भाई? यहाँ पे मेरे पास लिक्विड था। जो मैं आपको बता रहा हूं उसको ध्यान से सुनना, कुछ भी स्किप नहीं करेंगे सर, हम सब कुछ पढ़ेंगे। हाँ, आप जो नॉर्मल क्लासेस में पढ़े हो, हम लगभग साढ़े चार पांच घंटे में उतनी ही बातें पढ़ेंगे। तो यहां पे हमारे पास जो लिक्विड का मिक्सचर था, इसमें मोल फ्रैक्शन इसका था ए का एक्स ए और इसमें बी का मोल फ्रैक्शन था एक्स बी, मतलब हमने ए प्लस बी को मिला के लिक्विड बनाया। तो सर क्या ये लिक्विड वेपराइज होंगे बताओ? क्या दोनों अगर वोलाटाइल है, दोनों अगर वोलाटाइल है तो क्या दोनों अगर वोलाटाइल है, बस इसके बाद ये हम ये करेंगे, बस मेरे को लगता है पंद्रह से बीस मिनट, पच्चीस मिनट, आधे घंटे में हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी शुरू कर देंगे। और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ऐसी पढ़ेंगे कि तुम कभी सवाल गलत कर ही नहीं सकते सर, इसकी गारंटी मेरी। चलिए बिल्कुल ठीक है, मान के चलो हम लगभग लगभग, हाँ चलिए फटाफट बताइए सर।
फटाफट बताओ, फटाफट बताओ। तो अगर हम बात करें सर तो आप बोलोगे सर यहाँ पे ना इसके गैस पार्टिकल भी होंगे और यहाँ पे इसके गैस पार्टिकल होंगे, तो गैस पार्टिकल का जो वेपर ये जो होगा ये वाई ए और वाई बी के टर्म्स में आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? यस सर। अब हम क्या करते हैं सर, इस वाई ए और वाई बी को यहाँ पे इस कंटेनर में ले जाते हैं और इसको हम बनाते हैं लिक्विड। अब हमारे पास लिक्विड जो पहला कंटेनर है, अब हमारे पास जो पहला कंटेनर है, ध्यान से सुनिएगा, अब हमारे पास जो पहला कंटेनर है इसमें अगर मैं बात करूं तो ये x या मतलब दूसरा कंटेनर है, इसमें अगर मैं बात करूं तो ये x डैश ए है और ये x डैश बी है। X डैश ए किसके बराबर है सर? बोलो बोलो बोलो। तो आप बोलोगे सर एक्चुअली में जो x डैश ए और x डैश बी है वो यहीं से तो लेके आए हैं ना, वो यहीं से तो लेके आए हैं ना, तो x डैश ए जो है वो एक्चुअली में वाई ए के बराबर है और x डैश बी जो है वो वाई बी के बराबर है। इससे कितने लोग सहमत है जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो, इससे कितने लोग सहमत है जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो कि हाँ सर आप बात बिल्कुल सही कह रहे हो। फिर अगर मैं बात करूं, फिर अगर मैं बात करूं यहां पे, फिर अगर मैं बात करूं यहां पे, यहां पे भी ऊपर ये जाएंगे। अब ये दूसरे कंटेनर में गया ना, तो अब ऊपर का जो वेपर है उसको मैं वाई डैश ए बोल देता हूं और वाई डैश बी बोल देता हूं। फिर हम क्या करेंगे सर, फिर इसको कंडेंस करेंगे अगले कंटेनर में, और अगले कंटेनर में जब इसको कंडेंस करेंगे, अगले कंटेनर में जब इसको कंडेंस करेंगे तो आप बोलोगे सर यहां पे, सर यहां पे अब ये जो मिक्सचर आया है ना, यहां पे अब ये जो मिक्सचर तैयार हुआ है हमारे पास, ये जो मिक्सचर अब तैयार हुआ है सर, यहां पे हमारे पास आ जाएगा, यहां पे हमारे पास जो एक्स डबल डैश ए है और लिक्विड फेज में एक्स डबल डैश बी है, और एक्स डबल डैश ए किसके बराबर है बोलिए, एक्स डबल डैश ए किसके बराबर है बताइए बताइए बताइए। तो आप बोलोगे सर एक्स डबल डैश ए यहाँ पे वाई डैश ए के बराबर है और एक्स डबल डैश बी जो है वो वाई डैश बी के बराबर है, है ना। इसको, इस वाले मिक्सचर को हम बोलते हैं फर्स्ट डिस्टिलेट। क्या बोलते हैं सर? First distillate. इसको हम बोलेंगे सेकेंड डिस्टिलेट, है ना, इसको हम बोलेंगे सेकेंड डिस्टिलेट। और ऐसे ही देखो, पहला कंटेनर तो था ही नहीं सर, दूसरा कंटेनर पहला डिस्टिलेट था, तीसरा कंटेनर दूसरा डिस्टिलेट है, चौथा वाला तीसरा होगा, एन प्लस वन वाला एनथ डिस्टिलेट होगा। तो ये कौन सा डिस्टिलेट है सर? एनथ डिस्टिलेट है। ये कौन सा डिस्टिलेट है सर? एनथ डिस्टिलेट है। ये कौन सा डिस्टिलेट है सर? एनथ डिस्टिलेट है। क्या ये बात आपको समझ में आई बताइए, क्या ये बात आपको समझ में आई बताइए, बोलो बोलो बोलो। अब हम देखेंगे सर एक फॉर्मूला मैं आपको वैसे लिख के दे देता हूं, आप डेराइव भी कर सकते हो, बट डेराइव करने का कोई सेंस नहीं बनता है, कोई मेहनत इतनी करने की जरूरत है नहीं वैसे तुम्हें। तो हम यहां पे लिख सकते हैं sir X A upon X B, X A upon X B कहां पे sir? In nth distillate, in nth distillate.
ये बराबर किसके होगा सर? ये बराबर होगा P naught A upon P naught B, P naught A upon P naught B की पावर एन। कितने बार डिस्टिलेशन किया? हाँ बिल्कुल, इसको सक्सेसिव डिस्टिलेशन भी कहते हैं sir. Multiplied by X A by X B, और ये X A by X B कब है सर? ये इनिशियल है सर, इनिशियल मतलब जो हमने शुरुआत में लिया था। इस फॉर्मूले को लिख लो, फिर मैं तुमसे एक सवाल पूछूँगा, इस सवाल का जवाब तुम दोगे। मेरा मकसद इस क्लास में मेरे को कुछ समझना नहीं है, तुम्हें सब कुछ समझाना है, तुम्हारे हाथ से सवाल करवाना है। तुम्हें सब कुछ समझाना है और तुम्हारे हाथ से खुद सवाल करवाना है। तुम्हें सब कुछ समझाना है, तुम्हारे हाथ से खुद सवाल कराना है। जल्दी जल्दी बताओ, ये समझ में आ गई बात, हाँ या ना? जल्दी बताओ, क्या ये बात आपको चमक गई है, चमक रही है, हाँ या ना, चमक रही है, हाँ या ना, चमक रही है, हाँ या ना? क्योंकि इसके बाद हम थोड़ा सा ना पोर्शन थ्योरेटिकल पार्ट पे चलेंगे। मतलब थ्योरेटिकल पार्ट क्या हो गया सर, ये थ्योरेटिकल पार्ट क्यों बोल रहे हो? क्योंकि आइडियल नॉन आइडियल सॉल्यूशन की बात करेंगे तो थ्योरेटिकल पार्ट होगा, 15-20 मिनट थ्योरेटिकल पार्ट चलेगा, उसको जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, पढ़ के फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए क्लियर है क्या? यस सर। एक सवाल कर ले, कॉपी कर लिया तो सी के लिख दो फिर आगे बढ़ते हैं, कॉपी कर लिया तो सी के लिख दो फिर आगे बढ़ते हैं, कॉपी कर लिया तो सी के लिख दो फिर आगे बढ़ते हैं। बताइए, कॉपी कर लिया तो सी के लिख दो फिर आगे बढ़ते हैं। बोलो भाई, बोलो बोलो। कॉपी कर लिया सर, बहुत बढ़िया। चलिए एक सवाल करते हैं। मान लो मेरे पास दो मिक्सचर है, मान लो मेरे पास दो मिक्सचर है, है ना, मिक्सचर है यहाँ पे, ठीक है। ये मेरे पास पहला कंटेनर है। फिर मैंने आपको बोला कि सर देखो यहाँ पे ना मेरे पास पी नॉट ए की वैल्यू जो है, पी नॉट ए की वैल्यू 100 एम एम एच जी है। मेरे पास पी नॉट बी की जो वैल्यू है ये 50 एम एम एच जी है, 100 एम एम और 50 एम एम एच जी है, ठीक है। फिर मेरे को एक्स ए की वैल्यू दे रखी है, इनिशियली एक्स ए की वैल्यू जो थी ये थी जीरो पॉइंट, एक्स ए की वैल्यू जो थी ये थी 0.8। आपको बताना है find the composition is, find the composition for, find the composition for पहले में सेकेंड डिस्टिलेट, सेकेंड डिस्टिलेट, दूसरे में फोर्थ डिस्टिलेट। बताइए सेकेंड डिस्टिलेट और फोर्थ डिस्टिलेट में, सेकेंड डिस्टिलेट और फोर्थ डिस्टिलेट में क्या-क्या कॉम्पोजिशन आएगा, मतलब बेसिकली मोल फ्रैक्शन बताना है, बेसिकली मोल फ्रैक्शन बताना है। सर आप कहां से हो?
सर आप फिजिक्स का क्लास ले लो सर। नहीं ले सकता यार, बहुत सारे बैचेस है भाई, बहुत मुश्किल से समय मिला है आज मुझे, और बाकी बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर अभी हमारी क्लास ले लो। <laughs> चलिए बताइए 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 बताइए। गुड आफ्टरनून भाई, बताइए। तो आप क्या बोलोगे? कुछ नहीं सर, एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल है सर। अगर हम X A by X B निकालें, अगर हम X A by X B निकालें इन सेकेंड डिस्टिलेट, किसमें सर? सेकेंड डिस्टिलेट में, तो सेकेंड डिस्टिलेट के लिए फॉर्मूला हो जाएगा sir P naught A by P naught B into X A by X B, और इसकी पावर एन, यहां पे एन का मतलब टू, तो P naught A, P naught A सौ है सर। एक बात बता, गधों की तरह सौ बटे पचास करूं या सीधा सीधा दिख रहा है दो है? अबे गधों की तरह सौ बटे पचास करूं या सीधा सीधा दिख रहा है कि दो है? तो भैया इसको दो का स्क्वायर, इसको दो का स्क्वायर इंटू एक्स ए की वैल्यू जीरो पॉइंट एट है। अरे सर ये तो क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, ऐसा तो नहीं लग रहा ना? बहुत मारूंगा पकड़ के, हाँ सच्ची बता रहा हूँ, स्क्रीन से निकल के मारूंगा अगर कोई ऐसा कहा क्वेश्चन इनकम्प्लीट है। अबे एक्स ए की वैल्यू अगर दे रखी है तो एक्स बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो पॉइंट टू। ये तो चमक रहा है ना सर, बोलो यार चमका क्या? और इसको डिवाइड करेंगे किससे? जीरो पॉइंट टू से, तो ये यहां से कट गया कितने बार में? चार बार में सर, चार चौके सोलह, चार चौके सोलह। बहुत बढ़िया, आप सभी ने आंसर बोला चार चौके सोलह, वाह राइमिंग कर दिया सर, मजा ही आ गया। फिर अगर हम बात करें sir X A by X B in fourth step, X A by X B in fourth step, ये क्या हो जाएगा सर? टू की पावर फोर इंटू एक्स ए की वैल्यू इनिशियली तो जीरो पॉइंट एट और ये जीरो पॉइंट टू ही थी सर, ये आ गया चार, तो टू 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 टू, बहुत सारे टू, तो सोलह और ये चौके चौसठ है ना, सोलह चौके चौसठ। कितने लोगों को चमक गया एकदम बताइए, कितने लोग इसका कोई भी सवाल आएंगे एकदम धरती फाड़ के सवाल कर देंगे, बताइए, एकदम धरती उरती फाड़ के सवाल कर देंगे सर, अब कोई मतलब बचने वाला नहीं है, बताइए, धरती, धरती फाड़ के सवाल कर देंगे सर एकदम। ये सवाल जाएगा कहाँ, सवाल जाएगा कहाँ बताइए। वाह, लव फ्रॉम गुजरात। मैं गुजरात में रहा हूँ कुछ साल, सूरत में, गुजरात के सूरत शहर में। सूरत शहर में एक जगह था पिपलोद, पासपोर्ट ऑफिस के पास में रहता था पीजी में। एक बड़े प्यारे से भैया थे अपने पीजी के ऑनर, अब मस्त राजू दा, राजू दा नाम था, बहुत प्यारे इंसान, गजब है इंसान। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। कॉम्पी कर लिया, कॉम्पी कॉम्पी, एक सवाल और कर ले गया, एक मजेदार सवाल, ये भी याद रखना सर, ये सवाल डायरेक्ट आता है, सुन लो ध्यान से। Vapour pressure, vapour pressure of two immiscible liquid, vapour pressure of two immiscible liquid, vapour pressure of two immiscible liquid.
Immiscible liquid. Immiscible liquid का मतलब क्या होता है सर? ऐसे liquid which will not mix, not mix. जैसे एग्जांपल के लिए oil plus water, oil plus water, ऐसे लिक्विड का। ऐसे लिक्विड के लिए अगर कभी भी आपको निकालना तो देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, मेरी बात ध्यान से सुनना। ऐसे लिक्विड के लिए निकालने के लिए वैसे तो मुश्किल है सर, बट मैं एक, एक प्रीजम्पशन लेके चलता हूं तभी निकाल सकता हूं। नीचे पानी, ऊपर ऑयल, कोई दिक्कत? अरे दादा कोई दिक्कत बताओ। डेंसिटी वेंसिटी तो पढ़ी होगी ना सर, सुना होगा ना अपने जीवन में कि सर डेंसिटी एक चीज होती है जिसके कारण पत्थर को, या क्या बोलते हैं, ऐसे कहते हैं ना कि जैसे मान लो कोई पत्थर पानी में मारा तो पत्थर को उसकी डेंसिटी ने डुबोया, पानी में कहां दम था, है ना। पत्थर को उसकी डेंसिटी ने डुबोया, पानी में कहां दम था। पत्थर वहीं डूबा जहां पे weight of water displaced by पत्थर उसके बॉयंट फोर्स से कम था। वाह सर क्या लाइन बोल दी, तुम्हें समझ नहीं आई होगी मुझे पता है, बट टेंशन ना मत लो, जो कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं उसको समझो, है ना, जो कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं उसको समझो। देखो ध्यान से, चलिए यहाँ पे हमने क्या किया सर, एक चप्पू लगा दिया। क्या लगा दिया? चप्पू। चप्पू का मतलब समझते हो? पंखा लगा दिया सर। ये पंखा क्या करेगा सर? ये पंखा कॉन्स्टेंटली इसको मिक्स करते रहेगा, ऐसे मिक्स करते रहेगा सर। और अगर हम इसको मिक्स कर रहे हैं और ऐसे लिक्विड का कभी भी, अगर ऐसे लिक्विड का, अगर ऐसे लिक्विड का हम कभी भी, अगर ऐसे लिक्विड का, ऐसे दो लिक्विड का कभी भी हमें वेपर प्रेशर फाइंड करना हो, नीचे वाले का वेपर प्रेशर मान लो पी नॉट ए है, पी नॉट ए है, इसका प्रेशर पी नॉट बी है, तो पी टोटल कितना आएगा कोई हमें बता सकता है क्या भाइयों बहनों? बताइए क्या होगा, बताइए बताइए बताइए। लव फ्रॉम इंडियन ओशन, वाह भाई वाह, बहुत ही बढ़िया। मैं भी सूरत से हूं सर, वाह बहुत ही अच्छी बात है। बोलो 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 बोलो, ये तो सुना सुना लग रहा है, सुना होगा, बिल्कुल सुना होगा कहीं ना कहीं। तो आप क्या बोलेंगे सर? वंस मोर थोड़ी होता है यार, एक बार बोल दिया बस। चलिए तो यहां पे आप बोलोगे सर यहां पे सीधा आंसर है P naught A plus P naught B, कोई फॉर्मूला नहीं लगता क्योंकि ये आपस में मिलेंगे ही नहीं, जब मिलेंगे ही नहीं तो मोल फ्रैक्शन कैसे। ये है आपके जीवन में जो कभी कभी आपको देखने को मिलेगा, दैट इज कॉल्ड अ धोमका। तुम निकालोगे एक्स से एक्स बी फलाना ढिमकाना गाय बैल, आंसर सीधा यही है सर, आंसर सीधा यही है सर। समझ गए क्या? बताइए बताइए, बोलो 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 यार, चमका क्या? आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े, बताइए। Love from Jupiter, love from Dhanbad, love from Sikar, बहुत ही बढ़िया।
अब हम आगे बात करते हैं, अब हम आगे बात करते हैं टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन की। कॉपी कर लिया? कॉपी कर लिया तो बताओ, कॉपी कर लिया तो सी के एल लिख दो, फिर आगे बढ़ते हैं सर। कॉपी कर लिया तो सी के एल लिख दो, फिर आगे बढ़ते हैं sir. Cut off for I T Pakistan, Pakistan में आई टी नहीं है, पी आई टी है। आई टी पाकिस्तान में कैसे होगा यार, पी आई टी होगा ना। वहाँ पे अब काम कर रहे हैं, अभी तक तो पढ़ाई लिखाई भी ज़्यादा काम नहीं कर पा रहे थे, बट अभी कुछ सरकारों ने काम करना स्टार्ट किया है, वहाँ पे भी अब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन अच्छे खुल रहे हैं। लोग पढ़े लिखेंगे तो अपने आप सुधर जाएंगे। हाँ, खाली लोग ज़्यादा उद्दंड होते हैं, बहुत बढ़िया। तभी तुम देखोगे गांव में ज़्यादा कांड वांड होते रहते हैं, जो खाली बैठे रहते हैं। शहर में लोगों को फुर्सत ही नहीं है। जैसे अब मैं एग्जांपल ले लूँ तो आ, मैं जहाँ रेंट पे रहता हूँ आजकल, वो मतलब जो लैंडलॉर्ड अंकल, वो मेरे मेरा चेहरा देखते हैं करीब करीब पंद्रह बीस दिन में एक बार, क्योंकि दिन भर तो मैं स्टूडियो में रहता हूँ। मैं चेहरा छोड़ो, मैं सूरज, बीच में अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ था कि क्लास चल रही थी, ऐसे शाम हो गया, और एक दिन लक बाई चांस मैं शाम को साढ़े पाँच बजे बाहर था, लक बाई चांस। तो मैंने बोला इतनी जल्दी अंधेरा हो जा रहा है, तो सामने कोई बैठा बोला हाँ ये तो ऐसे ही चल रहा है। तब मुझे पता चला अच्छा ठंडी, समझ रहे हो, पता ही नहीं चलता सर कब सूरज आया कब सूरज गया। सर सूरज कौन है सर, कोई स्टूडियो में काम करता है क्या सूरज? नहीं यार, सूरज सन, द अल्टीमेट सन। चलिए हाँ भाई ये बात समझ गए। अब लिख, अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन। अब हम बात किसकी करेंगे सर? टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन। कुछ सवाल है टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन की, अब हम बात करेंगे सर। किसकी बात करेंगे? टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन। किसकी बात करेंगे sir? Types of solution. Types of solution की हम बात करें तो हमारे पास जितने भी सॉल्यूशन होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। जितने भी सॉल्यूशन होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं सर? दो टाइप के। जिसमें से सबसे पहला है, जिसमें से सबसे पहला है, जिसमें से सबसे पहला है आइडियल सॉल्यूशन और दूसरा है non ideal solution. Ideal solution और दूसरा है नॉन आइडियल सॉल्यूशन, दूसरा है non ideal solution. Ideal solution की अगर मैं बात करूं, आइडियल सॉल्यूशन की बात करूं तो आइडियल सॉल्यूशन ऐसे सॉल्यूशन होते हैं जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं। फॉलो राउल चाचा का नियम, फॉलो आर एल, राउल्ट्स लॉ, ठीक है, ये राउल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं। एग्जाम्पल के लिए इसमें पी टोटल जो है वो P naught A X A plus P naught B X B होता है। P naught A X A plus P naught B X B होता है। ओ सर ब्रेक लेके सही लिख रहे हो, वाह ठीक है सर, आप तो, आप तो सीख गए सर, है ना। ठीक है भाई। इसके बाद अगर हम बात करें, इसके बाद अगर हम बात करें यहां पे ये डू नॉट फॉलो, ये वाला do not follow Raoult's law, do not follow.
राउल्ट्स लॉ कैसे सर? तो इसमें क्या होता है सर, इसमें हम ऐसा नहीं लिख सकते कि पी टोटल जो है ये P naught A X A plus P naught B X B के बराबर नहीं होता है सर, नहीं होता है। अब अगर ये नहीं हो रहा है, अब अगर ये नहीं हो रहा है तो दो केसेस हो सकते हैं सर। अब अगर ये नहीं हो रहा है तो दो केसेस हो सकते हैं सर। क्या? एक केस हो सकता है कि पी टोटल जो है ये ग्रेटर देन आ जाए P naught A X A, अरे गजब sir, P naught B X B के, और दूसरा केस ये हो सकता है, और दूसरा का केस ये हो सकता है कि पी टोटल लेस देन आ जाए किससे, P naught A X A plus P naught B X B से। तो इन दोनों ही केस को दो अलग-अलग टाइप का डेविएशन कहते हैं। अब यहां से ध्यान सुनिएगा, अब यहां से मैं चीजों को लिंक करना शुरू कर रहा हूं और यही लिंक होते होते 10 से 15 मिनट में हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पे कब पहुंच जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। ध्यान से सुनिएगा सर। अगर ये ग्रेटर देन इससे है और ये लेस देन इससे है, अगर ये ग्रेटर देन इससे या लेस देन इससे, तो जब प्रेशर, जब टोटल प्रेशर बढ़ गया, प्रेशर क्या हो गया सर, बढ़ गया, प्रेशर जितना होना था उससे ज्यादा हो गया, तो ऐसे को हम बोलते हैं पॉजिटिव डेविएशन। क्या बोलते हैं सर? Positive deviation. मान लो पॉजिटिव डेविएशन कैसे, मैं एग्जांपल देता हूं। मान लो तुमने एटीएम में पैसा डाला कि भैया 200 रुपया निकाल के दो, एटीएम में इसे भरा, एटीएम ने चप्पल फेंक के मारा, तुम्हारे मुंह पे चप्पल लग गया क्योंकि 200 रुपये तो देता नहीं है कोई भी एटीएम आज के डेट में। फिर तुमने बोला अच्छा बेइज्जत कर रहे हो, रुको 500 रुपया निकाल के दिखाते हैं। तुमने भरा 500 रुपया दो, ऐसे मतलब एटीएम में डाला पिन पुन और 500 रुपया में क्लिक कर दिया, और एटीएम ने एक 200 का नोट दे दिया तुम्हें, तो तुमने निकाला कितना 500, एटीएम ने दिया कितना 200। इसका मतलब ये डेविएशन तुम्हारे लिए पॉजिटिव है कि नेगेटिव है बताओ? उस एटीएम को बहुत नहीं मारोगे तुम, बोलो, उस एटीएम को बहुत नहीं मारोगे, बताओ यार, मारोगे ना यार? अच्छा मांग रहे हैं 500 और पैसा काट भी रहे हो 500 दे रहे हो, इतना मारोगे कि नहीं मारोगे यार, बताओ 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 बताओ, हाँ या ना? तो ये नेगेटिव डेविएशन है सर, कि जितना होना चाहिए था उससे कम, जितना होना चाहिए था उससे कम। वहीं दूसरा केस लेते हैं कि तुम एटीएम पे गए, तुमने एटीएम को बोला भैया हमको 1000 रुपया दे दो, और एटीएम ने क्या किया, एटीएम ने क्या किया सर, 1100 रुपये दे दिए। कभी ऐसा किसी के साथ हुआ है? ईमानदारी से बताना, कभी ऐसा किसी के साथ हुआ है? सर एलिवेशन और बॉइलिंग पॉइंट कब पढ़ाओगे? बस 15 मिनट में सब चालू हो जाएगा सर। तो तुमने निकाला कितना सर, 1000, पैसे कितने आ गए 1100। सगुन थोड़ी दे रहा है एटीएम, गलती से आ गया है ना, सगुन थोड़ी दे रहा है, गलती से आ गया सर। तब तो तुम कुछ नहीं करोगे, धीरे से लेके भाग जाओगे, धीरे से लेके भाग जाओगे, हाँ है ना, सही कह रहा हूं ना सर? तो वही सीन है। अगर कभी भी टोटल प्रेशर क्या आया, ज्यादा आ गया, तुमने एटीएम में पैसा बोला 1000 और उसने दे दिया 1100, तो तुम खुश हो जाओगे, बोलोगे positive deviation, positive deviation. Pressure होना चाहिए था कितना, एक्स मान लो कुछ, और उससे ज्यादा निकल के आ गया प्रेशर। राउल्ट लॉ ने बोला भैया प्रेशर इतना आएगा, एक्चुअल प्रेशर ज्यादा आ गया। दूसरा केस क्या है, प्रेशर आना चाहिए था 1000, और आया बाहर निकल के 700, तुम बहुत मारोगे उसको पकड़ के, बोलोगे ये कैसा डेविएशन है भाई, ये है नेगेटिव डेविएशन, ये है नेगेटिव डेविएशन। एक बार मेरे साथ ऐसा हुआ है, तभी मैं ये एग्जाम्पल कोट कर रहा हूं। एक बार मेरे साथ ऐसा हुआ था कि क्या मैंने डाला कि 3000 रुपये निकल जाए, 3000 के साथ ना एक 100 रुपये का नोट ऐसे मुड़ा मुड़ा सा बाहर निकला, एक ऐसे 100 रुपये का नोट मुड़ा मुड़ा सा बाहर निकला। तो वहां पे जो सिक्योरिटी गार्ड थे मैंने उनको दे दिया, बोला भैया ये रख लो, चाहे तो इस्तेमाल कर लेना, बाल बाल बच्चों कुछ दे देना अपने। समझ गए क्या? बोलो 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 बोलो। सर कह रहा है score 215 JEE mains, you can score 300 in JEE mains, लेकिन पढ़ना पड़ेगा सर। ठीक है सर, समझ गए क्या? बताइए, क्लियर है ये बात? बोलो यार, क्लियर है ये बात? बताइए। तो अब हम नॉन आइडियल सॉल्यूशन की तरफ नहीं, पहले आइडियल सॉल्यूशन की तरफ पढ़ेंगे। आइडियल सॉल्यूशन की बात करूं तो solution which follows Raoult law over entire range of concentration are called ideal solution. Ideal solution के केस में कुछ खास बात है। सबसे पहली बात, इसमें डेल्टा एच मिक्सिंग मतलब सॉल्यूशन को बनाने की मिक्सिंग क्या होती है सर? जीरो। दूसरी बात, डेल्टा वी मिक्सिंग मतलब पहले का वॉल्यूम इनिशियल वॉल्यूम, ये भी जीरो होता है सर। उसके बाद तीसरी बात, तीसरी बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है भैया चाचा ध्यान से, डेल्टा जी मिक्सिंग की वैल्यू क्या होगी सर बताइए? ये इसकी वैल्यू क्या होगी ये कोई बता दे मेरे को, मजा ही आ जाएगा सर, एकदम स्वाद आ जाएगा। बताइए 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 सर, बताइए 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 क्या होगा सर? नहीं सच्ची कह रहा हूं भाई, फेकोलॉजी सच्ची कह रहा हूं, ऐसा हुआ था। बट क्या ही करता 100 रुपए का, मान लो अगर 10-15 हजार रुपए निकलते एक्स्ट्रा तो, तो लेके भाग जाता है ना। बस 100 रुपए निकले, पकड़े भी गए, गाली सुनो, सोड़े दे दो किसी को। तो आप क्या बोलेंगे सर? आप क्या बोलेंगे? डेल्टा जी मिक्सिंग जीरो जो बोल रहा है सतर्क हो जाए, ये नेगेटिव होता है सर, याद रखिएगा। क्यों? क्योंकि प्रोसेस मिक्सिंग का प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है, मिक्सिंग का प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है। और उसके बाद अगर मैं बात करूं delta S system, delta S system क्या होगा सर बताइए? डेल्टा एस सिस्टम क्या होगा? ये पॉजिटिव होगा सर। सिस्टम की एंट्रोपी बढ़ रही होगी, सिस्टम की एंट्रोपी बढ़ रही होगी। इसमें हम एक लाइन और कहते हैं, जैसे मान लो ए और बी को मिलकर बनाया तो आप ऐसे कहते हो A A interaction is equal to B, B interaction is equal to A B interaction. मतलब ए जितना स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ए को लगा रहा था, बी जितना स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बी को लगा रहा था, ए और बी आपस में भी उतना ही स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाते हैं। ये बात क्लियर है तो फटाफट बोल दो C K L, C K L, C K L, C K L. फिर हम अगले पेज पे चलते हैं, अगले पेज पे चलते हैं सर, फटाफट बता दीजिए C K L, C K L, C K L, फिर हम अगले पेज पे चलते हैं। बताओ।
बोलो यार, बोलो बोलो बोलो, सीक्यूएल। चलिए इसके बाद आगे बात करते हैं। अब हम बात करेंगे किसकी सर? नॉन आइडियल सॉल्यूशन की। नॉन आइडियल सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो सबसे पहला पॉइंट है do not follow, do not follow Raoult's law. सबसे पहला पॉइंट तो ये राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करता। इसका मतलब क्या है sir? P total is not equal to, P total is not equal to P naught X A plus P naught B X B, दूसरा पॉइंट है ना। फिर अगर हम बात करें नॉन आइडियल सॉल्यूशन की, फिर अगर हम बात किसकी करें सर? नॉन आइडियल सॉल्यूशन की, नॉन आइडियल सॉल्यूशन। तो नॉन आइडियल सॉल्यूशन बेसिकली हमारे पास दो टाइप के होते हैं। नॉन आइडियल सॉल्यूशन बेसिकली हमारे पास दो टाइप के होते हैं, एक तो पॉजिटिव डेविएशन, एक क्या सर? पॉजिटिव डेविएशन, और दूसरा नेगेटिव डेविएशन, दूसरा नेगेटिव डेविएशन। ठीक है, पॉजिटिव डेविएशन कब होगा सर? पॉजिटिव डेविएशन कब होगा सर? तो थोड़ी सी निंजा टेक्निक, ओ भैया क्या हो गया, अच्छा ठीक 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 मैं समझ गया। पॉजिटिव डेविएशन कब होगा सर? पॉजिटिव डेविएशन तब होगा जब P total is greater than P naught X A plus P naught B X B, P naught X A plus P naught B X B. और नेगेटिव डेविएशन कब होगा? नेगेटिव डेविएशन कब होगा? जब P total is less than P naught X A plus P naught B X B. Clear है? अब मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूं उसका जवाब देना, अब मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूं उसका जवाब देना। बहुत बढ़िया, लोगों ने डेल्टा एच वी सब बताने लगा, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं सर, हम सबसे पहले एक एक करके नेगेटिव डेविएशन और एक एक करके पॉजिटिव डेविएशन देखते हैं। सबसे पहले अगर हम नेगेटिव डेविएशन की बात करें तो क्या होगा सर? तो देखो नेगेटिव डेविएशन में आप जो ग्राफ देखोगे ना, नेगेटिव डेविएशन में आप जो ग्राफ देखोगे ये है आइडियल सॉल्यूशन का ग्राफ। ये वाला जितने भी लाइनें हैं ना सर, ये जितने भी लाइनें हैं जो सॉलिड लाइन है, this is for ideal solution, this is for ideal solution. और जो डॉटेड लाइनें हैं, जो डॉटेड लाइन जितनी भी चीजें बनी है, ये क्या है सर? ये नॉन आइडियल सॉल्यूशन है, ये नॉन आइडियल है और नॉन आइडियल के साथ ये नॉन आइडियल है और नॉन आइडियल के साथ क्या है सर? ये नॉन आइडियल है और नॉन आइडियल के साथ नेगेटिव डेविएशन का है। ये नॉन आइडियल है और नॉन आइडियल के साथ नेगेटिव डेविएशन का है सर। समझ गए? बताइए बताइए, बोलो बोलो बोलो, क्या ये बात क्लियर है? ठीक है सर, बहुत बढ़िया। उसके बाद अगर मैं बात करूं, उसके बाद अगर मैं बात करूं, ध्यान से सुनिएगा, उसके बाद अगर मैं इसकी बात करूं नेगेटिव डेविएशन में क्या होगा सर? नेगेटिव डेविएशन में फिर से लिखता हूं, P total is less than P naught X A plus P naught B X B. इसका मतलब एक्चुअली में जो वेपर ऊपर आना चाह रहा था, एक्चुअली में जो वेपर ऊपर आना चाह रहा था उसको आने से रोका है किसने, उसको आने से रोका है किसने, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से। तो यहां पे हम एक पॉइंट कह सकते हैं कि ए का ए के साथ इंटरेक्शन या फिर बी का बी के साथ इंटरेक्शन कमजोर होता है ए का बी के साथ इंटरेक्शन। मतलब ए और बी का इंटरेक्शन बहुत ही तगड़ा है सर, ए और बी एकदम हंसते खेलते मिल रहे हैं। जैसे तुम अपने भाई भाई से लड़ाई करते हो, है ना, भाई भाइयों में खूब लड़ाई होती है, एकदम झोटा झोटी पकड़ के मारा खींची, है ना। और वही दूसरा तुम्हारा एक दोस्त है, वो भी तो किसी का भाई है, उसके साथ तुम बहुत अच्छे से बोले अरे आजा भाई, चल चल बिरजू घूम के आते हैं, है ना। तो ये सीन है सर। इसके केस में अगर हम बात करें, इसके केस में हम बात करें कि क्या होगा, यहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ जाता है सर। एफ ओ ए बोल देता हूँ, एफ ओ ए का मतलब force of attraction, force of attraction बढ़ जाता है। और जब कभी भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा तो डेल्टा एच इसके लिए क्या होगा सर, आप बोलोगे नेगेटिव। क्यों? क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा है तो एनर्जी लिबरेट होगा सर, पहला पॉइंट, ठीक है। दूसरे पॉइंट की अगर हम बात करें डेल्टा वी, इसके लिए डेल्टा वी क्या होगा सर, डेल्टा वी भी नेगेटिव होगा। नेगेटिव का मतलब ये पास आ जाएंगे सर। डेल्टा वी भी इसके लिए क्या होगा सर, बोलो बोलो बोलो, तो आप बोलोगे सर डेल्टा वी भी नेगेटिव होगा, मतलब वॉल्यूम कम हो जाएगा सर। उसके बाद अगर हम डेल्टा जी की बात करें तो डेल्टा जी मिक्सिंग तो हमेशा ही नेगेटिव होता है, ऑलवेज। इसकी बात मैं अगर करूं तो this is always, this is always. और अगर मैं बात करूं डेल्टा एस की, डेल्टा एस सिस्टम की, तो डेल्टा एस सिस्टम भी क्या होगा सर बताइए। डेल्टा एस सिस्टम के बारे में बता दो तब मजा आएगा, डेल्टा एस सिस्टम के बारे में बता दो तब मजा आएगा। डेल्टा एस सिस्टम क्या होगा सर बताइए, बोलो बोलो बोलो। डेल्टा एस सिस्टम क्या होगा सर, पॉजिटिव या नेगेटिव बताओ। तो आप बोलोगे सर डेल्टा एस सिस्टम भी हमेशा पॉजिटिव होता है, डेल्टा एस सिस्टम भी हमेशा पॉजिटिव होता है सर, ये कभी नहीं बदलता, बदलता ही नहीं है सर, हमेशा पॉजिटिव रहता है। समझ गए, समझ गए सर। तो ये केसेस आ गया सर, ये इसका केसेस आ गया। कुछ एग्जाम्पल जो आपके एनसीईआरटी के हैं, कुछ एग्जाम्पल जो एनसीईआरटी के वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। These are all NCERT example, NCERT example, these are all NCERT example. इसको आप देख लेना, ये सभी एनसीईआरटी के एग्जाम्पल हैं, ये सभी एनसीईआरटी के एग्जाम्पल हैं। ये सभी के सभी एग्जाम्पल किसके हैं सर, एनसीईआरटी के। ये सभी के सभी एग्जाम्पल किसके हैं सर, बोलो बोलो। ये सभी के सभी एग्जाम्पल जो हैं वो एनसीईआरटी के हैं सर, ठीक है, बहुत बढ़िया। इसके बाद अगर मैं आगे चलूं, इसके बाद अगर मैं आगे चलूं तो आगे मैं बात करूंगा पॉजिटिव डेविएशन की। पॉजिटिव डेविएशन के केस में क्या क्या होगा सर, पॉजिटिव डेविएशन के केस में आप देखेंगे, पॉजिटिव डेविएशन के केस में आप देखेंगे कि P total is greater than P naught X A plus P naught B X B. अभी आप देख रहे हो ये वाला ग्राफ जो है ना, ये ऊपर की तरफ से जा रहा है, ऊपर की तरफ से, ये दोनों ग्राफ, सारे ग्राफ ऊपर की तरफ से जा रहे हैं। मतलब जितना वेपर बनना चाहिए था, जितना वेपर बनना चाहिए था उससे ज्यादा वेपर बन रहा है, जितना वेपर बनना चाहिए था उससे ज्यादा वेपर बन रहा है सर, ये भी याद रखना, ठीक है सर, ये अच्छी बात है। तो पी टोटल जो है, पी टोटल जो है वो ग्रेटर देन, मतलब ये पी टोटल ज्यादा आएगा। इसका मतलब क्या है सर, ए ए का इंटरेक्शन या फिर बी बी का इंटरेक्शन, ये ज्यादा मजबूत था किसके कंपैरिजन में, ए बी का इंटरेक्शन। मतलब ए और बी बॉन्ड बनाना नहीं चाहते, बट हम जबरदस्ती बोल रहे हैं मिलाएंगे नहीं मिलाएंगे, मिलाएंगे नहीं मिलेंगे, मिलाएंगे मिलाएंगे करेंगे, बस नहीं मानेंगे, कनपट्टी बंदूक रखा, बोला अब मिल। तो इस केस में अगर आप देखोगे, इस केस में अगर मैं इसके कुछ थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज की बात करूं तो आप बोलोगे सर इस केस में डेल्टा एच आएगा पॉजिटिव, मतलब हमें एनर्जी देके मिलानी पड़ेगी। उसके बाद डेल्टा बी मिक्सिंग भी क्या आएगा पॉजिटिव, मतलब वॉल्यूम बढ़ जाएगा मिलाने पर। उसके बाद अगर मैं बात करूं वॉल्यूम बढ़ जाएगा मिलाने पे। उसके बाद अगर मैं बात करूं डेल्टा जी की वैल्यू तो हमेशा क्या होती है sir, negative always. Delta S system हमेशा क्या होता है सर, डेल्टा एस सिस्टम हमेशा पॉजिटिव होता है। ये दोनों तो ऑलवेज यही रहेंगे सर, इन पे कोई फर्क नहीं पड़ता कौन सा है, क्योंकि स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, दीज आर ऑलवेज, क्योंकि प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है तो ये हमेशा ही इसी फॉर्म में रहेंगे सर, ये हमेशा इसी फॉर्म में रहेंगे सर। क्लियर है बताइए? अरे क्लियर है दादा? बोलून दादा बोलून। <laughs> बोलून का मतलब बांग्ला में होता, बोलो भाई बोलो। अरे समझ गए यार, हाँ ना कुछ तो बताओ। चलिए आगे बढ़े। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं। ये examples from NCERT, examples from NCERT. मैं आपको सीधी एक, एक बात बोलूं क्या, मेरी बात बड़े ध्यान से सुनना। अभी का एनटीए का जो पैटर्न है ना, अभी का जो एनटीए का रिसेंट पैटर्न है, उस पर क्या करता है, सीधा डायरेक्ट एनसीईआरटी से सवाल पूछता है, डायरेक्ट एनसीईआरटी से सवाल पूछता है। इसमें तुम देखोगे तो मोस्टली नॉन पोलर चीज़ें हैं, सी एच टू ये, ये नॉन पोलर, ये नॉन पोलर चीज़ें हैं। अल्कोहल, ये याद रखना, ये वाला बहुत पूछता है। अल्कोहल के साथ है ना जो भी चीज़ें वो बहुत पसंद है। अल्कोहल के साथ ये क्या है सर बताओ, फिर ये भी अल्कोहल के साथ पानी, अल्कोहल के साथ पानी, तो अल्कोहल प्लस पानी, अरे बोलो भैया अल्कोहल प्लस पानी पॉजिटिव या नेगेटिव? अल्कोहल प्लस पानी पॉजिटिव या नेगेटिव बताओ, तो आप बोलोगे पॉजिटिव। सर एसिड प्लस पानी पॉजिटिव या नेगेटिव? एसिड प्लस पानी पॉजिटिव या नेगेटिव, तो आप बोलेंगे नेगेटिव। एसिड प्लस पानी पॉजिटिव या नेगेटिव? नेगेटिव। आगे बात करते हैं इसके बाद नेक्स्ट पेज पे, अगले पेज पे चलते हैं सर। अगले पेज पे हम बात करेंगे एजियोट्रॉपिक मिक्सचर की। एजियोट्रॉपिक मिक्सचर के बारे में तीन पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है और यही तीन पॉइंट सवाल में आएगा। एसीटोन कहते हैं, बिल्कुल सही। तीन पॉइंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और यही <laughs> अल्कोहल प्लस पानी डेंजरस, ये भी बात सही है, है ना, हाँ ठीक है, अल्कोहल प्लस पानी डेंजरस, ये भी बात सही है सर। तो इसकी अगर हम बात करें तो एजियोट्रोपिक मिक्सचर क्या होते हैं सुनना। एजियोट्रोपिक मिक्सचर कौन होते हैं, तो ये हमेशा नॉन आइडियल सॉल्यूशन ही बनाते हैं। कौन बनाता है sir? Non ideal solution.
Non ideal solution. Statement क्या है? These type of liquid mixture having a definite composition and boiling like a pure liquid are called azeotropic mixture और कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर। तो एजियोट्रोप का मतलब है कांस्टेंट बॉइलिंग, एजियोट्रोपिक मिक्सचर का मतलब है constant boiling mixture, constant boiling mixture. जैसे अगर मैं एक एग्जांपल आपको दूं, जैसे अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, मेरी बात सुनना सर ध्यान से, सर मेरी बात सुनना ध्यान से, जो मैं कह रहा हूं बहुत सारी चीजें एक साथ लिंक कर दूंगा, बस दो मिनट में, ध्यान से सुनना मेरी बात। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि सर मान लो मेरे पास यहाँ पे लिक्विड ए है, यहाँ पे मेरे पास मिक्सचर है, मिक्सचर में ए लिक्विड है और बी लिक्विड है, तो ए का बॉइलिंग पॉइंट अपना होगा, बी का बॉइलिंग पॉइंट अपना होगा, हाँ या ना बताओ सर। ए अपने बॉइलिंग पॉइंट से बॉइल करेगा, बी अपने बॉइलिंग पॉइंट से बॉइल करेगा, यस और नो? बोलो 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 बोलो, यस और नो? बोलो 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 बोलो, यस और नो? तो आप बोलोगे यस सर। लेकिन अगर ए और बी ने एजियोट्रोप बना लिया, अगर ए और बी ने एजियोट्रोप बना लिया तो एजियोट्रोप विल बॉइल, मतलब एजियोट्रोप बनाने का मतलब है A and B will, will act as a single liquid, act as a single liquid, और इनका बॉइलिंग पॉइंट, इनका बॉइलिंग पॉइंट फिक्स हो जाएगा सर। पहले मान लो एक एग्जांपल के लिए एक लिक्विड ए था जिसका बॉइलिंग पॉइंट था 100 डिग्री सेल्सियस, लिक्विड बी था जिसका बॉइलिंग पॉइंट था 50 डिग्री सेल्सियस। जैसे ही ये एजियोट्रोप बनाएंगे ना सर, जैसे ही ये एजियोट्रोप बनाएंगे इनका बॉइलिंग पॉइंट फिक्स हो जाएगा। अब ए भी बॉइल करेगा, मान लो एग्जांपल ले लेते हैं, ए भी बॉइल करेगा 70 डिग्री सेल्सियस पे और बी भी बॉइल करेगा 70 डिग्री सेल्सियस पे। तो ये मजेदार बात है ना। इसका मतलब अगर कभी भी, इसका मतलब अगर कभी भी एजियोट्रोपिक मिक्सचर बन गया तो azeotropic mixture can not be separated by fractional distillation and the solution are called azeotropic solution and this phenomena is known as azeotropy. तो एजियोट्रोपिक सॉल्यूशन, अगर मान लो मैं एक इंडस्ट्री में इंजीनियर हूं तो मैं कभी नहीं चाहूंगा कि मैं डिस्टिलेशन कर रहा हूं और डिस्टिलेशन करते करते एजियोट्रोपिक मिक्सचर बन जाए, चाहूंगा ही नहीं सर, मैं चाह ही नहीं सकता। अगर कभी ऐसा हो गया तो गैल एजियोट्रोपिक मिक्सचर पानी, जैसे बोलते हैं ना गैल भैंस पानी में, वही वाला हिसाब किताब होगा सर। आप इसको अलग कर ही नहीं पाओगे, you will not be able to separate it out. फिर अगर हम आगे बात करें कि in azeotropic condition combination of solute solvent solution starts to behaving like a one single molecule, मतलब दोनों एक ही जैसा बिहेव करेंगे, एक लिक्विड जैसा बिहेव करेंगे, तो बॉइलिंग पॉइंट फिक्स हो जाएगा ना, वो अलग बॉइल करेगा ना ये अलग बॉइल करेगा, दोनों बोलेंगे हम साथ साथ बॉइल करेंगे। समझ गया क्या? बताइए बताइए बताइए, is it clear to all of you? बताइए। This is, these three are the most important point of azeotropic mixture, these three are most important point of azeotropic mixture. अब मैं तुमसे जो सवाल पूछ रहा हूं उसका जवाब मेरे को देते जाना, आगे चलते हैं अगले पेज पे। बताइए।
गैल भैंस पानी में। हाँ सर आपने सूरत में लोचा खाया क्या? नहीं यार, मेरा my stay at Surat was very small, only for three, three, three and half months. समझ गए? बोलो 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 बोलो, बताइए। कॉपी कर लिया तो बताइए, फिर अगले पेज पे चलते हैं सर। अगले पेज पे आपको कुछ मजेदार मजेदार बातें बता दूं, फिर आगे चलते हैं। Love from Karnataka, love you भाई। Yes, colligative properties coming soon. बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। कॉपी कर लिया, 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 कॉपी कर लिया। आगे बढ़ते हैं सर। अब एजियोट्रोप जो है ना, मैं आपको पहले समझा देता हूं, फिर इसमें नोट्स लिखे, नोट्स एक बार पढ़ लेंगे। एजियोट्रोपिक मिक्सचर दो टाइप के हो सकते हैं सर। एजियोट्रोपिक मिक्सचर जो है वो दो टाइप के हो सकते हैं। एजियोट्रोप्स जो है वो दो टाइप के हो सकते हैं। एक को हम कहते हैं मिनिमम बॉइलिंग, एक को हम कहते हैं मिनिमम बॉइलिंग, मिनिमम बॉइलिंग, और दूसरे को हम कहते हैं, एक को हम कहते हैं मिनिमम बॉइलिंग, दूसरे को हम कहते हैं मैक्सिमम बॉइलिंग, दूसरे को हम कहते हैं मैक्सिमम बॉइलिंग। अब मैं ना आपको इसके पीछे का कॉन्सेप्ट समझाना चाह रहा हूं कि ये नाम मिनिमम और मैक्सिमम बॉइलिंग क्यों रखा है। देखो, मिनिमम और मैक्सिमम नाम रखने का मतलब है, यहां पे मिनिमम का मतलब है टेम्परेचर कम लगेगा, यहां पे टेम्परेचर कम लगने का कॉन्सेप्ट है। मैक्सिमम बॉइलिंग का मतलब है टेम्परेचर ज्यादा लगेगा, मैक्सिमम बॉइलिंग का मतलब है टेम्परेचर ज्यादा लगेगा। समझ गए? समझ गए क्या? समझ गए? बहुत बढ़िया। अब मैं जो आपको बातें बता रहा हूं उसको ध्यान सुनना। जैसे मान लो ये मेरे पास, ये मेरे पास सॉल्यूशन का, ये मेरे पास था, ये तीन लाइनें बना देता हूं। अगर ये है, ये मेरे पास क्या है सर, ये है पी एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये था मेरे पास प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन, ये था मेरे पास प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है, और ये है मेरे पास प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन है, ठीक है, ये था मेरे पास प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन, और ये है मेरे पास pressure of azeotropic mixture, A M लिख देता हूं, एजियोट्रोपिक मिक्सचर। अब अगर मान ले कभी सॉल्यूशन से जो प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन होना चाहिए था, ये, ये तो नॉन आइडियल सॉल्यूशन है ना सर, तो मैं ऐसे लिख देता हूँ एजियोट्रोपिक मिक्सचर नहीं, ये प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन कैसा सर, आइडियल मानते हुए, और ये pressure of solution actually reality में मानते हुए, रियलिटी में मानते हुए। अब मेरे को बता, अगर मेरे को प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन को, मेरे को प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन को यहां से यहां लेके जाना है तो मुझे एक टेम्परेचर देना पड़ रहा था टी वन। अगर मुझे इसको यहां से यहां लेके जाना पड़ रहा है तो मुझे टेम्परेचर देना पड़ रहा है टी टू। ये बॉयल तभी करेगा, बॉइलिंग तभी होगी जब pressure of solution atmospheric pressure के बराबर होगा।
जब pressure of solution atmospheric pressure के बराबर होगा। अब मेरे को बता T1 ज्यादा है या T2 ज्यादा है? T1 T2 में कौन ज्यादा है बताओ, किसमें ज्यादा टेम्परेचर लगेगा? सर आर्मगेट्स लॉ नहीं पढ़ाई होगी क्या? आर्मगेट्स लॉ तो कुछ नहीं है यार, volume is proportional to moles, simple. बताओ T1 और T2 में कौन सा ज्यादा? जल्दी जल्दी बता दो भैया, T1 T2 में कौन सा ज्यादा है? T1 T2 में कौन सा ज्यादा है? तो आप बोलोगे T2 ज्यादा है सर, क्योंकि नीचे से और ऊपर लेके जाना है। इसका मतलब आप बोलोगे सर यहां ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ रहा है, और ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ रहा है तो ये कैसा एजियोट्रॉप होगा? अगर ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ रहा है अंकल, अगर ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ रहा है अंकल, तो ये कैसा एजियोट्रॉप होगा? तो आप बोलेंगे सर ये वाली पूरी कहानी जो है ना, ये मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप की है। ये किसकी कहानी है सर? मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप की। तो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप का ये सीन होता है सर। इसका मतलब मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप पे रियल सॉल्यूशन का प्रेशर जो है वो क्या है, कम है किससे? आइडियल सॉल्यूशन से। तो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप कौन दिखाएगा? जिसका प्रेशर कम हो जा रहा है। अगर प्रेशर कम हो रहा है तो हमें बढ़ाने में ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। तो इसी के लिए इसको हम बोलते हैं, ये कौन सा डेविएशन वाला शो करता है सर? ये हमें शो करता है नेगेटिव डेविएशन वाला। नेगेटिव डेविएशन वाला हमें क्या बना के देता है sir? Maximum boiling azeotrope. That was the concept. इसकी बात करते हैं, इसमें खेला बदल देते हैं सर, खेला हो गए खेला बदल दे, है ना, खेला बदल दिया सर। यहां मैंने बोला कि देखो ये प्रेशर, ये था प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन। अगर हम बात करते किससे? राउल्ट्स लॉ से, मतलब आइडियल सॉल्यूशन। राउल्ट्स लॉ का मतलब क्या है चाचा? राउल्ट्स लॉ का मतलब आइडियल सॉल्यूशन। लेकिन एक्चुअली में सॉल्यूशन तो आइडियल है नहीं सर, तो ये रियल है सर, रियलिटी में इसका ये सीन है। अब रियलिटी में इसका ये सीन है, अब मेरे को बताओ कौन ज्यादा होगा सर? अब मैं ऐसा कर देता हूं कि सर इसको तो लिखते हैं टी वन ही, है ना सर। जब रियल आइडियल मतलब आ, इस वाले सॉल्यूशन को हम देखते हैं तो इस वाले सॉल्यूशन से यहां से यहां टेम्परेचर देना पड़ता है, इसको बोला टी वन। इस सॉल्यूशन के लिए यहां से यहां टेम्परेचर देना पड़ा, इसको बोला टी टू। अब बता दे टी वन टी टू में कौन ज्यादा? बोलो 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 बोलो, टी वन टी टू में कौन ज्यादा सर? अरे टी वन टी टू में कौन ज्यादा सर? अरे टी वन टी टू में कौन ज्यादा? अरे टी वन टी टू में कौन ज्यादा? PYQs भी होगा, बिल्कुल होगा भाई, PYQs भरा पड़ा है। टी वन टी टू में कौन ज्यादा? तो आप बोलोगे सर टी वन टी टू में, टी वन टी टू में, टी वन टी टू में sir obviously T one is greater than T two. इसका मतलब, इसका मतलब इसमें हमें कम टेम्परेचर लग रहा है, तो हमने इसको मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप बोला। और मिनिमम बॉइलिंग का मतलब इन दोनों में प्रेशर किसका ज्यादा था सर? इसका ज्यादा, मतलब pressure of solution was actually greater than P total. तो आप बोलोगे है ना, pressure of solution was actually greater than P total. या मैं चाहूं तो इसको थोड़ा सा और बदल के लिख दूं, ये है आपका पी टोटल, देखो मैं लिख देता हूं, है ना। जो रियल सॉल्यूशन के लिए जो हम वैल्यू एक्चुअली के लिए निकालेंगे ये है P naught X A plus P naught B X B, P naught A X A plus P naught B X B, और ये वाली जो वैल्यू थी ये पी टोटल थी। तो अगर हम बात करें ये पी टोटल ज्यादा है सर इससे, इसका मतलब कौन सा डेविएशन है? इसका मतलब कौन सा डेविएशन है? इसका मतलब ये पॉजिटिव, ये कौन सा डेविएशन है सर? Positive deviation. तो पॉजिटिव डेविएशन वाले सॉल्यूशन क्या दिखाते हैं? मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप। और नेगेटिव डेविएशन वाले सॉल्यूशन क्या दिखाते हैं, ये बस एक लाइन का क्लियरिटी है सर। नेगेटिव डेविएशन वाले सॉल्यूशन क्या दिखाते हैं सर, ये आपको मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप दिखाते हैं। यहाँ पे क्या था सर, ये टी वन था ना, मतलब ये, अ, एक्चुअली में आपका था P naught X A plus, uh, P naught X A plus P naught B X B, और ये क्या था सर, पी टोटल। तो पी टोटल में से ये इसकी वैल्यू ज़्यादा थी तो इसको हमने क्या डेविएशन बोला था, है ना, इसकी वैल्यू ज़्यादा थी, ये कम था तो इसको हमने नेगेटिव डेविएशन बोला था। तो नेगेटिव डेविएशन वाले ये बात दिखाते हैं। ये कितने लोगों को ये क्लियर हो गया सर बताइए, कितने लोगों को ये क्लियर हो गया बताइए, बोलिए, कितने लोगों को ये क्लियर हो गया बताइए, कितने लोगों को ये क्लियर हो गया सर। ये बड़ा सिंपल सा है, समझ गए कि अगर वेपर प्रेशर एक्चुअली में कम हो गया है तो हमें ज़्यादा हीट करना पड़ेगा, ज़्यादा हीट करना पड़ेगा। अब ये वेपर प्रेशर को एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक पहुंचाना है। अगर vapour pressure, total vapour pressure जो है, अगर टोटल वेपर प्रेशर कम है जितना होना चाहिए था तो ज़्यादा हीट करेंगे सर, ज़्यादा हीट करेंगे तो मैक्सिमम बॉइलिंग, मतलब ज़्यादा टेम्परेचर पे गर्म कर रहे होंगे, और इसके केस में मिनिमम बॉइलिंग, कम टेम्परेचर पे गर्म कर रहे होंगे। समझ गए, समझ गए, समझ गए। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान सुनना। अगर एक्चुअल सॉल्यूशन का, रियल सॉल्यूशन का जो प्रेशर है वो कम हो गया तो हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक उसका वेपर प्रेशर पहुंचाने के लिए ज़्यादा टेम्परेचर पे हीट करना पड़ेगा। ज़्यादा टेम्परेचर पे हीट करने पे, ज़्यादा टेम्परेचर पे हीट करने पे मैक्सिमम बॉइलिंग का केस है। अगर वही इसका प्रेशर कम है सर, इसका प्रेशर, अ, एक्चुअल सॉल्यूशन का प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा है, तो अब हमें कम टेम्परेचर पे हीट करना पड़ेगा, और जब कम टेम्परेचर पे हीट करना पड़ा तो this is minimum boiling azeotrope. आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पे कुछ बातें लिखी हैं, देख लो। Maximum boiling azeotrope are solution formed by solution with negative deviation under azeotropic condition. Example in this category are this H N O three plus पानी, है ना, H N O three aqueous solution of H N O three and aqueous solution. ये दोनों दो एग्जाम्पल है सर, ये एक एग्जाम्पल है और ये दूसरा एग्जाम्पल है। This is example number one, example number two again from NCERT, very very important, very very important. वैसे इसका रेफरेंस तो आपको पी ब्लॉक के अंदर भी मिलेगा, पी ब्लॉक के अंदर भी इसके बारे में हम पढ़ते हैं। उसके बाद अगर हम दूसरे की बात करें, minimum boiling azeotrope, minimum boiling azeotrope में लिख रखा है कि are the solution formed by solution with positive deviation from ideal behaviour, है ना। Example in this category are, इतना आप जानते हो, इथेनॉल, इथेनॉल आया तो पॉजिटिव डेविएशन, <laughs> इथेनॉल हो गया, और एक एक्वस सॉल्यूशन ऑफ इथेनॉल, है ना, वेट बाय वेट, समझ गए, क्लियर है क्या? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये प्रोपेनॉन है सर, ये प्रोपेनॉन है सर, प्रोपेनॉन है ना, एसीटोन का भैया। चलिए उसके बाद अगर हम बात करें उसके बाद अगर हम बात करें फटाफट तो आगे चलते हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज पे। Very very important part of this lecture, very very important part. हाँ ये देखो बोर्ड में न्यूमेरिकल जितने आएंगे उसको तो आप लिख ही दोगे, आंसर बनाना आपको आना चाहिए, अगर आंसर बनाना आता है तो कर जाओगे, अंग्रेजी लिखनी आती है तो it is helpful for board also. Numerical जो आएगा वो तो फोड़ क्या होगा ना भाई। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पता ही नहीं कितना इंपॉर्टेंट है, कोई इसका कोई हद नहीं है सर इसके इंपॉर्टेंस का। इसके इस, इस पॉइंट, इस पॉइंट पे जो इंपॉर्टेंस है इस टॉपिक का उसका कोई हद नहीं है सर, हद पार इंपॉर्टेंट है। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। आगे आगे बात करते हैं प्रॉपर्टीज। थोड़ा सा नीचे से मिटाना पड़ेगा सर, इंपॉर्टेंट थोड़ा सा है ना ये, हाँ। तो properties of solution depending only upon the number of solute particle per unit volume are known as colligative property. Per unit volume are known as colligative property. फिर से रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनिएगा, फिर से रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। नोट्स इसके कहां मिलेंगे बाद में बता दूंगा, ध्यान से सुनिए। फिर क्या बोल रहा हूं sir, properties of solution depending only upon the number of solute particle, number of solute particles, particles per unit volume are known as colligative property, है ना। Per unit volume are known as colligative properties. Clear है ये बात, बताइए। अब अगर हम बात करें तो हमारे पास टोटल चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं। कौन कौन सी? सबसे पहला relative lowering of vapour pressure, जिसको हम आरएलवीपी के टर्म में डिनोट करेंगे। दूसरी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, जिसको हम डेल्टा टीबी से रिप्रेजेंट करेंगे। तीसरी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, जिसको हम डेल्टा टीएफ से रिप्रेजेंट करेंगे। और चौथी और आखिरी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ऑस्मोटिक प्रेशर, जिसको हम पाई से रिप्रेजेंट करेंगे। जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे सर? पाई से रिप्रेजेंट करेंगे। हाँ, ये लास्ट टॉपिक है sir, this is the last few topics of this chapter and this is the most important topic of this chapter, ये भी बता दे रहा हूँ। बिल्कुल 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 लास्ट टॉपिक है। लगभग लगभग मेरे को लगता है मैक्सिमम एट मैक्स हम एक घंटे के आसपास पढ़ेंगे इसको। एक घंटे में ये पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा और हमारा solution chapter will be complete. फिर हम कुछ सवाल कर लेंगे, दस, दस पंद्रह सवाल हम करने की कोशिश करेंगे, फिर कुछ सवाल आपके लिए होमवर्क। सर इसे भी फोड़ देंगे, हाँ इसको भी फोड़ देंगे यार, बिल्कुल फोड़ेंगे। चलिए देखते हैं। तो ये तीन चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मैं आपको एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। जैसे मान लो मैंने एक सॉल्यूशन ले लिया, मैंने एक सॉल्यूशन ले लिया, देखिएगा ध्यान से, मैंने दो डिफरेंट सॉल्यूशन ले लिया सर। कितने डिफरेंट सॉल्यूशन ले लिए सर? दो डिफरेंट सॉल्यूशन ले लिया। कितने डिफरेंट सॉल्यूशन सर? दो डिफरेंट सॉल्यूशन, ठीक है। पहले सॉल्यूशन में क्या है, पहला सॉल्यूशन ले लिया सर, पहला सॉल्यूशन क्या है सर?
इसी को रिपीट कर लेते हैं ना, फिर से बनाने का क्या मतलब है, है ना। इसी को ऐसे, अरे भैया नहीं होगा रिपीट, ठीक है, यहाँ पे भी बनाना ही पड़ेगा, मजबूरी मजबूरी। ये हमारे पास दो सॉल्यूशन है। इसमें हम बात करें एक लीटर पानी है, इसमें भी एक लीटर पानी है सर। इसमें हमारे पास एक मोल, इसमें एक मोल शुगर है हमारे पास, चीनी, और इसमें हमारे पास एक मोल ग्लूकोज है सर। शुगर और ग्लूकोज दोनों ही डिफरेंट होते हैं। ये कितने लोगों को पता है कि चीनी और ग्लूकोज दोनों डिफरेंट होते हैं? कितने लोगों को पता है? एक बार फटाफट बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। Yes sir, we know that, फटाफट बताइए सर। अब मैं जो बातें बताने जा रहा हूं they are very important point. अगर हम इसकी बात करें तो इसमें एक लीटर पानी में एक मोल शुगर है, इसमें एक लीटर। अगर हम इसके लिए, अगर हम इसके लिए आर एल वी पी निकालें और इसके लिए हम बोलते हैं आर एल वी पी वन, इसके लिए relative lowering of vapour pressure को आर एल वी पी वन बोला, डेल्टा टी बी को इसके लिए डेल्टा टी बी वन बोला, डेल्टा टी एफ को इसके लिए डेल्टा टी एफ वन बोला, और पाई को इसके लिए ऑस्मोटिक प्रेशर को इसके लिए पाई वन बोला। यहीं पे अगर हम इसकी बात करें तो इसके लिए आर एल वी पी को हमने आर एल वी पी टू बोला, डेल्टा टी बी को हमने डेल्टा टी बी टू बोला, डेल्टा टी एफ को हमने डेल्टा टी एफ टू बोला, और पाई को हमने पाई टू बोला। तो मेरे को एक बात पता, क्या दोनों में, क्या दोनों में, क्या इन दोनों में सेम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है? मतलब नंबर ऑफ मोल्स या नंबर ऑफ पार्टिकल सेम है। कैसे सर? एक मोल का मतलब होता है, एक मोल का मतलब होता है N A particles, Avogadro number of particles, Avogadro number of particles यही होता है ना सर। इसका मतलब ऊपर वाले में, इसका मतलब इसमें भी एवोगैड्रो नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, इसमें भी एवोगैड्रो नंबर ऑफ पार्टिकल्स है। तो I can write, I can write, I can write, I can write one thing that RLVP in 1 will be equal to RLVP in 2, फिर delta TB in first case, TB1 in first case will be equal to delta TB in second case, फिर delta TF in first case will be equal to delta TF in second case, और third pi 1 will be equal to pi 2। क्यों सर? क्योंकि number of solute particle same है। क्यों ऐसा सर? क्योंकि number of, number of solute particles is same, is same. समझ गए? बताइए हाँ या ना, जल्दी जल्दी बता दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं सर। बताइए, बोलो बोलो बोलो, क्लियर है? बट एक बात अगर मैं तुमसे पूछूं, क्या दोनों का टेस्ट सेम होगा? टेस्ट की बात करें तो टेस्ट वन, और टेस्ट टू, क्या ये भी सेम होगा कि ये डिफरेंट होंगे सर? टेस्ट वन और टेस्ट टू, मतलब चीनी पानी में घोलने के बाद पीने पे और ग्लूकोज पीने पे दोनों में टेस्ट सेम रहता है कि डिफरेंट आता है? बताओ। आप बोलोगे मीठा ही तो लगता है सर, लेकिन अगर मैं तुम्हें ग्लूकोज पिलाऊं और चीनी पानी पिलाऊं तो तुम अंतर बता सकते हो मुझे कि अरे सर ये ग्लूकोन डी पिला रहे हो, अरे सर ये चीनी पिला रहे हो। बोलो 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 बोलो, बताओ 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 बताओ, बोलो यार, जल्दी जल्दी बोलते जाओ, जल्दी जल्दी बोलते जाओ। तो आप बोलोगे सर ये सेम नहीं होगा सर, क्योंकि टेस्ट वगैरह कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं होते, ये टेस्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी थोड़ी है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी यही चार होते हैं सर, और इन्हीं चार के बारे में हमें पढ़ना है। बट इन चार के बारे में पढ़ने से पहले हम पढ़ेंगे एक और टॉपिक जिसका नाम है, जिसका नाम है वैंट हॉफ फैक्टर। मैं आपको पहले ही वैंट हॉफ फैक्टर पढ़ा देता हूं, मैं आपको पहले ही वैंट हॉफ फैक्टर पढ़ा देता हूं, क्योंकि वैंट हॉफ फैक्टर के साथ ही हम पढ़ेंगे सब कुछ। तो लिखिए van't Hoff factor, van't Hoff factor. Van't Hoff factor को हम रिप्रेजेंट करते हैं छुटके आई से। किससे रिप्रेजेंट करते हैं सर? छुटके आई से। And this is one of the most important, this is one of the most important part, this is one of the most important part. ठीक है भैया, बोलो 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 बोलो, बताओ। वैंट हॉफ फैक्टर की बात करते हैं सर, वैंट हॉफ फैक्टर की बात करते हैं। क्लियर है? बताइए। अरे बोलो यार। तो वैंट हॉफ फैक्टर हम कब निकालते हैं, ये सुनिए ध्यान से। वैंट हॉफ फैक्टर हम कब निकालते हैं sir? If van't Hoff factor कब इंपॉर्टेंट होता है, तीन केसेस हो सकते हैं सर कि वैंट हॉफ फैक्टर आई की जो वैल्यू है, I can be equal to one, I can be less than one, I can be greater than one. I equal to one कब होगा सर? जब नॉन इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूट होगा, नॉन इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूट होगा, इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूट होगा। मतलब ऐसा सॉल्यूट, नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूट का मतलब क्या है sir? Will neither dissociate, will neither dissociate nor associate, nor associate, मतलब ना तो जुड़ेगा ना टूटेगा। एसोसिएट का मतलब जुड़ना है, डिसोसिएट का मतलब टूटना है। आई लेस देन वन कब होगा सर? जब सॉल्यूट जो है वो डिसोसिएशन या एसोसिएशन करेगा, जब सॉल्यूट पार्टिकल एसोसिएट्स, जब सॉल्यूट पार्टिकल्स एसोसिएट, एसोसिएट का मतलब क्या है सर? ये जुड़ेंगे आपस में आके, क्या होंगे? जुड़ेंगे। और आई ग्रेटर देन वन कब होगा? जब सॉल्यूट पार्टिकल्स, जब सॉल्यूट पार्टिकल्स डिसोसिएट, जब सॉल्यूट पार्टिकल्स डिसोसिएट्स। जैसे एक एग्जांपल लेके मैं आपको दिखाता हूं, ध्यान से सुनिएगा। जैसे एक एग्जांपल लेके आपको मैं दिखाता हूं, ध्यान से सुनिएगा। ये हमारे पास मान लो, ये हमारे पास क्या है सर? ये हमारे पास पानी है, ठीक है। ये हमारे पास क्या है सर? पानी, दिस इज पानी। और इस पानी में, दिस इज पानी, पानी कितना है सर? एक लीटर। पानी कितना है सर? एक लीटर। कई सारे पानी और ले लेते हैं, कॉपी। इधर भी हमारे पास पानी है, पानी कितना है सर? अगेन पानी कितना है सर? एक लीटर। इस एक लीटर पानी में इस तरफ, इस एक लीटर पानी में इस तरफ हमने मिलाया था 0.1 मोल यूरिया, 0.1 मोल यूरिया। और इस, या यूरिया नहीं मिलाते, ये मिला लेते हैं, चलो 0.1 मोल ग्लूकोज मिला लेते हैं। क्या मिला लेते हैं सर? ग्लूकोज। और इस तरफ 0.1 मोल में हम मिलाते हैं 0.1 मोल NaCl, 0.1 मोल NaCl। तो आप सभी को पता है, आप सभी को पता है सर, ये जो NaCl है ना, ये एक इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूट है और इलेक्ट्रोलिटिक होने के कारण NaCl will dissociate into Na plus plus Cl minus. हम अगर इसकी बात करें, हम अगर इसकी बात करें तो ये हमारे पास क्या था सर? थ्योरेटिकल कॉन्सेंट्रेशन। ये तो था थ्योरेटिकल कॉन्सेंट्रेशन जो हमें कॉपी पे लिख के दिया गया है, लेकिन पानी में जाते ही Na प्लस अलग टूट रहा है, Cl माइनस अलग टूट रहा है, तो पानी के अंदर कितने सॉल्यूट मिलेंगे? तो आप बोलोगे सर पानी के अंदर तो एक NaCl दो सॉल्यूट बना के देगा, एक NaCl दो सॉल्यूट बना के देगा। तो आप इस केस में बोलेंगे, आप इस केस में बोलेंगे कि अच्छा बेटा धोखा, और यहां पे क्या होगा सर, ये भी 0.1, ये भी 0.1। तो अगर मैं, अगर मैं एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेंट्रेशन की बात करूं, अगर मैं एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेंट्रेशन की बात करूं, अगर मैं एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेंट्रेशन की बात करूं तो एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेंट्रेशन इसकी जो है वो कितनी आ जाएगी सर? ये आ जाएगी 0.2। क्यों सर? क्योंकि सर 0.1 इसका भी है, 0.1 इसका भी है, दोनों है ना। तो आप बोलोगे सर इसका वेंट हॉफ फैक्टर, क्योंकि ये डिसोसिएट कर गया है तो इसका van't Hoff factor greater than 1 होगा, और यहां पे चीनी पानी में जाने के बाद ना तो डिसोसिएट करता ना एसोसिएट करता, कुछ भी नहीं करता है, तो इसका वेंट हॉफ फैक्टर 1 होगा, क्योंकि ये नॉन इलेक्ट्रोलिटिक है सर, ये नॉन इलेक्ट्रोलिटिक है। इसको कॉपी कर लो, कॉपी करके सी के लिख दो, फिर हम आगे बढ़ेंगे, कुछ बातें करेंगे। बताइए बताइए बताइए। फिर आप एक चीज और देखेंगे, फिर आप एक चीज और पाएंगे कि याद रखना जितनी भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं, जितनी भी कॉलिगेटिव सीपी बोले तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, ये सभी के सभी प्रोपोर्शनल होती है किससे? कॉन्सेंट्रेशन से, ये भी याद रखना। All the colligative properties are proportional to concentration. और कौन सा concentration? Experimental concentration, not theoretical. ठीक है, बोलो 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 बोलो, अरे बोलो भैया। कॉपी कर लिया? फिर मैं आपको तीन बातें देता हूं, फिर हम वेंट हॉफ फैक्टर निकालना सीखेंगे। चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। देखो यहां पे ध्यान से देखो, यहां पे अगर हम आई की बात करें तो आई का फॉर्मूला क्या क्या हो सकता है सर? तो आई सबसे पहले बराबर होता है, आई जो है वो सबसे पहले बराबर किसके हो सकता है सर? तो आप बोलोगे थ्योरेटिकल कॉन्सेंट्रेशन, या सॉरी ऊपर एक्सपेरिमेंटल लिखेंगे, experimental concentration, experimental concentration by theoretical concentration. एक बारी पूरा लिखता हूं, बाय थ्योरेटिकल कॉन्सेंट्रेशन। अगर यही हम दूसरे की बात करें सर, क्या केवल कॉन्सेंट्रेशन पे ये चीजें डिपेंड करेंगी? नहीं सर, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज से भी हम आई की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो experimental colligative properties, divided by theoretical colligative property की वैल्यू, और ये बराबर होता है molar mass of solute, molar mass of solute. यहां पे खेला चेंज हो जाता है सर। जैसे अभी तक खेला जो चल रहा था ऊपर क्या था सर, थ्योरेटिकल, नीचे क्या था सर, एक्सपेरिमेंटल। बट यहां पे खेला चेंज होके molar mass of the solute ऊपर आ जाता है sir theoretical divided by M M या molar mass of solute, molar mass of solute experimental. यहां पे खेला बदल गया सर, यहां पे खेल बदल गया सर, यहां पे खेल बदल गया, यहां पे खेल बदल गया सर, है ना। बताइए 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 बताइए, क्लियर है सर? यूरिया का वेंट हॉफ फैक्टर वन, बिल्कुल अभी बात करेंगे उसकी। अब तीन केसेस होंगे सर हमारे पास, तीन केसेस होंगे सर, जिसमें सबसे पहला केस वन। सर आप वेंट हॉफ फैक्टर इतना क्यों पढ़ा रहे हो? क्योंकि बेटा जितनी भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है ना, उनका, उनका लोड जो है ना वो आधा हो जाता है जब आपको वेंट हॉफ फैक्टर पता है, उनका लोड आधा हो जाता है। जैसे मैं बात करता हूँ केस वन की, किसकी बात करता हूँ सर? Case one. केस वन क्या है सर? केस वन बहुत ही सिंपल है। क्या है सर? सिंपल तो है बट है क्या? अरे सिंपल है, अरे सिंपल तो है बट है क्या सर? तो आइए देखते हैं केस वन क्या है। तो अगर हम बात कर रहे हैं किसकी सर? केस वन की। केस वन क्या है sir? In case of, in case of no dissociation no association, no dissociation no association, मतलब ना तो डिसोसिएशन हो रहा है ना एसोसिएशन हो रहा है। उस केस में क्या होगा? आई की वैल्यू हमेशा वन होती है। उस केस में आई की वैल्यू हमेशा वन होती है। एग्जाम्पल क्या क्या मिलेगा सर? अगर कभी भी आपको नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूट लिख रखा है, नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूट लिख रखा है, जितने भी नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूट हैं, पहले तो सवाल में ये लिखा होता है। दूसरी बात, आपको ये कभी भी अगर आपको शुगर मिले, कभी अगर आपको ग्लूकोज मिले, कभी अगर आपको यूरिया मिले, है ना, इन सभी का एक्वस सॉल्यूशन, इन सभी का एक्वस सॉल्यूशन और नॉन इलेक्ट्रोलिटिक तो कहीं पे भी ये सभी के सभी क्या बनाते हैं सर? आई बराबर वन का केस है। ये सभी का सभी क्या बनाता है सर? आई बराबर वन का केस है। अरे बोलो भैया, ये किसका केस है सर? आई बराबर वन का। ये सभी आई बराबर वन के केस है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एग्जाम्पल ग्लूकोज, सुक्रोज, हाँ बिल्कुल, बट ये भी याद रखना नॉन इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूट अगर लिखा हुआ हो तो। आगे बढ़ जाए क्या? कॉपी किया है तो बताइए, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें सर, इसके बाद अगर हम बात करें सेकंड केस की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है सर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। एक्चुअली में क्या होता है ना कि तुम पूरा, तुम क्या कहते हैं, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी तो पूरा पढ़ लेते हो, तुम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी तो पूरा पढ़ लेते हो सर, लेकिन वेंट हॉफ फैक्टर वाला फैक्टर ही तुमको नहीं आता, फिर तुम फंस जाते हो, सवाल करते हो, गड़बड़ आता है आंसर, और तुम माथा फोड़ते हो अपना कि अरे भैया पढ़ा सब फिर भी गलती हो गई। जब किसी, किसी टॉपिक से गारंटीड सवाल आने वाला हो तो उसको तो अच्छे से करना ही चाहिए ना सर।
है ना, उसको तो अच्छे से करना ही चाहिए ना। उसके बाद अगर हम आगे बात करते हैं, एक बच्चा पूछा सर हम कैसे पता करेंगे कि कोई सॉल्यूशन पॉजिटिव डेविएशन है या नेगेटिव, वो मैंने बता रखा है कि अल्कोहल पानी में पॉजिटिव, एसिड पानी में नेगेटिव, और बाकी जो एग्जाम्पल्स है एनसीईआरटी के एग्जाम्पल ही आएंगे, और बाकी हम पता करने के लिए कुछ एग्जाम्पल दे रखा होगा तब पता कर सकते हैं सर। चलिए आगे आते हैं, नेक्स्ट केस टू की बात करते हैं। केस टू में हम क्या करते हैं, इन केस ऑफ डिसोसिएशन, किसकी बात कर रहे हैं sir, in case of dissociation, किसकी बात कर रहे हैं चाचा, in case of dissociation. Sir dissociation का केस में क्या होता है, तो डिसोसिएशन के केस का एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो मेरे पास A टाइम्स एन जो है ये पानी में टूट करके हमें N टाइम्स A बना के दे रहा है, टूट गया सर। एक माला जिसमें कई सारे मोती थे, वो माला एक थी, लेकिन जैसे ही उस माले के बीच का रस्सी काटी और सारे मोती अलग हो गए, तो अब वो एक पार्टिकल नहीं है सर, अब वो जितने मोतियों की माला थी उतने पार्टिकल हैं। समझ गए क्या? बोलो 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 बोलो। तो इस केस में अगर हम बात करें, इस केस में अगर हम बात करें, इस केस में अगर हम बात करें तो ध्यान रखिएगा, जैसे इसका कॉन्सेंट्रेशन मान लो सी था या जीरो था, कब सर, टाइम टी बराबर जीरो पर। जब किसी टाइम टी पर हमने चेक किया तो ये जीरो हो गया और ये क्या हो गया सर, एन सी। कितना हो गया सर, एन सी। बात सही है? बोलो हाँ या ना? बोलो यार, क्या ये बात सही है? बोलो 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 बोलो। आप बोल सकते हो सर क्या पूरा टूट जाएगा? नहीं, ये भी बात सही है सर, पूरा ही क्यों टूटेगा सर, अल्फा लेके करो ना, डिसोसिएशन की बात करो। तो चलो मैं बोल देता हूं, इसका concentration C minus C alpha, इसका कॉन्सेंट्रेशन एन सी अल्फा। अब ठीक है भैया, बोलो अब ठीक है, यस सर। अब अगर मैं निकालूं तो हम बोलेंगे सर आई जो है ना, आई जो है वो किसके बराबर आएगा, बोलो। यहां से देखो आई जो है हम कह सकते हैं experimental concentration, experimental concentration, experimental concentration divided by theoretical concentration, divided by theoretical concentration, है ना। एक्सपेरिमेंटल कंसंट्रेशन क्या होगा सर, तो इन सभी के कंसंट्रेशन को ऐड कर दो, C minus C alpha plus N C alpha divided by theoretical concentration क्या था सर, तो थ्योरेटिकल कंसंट्रेशन तो ये था जो हमने स्टार्टिंग में लिया था, डिवाइडेड बाई सी। तो ये कितना आ जाएगा सर, इस केस में आई की वैल्यू कितनी आ रही है, देखो ध्यान से, तो आप बोलोगे वन है ना, सी से सब में सी कट गया ना दादा, सी सब में सी कट गया, तो one minus alpha plus N alpha. तो यहां से अगर हम लिखें तो ये आ जाएगा वन है ना, plus n minus one into alpha. I की वैल्यू कितनी आ गई sir, n one plus n minus one into alpha. इसका मतलब अगर आप इसको देखेंगे, इसका मतलब अगर आप इसको देखेंगे तो आप सीधा सीधा ये कहेंगे अल्फा यहाँ पे क्या है sir, degree of dissociation. Alpha यहाँ पे क्या है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन क्या है भैया, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। और एन क्या है sir, number of particles, number of particles in which one molecule is getting break, number of particles है ना, in which One, one molecule is, one molecule is dissociated, dissociated. एक मॉलिक्यूल कितने पार्टिकल में टूट रहा है वो एन की वैल्यू है। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं किसके लिए सर, अगर मैं बात करूं आपका एग्जांपल के लिए M G C L two, M G C L two के लिए अगर मैं बोलूं अल्फा की वैल्यू 80% है, अल्फा की वैल्यू 80% है, अल्फा 80% का मतलब 0.8 होगा, तो आई की वैल्यू कितनी होगी बता दो फटाफट। MgCl2 के लिए अगर अल्फा की वैल्यू 80% है तो आई की वैल्यू कितनी होगी फटाफट बता दो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। फटाफट बता दो, हम आगे बढ़ते हैं। आफ्टर डिसोसिएशन, बिफोर डिसोसिएशन, बिल्कुल आफ्टर डिसोसिएशन और बिफोर डिसोसिएशन आप ये भी कह सकते हैं। फटाफट बता दीजिए सर, फटाफट बता दीजिए। MgCl2 को अगर हम लेते हैं, फटाफट बता दीजिए। बोलो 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 भाई। अरे तुम क्यों टेंशन ले रहे हो, इसके बाद कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में टाइम थोड़ी लगता है, वो तो सीधा सीधा डेफिनेशन है। बताओ, बोलो यार। बहुत बढ़िया, कैसे किया सर? कुछ नहीं करने का। अरे MgCl2 अगर पानी में टूटेगा, MgCl2 अगर पानी में जाएगा और टूटेगा तो ये बना के देगा Mg2 plus plus two C L minus. कितने पार्टिकल में टूट रहा है? तीन में, तीन में, तो इसके n की वैल्यू 3 है, तो हम लिखेंगे I बराबर 1 plus three minus one into alpha, alpha is zero point eight, तो ये 2 इंटू इतना ये हो गया 2.6। सभी लोगों ने सही आंसर दे दिया। क्या ये बात चमक गई है? बोलो बोलो बोलो, ये बात किसको किसको चमक गई बता दीजिए, बता दीजिए, बता दीजिए। एक और एग्जाम्पल ले लूं, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं सर, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं सर, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। चलो अगर मान लो मैंने आपको बोला K four F E C N whole six, K four F E C N whole six, इसके लिए अगर हम आई की बात करें, आई जो है ये आपको पता करना है, या इसके लिए, अ, आई पता करना है, हाँ चलो आई पता करना है, और अल्फा की वैल्यू जो है, अल्फा की वैल्यू जो है ये है 50%। बताइए अल्फा की वैल्यू 50% है, आई की वैल्यू बताइए, बोलो बोलो भाई, अरे बोलिए सर, बताइए।
पाँच तीन तीन पॉइंट पाँच, क्या कर रहे हो, क्या खेल रहे हो भाई? अरे भैया इसके लिए अगर हम बात करें तो ये टूटेगा, बना के देगा four K plus plus F E C N whole six पे फोर नेगेटिव। इसका मतलब इसके लिए एन की वैल्यू जो है वो है पाँच, कितनी है पाँच। तो हम आई की वैल्यू लिखेंगे, आई बराबर क्या हो जाएगा sir, one plus N minus one that is five minus one, four alpha, alpha हो गया जीरो पॉइंट फाइव। तो आप बोलोगे sir one plus two that is three, answer simple है। अरे सैंपल है ना सर, एकदम सैंपल। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। इसके बाद हम आगे बात करते हैं सर, इसके बाद हम बात करते हैं केस थ्री। इसके बाद हम बात करेंगे केस थ्री। केस थ्री में क्या होगा sir, for association. Case three में क्या होगा सर, फॉर एसोसिएशन। अच्छा इसका एग्जाम्पल क्या होगा सर, फॉर एसो, इसका एग्जाम्पल क्या होगा सर, तो याद रखना इसका एग्जाम्पल क्या होगा सर, तो इसके एग्जाम्पल्स होंगे electrolytic solute, electrolytic solute, electrolytic solutes. और इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूट्स की अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूट में if not mentioned, if alpha not mentioned, if alpha not mentioned, take it hundred percent, take it hundred percent. Example जैसे NaCl हो गया, इलेक्ट्रोलिटिक जितने भी सॉल्ट हो गए, MgCl2 हो गया है ना, फिर आपका K2SO4 हो गया, फिर आपका एसिड हो गया जितना भी एटसेट्रा, सभी सभी सभी। फिर अगर हम आगे बात करें n की वैल्यू कैसे, अब ये टूटेगा ना, ये चार पार्टिकल में चार के प्लस और एक बड़का मॉलिक्यूल, चार और एक बड़का मॉलिक्यूल तो टोटल पांच, चार और एक बड़का मॉलिक्यूल तो टोटल पांच में टूटा। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं फॉर एसोसिएशन। एसोसिएशन का केस क्या ले लेते हैं सर, कुछ ऐसा ले लेते हैं कि देखो हमारे पास n टाइम्स b था और ये हमें बना के दे रहा है बी एन, ठीक है, n टाइम्स b था और ये हमें बना के दे रहा है बी एन। टाइम t बराबर जीरो पर, टाइम t बराबर जीरो पर इसका कॉन्सेंट्रेशन जो था वो c था। किसी टाइम t पर इसका concentration c minus C beta हो गया, कितना हो गया, c बीटा, ठीक है। अब यहाँ पे बीटा क्या है सर, ऐसे थोड़ी लिख सकते हैं, ऐसे लिखना, ऐसे कैसे लिख दिया सर, ऐसे कैसे, तो ये c नहीं c बीटा n होगा, या एन सी बीटा लिख लो सर। ये माइनस क्या होगा, स्टोइसोमेट्री भी तो मल्टीप्लाई करते हैं, एन सी बीटा हो गया सर। और इधर अगर हम बात करें ये क्या बन के दे रहा है सर, ये आपको बन के दे रहा है, ये आपको सी बीटा बन के दे रहा है सर, सी बीटा बना के दे रहा है। यहाँ पे बीटा क्या है सर, बीटा क्या है सर, डिग्री ऑफ एसोसिएशन। वहां पे डिसोसिएशन था तो अल्फा लिख दिया, यह है डिग्री ऑफ एसोसिएशन। एसोसिएशन का मतलब एक पार्टिकल या कितने पार्टिकल कितने में कंबाइन कर रहे हैं, ये सुनिएगा ध्यान से। चलिए देखते हैं, अगर हम इसके लिए बात करें, अगर हम इसके लिए बात करें तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे सर, यहाँ पे आप लिखेंगे आई जो है वो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है ना, या एक्सपेरिमेंटल, एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेंट्रेशन।
बाई थ्योरेटिकल कॉन्सेंट्रेशन होगा। एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेंट्रेशन क्या था सर? तो ये नीचे वाला सी है ना, या एक काम करते हैं, रुको थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, इसको ऐसे कर लो, ऐसे ना लिख करके ऐसे लिख लो। यहाँ पे ना आप इसको सी माइनस सी बीटा कर लो, सी बीटा कर लो, तो इसको एन से डिवाइड करना होगा, ये सी बीटा बाई एन आ जाएगा, तो फॉर्मूला ज़्यादा कंपेरेटिवली ईजियर आएगा। तो आपने यहाँ पे लिखा सी माइनस सी बीटा और प्लस, अच्छा सॉरी हाँ, plus C beta by N divided by C. तो आप बोलोगे सर सी से सी से सी से सी कट गया, तो आई फाइनली कितना आ गया सर? तो आप बोलोगे ये आया one minus beta plus beta by N, one minus beta plus beta by N. और यहां से अगर हम माइनस वन कॉमन ले लें, यहां से अगर हम माइनस वन कॉमन ले लें तो ये आ गया वन माइनस, है ना, माइनस वन कॉमन ले ले तो ये आ जाएगा one minus one by N beta, ये आ गया आई की वैल्यू। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो क्योंकि ये एक से छोटा है, क्योंकि ये एक से छोटा दिख ही रहा है, तो it is always less than one, I is less than one. यहाँ पे आप देखेंगे I is less than one always. अब n की वैल्यू कितनी होगी सर? दो हो जाएगी। n की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तीन हो जाएगी। कब? जब डाइमराइज कर रहा होगा कोई भी चीज। डाइमराइजेशन के केस में इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? ट्राइमराइजेशन के केस में इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? इससे ज़्यादा सवाल तुमसे पूछेगा नहीं, इतने में ही तुम्हें पानी पिला देगा सवाल, इससे ज़्यादा सवाल तुमसे पूछेगा नहीं। समझ गए क्या? बोलो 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 बोलो, अरे बोलो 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 बोलो। सर लाइव क्लास में नेट बहुत लॉस। हाँ यार नेट वाला पंगा तो थोड़ा रहता है, ये मैं बिल्कुल मानता हूँ। कोई रेलवे स्टेशन स्टेशन है तुम्हारे आसपास, वहाँ पे वाईफाई मिलता है? हाँ भाई बस टेंशन मत लो यार, काहे टेंशन ले रहे हो, स्पीड अप क्या हो गया खत्म। अब तो फॉर्मूले है ना कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज में, तो बस। चलिए अब इसका भी एग्जाम्पल आप मांगोगे सर इसका कुछ एग्जाम्पल दे दो, तो इसके डाइमराइजेशन ट्राइमराइजेशन का एक एग्जाम्पल है। जैसे अगर मान लो मैं बात करता हूँ किसकी, एसिटिक एसिड की, C H three C double O H, इसको अगर आप पानी में डालते हो, पानी में डालने पर ये किसमें टूटता है सर? ये टूटता है C H three C O O minus plus H plus, इस तरीके से। और वहीं अगर एसिटिक एसिड को C H three C O O H को अगर आप किसमें रखते हो सर, नॉन पोलर सॉल्वेंट में रखते हो, non polar solvent, non polar solvent, जैसे कि एग्जांपल कोई बता सकता है मेरे को, कार्बन डाइसल्फाइड सी सी एल फोर, फिर सी सिक्स एच सिक्स, इसमें रखते हो तो इसके केस में ये क्या होता है सर, ये डाइमराइज कर जाता है, मतलब ये दो मॉलिक्यूल जो है ये आपको बना के देते हैं C H three C O O H whole twice. किस तरीके से सर, तो इसका डाइमराइजेशन का स्ट्रक्चर देख लो, this is C H three, this is C double bond O O H, है ना। अरे हाँ ना, कुछ तो बोलो, ऐसा कर लेते हैं, रुको थोड़ा और अच्छे से बना लेते हैं।
This is C O H double bond O C H three, ठीक है। यस और नो बोलो बोलो बोलो, यस और नो बोलो बोलो बोलो। अब देखो मैं एक जादू कर दूंगा, जादू करके जादू करके जादू करके मिरर मारा, मिरर मार के इधर मार दिया, देखा। अच्छा यार ये तो उल्टा हो गया यार, सही से नहीं दिख रहा है ना, हाँ नहीं दिख रहा है सही से, पूरी मेहनत गई, मेहनत पानी में, फिर से लिखना पड़ेगा। चलो फिर से ही लिख लेते हैं। ये, ये कार्बन था सर, ये कार्बन से जुड़ा सी एच थ्री, ये सी ओ एच, ये डबल बॉन्ड ओ एच, तो इनके बीच में एच बॉन्डिंग होती है। एच बॉन्डिंग होने के कारण ये डाइमराइज कर जाता है। क्या कर जाता है सर? डाइमराइज कर जाता है। तो ये एक केस आ सकता है सर, ये एक केस आ सकता है सर, ठीक है भैया। बोलो बोलो बोलो, बताइए, आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़ जाए क्या? चलिए कॉपी कर लिया सर। देख रहे हो एक चाचा आए हैं कि तुम लोग क्यों पढ़ रहे हो, बोर्ड के लिए पढ़ाई कर लो, बोर्ड एग्जाम दे दिया है भाई। Sir alpha degree of dissociation, हाँ alpha is degree of dissociation, beta is degree of association. चलिए अगले पेज पे चलते हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे आरएलवीपी से, relative lowering of vapour pressure. एक बात मैं आपको यहाँ पे एक आरबीआई और दे दूं, इसको ध्यान से सुनिएगा, है ना, इसको ध्यान से सुनिएगा, ये आरबीआई वेरी इंपॉर्टेंट है। In all colligative properties, RBI in all colligative properties, in all colligative properties, सभी के सभी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज में याद रखिएगा एक चीज, जो सॉल्यूट है is always non volatile, solute is non volatile, solute is non volatile. और कोई भी नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट अगर है, नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट का पी नॉट, कोई भी नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट है या कोई भी नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट सब्सटेंस है, उसका पी नॉट हमेशा जीरो होगा। वो P naught A B X Y Z सब जीरो होगा। समझ गए समझ गए समझ गए? बताइए बताइए बताइए, बोलो बोलो बोलो। इसका पी नॉट हमेशा जीरो होगा सर, ऑलवेज ऑलवेज जीरो होगा, ठीक है, ऑलवेज जीरो होगा। चलिए आरएलवीपी की अगर हम बात करें, relative lowering of vapour pressure की, तो मैं आपको थोड़ा सा फैक्ट बता देता हूं पहले होता क्या है। देखो अगर मैं बात करूं, मैंने एक सॉल्यूट ले लिया, मैंने एक सॉल्यूशन ले लिया, ठीक है सर, कौन सा सॉल्यूशन सर? अरे तुम लोग मुस्कुराने लग जाते हो सर, सॉल्यूशन ले रहे हो आप बार बार, लाइव क्लास में मतलब सर सॉल्यूशन, अरे वो सॉल्यूशन की बात नहीं कर रहा, हाँ तुम लोग तो यार गजब हो, सॉल्यूशन से तुम लोग सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल कंफ्यूज हो रहे थे, बताओ कैसे लोग हो यार, क्या होगा आपका, कौन बचाएगा तुम्हें, है ना, कौन बचाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सर। पी नॉट क्या है? अबे P naught pure vapour pressure है, पी नॉट, अरे चाचा यही दिक्कत है, पी नॉट सॉल्यूट।
P naught pure vapour pressure है, ठीक है, जो वेपराइज होता ही नहीं है, जो वेपराइज होता ही नहीं है। चलिए आगे बात करते हैं। अगर मैं इसकी बात करूं सर, अगर मैं इसकी बात करूं तो इसमें हमने नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला और नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के पार्टिकल जो है ना, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के पार्टिकल जो है ना वो सरफेस पे भी आ जाएंगे, यहाँ पे भी आ जाएंगे सर, और यहाँ पे भी आएंगे और इधर इधर भी घूमते रहेंगे, यहाँ पे भी आ जाएंगे और इधर इधर भी घूमते रहेंगे, ठीक है, ठीक है सर। राउल्ट्स लॉ के हिसाब से, और ऊपर जो है वो केवल पानी का पार्टिकल होगा, ऊपर जो है वो केवल पानी का पार्टिकल होगा, क्योंकि सॉल्यूट तो नॉन वोलेटाइल है, सॉल्यूट के पार्टिकल तो ऊपर जाएंगे ही नहीं, तो ऊपर प्रेशर केवल पानी का होगा। तो राउल्ट चच्चा के हिसाब से, किसके हिसाब से, राउल्ट अंकल के हिसाब से हम लिखेंगे पी टोटल जो है ये किसके बराबर होगा sir, P naught A X A plus P naught B X B. ठीक है चाचा, बताइए, अरे बोलो बोलो बोलो, अरे बोलो भैया। ठीक है सर। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं, मैं ये कह रहा हूं ध्यान से देखिएगा कि ए मेरा जो है वो सॉल्यूट है, ए मेरा जो है वो सॉल्यूट है, बी मेरा जो है वो पानी है, क्या है, पानी मतलब कि सॉल्वेंट है, बी मेरा जो है वो सॉल्वेंट है। तो यहां से मैं चाहूं तो ऐसा लिख सकते हैं क्या, यहां से मैं चाहूं तो ऐसा लिख सकता हूं क्या कि पी टोटल जो है ये बराबर हो जाएगा P naught B X B के। कितने लोग इससे सहमत हैं ये बता दीजिए पहले। पी टोटल जो है इसके बराबर हो जाएगा, कितने लोग सहमत हैं ये बता दीजिए, बताओ, बोलो बोलो बोलो, कितने लोग इस बात से सहमत हैं? क्यों सर इसके पीछे सिंपल सा रीजन ये है, क्यों सर इसके पीछे सिंपल सा रीजन ये है कि पी नॉट ए जीरो है। Sir P not A, sir एक बात बता, नमक को मैं बोलूंगा चल उड़, नमक को मैं मान लो मार मार के बोलूंगा चल उड़ चल उड़, तो नहीं उड़ेगा ना यार, वेपराइज थोड़ी हो जाएगा नमक, इतनी औकात नहीं है किसी की कि वेपराइज करा दे नमक को आसानी से, करवा सकते हो बट जान निकल जाएगी तुम्हारी। एनएसीएल को वेपराइज कराने में तुम्हारा घर जाएगा, बहुत पैसे लगेंगे सर, समझ गए क्या? बोलो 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 बोलो, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करें तो ऐसा हो जाएगा सर। अब देखो इस पी टोटल को, इस पी टोटल को यहां से जो पी टोटल है, यहां से जो पी टोटल है, इसी को मैं बोल दूंगा पी सॉल्यूशन। क्या बोल दूंगा सर? पी सॉल्यूशन, मतलब पीएस पी सॉल्यूशन, सॉल्यूशन का प्रेशर। तो मैं यहां से लिख सकता हूं sir P solution is equals to P naught B और एक्स बी को मैं लिख सकता हूं वन माइनस एक्स ए। अरे हाँ यार, यस सर। यहां से मैं लिख सकता हूं पी एस जो है ये किसके बराबर होगा सर, ये P naught B minus P naught B X A. Okay sir, आपकी बात सही है। अब यहां पे एक्स ए हो गया सर, इस वाले को इधर लेके आता हूं, है ना, या एक काम करते हैं इसको इधर इसको इधर लेके आते हैं। तो मैं कहूंगा देखो P naught B X A बदल गया सर, हाँ ये किसके बराबर है, ये बराबर है P naught B minus P S के। इसको हिया इसको हिया, और यहां से जब एक्स ए की वैल्यू निकालेंगे मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, तो ये किसके बराबर आ जाएगा सर, ये बराबर आ जाएगा P naught B minus P S upon P naught A. ध्यान दीजिएगा सर।
और इसी को हम बोलते हैं relative lowering of vapour pressure, इसी को हम बोलते हैं relative lowering of vapour pressure. This is RLVP, this is RLVP, है ना, दिस इज आरएलवीपी। तो यहाँ पे अगर हम आरएलवीपी की बात करें तो आरएलवीपी किसके बराबर होता है sir? Relative lowering of vapour pressure किसके बराबर होता है? तो आप बोलोगे P naught minus P S upon P naught. अच्छा, नीचे मैंने पी नॉट ए लिख दिया, ये पी नॉट बी होगा सर, ठीक है, नीचे मैंने पी नॉट ए लिख दिया, ये पी नॉट बी होगा सर, ध्यान दीजिएगा इसको, ये नीचे जो है पी नॉट बी आएगा सर। तो P naught minus P S upon P naught, this is relative lowering of vapour pressure. और यहाँ पे मैं सब कुछ लिख रहा हूँ, अभी घबराना मत कि सर ये कैसे क्या लिख दिया, ये मेरे को समझ नहीं आया, अभी और आगे लिखूंगा, टेंशन नॉट। तो अगर मैं इसकी बात करूं, अगर मैं इसकी बात करूं, अगर मैं इसकी बात करूं तो यहाँ पे मैं ऐसा लिख सकता हूं, और ये किसके बराबर है सर? ये एक्स ए के बराबर है, मतलब एक्स सॉल्यूट के बराबर है। तो यहाँ पे अगर मैं आपसे बात करूं, चर्चा करूं, तो पी नॉट ए किसके बराबर है sir? P naught, P naught जो है ये है vapour pressure of pure solvent. This is VP लिख दूं, वीपी का मतलब वेपर प्रेशर है भैया, वीपी का मतलब क्या है सर? वेपर प्रेशर। तो vapour pressure of pure solvent, ये क्या है sir? Vapour pressure of pure solvent. PS की बात करें तो ये क्या है sir? Vapour pressure of solution. और एक्स सॉल्यूट की बात करें तो ये आपको पता ही है क्या है, इसके बारे में मेरे को बताने की आवश्यकता नहीं है, इसके बारे में मेरे को बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है भैया। चमका, अगले पेज पे चले, बोलो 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 बोलो, अगले पेज पे चले, बताइए। अगर चमक गया तो जल्दी जल्दी बोलते जाओ, अगले पेज पे चलते जाएंगे सर, जल्दी जल्दी बोलते जाओ, अगले पेज पे चलते जाएंगे सर, ताड़ाताड़ी करते जाएंगे सर, ताड़ाताड़ी करते जाएंगे, ठीक है। बताओ दो तीन बातें। सर जी क्लास कब तक चलेगी? क्लास मान के चलो आधे घंटे चालीस मिनट और चलेगी। मेरे को ऑर्गेनिक नहीं आती दोस्त। इसके बाद अगर मैं आगे बात करूं, इसके बाद अगर मैं आगे बात करूं तो I can write it as, देखो ध्यान से कि सर मेरे पास P naught minus P S जो था ना, P naught minus P S को हम कहते हैं lowering of vapour pressure, this is lowering of vapour pressure, और P naught minus P S upon P naught ये कहलाता है R L V P, relative lowering of vapour pressure. This is a colligative property, ऊपर वाला colligative CP, this is not a colligative property, ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है, पहली बात। दूसरी बात जो है, दूसरी बात जो है कि अगर, अगर मान लो, अगर एडवांस केस की बात करें तो हम ऐसा लिखेंगे P naught minus P S जो है अपॉन पी नॉट, ये किसके बराबर होगा सर? ये बराबर होगा I into X, I into X solute, I into X solute के बराबर, ठीक है। आई इंटू एक्स सॉल्यूट क्यों लिखा सर? क्योंकि हमारे पास जो सॉल्यूट है वो कैसा हो सकता है सर? जो हमारे पास सॉल्यूट है वो कैसा हो सकता है सर? वो हमारे पास जो सॉल्यूट है वो कैसा हो सकता है सर? तो आप बोलोगे सर जो सॉल्यूट है ना वो कई बारी डिसोसिएट भी कर सकता है, कई बारी एसोसिएट भी कर सकता है, है ना? समझ गया क्या? बोलो बोलो बोलो। ठीक है सर, आपकी बात बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे अगर मैं आगे चर्चा करूँ एक पॉइंट की और, अगर यहाँ पे मैं एक पॉइंट की और चर्चा करूँ तो आप ये भी कह सकते हो कि सर इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं P naught minus P S upon P naught, ये किसके बराबर होगा, ये आई इंटू छोटका एन अपॉन छोटका एन प्लस बड़का एन। जहां पे छोटका एन क्या है सर, जहां पे छोटका एन क्या है सर, छोटका एन जो है ये number of moles of solute है, number of moles of solute हो जाएगा। और बड़का एन क्या हो जाएगा सर, बड़का एन हो जाएगा number of moles of solvent, number of moles of solvent. और इन जनरल क्या होगा, बड़का N much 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 greater than छोटका एन। तो हम कई बार क्या करते हैं सर, छोटका एन प्लस बड़का एन को बराबर लिख देते हैं बड़के एन के, बस ये ध्यान रखना, इतनी बात ध्यान रखिए, इसके अलावा सवाल पूछ ही नहीं सकता कहीं से, कहीं से नहीं आएगा सर सवाल, कहीं से। Sir R L, R L V P बताना क्या चाहता है, आर एल वी पी ये बताना चाहता है कि सर अगर कोई सॉल्यूशन है, कोई सॉल्यूशन है उसके ऊपर अगर हमने कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दिया तो वेपर प्रेशर कम हो जाता है। यही कहता है वो कि वेपर प्रेशर कम हो जाता है। भाई इस बात को ध्यान से सुनिएगा, वेपर प्रेशर क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जल्दी जल्दी कॉपी कर लो फिर आगे बढ़ते हैं सर, जल्दी जल्दी कॉपी कर लो फिर आगे बढ़ते हैं सर। बताइए एक सवाल करें, बोलो बोलो बोलो, एक सवाल करें क्या, बोलो, एक सवाल कर लेते हैं, चलो एक सवाल फिर आगे, एक सवाल फिर आगे, क्वेश्चन है, चलो ये सवाल कर लेते हैं, यही तो रहा एक सवाल, यही कर लेते हैं। चलो सवाल क्या है sir, the vapour pressure of pure liquid at 25 degree Celsius is 100 mmHg, calculate the relative lowering, lowering of vapour pressure if the mole fraction of solvent in the solution is इतना। अच्छा, जब कुछ भी मेंशन नहीं किया है, इफ नथिंग इज मेंशन्ड, कुछ भी मेंशन नहीं है, सॉल्यूट के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं है, सॉल्यूट के बारे में हमें नो आइडिया लग रहा है, कोई चीज मेंशन नहीं है, है ना, तो हम क्या मानेंगे सर, इसको नॉन नॉन इलेक्ट्रोलाइट मानेंगे, मतलब आई की वैल्यू 1 ले लेंगे। कुछ भी आइडिया नहीं लग रहा तो आई की वैल्यू 1 ले लेंगे सर, याद रखना। चलिए फटाफट करके बताइए क्या आंसर आएगा, फटाफट करके बताइए क्या आंसर आएगा, जल्दी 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 बताइए बताइए बताइए, जल्दी जल्दी बता दीजिए सर, जल्दी जल्दी बता दीजिए sir. Pick my name please, इसका मतलब क्या होता है यार, देखते हैं क्या होगा सर, बताइए। तो आप कुछ नहीं बोलोगे, आप बोलोगे सर देखो हमें क्या दे रखा है कि the vapour pressure of pure liquid at 25 degree Celsius is 100 mmHg, calculate the RLVP। RLVP का मतलब क्या है सर, अब यहाँ पे देखो प्योर लिक्विड मतलब पी नॉट हमें दे रखा है 100, हमसे पूछा है P naught minus P S upon P naught, यही पूछा ना, यही आरएलवीपी है। ये किसके बराबर हो जाएगा सर, तो आप बोलोगे ठीक है पता कर लेंगे सर, ये बराबर किसके हो जाएगा, एक्स सॉल्यूट के। और मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट हमें कितना दे रखा है sir, mole fraction of solute हमें कितना दे रखा है, बोलो बोलो बोलो, है ना। तो हमसे पूछा calculate the relative lowering of vapour pressure if the mole fraction of solvent in the solution is. अब यहाँ पे है धोम का, देखना ध्यान से, यहाँ पे क्या है सर, धोम का, ये सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन दे रखा है सर, आपको मोल फ्रैक्शन सॉल्यूट का निकालना होता है, तो सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन हो जाएगा 0.2। तो इस सवाल का आंसर कितना हो जाएगा सर, इस सवाल का आंसर हो जाएगा 0.2। समझ में आई बात, बताइए।
Relative lowering of vapour pressure जो है वो 0.2 हो जाएगा सर। हाँ समझ गए क्या? बताइए, बोलो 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 बोलो। This is relative lowering of vapour pressure, है ना, this is relative lowering of vapour pressure. और आपसे पूछेगा कि पीएस होगा कितना, अगर मान लो तुमसे पूछा कि पीएस की वैल्यू कितनी होगी, what is the value of PS, तो कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे उठा के फेंक देंगे सब कुछ। तो आप बोलोगे सर ये पी नॉट था 100 माइनस पीएस बट्टे में 100, ये किसके बराबर है, 0.2 के बराबर है। तो यहाँ से पीएस जो है वो कितना हो जाएगा सर, 100 माइनस 20 दैट इज 80। बट यहाँ पे सवाल केवल ये पूछा था तो आंसर 0.2, सवाल केवल ये पूछा था तो आंसर 0.2। ठीक है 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 ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे सर अगले कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की, जिसका नाम है elevation in boiling point. Elevation in boiling point, इसमें क्या होता है सर, इसमें क्या होता है जब हम नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं, इसमें क्या होता है sir, when non volatile, when non volatile solute is added, is added to a liquid, its boiling point increases. इसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। ठीक है, अब सुनते जाना मेरी बात ध्यान से, जो मैं कहते जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा सर। सर अगर हम बात करें टीबी जो है, एक चीज होती है टीबी नॉट, ये क्या है sir, BP of pure liquid, pure liquid, ठीक है। उसके बाद एक चीज होती है टीबी, टीबी होता है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। टीबी क्या होता है sir, boiling point of solution. फिर डेल्टा टीबी जो होता है, डेल्टा टीबी कहलाता है elevation in boiling point. Delta TB क्या कहलाता है sir, elevation in boiling point. Delta TB क्या कहलाता है, elevation in boiling point. Delta TB का तीन तरीका है निकालने का, याद रखिएगा। डेल्टा टीबी निकालने के तीन तरीके, और यही तीन तरीकों से आपसे सवाल पूछेगा। सबसे पहला तरीका है ग्राफिकल तरीका। सबसे पहला तरीका है कि ग्राफ दे करके पूछेगा, जो कि पूछता कौन है सर, JEE Advanced ऐसे पूछता है। JEE Advanced जो है वो इस तरीके से सवाल पूछता है, मतलब आपके सामने ग्राफ फेंक के मारेगा, बोलेगा चल मेरे को डेल्टा टीबी बता। आपके सामने ग्राफ देख फेंक के मारेगा और ग्राफ फेंक के मारने के बाद बोलेगा मेरे को डेल्टा टीबी बता। ये JEE Advanced का रीसेंट पैटर्न है सवाल पूछने का। तो ग्राफ में अगर आप देखोगे, ग्राफ में अगर आप देखोगे तो ये वाला जो ऊपर वाला लाइन है ना, जिसको मैं येलो कलर से कर रहा हूं, ये है प्योर सॉल्वेंट की लाइन, ये है प्योर सॉल्वेंट की लाइन। देखो ये सॉल्वेंट की लाइन है सर, प्योर सॉल्वेंट की। जैसे ही हम सॉल्वेंट में कोई सॉल्यूट डाल देते हैं, नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट, तो लड़कों के फेवरेट कलर से ये सॉल्यूशन की लाइन है, आप देख रहे हो। प्रेशर गिर गया सर, प्रेशर इस पॉइंट से इस पॉइंट पे गिर गया, प्रेशर कम हो गया ना सर। क्यों कम हो गया? क्योंकि सर अब पार्टिकल ऊपर सरफेस पे, दूसरी चीजें भी हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, यहाँ पे अगर हम बात करें इस पॉइंट के कॉरेस्पॉन्डिंग, अगर आप नीचे टेम्परेचर वाली लाइन पे आओगे इस पॉइंट के कॉरेस्पॉन्डिंग, और ये कौन सी पॉइंट है सर, तो ये भी बीपी लाइन है, ये भी बीपी लाइन है, याद कर बताया था, और ये भी बीपी लाइन है, याद कर बताया था। उस टाइम पे बताने के पीछे मकसद ही यही था, उस पॉइंट पे बताने के पीछे का मेन मकसद, मेन मुद्दा ही यहीं पे था सर, क्योंकि हमें यहाँ पे चीजों को देखना था। छोड़ो ऊपर कहाँ खोजने जाएंगे, बहुत सवाल है। आ, भैया रुक जा रुक जा रुक जा, अरे चाचा रुको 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 रुको, थांबा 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 थांबा, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, अरे बहुत बढ़िया। कहाँ चला गया भाई? अबे इसी पे क्लिक कर लेते हैं ना, समझ गया। <laughs> हाँ गुलाम्बी, वाह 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 वाह, गुलाम्बी बिल्कुल। तो अगर हम इसकी बात करें, अगर हम इसकी बात करें तो ये देखो, ये जो है ना, ये जो पॉइंट है, ये, ये आपका क्या है सर, ये वाला पॉइंट टीबी नॉट है। टीबी नॉट क्यों? क्योंकि सॉल्वेंट का है। ये वाला टेम्परेचर जो है, ये वाला टेम्परेचर जो है, ये क्या है सर, ये टीबी है। टीबी क्यों? क्योंकि सॉल्यूशन का है। तो एक तरीका ग्राफ से है, एक तरीका ग्राफ से ही आपको डेल्टा टीबी मिल जाएगा, एक तरीका ग्राफ से ही आपको डेल्टा टीबी मिल जाएगा। पहला तरीका, पहला तरीका है ग्राफ से आप निकाल सकते हो। दूसरा तरीका डेल्टा टीबी निकालने का यह है, मैं सब लिख देता हूं। डेल्टा टीबी पता करने के तीन तरीके, जिसमें सबसे पहला तरीका जो है वो ग्राफिकल है सर। सबसे पहला तरीका यहां पे लिख देता हूं, this is from graph, may be from graph. दूसरा तरीका जो है वो होता है टीबी माइनस टीबी नॉट। हमेशा याद रखना इसमें, जब हम टीबी माइनस टीबी नॉट, हमेशा याद रखना हम क्या करते हैं सर, बड़े में से छोटे को घटाते हैं। जब कभी भी ऐसा सवाल हो ना तो बड़े में से छोटे को, बड़े अच्छे लगते नहीं, बड़े में से छोटे को। जैसे एक गाना आजकल चलता है ना, बड़े अच्छे लगते हैं छोटे एड्स, है ना। ये छोटे एड्स को देख के मेरे को एक डायलॉग याद आता है कि एक जगह है ना, मैं ऐसे बैठा हुआ था और हम दोस्त वगैरह बात कर रहे थे, तो मेरा एक दोस्त कान में स्पॉटिफाई लगा के गाना सुन रहा था। तो उसने एक बड़ी मज़ेदार लाइन बोली बीच में, and that line, that line has stuck in my खोपड़ा। वो लाइन क्या था सर? वो लाइन ये था कि स्पॉटिफाई पे मस्त ऐड सुन रहा था, गाना बज के सारा मूड खराब कर दिया, है ना। स्पॉटिफाई पे मस्त ऐड बज रहा था, गाना बज के सारा मूड खराब कर दिया। <laughs> ठीक है भाई, तो इसकी बात करें सर तो ये टीबी माइनस टीबी नॉट है, और ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है आई इंटू के बी इंटू छोटका एम के। अब सब चीज का मतलब मैं बताऊंगा, घबराने का बिल्कुल कतई नहीं। ये तीन तरीका है सर। तो एक तो तुम्हें, एक तो तुम्हें ग्राफ से पता लग जाएगा सर, एक तो तुम्हें ग्राफ से पता लग जाएगा, दूसरा तरीका तुम्हें इन दोनों से पता, अगर इन दोनों की वैल्यू दे रखी है तो पता लग जाएगा, और तीसरा तरीका तुम्हें आई के बी एम से पता लग जाएगा। अब अगले पेज पे मैं आई के बी एम को इनको एलाबोरेट करूंगा। कॉपी कर लिया तो फटाफट लिख दीजिए सी के एल सी के एल सी के एल। कॉपी कर दिया है तो फटाफट लिख दीजिए सी के एल सी के एल सी के एल। बताइए, कॉपी कर लिया है तो फटाफट लिख दीजिए सी के एल सी के एल सी के एल। बोलो बोलो बोलो।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत है बढ़िया भाई, एक नंबर। ठीक है, तो हमने क्या देखा सर, अगले पेज पे चलते हैं। हमने देखा डेल्टा टीबी जो है ये किसके बराबर है, डेल्टा टीबी का एक फॉर्मूला तो था टीबी माइनस टीबी नॉट, और दूसरा फॉर्मूला था I into K B into M, है ना, जहां पे आई वेंट ऑफ फैक्टर है सर, आप सभी को पता है आई क्या है अपना वांट ऑफ फैक्टर, जिसके बारे में हमने पहले ही काम रख कर लिया, वेंट ऑफ फैक्टर। केबी क्या है सर, तो केबी को हम बोलते हैं molal elevation constant, molal elevation constant, या फिर इसका एक और नाम है जिसको हम बोलते हैं यूब्लियो, यूब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट, ये दोनों ही नाम इसका है सर। एम क्या है, छोटका एम क्या है सर, मोलालिटी, छोटका एम क्या है सर, मोलालिटी, छोटका एम क्या है सर, मोलालिटी। तो आपसे केबी की यूनिट पूछ सकता है। फिर आपसे कई बार पूछेगा सर केबी निकालने का भी कोई फॉर्मूला होता है क्या, केबी निकालने का भी कोई फॉर्मूला होता है क्या, आपसे आपके मन में ये सवाल आएगा। तो केबी निकालने का भी एक फॉर्मूला है सर, केबी निकालने का भी एक फॉर्मूला है। क्या सर, केबी निकालने का भी एक फॉर्मूला है। ये होता है R into T B naught का square upon thousand upon thousand into L V. यहाँ पे भी मैं सब टर्म को बता देता हूँ कौन क्या है सर। के बी इब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट है, जहाँ पे आर आपका गैस कांस्टेंट है, टी बी नॉट आपको पता है sir boiling point of pure solvent, boiling point of pure solvent है। एल वी क्या है सर, एल वी है latent heat of vaporisation, L V जो है वो है latent heat of vaporisation, latent heat of vaporisation. LV क्या है sir, latent heat of vaporisation. ठीक है भैया, बोलो बोलो बोलो, समझ गए, बताइए बताइए। अरे ठीक है भैया, बोलो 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 बोलो, बताइए बताइए बताइए। एलवी क्या है sir, latent heat of vaporisation. ठीक है चाचा, अगर कभी तुम्हें डेल्टा एच निकालना है, मान ले डेल्टा एच के टर्म्स में लिखना है, तो याद रखना एलवी की वैल्यू जो है, एलवी की वैल्यू जो है वो बराबर होती है delta H vaporisation divided by molar mass, divided by molar mass. तो तुम चाहो तो इस फॉर्मूले को ऊपर चिपका के यहाँ से भी वैल्यू निकाल सकते हो। इसको फेंक के यहाँ मारा तो एलवी में नीचे डेल्टा एच वेपराइजेशन आएगा, ऊपर मोलर मास मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला भी चलता है, ये फॉर्मूला भी चलता है, ये फॉर्मूला भी चलता है सर। इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। ये है पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट, ये है पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट किसका। अगर हम पानी के लिए बात करें, फॉर वाटर, फॉर पानी, फॉर पानी, पानी के लिए अगर हम बात करें तो पानी के लिए केबी की वैल्यू जो है ये आती है 0.52। और यूनिट बता दो, ऐसा यूनिट क्या आ जाएगी यार, प्लीज यूनिट बता दो इनकी, ऐसा यूनिट क्या आ जानी चाहिए सर। इसकी यूनिट देख के बता दो फटाफट। आई के बी एम से, आई की तो कोई यूनिट नहीं होती सर, तो केबी और एम की यूनिट क्या आ जाएगी जल्दी बताओ। केबी की इसकी यूनिट क्या आएगी सर, केबी की यूनिट क्या आएगी जल्दी जल्दी बताओ क्या आएगी, क्या आएगी। ऊपर वाले इक्वेशन को देख के बताओ। तो आप बोलोगे सर एम का मतलब है छोटके एम का यूनिट जो है, छोटके एम की यूनिट आती है मोल पर केजी। आई की वो यूनिट है नहीं सर। डेल्टा टीबी की यूनिट आएगी केल्विन, है ना। अब इसकी यूनिट तो केल्विन आएगी ना, हाँ सर, तो इसकी यूनिट क्या आ जाएगी सर, तो ये आ जाएगी केल्विन, है ना। फिर KG mole inverse, kelvin KG mole inverse. Clear है क्या? बताइए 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 सर। कब वाला फॉर्मूला याद रखना, देखो मेन तो आपको ये याद रखना है, और बाकी अच्छा कब नहीं के भी बोल रहे हो <laughs> बाकी ये अपने दिमाग में रखना थोड़ा बहुत। वैसे ये फॉर्मूला आता नहीं है ना आज तक आया है, बट अगर क्या पता एनटीए का मन खराब है सर, कुछ भी पूछ सकता है, है ना। केजी मोल केजी इनवर्स, बहुत बढ़िया, ठीक है भैया। बोलो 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 बोलो, अरे बोलो यार, मोल ऊपर कैसे आ गया भाई, मोल तो नीचे आएगा ना, बोलो बताओ, क्लियर है? एक सवाल करते हैं सर, अरे नहीं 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 नहीं, एक सवाल कर लेते हैं सर फटाफट। चलो ये सवाल करो फटाफट। 0.9 gram urea when dissolved in 45 gram of water caused elevation of इतना, calculate molar elevation constant of water. बताइए फटाफट, बताइए बताइए, बोलो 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 बोलो, बताइए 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 बताइए। तो आप बोलेंगे सर देखो, आप बोलेंगे सर ध्यान दीजिए, आप बोलेंगे इस केस में कि अगर हम देखते हैं, अगर हम इस सवाल को देखते हैं सर, तो हमारे पास 0.9 ग्राम यूरिया है, और यूरिया नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूट है, है ना। हमें सीधा सीधा क्या निकालना है, and cause the elevation of इतना, तो डेल्टा टीबी की वैल्यू कितनी है सर, आप बोलोगे डेल्टा टीबी की वैल्यू 0.17 है, है ना। फिर dissolved in 45 gram of water, तो डब्लू पानी कितना है सर, डब्लू पानी है 45 ग्राम। 45 ग्राम का मतलब ये हो गया 45 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री किलोग्राम। इसके नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे कितना, 0.9 upon molar mass of urea is 60, है ना। यहाँ से अगर मैं लिखूँ तो डेल्टा टीबी किसके बराबर हो जाएगा, डेल्टा टीबी हमेशा याद रखना आई के बी एम लिखने की कोशिश करना, आई लिखना ही सर, भले उसके बाद में वैल्यू वन कर देना। डेल्टा टीबी की बात करें तो डेल्टा टीबी की वैल्यू है 0.17, आई की वैल्यू कितनी है सर, तो आई की वैल्यू आप बोलोगे 1 है यहाँ पे। केबी की वैल्यू निकालनी है, इसको एम से सीधा डिवाइड कर देते हैं, एम मतलब मोलालिटी मतलब number of moles, that is 0.9 divided by 60, है ना, डिवाइडेड बाई 60, और यही डिवाइड हो जाएगा इसके मोलर मास से, दैट इज 45 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। इसको अगर हम आगे सॉल्व करें तो केबी की सीधी सीधी वैल्यू कितनी आ जाएगी, अगर आगे सॉल्व करें तो केबी की सीधी सीधी वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, आप बोलेंगे ये आ गई 0.17 डिवाइडेड बाई 0.9, है ना। ये पूरा का पूरा टर्म ऊपर मल्टीप्लाई होकर चला जाएगा, दैट इज 60 इंटू 45 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, और आप सॉल्व करेंगे तो ये लगभग लगभग कितना आ जाएगा, 0.52। अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये लगभग लगभग इतना ही आ जाएगा सर, 0.5152। ठीक है भाई, समझ गए। एक सवाल और कर ले, चलो चलिए फटाफट इसको करते हैं। अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, Aqueous solution of glucose is made up by dissolving 10 gram of glucose in 90 gram of water at 303 Kelvin. If the vapor pressure of the pure water at 300 Kelvin is itna, what would be the vapor pressure of the solution? ये तो RLVP का सवाल है, ये RLVP का है, तुम खुद कर लोगे, इसको छोड़ते हैं। बॉइलिंग पॉइंट का एक सवाल करते हैं, ये चलो फ्रीजिंग पॉइंट कर लेते हैं, फिर एक साथ सारे सवाल करेंगे, ये ज़्यादा अच्छा है ना। या ये सवाल कर लेते हैं, ये सवाल करते हैं, चलो ये बढ़िया सवाल है। The solution of 2.5 gram of non-volatile substance in 100 gram of benzene boiled at temperature इतना higher than that of boiling point of pure benzene, calculate molecular weight of the substance. बताइए, ऐसे सवाल खूब पूछे सर इस बार, जेई ने इस बार खूब पूछे हैं sir. Sir temperature in Kelvin, always in Kelvin, temperature always in Kelvin, temperature always in Kelvin, बिल्कुल। चलिए टेम्परेचर ऑलवेज इन केल्विन, चलिए देखते हैं। अगर हम इसकी बात करें तो हम यहाँ पे बोलेंगे सर नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट हमने कितना ऐड किया था 2.5, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने हो जाएंगे 2.5 बाई इसका मोलर मास मेरे को नहीं पता तो एम एम लिख देता हूँ। फिर हमें 100 ग्राम बेंजीन दे रखा है, 100 ग्राम बेंजीन का मतलब है डब्ल्यू बेंजीन कितना है सर सी सिक्स एच सिक्स, ये कितना है सर, तो आप बोलेंगे 100 ग्राम। 100 ग्राम का मतलब मैं बोलूंगा 0.1 के जी, ठीक है भाई, ठीक है। तो छोटका एम निकल गया हमारे पास कितना 2.5 डिवाइडेड बाई 0.1 इंटू एम एम।
है ना। तो ये कट गया, ये 25 बटे एम एम आ गया, कितना 25 बटे एम एम, ये हमें मोलालिटी निकल गई। अब हमें डेल्टा टीबी अगर निकालना है तो डेल्टा टीबी किसके बराबर होगा, कुछ दे रखा है क्या, कुछ नहीं दे रखा सर, तो हम क्या मानेंगे, नॉन वोलाटाइल, कुछ भी नहीं दे रखा, इसका मतलब हम इसको आई को 1 ले लेंगे, आई के बी एम। डेल्टा टीबी की वैल्यू कितनी है, 0.42, ये किसके बराबर होगा सर, आई, आई की वैल्यू 1, के बी, के बी की वैल्यू दे रखी है 2.67 इंटू एम की वैल्यू भी हमें दे रखी है कितनी, एम हमने निकाल लिया है 25 बटे एम एम। तो यहाँ से अगर मोलर मास हम निकालना चाहें तो मोलर मास किसके बराबर हो जाएगा सर, तो एम एम जो है ये बराबर हो जाएगा 2.67 into twenty five divided by 0.42। Solve करके बताओ इसका आंसर कितना आ रहा है। एक बार मैं कैलकुलेटर देवता की मदद लेके देखता हूं इसका आंसर कितना आ रहा है सर। तो हमारे पास आंसर जो आ रहा है that is 2.67 multiplied by 25 divided by 0.42, that is 158.92 ग्राम, है ना। तो अगर हमें नियरेस्ट इंटीजर में आंसर करना है तो ये 158.92 ग्राम और नियरेस्ट इंटीजर में ये कितना हो जाएगा सर, 159 ग्राम आंसर, अगर नियरेस्ट इंटीजर में करना है। क्या ये सवाल समझ में आया, बताइए बताइए बताइए, क्या ये सवाल समझ में आया, बताइए बताइए बताइए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। ध्यान रखना केल्विन में टेम्परेचर नहीं। अरे अबे अबे डेल्टा कैसा बात कर रहा, अबे डेल्टा टी क्या केल्विन क्या डिग्री सेल्सियस बोल, डेल्टा टी तो सेम आएगा ना पानी का। एक मिनट सुन मेरी बात, कैसी बात कर रहे हो यार, अबे डेल्टा टी में जब डेल्टा निकाल रहे हैं, पानी का बॉइलिंग पॉइंट लिख, बोलेगा जीरो या चल ऐसे कर लेते हैं, पानी का मेल्टिंग पॉइंट लिख आइस का, तो आप बोलोगे जीरो डिग्री सेल्सियस, मैं बोलूंगा नहीं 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 केल्विन में लिख, तो केल्विन में आप बोलोगे sir 273 kelvin. Sir boiling point लिखो सर 100 डिग्री सेल्सियस, केल्विन में लिख 373 केल्विन। अबे इन दोनों को डेल्टा निकाल के देख तो सेम नहीं है, दोनों ही सौ नहीं आ रहे क्या? तो delta will always remain same, either you calculate in kelvin और डिग्री सेल्सियस, लेकिन किसी एक में ही करना, लेकिन किसी एक में ही करना, दोनों में मत करना भाई प्लीज, दोनों में मत करना भाई प्लीज, ऐसे गलती मत करना कि एक को डिग्री सेल्सियस में रखनी है एक को केल्विन में। अबे डेल्टा हमेशा सेम होगा, चाहे डिग्री सेल्सियस में निकाल लो चाहे केल्विन में निकाल लो, है ना, delta will always remain same, delta की वैल्यू चेंज नहीं करेगी। अबे चेंज इन टेम्परेचर तो सेम रहेगा ना, चाहे केल्विन में चेंज कर चाहे डिग्री सेल्सियस में चेंज कर। कैसी बात कर रहा है, कैसी बात कर रहे हैं सर, कैसी बात कर रहे हैं सर, बताइए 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 बताइए। चलिए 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 आगे बढ़ जाए। ठीक है सर, इसके बाद हम किसकी बात करते हैं सर, इसके बाद हम फ्रीजिंग पॉइंट की बात कर लेते हैं। तो depression in freezing point, depression in freezing point क्या कहता है सर, ये ये कहता है कि जब हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं, है ना, when non volatile solute is added, solute is added, जब हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं इन अ सॉल्यूशन, इन अ सॉल्वेंट, तो फ्रीजिंग पॉइंट बोले तो एफ पी डिक्रीज कर जाता है सर, फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज कर जाता है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि मान लो टी नॉट एफ जो है ये है आपका freezing point of pure solvent, ठीक है, और टी एफ जो है ये है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन। तो आपको देखने को मिलेगा पहली चीज तो ये कि टी एफ की वैल्यू बड़ी होगी या टी एफ छोटा हो जाएगा टी एफ नॉट से। बड़ा कौन होगा सर? टी एफ नॉट बड़ा होगा। ओके सर, तो अगर हमें डेल्टा टी एफ की बात करूं तो डेल्टा टी एफ क्या है सर? इसको हम कहते हैं depression in freezing point. Depression शब्द का मतलब ये गिर जाना, कम हो जाना, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। तो डेल्टा टी एफ निकालने के तीन तरीके, एक तो फॉर्मूले से, एक तो ग्राफ से देख लो सर। अगर मान लो यहाँ पे हम बात करें तो ये लिक्विड वाली लाइन है, ये, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये वाला और ये वाला, यहाँ से, अच्छा ये तो डेल्टा टी एफ है, ये आपको डेल्टा टी एफ निकाल के दे रहा है। देखो ये वाला पॉइंट जो है ना, जो सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रियम है, वो आपको डेल्टा टी एफ निकाल के दे देगा। एक तो ग्राफ से सर, सीधा ग्राफ से आप निकाल सकते हो, है ना, सीधा आप ग्राफ से निकाल सकते हो। लेकिन, लेकिन अगर हम बात करें यहां से तो आप हमेशा बड़े में से छोटे को माइनस करते हो, तो बड़े में से छोटे को, तो ये माइनस होगा T F naught minus T F, है ना, और ये किसके बराबर होगा सर? सिमिलरली जैसे आई के बी एम था वैसा ही ये आई के एफ छोटका एम हो जाएगा। यहाँ पे भी उन चीज़ों का वही मतलब है जो वहाँ पे था। जैसे अगर मैं बात करूँ छोटके एम का मतलब क्या है सर? छोटके एम की मतलब है molality. Okay sir. Sir K F का मतलब क्या है सर? तो ये है molal depression constant, molal depression constant, elevation था वहां पे, यहाँ पे मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट है। और अगर हम इसकी बात करें, और अगर हम इसकी बात करें तो इसको हम क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट भी कहते हैं। क्रायोस्कोपिक, क्रायोस्कोपिक शब्द में क्रायो का शब्द मतलब आपने सुना होगा कभी, क्रायो का मतलब होता है बहुत ठंडा, क्रायो का मतलब रोना नहीं होता है, बहुत ठंडा। तो ये क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट है सर, ये क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट है सर, ठीक है भाई, ये क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट है, आई वेंट ऑफ फैक्टर है, आई वेंट ऑफ फैक्टर है। बताइए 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 बताइए, क्या ये बात क्लियर है? बोलो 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 बोलो, जल्दी जल्दी बोलो फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी बोलो फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी बोलो फिर आगे बढ़ते हैं। उसी तरीके से अगर हम के एफ देखें, के एफ का फॉर्मूला क्या हो जाएगा सर? तो आप बोलोगे सर के एफ का फॉर्मूला ये बराबर हो जाएगा आर टी नॉट एफ का स्क्वायर अपॉन थाउजेंड एल वी, है ना, या एल एफ। एल एफ का मतलब latent heat of fusion, L F का मतलब यहाँ पे क्या है सर? ये है latent heat of fusion, this is latent heat of fusion, latent heat of fusion. बताइए क्लियर है बात? बताइए बताइए बताइए, क्या ये बतिया क्लियर है? बताइए। कॉपी कर लिया तो कॉपी कर लो फिर आगे। सर करेक्शन हो सकता है क्या अगर करेक्शन विंडो ओपन हो तो? पता नहीं यार, करेक्शन विंडो अभी तक तो ओपन नहीं किया इन्होंने। कितने देर का क्लास और चलेगा?
20 से 25 मिनट। लोग गुस्सा हो जा रहे हैं कितना क्लास, ग्राफ बनाना जरूरी है नहीं, लेकिन ग्राफ से सवाल JEE advanced पूछता है, बस मैं ये बता रहा हूँ। ग्राफ बनाना जरूरी तो नहीं है, बट ग्राफ से सवाल JEE advanced पूछता है सर। समझ गए, समझ गए। एक सवाल करते हैं, लीजिए ये सवाल कीजिए। 5 gram of substance when dissolved in 50 gram of water lowers the freezing point by 1.2 degree Celsius. अब देखो लोअर का मतलब ये डेल्टा दे रखा है, डेल्टा अगर दे रखा है तो डेल्टा किसी भी कंडीशन में ले सकते हो। Calculate the molecular weight of the substance if molar depression constant of water is इतना। करिए जल्दी फटाफट करिए। तो आप यहाँ पे देखेंगे, आप यहाँ पे देखेंगे सर, आप यहाँ पे देखेंगे कि सर यहाँ पे हमारे पास जो डेल्टा टी एफ है वो किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाता है आई के एफ छोटके एम के। तो देखो डेल्टा टी एफ तो हमें पता चल गया, आई की वैल्यू कुछ दे नहीं रखा तो आई की वैल्यू 1 मानेंगे, एम निकाल लेते हैं, के एफ भी पता है। एम निकालने के लिए हम क्या करेंगे सर, सब्सटेंस का वेट, सॉल्यूट की अगर हम बात करें तो सॉल्यूट के लिए हमको डब्ल्यू दे रखा है कितना, 5 ग्राम। तो इसके number of moles of solute जो है ये कितने हो जाएंगे सर, तो ये हो जाएगा पांच बटे एम एम, एम एम बोले तो molar mass. Sir W solvent कितना दे रखा है, तो आप बोलोगे सर डब्ल्यू सॉल्वेंट तो दे रखा है हमें 50 ग्राम। अच्छा, इसको हम लिख सकते हैं 50 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री के जी, क्योंकि हम हमेशा मोलालिटी में सॉल्वेंट के वेट को के जी में लिखते हैं। तो आगे अगर हम सॉल्व करें delta T F that is 1.2, ये किसके बराबर होगा, 1 इंटू के एफ, के एफ की वैल्यू क्या है सर 1.86 मल्टीप्लाइड बाई छोटका एम, छोटका एम कितना हो जाएगा सर, तो आप बोलोगे number of moles of solute that is 5 upon M M into weight of solvent जो कि है 50 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। एक जीरो काटेंगे, ये टेन की पावर माइनस टू बचेगा, पांच से पांच कैंसिल आउट हो गया, इसको ऊपर भेजेंगे तो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट जो है वो कितना आ जाएगा सर 1.86 डिवाइडेड बाई 1.2, और ये 10 की पावर माइनस टू ऊपर चल के 10 की पावर 2 हो जाएगा। इसका मतलब 186 डिवाइडेड बाई 1.2 कितना आ रहा है बताइए। एक बारी कैलकुलेटर देवता का आह्वान कर लेते हैं सर, बुला लेते हैं इनको। ये आ गया 186 डिवाइडेड बाई 1.2 दैट इज 155, 155 ग्राम आंसर। सिंपल है सर, ऐसे सवाल खूब सारे आए हैं सर, इस बार JEE Main ऐसे सवाल अनगिनत आए हैं, इनफिनाइट, देखते देखते पागल हो जाओगे। ठीक है, बताइए क्या ये बात क्लियर है? बोलो बोलो बोलो, क्या ये बात क्लियर है? बोलो बोलो बोलो, क्या ये बात क्लियर है? बोलो बोलो बोलो, बताइए क्लियर है तो आगे बढ़े, क्लियर है तो आगे बढ़े। ठीक है सर, इसके बाद हम चर्चा करते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर की। किसकी बात करते हैं सर? ऑस्मोटिक प्रेशर की। ऑस्मोटिक प्रेशर की अगर मैं बात करूं तो बड़ी सिंपल तरीके से आप इसको समझ सकते हो। देखना, सबसे पहले हम क्या करते हैं सर, सबसे पहले हमारे पास क्या होता है, दो कंपार्टमेंट होता है। कितना कंपार्टमेंट? दो।
ऑस्मोटिक प्रेशर का काम क्या है सर? मैं आपको बता दूं, एक हिंदी में एक शब्द बोलूं उसको याद रखना अपने दिमाग में, तुम ऑस्मोटिक प्रेशर कभी गलत कर ही नहीं सकते। तो ऑस्मोटिक प्रेशर का काम है, ऑस्मोटिक प्रेशर का काम है पानी को गंदा करना, बस इतना ध्यान रखना। पानी हमेशा गंदा होगा, ये याद रखना। जो मैं शब्द कह रहा हूं उसको याद रखना। ये शब्द अगर तुम्हें याद है तो तुम बहुत सारी चीजों से बच जाओगे। पानी हमेशा गंदा होगा, पानी हमेशा गंदा होगा, मतलब पानी की टेंडेंसी है गंदा होने की। बहुत बेकार आदमी है पानी, हमेशा चाहता है कि कूड़े कचड़े में जाकर मिल जाऊं, हमेशा हमेशा sir, always always sir. Sir ये क्या कहना चाह रहे हो, पानी क्यों बदनाम कर रहे हो, पानी ने आपका क्या बिगाड़ा? पानी ने मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा, बस मैं कुछ बातें बता रहा हूँ, उसको ध्यान से सुनिएगा। पानी मेरा क्या बिगाड़ेगा और क्यों ही बिगाड़ेगा? तो मान लो यहाँ पे हमारे पास दो तरीके का सोल्यूशन है। ऑस्मोटिक प्रेशर का मतलब समझना, ऑस्मोटिक प्रेशर का मतलब समझने के पहले सबसे पहले आप समझना ऑस्मोसिस। सबसे पहले आपको समझना होगा ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस की अगर हम बात करें तो ऑस्मोसिस क्या होता है sir? Movement of solvent, movement of pure solvent, movement of pure solvent from concentration concentration की अभी बात नहीं करें, movement of pure solvent, pure solvent का movement through SPM, through SPM. SPM का मतलब क्या है सर? Semi permeable membrane. तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू से प्योर सॉल्वेंट का मूवमेंट क्या कहलाता है सर? प्योर सॉल्वेंट का मूवमेंट क्या कहलाता है? ऑस्मोसिस। अब मान लो यहाँ पे हमारे पास गंदा पानी है, नाले का पानी उठा के यहाँ पे रखा। किसका पानी उठा के रखा सर? नाले का पानी उठा के यहाँ पे रखा। अब नाले का पानी अगर उठा के यहाँ रख दिया हमने, अब नाले का पानी अगर उठा के हमने यहाँ पे रख दिया तो एक बात ध्यान दीजिएगा, नाले का पानी अगर उठा के हमने रख दिया तो एक बात ध्यान दीजिएगा, यहाँ से मेरे को बता सॉल्वेंट का मूवमेंट किधर होगा? इसको मैंने कंपार्टमेंट ए बोला, इसको मैंने बी बोला, तो मूवमेंट किधर होगा? ए से बी या बी टू ए? ए बी या बी ए, ए बी या B A? A B, A B का मतलब है ए से बी जा रहा है और बी ए का मतलब है बी से ए जा रहा है। बताइए ए बी और बी ए, ए बी और बी ए, ए बी और बी ए, बताइए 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 बताइए, ए बी और बी ए, ए बी और बी ए। तो आप बोलोगे सर हमेशा पानी गंदा होना चाहता है। गंदा होना चाहने का मतलब क्या है? गंदा होने चाहने का मतलब है कि बी टू ए जाएगा। कहां पे जाएगा सर? बी टू ए जाएगा। ये है, ये है नॉर्मल प्रोसेस। लेकिन हम क्या करते हैं सर, हम क्या करते हैं, हम ऊपर से ना एक प्रेशर लगाते हैं, बोले बेटा तू गंदा होगा, अच्छा जैसे तुम भी देखो ना, तुम भी देखो, जैसे तुम्हारे माँ बाप क्या करते हैं, तुम्हें रोकते हैं ना फालतू काम करने से, और तुम फालतू काम करने में पूरा एक्साइटेड रहते हो। कोई भी काम जो तुम्हें बर्बाद करे उसको करने में तुम पूरा एक्साइटेड रहते हो। जैसे अभी लगे हुए हो कि अरे दीदी हमको अपना नंबर दे दो, हमको अपना इंस्टाग्राम आईडी दे दो, हम बात करेंगे, इसमें तुम लगे हुए हो अभी। तो फालतू काम करने में तुम पूरा पूरा एकदम तैयार रहते हो, है ना। पूछ रहा है कि एक, एक दीदी आई है, दीदी तो नहीं होंगी वो भैया होंगे, एंजल प्रिया टाइप के लोग हैं यहाँ पे, जो पूछ रहे हैं कि मेरा बेस्ट फ्रेंड कौन बनेगा, है ना, ऐसे ऐसे सवाल पूछ रहे हैं। बहुत बढ़िया। तो अगर हम इसकी बात करें तो हम क्या करते हैं सर, यहाँ से प्रेशर अप्लाई करना चालू करते हैं। क्या अप्लाई करना चालू करते हैं भैया? बोलो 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 बोलो। तो यहाँ से हम प्रेशर अप्लाई करना चालू, ओहो यहां से हम क्या अप्लाई करना चालू करते हैं भाई, बोलो? तो यहां से हम अप्लाई करना चालू करते हैं प्रेशर। तो जैसे जैसे हम प्रेशर बढ़ाते जाते हैं ना, जैसे जैसे हम प्रेशर बढ़ाते जाते हैं ये फ्लो रुक जाता है, और वो वो प्रेशर जिसमें ऑस्मोसिस रुक जाए उसको ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं, है ना। क्या बोला मैंने? वो प्रेशर, वो प्रेशर जिसमें ऑस्मोसिस रुक जाए, वो एक्सटर्नल प्रेशर, वो पी एक्सटर्नल, वो पी एक्सटर्नल, वो पी एक्सटर्नल जिसमें ऑस्मोसिस स्टॉप हो जाए, stops, is called osmotic pressure, is called osmotic pressure. तभी अगर हम बात करें एक टेक्निक जिसका नाम आपने सुना होगा आरओ, आरओ बोले तो रिवर्स ऑस्मोसिस, आरओ बोले तो रिवर्स ऑस्मोसिस। तो रिवर्स ऑस्मोसिस के केस में रिवर्स ऑस्मोसिस है, और ऑस्मोटिक प्रेशर को हम पाई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो रिवर्स ऑस्मोसिस के केस में हम क्या करते हैं, एक्सटर्नल प्रेशर को बढ़ा देते हैं पाई से ज्यादा। जब एक्सटर्नल प्रेशर पाई से भी ज्यादा होगा तो फ्लो उल्टा हो जाता है सर, नदी उल्टी दिशा में बहने लगती है, है ना। जैसे तुम घर में डायलॉग सुना होगा, मान लो कभी तुम छह बजे उठ के पढ़ने लगे, तुम्हारे पापा ऐसे बोलते हैं आज गंगा उल्टी दिशा में कैसे बह रही है, है ना, मतलब चीजें पलट कैसे गई सर, चीजें पलट कैसे गई, समझ गए। और ऑस्मोटिक प्रेशर निकालने के लिए हमने एक, अ, क्या बोलते हैं अपरेटस तैयार किया है। इस अपरेटस में अगर हम खा-, सारे क्या बोलते हैं वैल्यू वैल्यू डालेंगे तो हमारे पास ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला जो आता है वो होता है पाई बराबर आईसीआरटी। क्या होता है सर? पाई बराबर आईसीआरटी। ये है ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला, पाई बराबर आईसीआरटी। ये है ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला, ठीक है। बोलो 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 बोलो, क्लियर है क्या बताइए? ये है पाई बराबर आईसीआरटी। ये डायलॉग कितने लोगों ने सुना? आज गंगा उल्टी दिशा में बह रही है, आज सूरज पश्चिम से निकला है क्या? ये डायलॉग नॉर्मली पेरेंट्स मारते रहते हैं, है ना, मतलब नॉर्मली पेरेंट्स ऐसे चिपका देते हैं sir. Topics are not left, questions are left, बस ये आखिरी टॉपिक है सर, ये आखिरी टॉपिक है। Topics are not left, questions are left. समझ गए? समझ गए? बोलो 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 बोलो, बताइए क्या ये बात क्लियर है? तो अगर हम देखें तो पाई बराबर आईसीआरटी, यहाँ पे आईसीआरटी में सभी शब्दों का मतलब क्या होता है, ध्यान से देख लीजिए। पाई बराबर आईसीआरटी, यहाँ पे सभी शब्दों का मतलब क्या होता है, तो पाई बराबर आईसीआरटी, जहाँ पे टी क्या है सर, पाई जो है वो है ऑस्मोटिक प्रेशर, पाई जो है ऑस्मोटिक प्रेशर है, पाई जो है ऑस्मोटिक प्रेशर है, सी जो है, सी जो है वो क्या है सर, कॉन्सेंट्रेशन, और कैसा कॉन्सेंट्रेशन बोले तो बड़का एम, मोलारिटी। सर यहाँ पे मोलालिटी क्यों नहीं ली, क्योंकि यहाँ टेम्परेचर वाली ज्यादा दिक्कत है नहीं, सेम टेम्परेचर पे काम करेंगे। ये जो है ये गैस कांस्टेंट है, ये भाई साहब गैस कांस्टेंट है, और टी जो है वो टेम्परेचर है, टी जो है वो टेम्परेचर है, केल्विन स्केल में रखेंगे इसको। कुछ और बातें, if two solution, if two solutions, if two solutions have पहला same pi, that is pi one बराबर पाई टू, ऐसे दो सॉल्यूशन को हम बोलेंगे आइसोटोनिक सॉल्यूशन। क्या बोलेंगे लाला? आइसोटोनिक सॉल्यूशन। भैया ऐसे सॉल्यूशन को हम क्या बोलेंगे? आइसोटोनिक। ये तुम लोग एकदम टोन हो गए हो, तुम लोग एकदम टोन हो गए हो सर। उसके बाद दूसरे पॉइंट की बात करें, दूसरे पॉइंट की बात करें कि if pi one is greater than pi two, है ना, pi one is greater than pi two, मतलब अगर किसी एक का ऑस्मोटिक प्रेशर दूसरे से ज्यादा है, किसी एक का ऑस्मोटिक प्रेशर दूसरे से ज्यादा है, है ना, समझ गए क्या? बोलो बोलो बोलो। तो इसको, तो इस केस में इसको हम बोलेंगे, जिसका प्रेशर ज्यादा है उसको हम बोलते हैं, उस सॉल्यूशन को हम बोलते हैं हाइपरटोनिक, इसको हम बोलेंगे हाइपरटोनिक, और इसको हम बोलेंगे हाइपोटोनिक, इसको हम बोलेंगे हाइपोटोनिक। और याद रखना, note, note, during osmosis, during osmosis movement of, of solvent is from, is from hypotonic solution to hypertonic solution. ये सुनने में बड़ा अजीब लगता है बट ऐसा ही होता है। इसका एक एग्जांपल देता हूं। आप में से समुद्र कितने लोगों ने सुना है, देखा है? हाँ, बहुत बढ़िया। आप में से समुद्र कितने लोगों ने देखा है या सुना है, बताइए बताइए बताइए। आप में से समुद्र कितने लोगों ने देखा है या सुना है, बताइए। तो आप बोलोगे सर समुद्र में जब हम जाते हैं ना, कभी अगर मान लो कभी मौका लगे, है ना, समुद्री पानी में नहाओगे तो क्या होता है ना, आपके जो स्किन है उस पर रिंकल्स आ जाता है। पता है क्यों? क्योंकि आपके अंदर जो सॉल्यूशन है ना पानी का, और समुद्र में जो पानी का सॉल्यूशन है वो बहुत कॉन्सेंट्रेटेड है समुद्र में। मतलब समुद्र हाइपो, हाइपरटोनिक है और हम हाइपोटोनिक है, तो हमारे अंदर से पानी चूस लेता है समुद्र। तो हमेशा याद रखना हाइपोटोनिक से हाइपरटोनिक के तरफ जाता है, this is very important. Hypotonic से हाइपरटोनिक के तरफ जाता है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। बताइए कोई डाउट है तो बताइए। फिर हम कुछ सवाल करते हैं JEE Main के ताबड़तोड़ सवाल, 5 से 10 सवाल करते हैं, फिर आज की क्लास एंड करेंगे सर। चलिए शुरू करते हैं सवालों का सिलसिला। ये कुछ बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है, इसको एक बार पढ़ लेना, बस इसको रीड कर लेना सर, इसको रीड कर लेना अगर मन करे तो, वैसे ये नॉट सो इंपॉर्टेंट है ना, इसकी बात करते हैं। चलिए फटाफट एक सवाल इधर, फिर हम सीधा JEE Main पे कूदेंगे। What will be the concentration of sucrose solution which develops osmotic pressure of 2 atmosphere at 27 degree Celsius? बताइए बताइए बताइए। अब हमें क्या दे रखा है? सुक्रोज दे रखा है। सुक्रोज के लिए आई की वैल्यू 1, तो हम क्या बोलेंगे? पाई बराबर आईसीआरटी, आई बोले तो वन, सी बोले तो विच डेवलप्स ऑस्मोटिक। सी तो निकालना है सर, तो यहाँ पे पाई आ गया, पाई आ गया दो। सी कितना है सर निकालना है, तो सी को सी लिख देंगे। आर की वैल्यू कितनी लिखेंगे, तो देखो जब कभी ये एटमॉस्फेयर में है ना तो आर की वैल्यू हम लिखते हैं 0.0821, याद रखिएगा। तो आर की वैल्यू हम लिखेंगे, या फिर इसको आप लिख सकते हो, ये ऑलमोस्ट इक्वल है एक बटे बारह के, है ना, तो इसको हम लिख सकते हैं zero point zero eight two one, zero eight two one into temperature की वैल्यू है तीन सौ। यहाँ पे अगर हम सॉल्व करें तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो बटे, इसको यहाँ लाएँगे तो इसको एक बटे बारह लिख देता हूँ, इससे क्या है सॉल्व करना आसान हो जाएगा, इंटू तीन सौ। ये कटा कितने बार में, पच्चीस बार में। सी की वैल्यू कितनी आ गई सर, दो बटे पच्चीस, यही दिख रहा है ना, सी की वैल्यू आ गई दो बटे पच्चीस, इसको मल्टीप्लाई कर दो चार से, इसको मल्टीप्लाई कर दो चार से, इसका मतलब वैल्यू आ गई आठ बटे सौ, मतलब zero point zero eight answer, zero point zero eight answer. समझ में आ गई बात क्या सर? पाई को दो कैसे लिया? अबे दे रखा है ना which develops an osmotic pressure of दो एटमॉस्फेयर। क्या बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो? अबे एबनॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी तो पढ़ लिया ना चाचा, अब क्या ये क्या पढ़ा है? ये एबनॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पहले ही तो इसी के लिए आई बता दिया ना, आई तो इसी के लिए पहले बता दिया, हमने पहले ही एबनॉर्मल वाली चीज को पढ़ ली थी। अब सवाल करेंगे JEE Main के, अब आओ सवाल करेंगे JEE Main के, बहुत हो गया मजाक। अब आओ सवाल करेंगे JEE Main के, बहुत हो गया मजाक, ठीक है। अरे बोलो भाई, अब सवाल कर ले JEE Main के, बताओ। चलो एक ये सवाल करो, क्वेश्चन नंबर ये सवाल क्या है सर, ये JEE Main का सवाल, सब्सटेंस ए टेट्रामराइजेस, टेट्रामराइजेस मतलब इसके लिए एन की वैल्यू कितनी है सर, चार, in water to extent of eighty percent, मतलब बीटा की वैल्यू जो है वो कितनी है जीरो पॉइंट एट। आपको बताना है two point five gram of A in सौ ग्राम ऑफ पानी lowers the freezing point by इतना, the molar mass of A is. बताइए, पानी की बात की है ना, पानी की बात की है ना, तो मैं आपको के एफ की वैल्यू पानी की बता देता हूं, ये है वन पॉइंट एट सिक्स, हो सके तो याद कर लो, आप ऐसे याद कर लो, के एफ बाई के बी जो होता है पानी के लिए, के एफ बाई के बी लगभग लगभग थ्री टाइम्स होता है। के एफ की वैल्यू कितनी होती है सर वन पॉइंट एट सिक्स, और के बी की वैल्यू जो होती है वो कितनी होती है सर जीरो पॉइंट फाइव टू, लगभग लगभग थ्री से ज़्यादा ही होता है वैसे। चलिए करिए, ये मैंने आपको बता दिया। अबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास, अरे काहे टेंशन ले रहे हो, अभी सवाल कर लेंगे। अबे एक बात बता, ये वाला फॉर्मूला बताया है एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास है, ये वाला फॉर्मूला जब बताया तब देखा नहीं, इसमें मॉलिक्यूलर मास निकाला था ना यार, इसी पे आते हैं। अबे आई जब बता रहा था तो आई को बोला था, आई किसके बराबर है सर, आई मैंने बोला था कि molar mass of solute, M M solute है ना, कौन सा सर, तो थ्योरेटिकल बटे एम एम सॉल्यूट एक्सपेरिमेंटल, यही तो बताया था ना यार।
यही तो बताया था ना दोस्त, जल्दी जल्दी इसका आंसर दो। अबे इसका आंसर तो सीधा दे सकते हो, तो आप बोलोगे ओके सर देखते हैं, कुछ तो करते हैं सर, कुछ करते हैं। तो हमने बोला सर पहले आई की वैल्यू निकालो, आई कितना होगा, one minus one minus beta by N, यही होता है ना यार, या sorry one minus one by one minus one by N into beta. तो ये वैल्यू आ गई one minus one minus tetramerizes मतलब इतना, बीटा का मतलब जीरो पॉइंट एट। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो ये आ गया वन, ठीक है भाई, माइनस इसको अगर देखें तो ये थ्री बाई फोर है, ये थ्री बाई फोर है ना सर, तो three by four into zero point eight, ये कट गया जीरो पॉइंट टू टाइम्स में, तो ये आ गया one minus zero point six that is zero point four. I की वैल्यू आ गई पहले, आई की वैल्यू जैसी आ गई, आई की वैल्यू जैसी आएगी, फिर मैं क्या लिखूंगा, डेल्टा टी एफ, ये किसके बराबर होगा सर, डेल्टा टी एफ किसके बराबर होगा, आई इंटू के एफ इंटू छोटका एम। डेल्टा टी एफ कितना दे रखा है सर, ये दे रखा है जीरो पॉइंट थ्री। आई की वैल्यू कितनी दे रखी है, जीरो पॉइंट फोर। के एफ की वैल्यू मैंने आपको बता दी one point eight six. Molar mass की बात करते हैं तो given weight, given weight, given weight कितना, two point five gram of A, तो टू पॉइंट फाइव बटे इसका मोलर मास इंटू सौ ग्राम पानी, इसका मतलब ये जीरो पॉइंट वन के जी है सर, सीधा लिख दो। तो ये पॉइंट से पॉइंट कटा, इसको भेजा इधर और बाकी सबको लेके आ गए इधर, तो मोलर मास जो है वो कितना आ गया सर, zero point four into one point eight six into twenty five, point से पॉइंट उड़ा दिया था, डिवाइडेड बाई जीरो पॉइंट थ्री। इसको सॉल्व करके बता आंसर कितना आ रहा है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो आ गया दस, ये कितना आ गया दस, है ना। फिर इसको अगर कैंसिल आउट करेंगे तो ये कितने बार में कट रहा है, ये कट रहा है सर पॉइंट सिक्स पॉइंट, या रुक जा, ये कितने बार में कट रहा है भाई, काट के तो बताओ, बोलो बोलो बोलो। अबे इसको इधर कर लेना, पॉइंट को इधर किसका ले, अब काट दे डी, ठीक है, सिक्सटी टू, हाँ वही मैं कह रहा हूँ, पॉइंट सिक्स टू आ रहा है और दस से मल्टीप्लाई होकर सिक्सटी टू आ जाएगा। बहुत बढ़िया, चमका क्या, JEE Main का सवाल है सर, कितना कठिन है क्या, कठिन है क्या, बोलो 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 बोलो। अब आते हैं JEE Main के और मजेदार मजेदार सवाल पे, अब आते हैं JEE Main के और मजेदार मजेदार सवाल पे। बोलो यार, are you ready, are you guys ready guys, बताइए, are you guys ready guys. चलिए इस पे आते हैं सर, देखो ध्यान से सुनना, बड़ा मजेदार सवाल है सर, JEE Main दो हज़ार बाईस। अब जो सवाल है, जितने भी सवाल इस कलर में वो सभी जेएम दो हज़ार बाईस के हैं, सभी जेएम दो हज़ार बाईस के हैं सर। चलिए करते हैं। The elevation in boiling point of one molal solution, मतलब वन मोलल का मतलब मोलालिटी जो है छोटका एम जो है वन है, non volatile solute is three K, the depression in freezing point of two molal solution of same solvent is six K, the ratio of K B is to K. जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, देखे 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 क्या आएगा सर। इंटीजर टाइप सवाल है, to nearest integer sir, integer type सवाल है, टू नियरेस्ट इंटीजर। पांच सवाल करेंगे छुट्टी, और पांचों सवाल JEE Main दो हज़ार बाईस के, पांचों सवाल JEE Main दो हज़ार बाईस के।
एक बच्चा पूछ रहा सर लास्ट क्वेश्चन में टेम्परेचर, अबे चाचा 27 डिग्री सेल्सियस को कन्वर्ट करेगा जब देख, जब डेल्टा टी है तो no conversion, no need to convert, delta T को नो नीड टू कन्वर्ट, जहाँ केवल टी है वहाँ कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो केल्विन में 300 केल्विन ही होगा ना यार, कैसी बातें कर रहे हो यार। ओ guys what are you doing guys, why guys. चलो देखें इसमें हम क्या करेंगे सर, ऊपर लिखेंगे डेल्टा टीबी, नीचे लिखेंगे आ, क्या निकला, कुछ भी लिख ले यार, क्या फर्क पड़ता है। नीचे लिखेंगे delta the ratio of KB by K, बहुत बढ़िया। तो आप यहां सॉल्व करेंगे तो डेल्टा टीबी आएगा आई के बी एम अपॉन आई के एफ एम, बोलो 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 बोलो, यस सर। डेल्टा डीबी की बात करें, delta DB delta DB 3 kelvin दे रखा है, तो ये 3, डेल्टा टी एफ कितना दे रखा है, 6 दे रखा है। आई की वैल्यू तो सेम है सर, कट जाएगा, के बी के बी के बी के बी के बी, यही तो निकालना है, के एफ के एफ के एफ के एफ के एफ, यही तो निकालना है। इनटू पहले वाले केस में मोलालिटी 1 मोलल, दूसरे वाले केस में मोलालिटी 2 मोलल। आप देखोगे इससे ये कट गया, इससे ये, अबे ये 2 आएगा, 2 से 2 कट गया, तो के बी बाई के एफ बराबर 1। तो ये पूछा 1 is to x, the value of x to nearest integer is, answer is 1। कितने लोगों का चमका बोलो, कितना टाइम लगा सर? अबे टाइम बताओ ना कितना लगा। 2 कैसे आ रहा है यार, 2 कैसे आ रहा है, 2 कैसे आ रहा है, 2 कैसे आ रहा है, 2 कैसे आ रहा है? अरे पहले भी तो सवाल करवाए हैं और कुछ होमवर्क भी तो दूंगा। अबे पहले भी तो, तुम्हें क्या लग रहा है यही 5 सवाल किए हमने, बीच में सवाल किया ही नहीं है। कैसी बात कर रहे हो यार, कैसी बात कर रहे हो यार। चलिए आगे आते हैं सर, नेक्स्ट अगले सवाल पे। नेक्स्ट अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, चलिए करिए। सवाल क्या है sir, two solution A and B are prepared by dissolving 1 gram of non volatile solute X and Y respectively, if respectively in 1 kg of water. The ratio of depression in freezing point of A and B is found to be 1:4. The ratio of molar masses. मैं ऐसे सवालों को करने का सिंपल तरीका, एक डब्बा बना लो, है ना, एक डब्बा बना लो। इन दोनों डब्बे में हमने क्या क्या मिलाया वो लिख लो। इस डब्बे में हमने क्या मिलाया सर, तो इसमें हमारे पास 1 केजी पानी था, इसमें भी हमारे पास 1 केजी पानी था, ठीक है। इसमें हमने एक ग्राम एक्स, एक ग्राम एक्स का मिलाया, 1 ग्राम एक्स मिलाया, इसमें by dissolving 1 gram of non volatile, इसमें भी हमने 1 ग्राम मिलाया वाई का, ठीक है भाई। फिर हमसे कह रहा था ratio of depression in freezing point of A and B is to found to be इतना। तो अगर हम यहां से डेल्टा टी एफ निकालेंगे, delta T F for X upon delta T F for Y, ये किसके बराबर होगा सर? तो आप बोलोगे ये बराबर होगा I into K B into M upon, इसको 1 कर या एम एक्स कर देते हैं, I into K B into M Y, ठीक है, yes sir. The ratio of molar masses of X and Y. अब सुनना मेरी बात ध्यान से सर, एक बात बता सर, के बी तो वाटर का होता है ना सर, के बी तो सॉल्वेंट का होता है, और सॉल्वेंट दोनों ही केस में कौन है? सॉल्वेंट दोनों ही केस में पानी है, तो पानी का मतलब के बी की वैल्यू तो दोनों ही केस में सेम होगी, तो इससे ये कैंसिल आउट हो गया। ठीक है सर, आपकी बात सही है। इसकी वैल्यू हमें वन बाई फोर दे रखी है, तो हम लिखेंगे वन बाई फोर जो है ये किसके बराबर होगा? आई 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 कुछ दे रखा है क्या कि आई कट रहा है, टूट रहा है, नॉन वोलाटाइल दे रखा है, तो आई से आई कट गया, ये किसके बराबर होगा?
Molarity of X upon molarity of Y. Molarity का मतलब number of moles of X है ना, number of moles of X upon W पानी divided by number of moles of Y upon W पानी। तो आप बोलोगे सर पानी का भी वेट दोनों में एक एक केजी है, ये भी कैंसिल आउट हो गया। तो मैं लिखूंगा वन बाई फोर जो है ये किसके बराबर होगा, given weight of X upon molar mass of X into given weight of Y, ऊपर आ जाएगा, नहीं सर ये कैसे ऊपर आएगा, ऐसा होगा divided by given weight of Y और ऊपर चला जाएगा मोलर मास ऑफ वाई। तो यहां से आप देखोगे गिवन वेट भी दोनों का वन ग्राम ही है, तो ये भी ये भी कट गया, y is to x आ गया हमारे पास, y is to x आ गया हमारे पास वन इज टू फोर, और अगर x is to y पूछा है तो यह आ जाएगा कितना, फोर इज टू वन। और फोर इज टू वन कौन सा ऑप्शन है सर, बोलो बोलो बोलो। फोर इज टू वन अगर आप ऑप्शन देखेंगे, फोर इज टू वन, ध्यान रखना फोर इज टू वन चाहिए सर हमें, x एंड वाई चाहिए है ना, तो molar masses of X by Y. तो आप बोलोगे ये ऑप्शन सही है सर, क्योंकि ये one is to one by four है, that is four is to one, ये आंसर सही है। धोखा है सर, छोटे में धोखा है sir. K F not K B, freezing point की, अच्छा हाँ ठीक ठीक, फ्रीजिंग पॉइंट की बात कर रहा, सही कह रहे हो आप, के एफ की बात कर रहा है, बिल्कुल सही, समझ गए क्या, बोलो बोलो बोलो। तो देखो कितने लोग धोखा खा गए sir, one is to four mark कर दिया, बल्कि आंसर क्या है सर, आंसर क्या है सर, समझ गए, समझ गए ना भाई, थोड़े में फंस गए। चलिए अगला सवाल करते हैं। ये अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। When a certain amount of solid A is dissolved in 100 gram of water at 25 degree Celsius to make a dilute solution, the vapor pressure of the solution, अब सुनना ध्यान से, काम की बात कैसे निकाली जाती है। The vapor pressure of solution reduced to one half. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि अगर हमारे पास P naught की वैल्यू x थी तो PS की वैल्यू है x by two, है ना, one half of that pure water. The vapour pressure of pure water is 23.76, मतलब x की वैल्यू कितनी है सर, 23.76, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, 23.76 बाई टू। तो हमसे पूछा था number of moles of solute A added is, कितने मोल्स ए का हमने ऐड किया, समझ गए, बोलो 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 बोलो। 100 ग्राम वाटर है to make dilute solution, the vapour pressure of solution reduce to इतना, तो ठीक है सर, हमसे पूछा कितने मोल, तो हम क्या बोलेंगे, हम सीधा सीधा बोलेंगे सर देखो P naught minus P S upon P naught की वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी। अब कुछ दे रखा है क्या, अरे भो यहां पे हमें इलेक्ट्रोलाइट नॉन इलेक्ट्रोलाइट का कोई भी बात नहीं दे रखी है, सॉल्यूट भी नहीं दे रखा, तो हम यहाँ पे सीधा एक्स ए कर देंगे सर, है ना, एक्स ए, ए कौन था सर हमारे पास, सॉल्यूट था, ये भी याद रखना, ए यहाँ पे सॉल्यूट था। तो पी नॉट की वैल्यू कितनी है, आप बोलेंगे 23 पॉइंट, या एक काम करना भाई, इतना क्यों, इस वैल्यू को क्यों लिख रहा, कंफ्यूज होगा, एक्स के टर्म में लिख, तो आप बोलोगे x minus x by two divided by x, देख एक्स कट जाएगा। <laughs> मजेदार बात तो ये है ना सर, ये किसके बराबर है sir, x A, x A का मतलब है number of moles of A upon number of moles of A plus number of moles of पानी।
लेकिन आप बोलोगे सर एक चीज और है, यहाँ पे ये चीज मेंशन की है कि assume the moles of A is less than that of B, है ना, एज्यूम दैट ए ऑफ इसका मोल कम है बी से, मतलब पानी से कम है, पानी से कम है, इसका मतलब इसको हम नेग्लेक्ट करके जीरो कर देंगे। यहां से अगर हम देखें तो ये one minus one by two है, और हम क्या लिख सकते हैं सर, तो ये वन बाई टू या x by two divided by x आ रहा है, या आ रहा है x by two divided by x, ये वैल्यू किसके बराबर आ रही है sir, number of moles of A जो कि हमें निकालना है N A upon number of moles of पानी। पानी के मोल्स कैसे निकालेंगे सर, तो given weight upon molar mass, that is hundred upon eighteen. X से एक्स कट गया, यहाँ से अगर हमें number of moles of A निकालना है तो ये कितना हो जाएगा सर, तो आप बोलेंगे ये कितना हो जाएगा सर, बोलो बोलो, तो आप बोलेंगे सर ये अट्ठारह बटे दो सौ हो जाएगा, यही है ना, देख ले भाई कुछ गड़बड़ तो नहीं किया है, देखो देखो क्या ये सही है, बताओ, देख लो भाई, ठीक है भैया, ठीक है, अठारह बटे दो सौ, इसको ऊपर फेंक के मारा, ये नीचे आ गया, ठीक है, रॉन्ग, क्या गलती कर दी भाई, देख ले यार, देख लो भैया, हाँ मैं फिर से सॉल्व कर देता हूँ, वैसे मेरे को तो ठीक लग रहा है। x minus x by two ये आ जाएगा x बाई टू बड़का x ये बराबर है number of moles of A जो कि हमें निकालना है divided by number of moles of पानी given weight upon molar mass, hundred gram ही है ना, मोलर मास अट्ठारह, इससे ये कैंसिल आउट हो गया, तो number of moles of A अगर हम निकालेंगे, number of moles of A अगर हम निकालेंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ऊपर एटीन नीचे टू इंटू हंड्रेड, बोले तो नौ बटे हंड्रेड, जीरो पॉइंट जीरो नाइन आया ना, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सर वो एक्स बाई टू था, अबे कौन एक्स बाई टू था, अबे P naught minus P S by P naught होता है, पी एस थोड़ी होता है, X by two one by two ही तो बचेगा, कैसी बात कर रहा है, एक्स एक्स कट जाएगा यार, कहाँ बैठे हैं ये लोग। चलिए अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। डेढ़ सौ gram of acetic acid was contaminated with इतना gram of ascorbic acid to lower down the freezing point by इतना, the value of x is, बताइए the value of x is. इसका मैं आपको ये बता देता हूं सिंपल। देखो आपको क्या करना है सर, सबसे पहले छोटका एम निकाल लेना है। कैसे, तो हमें दे रखा है ten point two gram of ascorbic acid, तो ये ten point two divided by molar mass M M है ना, M M of ascorbic acid divided by डिवाइडेड बाई क्या दे रखा है, एसिटिक एसिड डेढ़ सौ ग्राम, तो डेढ़ सौ इंटू टेन की पावर, या यहाँ लिख दो ऐसे मल्टीप्लाइड बाई डेढ़ सौ इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ये आ गया पूरी वैल्यू। अब यहाँ से मोलालिटी निकल गई, अब मोलालिटी निकल गई तो डेल्टा टी एफ जो है वो किसके बराबर हो जाएगा sir, I into K F into M. Values रखो आंसर निकालो, सिंपल। वैल्यूज रखो आंसर निकालो, सिंपल। समझ गए क्या? हंड्रेड बाई थर्टी सिक्स किसकी बात कर रहे हो यार, अभी यहीं पे हो गया? अच्छा ओके गॉट इट, ये ऊपर चला जाएगा ना सर, हाँ ब्रेनवा हैंग कर गया है, चलो कोई बात नहीं। ये क्या हो जाएगा सर, ये ऊपर चला जाएगा, ये हंड्रेड डिवाइडेड बाई थर्टी सिक्स हो जाएगा, है ना। हंड्रेड डिवाइडेड बाई थर्टी सिक्स का मतलब चार से काटोगे तो पच्चीस बटे नौ, है ना, पच्चीस बटे नौ लगभग लगभग कितना आएगा सर, सत्ताईस बटे नौ होता तो तीन हो जाता, ये लगभग लगभग तीन आएगा, नियरेस्ट इंटीजर में थ्री इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, अब अब ठीक है, बोलो बोलो बोलो, ठीक है सर, अब ठीक है भाई। चलो इसको भी आप इस तरीके से कर लोगे। अगले सवाल पे चलते हैं। सभी देखो जितने भी सवाल आए ना, ये करीब करीब मेरे पास अभी कितने पंद्रह बीस सवाल और हैं, और ये जितने भी सवाल आए ना सब न्यूमेरिकल आंसर टाइप है सर, सब न्यूमेरिकल आंसर टाइप है और सारे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं मोस्टली। देखो अगला, a gaseous mixture of two substance A and B under a total pressure of इतना atmosphere in equilibrium with an ideal liquid solution. The mole fraction of substance A is इतना in the vapor phase and 0.2 in the liquid phase. The vapor pressure of the pure liquid A is. अब देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है, अगर यहाँ पे हम बात करें तो हमें बोला है टोटल प्रेशर, तो P टोटल दे रखा है 0.8, ठीक है सर। फिर हमें दे रखा है the mole fraction of substance A in the vapour phase, Y A दे रखा है कितना 0.5। फिर हमें क्या दे रखा है सर, एक्स ए दे रखा है कितना, द, फिर हमें दे रखा है the vapour pressure of pure liquid A is, यही पूछा है, और एंड इतना इन लिक्विड स्टेट, तो एक्स ए हमें दे रखा है 0.2, ठीक है सर। यहाँ से अगर हम आगे देखें, यहाँ से अगर हम आगे देखें तो हम एक एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। वाई ए दे रखा है तो वाई बी मेरे पास कितना आ जाएगा सर, 0.5 है ना। एक्स ए दे रखा है तो एक्स बी मेरे पास कितना आ जाएगा सर, 0.8। समझ गए क्या, बोलिए हाँ ना। ये बात तो क्लियर है ना भाई, ये बात तो क्लियर है। पी टोटल दे रखा है तो हमें दो एक्सप्रेशन लगाना पड़ेगा। सबसे पहला एक्सप्रेशन क्या लगाएंगे सर, पी टोटल बराबर P naught A X A, P naught A X A plus P naught B X B, ये है इक्वेशन नंबर वन। दूसरा इक्वेशन क्या लगा सकते हैं सर, दूसरा इक्वेशन लगा सकते हैं वन बाई पी टोटल बराबर P naught A upon Y A, P naught A upon, या सॉरी उल्टा करेंगे, Y A upon P naught A plus Y B upon P naught B. और मैंने बोला था ना ये इक्वेशन ऐसी जगह पे काम आएगा जहां और कोई काम नहीं आएगा, ये इक्वेशन ऐसी जगह पे काम आएगा जहां और कोई काम नहीं आएगा, तो इसको सीधा उठा के फेंक के मारेंगे one upon P total that is one point zero point eight. ये किसके बराबर होगा सर, वाई ए की वैल्यू है zero point five by P naught A, और यहां से भी वैल्यूज है, इनको उठा के रखेंगे, P naught A P naught B solve करेंगे, दो इक्वेशन दो वेरिएबल, दो इक्वेशन दो variable, this is equation one, this is equation two, दो इक्वेशन है दो वेरिएबल है हमारे पास, P naught A P naught B solve करेंगे, आंसर कर सकते हैं ना सर, कर सकते हैं ना। एक आखिरी सवाल फिर आज की क्लास खत्म करते हैं, एक आखिरी सवाल फिर आज की क्लास खत्म करते हैं, एक आखिरी सवाल फिर आज की क्लास खत्म करते हैं सर। बताइए, इस सवाल को करते हैं, इसमें ऑप्शन है, सॉल्व कर सकते हैं। चलिए सवाल है, solute A associates in water when 0.7 gram of solute is dissolved in 42 gram of water. देख लो लिख रखा है associates. If depresses the freezing point by 0.2, the percentage of association of solution A in water is, आपको दे रखा है मोलर मास ऑफ ए दे रखा है, मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट भी दे रखा है। बताइए बताइए भैया, बताइए बताइए बताइए। तो आपको पहले आई निकालना होगा। क्या निकालना पड़ेगा सर? आई। कैसे निकालेंगे सर? हम बोलेंगे डेल्टा टी फ्रीजिंग पॉइंट है ना, टी एफ जो है वो किसके बराबर है? वो बराबर है आई के एफ एम के। वो किसके बराबर है सर? आई के एफ एम के। किसके बराबर है? आई के एफ एम के। उसके बाद अगर हम आगे चले, डेल्टा टी एफ हमें दे रखा है 0.2, डेल्टा दे रखा है ना, देखो डिप्रेसेस द फ्रीजिंग पॉइंट मतलब डेल्टा दे रखा है तो डेल्टा 0.2 हो गया। आई की बात करें निकालना है, के एफ की बात करें तो ये 1.86 है, एम की बात करें तो हमें इसका वेट दे रखा है कितना, 0.7, given weight upon molar mass, molar mass है 93 into mass of solvent in KG, तो ये हो गया 42 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, तो ये ऊपर चला जाएगा, हजार से मल्टीप्लाई हो जाएगा सर। ठीक है, यहां से अगर हम सॉल्व करेंगे, यहां से अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आई की वैल्यू आ जाएगी। पहले देख कैसे, अगर इसका दो जीरो उड़ाते हैं ना तो ये पॉइंट हट जाएगा, एक जीरो उड़ाते हैं ना तो ये पॉइंट हट जाएगा, ये इससे कटा कितने बार में, दो बार में, ठीक है, ये इससे कटा कितने बार में, छह बार में, ये इससे कटा कितने बार में, तीन बार में, है ना। तो यहां से सीधा सीधा आई की वैल्यू कितनी आ गई, 0.2 point two into three that is 0.6। अब ये तो थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा ना, ये तो थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा ना, बताइए सही बात है? यस सर। इसके बाद अगर हम आगे बात करें, अब हमें क्या करना है सर, यहाँ पे पहले ही दे रखा है एसोसिएट्स इन वाटर, है ना, और एसोसिएट करके ये क्या करता है सर, इसके बारे में कुछ दे रखा है क्या? एसोसिएट्स इन वाटर कुछ नहीं दे रखा तो हम डाइमराइजेशन मान लेंगे। याद रखना एसोसिएशन के केस में कुछ नहीं दे रखा होता तो आपको मानना होता कि डाइमराइज कर रहा होगा। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो आई की वैल्यू जो है कितनी होती है sir, one minus One minus one by n into beta. और हमसे क्या पूछा है sir? Find the percentage of association, तो बीटा निकालना है। आई की वैल्यू कितनी है सर? पॉइंट सिक्स, ये किसके बराबर हो जाएगी? One minus one minus one by two into beta. इसको आप सॉल्व करोगे, इसको इधर इसको इधर, तो हमारे पास सीधा बीटा बाई टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर? तो आप बोलोगे बीटा बाई टू की वैल्यू one minus zero point six आ गई, और यहाँ से बीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Zero point four into two, that is zero point eight. Beta की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट एट आने का मतलब है अस्सी परसेंट आंसर आ जाएगा सर। कितने लोगों ने, कितने लोगों ने सही आंसर टिक कर दिया? बहुत बढ़िया। कैसा सवाल है सर? इजी है, बट कैलकुलेशन थोड़ा सा, कैलकुलेशन थोड़ा सा तुम्हें करना पड़ेगा, कैलकुलेशन थोड़ा सा तुम्हें करना पड़ेगा। होमवर्क में क्या है सर? होमवर्क में मैं आपको दस सवाल टेन PYQs दे दूंगा, अभी टेन PYQs दे दूंगा, दस PYQs आपको दे दूंगा जो आपको करके लाना है। कब के मैं दूंगा? दो हज़ार बाईस के, दो हज़ार बाईस अटेम्प्ट के आपको PYQs दे दूंगा सर, ट्वेंटी ट्वेंटी टू के PYQs आपको मैं दे दूंगा दस, और बाकी आपको प्रैक्टिस सीट कर लेनी है। ये सारे के सारे नोट्स वगैरह कहाँ पे मिलेंगे सर? प्रैक्टिस सीट जो आपको मिलेगी उसको कर लेनी है। ये सारे के सारे नोट्स आपको कहाँ पे मिलेंगे? तो ये अपने PW ऐप के ऊपर आपको MANZIL LEGENDS नाम का बैच मिलेगा, that is free of cost. कुछ नहीं करना है सर, कुछ नहीं करना है सर, उसको पकड़ना है और उससे इसको सॉल्व कर लेना है। तो that's all we have in today session. आज का सेशन आई होप आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा हो और ये आपको JEE में अच्छे नंबर ला के दे, मतलब एक प्लस फोर मार्क्स तो पक्का ला के देगा, मेंस में भी, इस अटेम्प्ट में भी, अगले अटेम्प्ट में भी और एडवांस में भी पक्का श्योर शॉट एक सवाल आता है। तो that's all from my side and a very happy new year to all of you, है ना। अगला साल आपका बहुत ही तगड़ा हो। Happy new year to all of you, a happy new year to all of you. अच्छे से रहो भैया, बढ़िया एकदम एग्जाम देना, फोड़ के आना, अगले साल में कुछ जादू ही करना, है ना, अगले साल में कुछ जादू ही करना, ठीक है। तो इसी के साथ आज की क्लास हम यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर कभी। तो बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिए। और एक शायरी, एक छोटी शायरी बोलता हूँ, कल लास्ट में मैंने क्लास में बोला था, उसी को रिपीट करता हूँ कि अगले साल फिर जब यही वक्त आ रहा होगा, अगले साल फिर जब यही वक्त आ रहा होगा, किसे खबर है कौन किस जगह होगा, किसे खबर है कौन किस जगह होगा। बिछड़ने वाले तुझे देख देख सोचता हूँ, बिछड़ने वाले तुझे देख देख सोचता हूँ, फिर मिलेगा तो कितना बदल चुका होगा। तो अगली बार मिलना तो I T N बन जाना। तो that's all from my side, bye bye, take care, ध्यान रखें और खूब मन लगा के पढ़ाई करें।